रोबर्ट टी कियो साकी के द्वारा लिखित पूस्तक रिच डैड पूर डैड की प्रस्तावना इसकी बहुत जरूरत है क्या स्कूल बच्चों को असली जिंदिगे के लिए तयार करता है मेरे ममे डैडी कहते थे मेहनत से पढ़ो और अच्छे नमबर लाओ क्योंकि एसा करो तो एक अच्छी तनक्वा वाले नोपरी मिलेगी उनके जीवन का लक्षा यही था कि मेरी बड़ी बहन और मेरी कालेज की सिक्षपूरी हो जाई उनका मानना था कि अगर कोलेज की सिक्षपूरी हो गई तो हम जिंदगी में ज़्यादा कामियाव हो सकेंगे जब मैंने 1976 मे अपना डिपलोमा हासिल किया मैं फ्लोरिडा स्टेट युनिवेस्टी में अकाउंटिंग में ओनर्स के साथ ग्रेजुएट होई और अपनी कक्षा में काफी उंचे स्थान पर रही तो मेरे ममी डैडी का लक्षय पूरा हो गया यह है उनके जिंदगी की सबसे बड़ी अस्टर प्लान के हिसाब से मुझे एक बिग एट अकाउंटिंग फर्म में नोकरी भी मिल गई अब मुझे उमीद थी एक लंबे करियर और कम उमर में रिटायर्मेंट की मेरे पती माइकल भी इसी रास्ते पर चले थे हम दोनों ही बहुत मेहंती परिवारों से आये जो बह पेटेंट लामें विशे सगेता रखने वाली वासिंग टन डेसी की एक मानियोई लाफर्म में नोकरी मिल गई और इस तरह उनका बविश्य भी सुनेरा लग रहा था उनके करियर का नक्सा साफ था और यह बात तै थी कि वे भी जल्दी रिटायर हो सकते थे हालांकि हम दोनों ही अपने करियर में सफल रहे परंतु हम जो सोचते थे हमारे साथ ठीक वैसा ही नहीं हुआ हमने कई बार नोकरियां बदली हालांकि हर बार नोकरिय बदलने के कारण सही थे परन्तु हमारे लिए किसी ने भी पेंशन योजना में निवेस नहीं किया हमारे रिटायर्मेंट फंड हमारे खुद के लगाई पैसों से बढ़ रहे थे हमारी शादी बहुत सफल गई और हमारे तीन बच्चे हैं उन में से दो कोलेज में हैं और तीसरा भी हाई स्कूल में गया ही है हमने अपने बच्चों को सबसे अच्छी सिक्षा दिलाने में बहुत सा पैसा लगाया 1996 में एक दिन मेरा बेटा स्कूल से घर लोटा स्कूल से उसका मो बंग हो गया था वह पढ़ाई से उप चुगा था मैं उन विशों को पढ़ने में इतना चाता समय क्यों बरबाद करूँ जो असली जिन्दगी में मेरे कामी नहीं आएंगे उसने विरोध किया बिना सोचे विचारई मैंने जवाब दिया क्योंकि अगर तुमारे अच्छे नमर नहीं आए तो तुम कभी कालेज नहीं जा पाऊगे चाहे मैं कालेज जाऊं या ना जाऊं उसने जवाब दिया मैं अमीर बन कर दिखाऊंगा अगर तुम कोलेज से ग्रेजवेट नहीं होगे तो तुम्हे कोई अच्छी नोकरी नहीं मिलेगी मैंने एक मां की तरह चिंतित और आसंकित होकर कहा बिना अच्छी नोकरी के तुम किस तरह अमीर बनने के सपने देख सकते हो मेरे बेटे ने मुस्कराकर अपने सिर को बोरियत बरे अंदाज में हिलाया हम यह चर्चा कई बार पहले भी कर चुके थे उसने अपने सिर को जुगाया और अपनी आंखे गुमाने लगा मेरी समझदारी वरिसला एक बार फिर उसके कानों के बितर नहीं गई थी हलांकि वह स्मार्ट और प्रबल इच्छा सक्टी वाला युवक था परंतु वह नमर और शालेन भी था मम्मी उसने बोलना शुरू किया और भासन सुनने के बार यह मेरी थी समय के साथ चलिए अपने चारों तरफ देखिए सबसे अमीर लोग अपनी शिक्षा के कारण इतने अमीर नहीं बने है माइकल जोर्डन और मैडोना को देखिए यहां तक की बीच में हारवड छोड़ देने वाले बिल गेट्सक ने माइक्रोसुट काईम किया आज भी अमेरिका के सबसे अमीर विखती है और अभी उनकी उमर भी 30 से 40 के बीच में है और उस बेशवाल पीचर के बारे में तो आपने सुना ही होगा जो हर साल 40 लाग डालर कमाता है जबकि उस पर दिमागी तोर पर कमजोर होने का डिलेबल लगा हुआ है हम दोनों काफी समय तक चूप रहे अब मुझे यह समझ में आने लगा था कि मैं अपने बच्चों को वही सला दे रही थी जो मेरे माता पिता ने मुझे दी थी हमारे चारों तरब की दुनिया बदल रही थी परन्तु हमारी सला नहीं बदली थी अच्छी सिक्षा और अच्छे ग्रेड हासिल करना अब सभलता की गारंटी नहीं रह गए थी और हमारे बच्चों के अलावा यह बात किसी की समझ में नहीं आई थी मम्मी उसने कहा मैं आपकी और डैड़ी की तरह कड़ी मेनत नहीं करना चाता आपको काफी पैसा मिलता है और हम एक शांदार घर में रहते हैं जिसमें बहुती कीमती समान है अगर मैं आपकी सला मानूँगा तो मेरा हाल भी आपके ही तरह होगा मुझे भी ज़्यदा मेहनत करनी पड़ेगी ताकि मैं और ज़्यदा टेक्स भर्स कूँँ वैसे भी आज की दुनिया में नोकरी की सुरक्षा तो बची नहीं है मैं यह जानता हूँ कि छोटे और सही आकार की फर्म कैसी होती है मैं यह भी जानता हूँ कि आज के दोर में कालेज के सनात्कों को कम तनक्वा मिलती है जबकि आपके जमाने में उन्हें ज्यादा तनक्वा मिला करती थी डॉक्टर को देखी वे अब उतना वैसा नहीं कमाते जितना पहले कभी कमाया करते थे मैं जानता हूँ कि मैं रिटायर्मेंट के लिए सामाजीक सुर्क्षा या कमपनी पेंसर पर परोसा नहीं कर सकता अपने सवालों के मुझे नई जवाब चाहिए वह सही था उसे नई जवाब चाहिए थे और मुझे भी मेरे मैताविता की सलाय उन लोगों के लिए सही हो सकती थी जो 1945 के पहले पैदा हुए थे पर यह उन लोगों के लिए विनास्कारि साबित हो सकती थी जिन्होंने तेजी से बदल रही दुनिया में जनम लिया था अब मैं अपने बच्चों से यह सिदिसी बात नहीं कह सकती थी, स्कूल जाओ अच्छे ग्रेड असिल करो और किसी सुरक्षित नोकरी की तलास करो. मैं जानती थी कि मुझे अपने बच्चों की सिक्षा को सही दिसा देने के लिए नए तरीकों की खोज करनी होगी. एक माँ और एक अकाउंटेन होने के नाते मैं इस बात से परिशान थी कि स्कूल में बच्चों को धन सम्बंदी सिक्षा या वित्य सिक्षा नहीं दी जाती हाई स्कूल खतम होने से पहले ही आज के युगाउं के पास अपना क्रेडिट कार्ड होता है यह बात अलग है कि उन्होंने कभी धन सम्बंदी बाठेकर में भाग नहीं लिया होता है और उन्हें यह भी नहीं पता होता कि इसे किस तरह निवेश किया जाता है इस बात का ग्यान तो दूर की बात है कि क्रेडिट कार्ड पर चकरवर्दी ब्याज की गरना किस तरह की जाती है इसे आसान वासा में कहें तो उन्हें धन सम्बंदी सिक्षन नहीं मिलती और यह ग्यान भी नहीं होता कि पैसा किस तरह काम करता है इस तरहे वे उस दुनिया का सामना करने के लिए कभी तयार नहीं हो पाते जो उनका इंतजार कर रही है एक एसी दुनिया जिसमें बचत से ज़्यादा मैतव खर्च को दिया जाता है जब मेरा सबसे बड़ा बेटा कॉलेज की शुरुवाती दिनों में अपने क्रेडिट कार्ड को लेकर कर्ज में डूब गया तो मुझे उसके क्रेडिट कार्ड को नस्ट करने में उसकी मदद करनी पड़ी साथ ही मैं ऐसी तरकीब भी खोजने लगी जिससे मेरे बच्चों में पैसे की समझा सके पिछले साल एक दिन मेरे पती ने मुझे अपने ओफिस से फोन किया मेरे सामने एक सजन बैठे हैं और मुझे लगता है कि तुम उनसे मिलना चाओगी उन्होंने कहा उनका नाम रबर्ट कियोसा की है वे एक व्यवसाई और निवेसक हैं तथा वे एक सेक्षनिक उतपात का पेटेंट करवाना चाते हैं मुझे लगता है कि तुम इसी चीज की तलास कर रही थी जिसकी मुझे तलास थी मेरे पती माईक रबर्ट कियोसा की द्वरा बनाई जा रहे नए सेक्षनिक उतपात कैस्पलों से इतने प्रवावित थे कि उन्होंने इसके परिक्षन में हमें बुलवा लिया यह एक सेक्षनिक खेल था इसलिए मैंने स्थानिया विस्विदेल में पढ़ रही अपनी 19 वर्ष यह बेटी से भी पुछा कि क्या वह मेरे साथ चलेगी और वह तैयार हो गई इस खेल में हम लगवग 15 लोग थे जो तीन समुव में विबाजिक थे माइक सही थे मैं इसी तरह के सेक्षनिक उतबात की खोज कर रही थी यह किसी रंगीन मोनोपली बोर्ड की तरह लग रहा था जिसके बीच में एक बड़ा सा चूहा था परन्तु मोनोपली से यह इस तरह अलग था कि इसमें दो रास्ते थे एक अंदर और दूसरा बाहर खेल का लक्षय था अंदर वाले रास्ते से बाहर निकलना जिसे रावट चूहा दोड कहते थे और बाहरी रास्ते पर पहुंचना या तेज रास्ते पर जाना रावट के मुताबिक तेज रास्ता हमें यह बताता है कि असली जिन्दगी में अमीर लोग किस तरह पैसे का खेल खेलते हैं राबर्ट ने हमें चुहा दोड के बारे में बताया अगर आप किसी भी ओसत रूप से शिक्षिप कड़ी मेनत करने वाले आदमी की जिन्दगी को देखें उसमें आपको एक साही सफर दिखेगा बच्चा पैदा होता है, स्कूल जाता है, माता पिता खुश हो जाते है क्योंकि बच्चे को स्कूल में अच्छे नमर मिलते हैं और उसका दाखिला कालेज में हो जाता है बच्चा सनातक हो जाता है और फिर योजना के अनुसार काम करता है वह किसी आसान सुरक्षित नोकरी या करियर की तलास करता है बच्चे को एसा ही काम मिल जाता है शायद वह डोक्टर या वकिल बन जाता है या वैसे नामे बरती हो जाता है या फिर वह सरकारी नोगरी करने लगता है बच्चा पैसे कमाता है उसके पास थोक में क्रेडिट कार्ड आने लगते हैं और अगर अब तक उसने खरीदारी करना शुरू नहीं किया है तो अब जमकर खरीदारी शुरू हो जाती है खर्च करने के लिए पैसे पास में होते हैं तो वह उन जगों पर जाता है जहां उसकी उमर के ज़्यादा नोजवन जाते हैं लोगों से मिलते हैं, डेटिंग करते हैं और कभी कवार शादी भी कर लेते हैं अब जिन्दगी में मज़ा आ जाता है क्योंकि आज कल पुरूस और मैलाएं दोनों नोभरी करते हैं दो तनकोएं बहुत सुखत लगती है पती-पत्नी को लगता है कि उनकी जिन्दगी सफल हो गई है उन्हें अपना वविशे सुनायरा नजर आता है अब वे घर, कार, टेलिवजिन खरीदने का फैसला करते हैं सुटिया मनाने कहीं चले जाते हैं और फिर उनके बच्चे हो जाते हैं बच्चों के साथ उनके खर्चे भी बढ़ जाते हैं कुशाल पति-पत्नी सोचते हैं कि ज़्यादा पैजा कमाने के लिए अब उन्हें ज़्यादा मेनत करना चाहिए उनका करियर अब उनके लिए पहले से ज़्यादा माइने रखता है वे अपने काम में ज़्यादा मेनत करने लगते हैं ताकि उन्हें प्रमोशन मिल जाए या उनकी तनक्वाइं बढ़ जाए तनक्वाँ बढ़ती है पर उसके साथ ही दूसरा बच्चा भी पैदा हो जाता है अब उन्हें एक बड़े घर की जुरूरत महसूस होती है वे नोकरी में और भी ज़्यादा मेनत करते हैं बहतर करमचा लें उनकी आमदनी बढ़ जाती है परन्तु उस आमदनी पर उन्हें इंकम टेक्स भी चुकाना पड़ता है यही नहीं उन्होंने जो बड़ा घर करीदा है उस पर भी टेक्स देना होता है इसके अलावा उन्हें समाजिक सुरक्षा का टेक्स तो चुकाना ही है इसी तरह बहुत से टेक्स चुकाते चुकाते उनकी तनक्वा चुक जाती है वे अपनी बड़ी तनक्वा लेकर घर आते हैं और हैरान होते हैं कि इतना सारा पैसा आखिर कहां चला जाता है भविश्य के लिए बचत के इसाब से वे कुछ mutual fund भी खरीद लेते हैं और अपने credit card से घर का क पैसा बचाने की चिंता भी सताने लगती है 35 साल पहले पैदा हुए यह खुशाल दमपती अब अपने नोकरी के बाकी दिन चुहा दोड़ में फसकर बिताते हैं वे अपनी company के मालिकों के लिए काम करते हैं सरकार को टेक्स चुकाने के लिए काम करते हैं और पैंक में अप इसी सुरक्षित नोकरी की तलास करना चाहिए वे पैसे के बारे में कुछ भी नहीं सीखते और इसलिए वे जिंदगी भर कड़ी मेहनत करते रहते हैं यह प्रकिरिया पीडी दरपीडी चलती है इसे चुहा दोड़ कहते हैं चुहा दोड़ से निकलने का एक ही तरीका है औ आप अकाउंट्स और इन्वेस्टमेंट दोनों चेत्रों में निपण हो जाएं दिक्कत यह है कि इन दोनों ही विश्यों को बोरिंग और कठिन मना जाता है मैं खुद एक सीपी हूं और मैंने बिग एट अकाउंटिंग फर्म के लिए काम किया है मुझे यह देखकर ताज लगा रहे थे तो हमें यह द्यानी नहीं रहा कि हम कुछ सीख रहे थे शुरू में तो हम एक नए सेक्षिनिक खेल का प्रिक्षन कर रहे थे परन्तु जल्दी ही इस खेल में मुझे और मेरी बेटी को मजाने लगा खेल के दोरान हम दोनों ऐसे विश्यों पर बात कर रहे जिनके बारे में हमने पहले कभी पाते नहीं की थी। एक लेखा पाल होने के कारण, इंकम स्टेडमेंट और बैलेंस सीट से जुड़ा खेल खेलने में मुझे कोई परिशानी नहीं होई। मैंने खेल के नियम और इसकी बारिकियां समझाने में अवनी बेटी और दूसरे लोगों की मदद भी की। उस रोज मैं चुहादोड से सबसे पहले बाहर निकली और केवल मैं ही बाहर निकल पाई। बाहर निकलने में मुझे 50 मिनट का समय लगा, हालांकि खेल लगवग 3 गंटे तक चला। मेरी टेबल पर एक बैंकर बैठा था। इसके अलावा एक व्यवसाई था और एक कंपिटर प्रोग्रामर भी था। मुझे यह देखकर बहुत एरानी होई कि इन लोगों को अकाउंटिंग या इन्वेस्टमेंट के बारे में इतनी कम जानकारी है जबकि यह विशे उनकी जिन्दगी में कितने ज्यादा एमियत रखते थे। मेरे मन में यह सवाल भी उठ रहा था कि वे असल जिन्दगी में अपने पैसे देले के कारोबार को कैसे समभालते होंगे। मैं यह समझ सकती थी कि मेरी 19 साल के बेटी क्यों नहीं समझ सकती पर यह लोग तो उससे दुगनी उमर के थे और उन्हें यह बात समझ में आनी चाहिए थी। चुहादोड से बाहर निकलने के बाद मैं दो गंटे तक अबने बेटी और इन सिक्षित अमीर व्यसकों को पासा फेंगते और अपना बाजार पहलाते देखती रही। हालांकि मैं खुश थी कि वे लोग कुछ नया सीख रही थे। लेकिन मैं इस बात से बहुत परेशान और विचलित थी। व्यसक लोग समाने अकाउंटिंग और इन्वेस्टमेंट के मूलबूत पिंदों के बारे में कितना कम जानते थे। उन्होंने अपने इन्कम स्टेटमेंट और अपनी बैलेंस सीट के आपसी संबंद को समझने में भी बहुत समय लगाया। अपनी संपति खरीदते और बेशते से मैं उन्हें ध्यानी नहीं रहा कि हर सोदे में उनकी महिने के आमदनी पर असर पड़ रहा है। मैंने सोचा असल जिन्दगी में इसे करोणों लोग होंगे जो पैसे के लिए सिर्फ इसलिए परेशान हो रही हैं क्योंकि उन्होंने ये दोनों विशे कभी नहीं पड़े। मैंने मन में सोचा बगवान का शुक्र है कि हमें मजा आ रहा है और हमारा लक्षा खेल में जीतना है। जब खेल खतम हो गया तो रावर्ट ने हमें 15 मिनट तक कैस्पलों पर चर्चा करने और इसकी समिक्षा करने के लिए कहा। मेरी टेबल पर बैठा भी अफसाई खुश नहीं था। उसे खेल पसंद नहीं आया था। मुझे यह सब जानने की कोई जुरूट नहीं है। उसने जोर से कहा मेरे पास इन सब के लिए अकाउंटेंट, बेंकर और वकील है जिनें यह सब मालूम है। रावर्ट का जवाब था। क्या आपने गोर किया है कि एसे बहुत से अकाउंटेंट है जो अमीर नहीं है और यही हाल डेंकर, वकील, स्टाक ब्रोकर और रियल इस्टेट ब्रोकर का भी है। वे बहुत कुछ जानते हैं और प्राई वे लोग स्मार्ट होते हैं परंतु उन में से ज्यादातर अ आप ट्रेफिक जाम में फस जाते हैं आप बाहर निकलने के लिए छट पटाते हैं जब आप अपनी दाई तरफ देखते हैं तो वहां आप देखते हैं कि आपका अकाउंटेंट भी उसी ट्रेफिक जाम में फसा हुआ है फिर आप बाई तरफ देखते हैं और आपको वहां का अंदाज़ा हो जाएगा कंप्यूटर प्रोग्रामर भी इस स्केल से प्रवावित नहीं हुआ था यह सीखने के लिए मैं साफ्टेयर खरीच सकता हूं बैंकर जरूर प्रवावित हुआ था मैंने स्कूल में अकाउंटिंग सीखा था परन्तु मैं अब तक यह नहीं समझ पाया था कि इसे असल जिन्दगी में किस तरह काम में लाया जाए अब मैं समझ गया हूं मुझे चुहा दोड़ से बाहर निकलने के लिए खुद को तयार करने की जुरूरत है परन्तु मेरी पुत्री के विचारों से मैं सबसे ज़्यादा रोमान चित हुई उन्होंने कहा मुझे सीखने में बड़ा मजाया मैंने इस बार में बहुत कुछ सीखा कि पैसा असली जिन्दगी में किस तरह काम करता है और इसका निवेश किस तरह करना चाहिए फिर उसने आगे कहा अब मैं जानती हूं कि मैं अपने काम करने के लिए किस तरह का व्यवसाई चुनूं और यह व्यवसाई चुनने का कारण नोकरी की सुरक्षा उससे मिलने वाले फाइदे या तनखवा नहीं होंगे अगर मैं इस खेल में सिखाए जाने वाली बातें सीख जाती अब मैं यह खेल सीख जाती हूं तो मुझे नोकरी की सुरक्षा और सामा जिक सुरक्षा की जज़ा चिंता नहीं होगी जैसी कि मेरी बहुत सी सहलियों को होती है खेल खत्म होने के बाद मुझे रोबर्ट से बात करने के लिए ज्यादा समय नहीं मिला हमने उसकी योजना पर आगे बातें करने के लिए बाद में मिलने का फैसला किया इतना तो मैं जानती थी कि इस खेल के बाहने रावर्ट यह है चाहते थे कि लोगों में पैसे की बेतर समझ विक्षित हो जाए यही कारण था कि मैं उनकी योजनाओं के बारे में ज़्यादा जानने के लिए उच्छुक थी मेरे पती और मैंने रावर्ट और उनकी पत्री के साथ अगले अपते डिनर मिटिंग रख ले हलांकि यह है हमारा पहला सामाजिक मेल जोलदा फिर भी मुझे ऐसा मैसूस हो रहा था जैसे हम एक दूसरे को बर्सों से जानते हो हमने पाया कि हमें बहुत से बाते एक जैसी है हमने बहुत से विशों पर बातें की खेलों, नाटकों, रेस्तराओं और सामाजिक आर्थिक विशों पर हमने बदलती होई दुनिया के बारे में बातें की हमने इस मुद्दे पर बहुत समय तक विचार किया कि ज्यादातर अमेरिकी कैसे अपने रिटायर्मेंट के लिए बहुत कम पैसा बचा पाते हैं या बिलकुल नहीं बचा पाते हमने सामाजिक सुरक्षा और मेडिकेर की लगवग दिवालिया हालात पर भी चर्चा की क्या हमारे बच्चों को साड़े साथ करोड वरद लोगों के लिए रिटायर्मेंट के लिए पैसा चुकाना होगा हम हैरान थे कि लोग पेंशन योजना के बरों से बैठकर कितना बड़ा खत्रा मोल ले रही है रावर्ट की सबसे बड़ी चिंता ये है थी कि अमीरों और गरीबों के वीज़ फासला लगातार बढ़ता जा रहा है एसा नय सिर्फ अमेरिका में हो रहा है बलकि पूरी दुनिया में हो रहा है रावर्ट स्वे सिक्षित और स्वे निर्मित वियवसाई थे वे दुनिया भर में निवेस कर चुके थे और 47 वर्स की उमर में रिटायर होने में सफल हो गई थे वे काम इसलिए कर रहे थे क्योंकि उन्हें भी वही चिंता थी जो मुझे अपने बच्चों को लेकर सता रही थी वे जानते हैं कि दुनिया बदल चुकी है पर उन्तु इसके बावजूद सिक्षा पदतियां बिलकुल नहीं बदली है रावट के अनुसा बच्चे सालों तक दकी अनुसी सिक्षा पदती में अपना समय गुजारते हैं और एसे वीशे पड़ते हैं जो उनके जीवन में कभी भी कहीं भी काम नहीं आने वाले हैं और वे एसी दुनिया के लिए तैयारी करते हैं जिसका आप नामों निसान भी नहीं बचा है आज आप किसी भी बच्चे को जो सबसे खतरनाक सला दे सकते हैं वह यह है स्कूल जाओ अच्छे नंबर लओ और सुरक्षित नोकरी ढूंड़ो उन्होंने कहा यह पुरानी सला है और यह खराब सला है अगर आप यह देख सकते हैं कि एसिया यूरोप दक्षिन अमरिका में क्या हो रहा है तो आप भी उतनी ही चिंदित होंगी जितनी की मैं रावट के अनुसार यह बुरी सला है क्योंकि अगर आप चाते हैं कि आपके बच्चे का बविश्या आर्थी ग्रूप से सुरक्षित हो तो आप पुराने नियमों के सारे नए खेल को नहीं खेल सकते यह बहुत खतरनाक होगा मैंने उनसे पूछा कि पुराने नियमों से उनका क्या मतलब है मेरी तरह के लोग अलग तरह के नियमों से खेलते हैं और आपकी तरह के लोग पुराने नि जाती है हाँ परंतु कंपनी पर इसका क्या आसर पड़ता है खासकर जब वह कंपनी स्टोक एक्षेंज में दर्ज हो जब स्टाफ कम करने की गोश्टा होती है तो स्टाक की कीमते बढ़ जाती है मैंने कहा जब कमपणी तनक्वा का खर्चा कम करती है तो बाजार इस बात को पसंद करता है एसा चाहे स्टाफ कम करने के लिए किया जाई या फिर कम्पिटर के मादम से किया जाई उन्होंने कहा आप ठीक कह रही है और जब स्टाक की कीमते बढ़ती है तो मेरी तरफ से लोग यानी जिनके पास उस कंपनी के शेर होते हैं वे ज़्यदा अमीर हो जाते हैं अलग तरह के नियमें से मेरा यही आश्या है करमचारी हारते हैं मालिक और निवेसर जीतते हैं रावट करमचारी और मालिक के बीच के फरक को समझा रहे थे यह फर्क था अपनी किसमत पर खुद अपना नियंतर्ण होना या फिर आपकी किसमत पर किसी दूसरे का नियंतर्ण होना परन्तु जादातर लोग यह नहीं समझ सकते कि ऐसा क्यों होता है मैंने कहा उन्हें लगता है कि यह ठीक नहीं है उनका जवाब था इसलिए तो बच्चों से यह कहना मुर्गता है अच्छी सिक्षा प्रापत करो यह सोचना मुर्गता है कि स्कूलों में दी जा रही सिक्षा से बच्चे उस दुनिया का सामना करने के लिए तैयार हो जाएंगी जिसमें विकालेज के बाद पहुँचने वाले हैं हर बच्चे को ज़्यादा सिक्षा की जरूरत है एक अलग तरह की शिक्षा की और उन्हें नए नियमों को जानने की भी जरूरत है अलग तरह के नियमों को जानने की धन के कुछ नियम होते हैं, जिनसे अमीर लोग खेलते हैं, और धन के कुछ और नियम होते हैं, जिनसे बाकी 95% लोग खेलते हैं, और ये 95% लोग उन नियमों को अपने घर और स्कूल में सीखते हैं, इसलिए आज कल किसी बच्चे से यह कहना खतरनाक है, मन लगा कर पढ़ो और अच्छी नोकरिक हो जो, आज बच्चों को अलग तरह की सिख्षा की ज़रूरत है और आज की सिख्षा निती उन्हें कुछ मूलबूत बाते नहीं सिखा पा रही है। इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि क्लास रूम में कितने कंप्यूटर रखे हैं या स्कूल कितना पैसा खर्च कर रहे हैं। जब सिख्षा निती में यह विशे ही नहीं है तो उसे किस तरह पड़ाया जा सकता है। खत्रे से ट्रते हैं। अपने बच्चों को सुरक से जीवन के लिए तयार करने के बजाए मैंने यह बेतर समझा कि उन्हें रोमांचक जीवन के लिए तयार किया जाए। तो आप किस तरह किसी बच्चे को धन और उन सब चिज़ों के बारे में सिखा सकते हैं जिन पर हमने अभी विचार किया है। मैंने रवट से पूछा हम किस तरह इसे माता-पिता के लिए आसान बना सकते हैं। खास कर तब जब उन्हें खुद ही इसकी समझना हो। उन्होंने कहा मैंने इस विशे पर एक पुस्तक लिखी है। वह पुस्तक कहा है। मेरे कंप्यूटर में। यह बर्सों से वहीं बिखरी पड़ी है। मैं कभी कवार उसमें कुछ बातें जोड़ देता हूं। परंतु मैं आज तक उसे कभी कठा नहीं कर पाया। मैंने इस पुस्तक को तब लिखना शुरू किया था जब मेरी पहली किताब बेस्ट सेलर हो गई थी। परंतु मैं अभी तक अपनी नई किताब को पूरा नहीं कर पाया हूं। यह अभी भी खंडों में है। और यह पुस्तक निश्चित रूप से खंडों में ही थी। उन बेतरतिव खंडों को पढ़ने के बाद मैंने यह फैसला किया कि पुस्तक निश्चित रूप से बेतर कि बच्चे को पन जाओं मैंने उनसे पूछा कि उनके वचार से किसी बच्चे को कितनी वितिया आई की जरूरत होती है उन्होंने कहा कि यह बच्चे पर निर्वर करता है। अपने बच्पन में उन्होंने यह जान लिया था कि वे अमीर बनना चाहते थे और उन्हें एक एसे पिता सुरूब व्यक्ति मिल गई जो अमीर थे और जो उनका मारक दर्सन करने के इच्छुग भी थे। रावट का कहना था कि शिक्षा ही सफलता की नीम है। जिस तरह सकूल में सिखे गई बातें बहुत मैतुकूर्ण होती है। उसी तरह धन संबंदी, समझ और बोलने की कला भी मैतुकूर्ण होती है। आगे की कहने रावट के दो डेडियों के बारे में हैं, जिन में से एक अमीर है और दूसरे गरीब, जिनके जरिये रावट उन रहष्यों को बताएंगे जो उन्होंने अपने जीवन में सिखे हैं। दोनों डेडियों के बीच का अंतर एक खास बात उजाकर करता है, इस पुस्तक को मैंने बढ़ाया है, जिसमें कुछ जोड़ा और गटाया है, और इसे व्यवस्तित करने के लिए काम किया है। जो अकाउंटेंट इस पुस्तक को पड़े, उन से मेरा यही कहना है कि वे अपने किताबी ज्यान को एक तरव रख दें, और अपने दिमाग में रोबर्ट के सिदान्तों को घुश जाने दें। और अपने दिमाग में रोबर्ट के सिदान्तों को घुश जाने दें। हलांकि उन में से कई सिदान्त पहली नजर में गलत लगेंगे। अकाउंट्स के सिदान्तों की बुनियादी बातों को चुनोती देते लगेंगे। परन्तु यहें याद रखें कि वे एक मैतोपोन दरश्टी देते हैं कि किस तरह सचे निवेसक अपने निवेस के फैसलों का विशलेशन करते हैं जब हम अपने बच्चों को स्कूल जाने मेहनत से पढ़ने और अच्छी नोकरी पाने की सला देते हैं तो अक्सर हम ऐसा सांसकर्तिक आदतों के कारण करते हैं ऐसा करना हमेशा सही चीज मानी गई है जब मैं रावर्ट से मिली तो उनके विचारों ने शुरू में तो मुझे चोंका दिया दो डैडियों के साथ पले बड़े रावर्ट के सामने दो अलग अलग लक्षे होते थे उनके पढ़े लिखे डैडियोंने कार्परेशन में नोभरी करने की सला देते थे और उनके अमीर डैडियोंने कार्परेशन का मालिक बने की सला देते थे दोनों ही कामों में सिक्षा की जरूरत थी परंतु पढ़ाई के विशे बिल्कुल अलग लग थे पढ़े लिके डैडी रावर्ट को स्मार्ट बनने के लिए प्रोचसाइद करते थे अमीर डैडी रावर्ट को यह जानने के लिए प्रोचसाइद करते थे किस तरह समार्ट लोगों की सेवाईं ले जाएं दो डेडियों के होने से कई समश्चाएं भी पैदा हुई रावट के असली डेडि हवाई राज्ये के सिक्षा परमुक थे जब रावट 16 साल के हुए तो उन्हें इस बात की कोई खास चिंता नहीं सता रही थी अगर तुम्हें अच्छे नमर नहीं मिलते तो तुम्हें कोई अच्छी नोकरी नहीं मिलेगी वे पहले से ही ये जानते थे कि उनके करियर का लक्षय था कॉर्परेशन का मालिक बनना ने कि उसमें नोकरी करना सच तो यह है कि अगर हाई स्कूल में समझदार और महिंती परामर्जदाता नहीं मिला होता तो रावाट कभी कालेज नहीं गई होते वे इस बात को मानते हैं वे दोलत कमाने के लिए बेताब थे परन्तु वे आखिर कारमानी गई कि कालेज की सिक्ष्या से भी उन्हें फाइदा हो सकता है दरसल इस पुस्तक में दिये गए विचार शायद बहुत से माता पिताओं को करांतिकारी और अतिशोक्ति पूर्ण लगेंगे कई लोगों को तो अपने बच्चों को स्कूल में रखने में भी काफी परेशानी, काफी मेनत करनी पड़ती है परन्तु बदलते हुए समय को देखते हुए हमें नई और जो किमबरे विचारों की तरफ ध्यान देने की जरूरत है अपने बच्चों को करमचारी बनने की सला देने का मतलब यह है कि हम उन्हें जिन्दगी भर अपनी खून पसेने की कमाई से इंकम टेक्स और भी नहीं जाने कितने टेक्स चुकाने की सला देते हैं और इसके बाद भी पेंशन की कोई गारंटी नहीं होती और यह सच है कि आज के जमाने में टेक्स किसी व्यक्ति का सबसे बड़ा खर्च है हकिकत में ज्यादातर परिवार तो जन्वरी से आदी मई तक सिर्फ अपने टेक्स चुकाने के लिए ही सरकार की नोकरी करते हैं आज नई विचारों की बहुत जुरूरत है और यह पुस्तक हमें नई विचार देगी रावर्ट का दावा है कि अमीर लोग अपने बच्चों को अलग तरह की सिक्षा देते हैं वे अपने बच्चों को घर पर सिखाते हैं डिनर टेबल पर सिखाते हैं हो सकता है कि ये विचार वे नहीं हों जिन पर आप अपने बच्चों से बात करते हों परंतु उन पर नजर डालने के लिए धन्यवाद और मैं आपको सला देती हूं कि आप खोज करते रहें एक माँ और एक CPA होने के नाते मैं तो यही सोचती हूं कि अच्छे नंबर लाना औ एक बड़ी अनोकरी पा लेना एक पुराना विचार है हमें अपने बच्चों को नए तरह के विचार देने होंगे हमें उन्हें अलग तरह की सिक्षा देनी होगी शायद हम अपने बच्चों को यह सिखाएं कि अच्छे करमचारी होने के साथ साथ वे अपना खुद का नि विव्यक्ति अगर ठान ले तो अमीर बन सकता है अगर आप एक माली या गेट कीपर हैं या पूरी तरह वेरुजगार हैं तो भी आप में खुद को अपने और अपने परिवार के लोगों को धन संबंदी बातें सिखाने की काबलियत है यह याद रखें कि धन संबंदी लगशनी नहीं किया किसी के पास पूरी पढ़िया नहीं है परम्तु यह पात तो तय हैं एसे परिवरतन हमारे सामने कौन जijn और विषय क्या लाता है या तो हम शुरुडशा कि रापर चलें या फिर हम smart बनकर अपने और बच्चों की धन संबंदी परतिभा को चुट धन्यवाद आईए चलते हैं अध्याए एक की तरफ रिच डेड पूर डेड रावर्ट कियो साकी के अनुसार अध्याए एक रिच डेड पूर डेड रोवर्ट कियो साकी के अनुसार मेरे दो डेड़ी थे एक अमीर और दूसरे करीब एक बहुत पढ़े लिखे और समझधार थे वे पिएजडी और उन्होंने अपने चार साल के अंडर ग्रेजवेट कारवे को दो साल से भी कम समय में कर लिया था इसके बाद वे आगे पढ़ने के लिए स्टेनफोर्ड यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी अप सिकागो तता नार्थ वेस्टरन यूनिवर्सिटी गए और यह सब उन्होंने पूरी तरह से स्कलर्शिप के सारे किया मेरे दूसरे डेडी आठवें से आगे नहीं पड़े थे दोनों ही अपने करियर में सफल थे दोनोंने जिंदगी भरकड़ी मेहनत की थी दोनोंने यह काफी पैसा बनाया था परन्तों में से एक तो पूरी जिंदगी के लिए परिशान होते रहे और दूसरे हवाई के सबसे अमीर विक्तियों में से एक बन गई एक डेडी के मरने पर उनके परिवार, सर्च और जरूर पंदों को करोडों डोलर की दोलत मिली और दूसरे अपने पीछे कर्द छोड़ कर मर गई मेरे दोनों डेडी इरादे के पक्ते, चम्तकारी और परभावशा ली थे दोनों ने मुझे सला दी परन्तों उनकी सलाएं एक सी नहीं थी दोनों इस शिक्षा पर बहुत जोर देते थे परन्तों उनके द्वारा सुझाए गए पढ़ाई के विशे अलग अलग थे अगर मेरे पास केवल एक ही डेडी होते तो मैं या तो उनकी सलाएं मान लेता या फिर उसे ठुकरा देता चुकि सला देने वाले दो थे इसलिए मेरे पास दो विरोधावासी विचार होते थे किसी भी एक विचार को सीदे सीदे मान लेने या नए मानने के बजाए मैं उनकी सलाओं पर काफी सोस विचार करता उनकी तुलना करता था और फिर खुद के लिए फैसला किया करता था समश्चा यह है थी कि अमीर डैडी अभी अमीर नहीं थे और गरीब डैडी अभी गरीब नहीं थे दोनों ही अपने करियर शुरू कर रहे थे और दोनों ही दोलत तथा परिवार के लिए मेहनत कर रहे थे परन्तु पैसे के बारे में दोनों के विच्यार और नजरिये एकदम अलग थे उधारन के तोर पर एक डेड़ी कहते थे पैसे का मोह ही सभी बुराईयों की जड़ है जब कि दूसरे डेड़ी कहा करते थे पैसे की कमी ही सभी बुराईयों की जड़ है जब मैं छोटा था तो मुझे दोनों डेड़ीों की अलग अलग सलाओं से दिक्कत होती थी एक अच्छा बच्चा होने के नाते मैं दोनों की बाते सुनना चाहता था पर इसानी यह थी कि दोनों एक सी बाते नहीं करते थे उनके विचारों में जमीन आस्मान का फर्क था खासकर पैसे के मामले में मैं काफी लंबे समय तक यह सोचा करता कि उन में से किसने क्या कहा क्यों कहा और उसका परिणाम क्या होगा मेरा बहुत सा समय सोच विचार में ही गुजर जाता था मैं कुछ से बार बार इस तरह के सवाल पूछा करता उन्होंने इसा क्यों कहा और फिर दूसरे डैडी के दुवारा कही होई बातों के बारे में भी इसी तरह के सवाल पूछता काश मैं यह बोल सकता हाँ वे बिल्कुल सही हैं मैं उनकी बातों से पूरी तरह सेहमत हूँ या यह कहकर मैं सीधे उनकी बात टुकरा सकता था बुड़े को यह भी नहीं पता कि वे क्या कह रहा है चुकि दोनों ही मुझे प्यार करते थे इसलिए मुझे खुद के लिए सोचने पर मज़ूर होना पड़ा इस तरह सोचना मेरी यादत मन गई जो आगे चलकर मेरे लिए बहुत फाइदेमन साबित हूँ अगर मैं एक तरह से ही सोच पाता तो यह मेरे लिए इतना फाइदेमन नहीं होता धन दोलत का विशय स्कूल में नहीं बलकि घर पर पड़ाया जाता है शायद इसलिए अमीर लोग और ज़्यादा अमीर होते जाते हैं जबकि गरीब और ज़्यादा गरीब होते जाते हैं और मध्यम वर्कर्ज में डुबा रहता है हम में से ज़्याद अतर लोग पैसे के बारे में अपने माता-पिता से सीखते हैं कोई गरीब माता-पिता अपने बच्चों को पैसे के बारे में क्या सिखा सकता है वह सिर्फ इतना ही कह सकता है स्कूल जाओ और मेहनत से पढ़ो हो सकता है वह बच्चा अच्छे नंबर से कॉलेज की पढ़ाई पूरी कर ले फिर भी पैसे के मामले में उसके मान सिकता और उसके सोचने का धंग एक गरीब आदमी जैसा ही बना रहेगा यह सब उसने तब सीखा था जब वह चोटा बच्चा था धन का विशे स्कूलों में नहीं पढ़ाया जाता स्कूलों में सेक्षन एक और व्यवसाइक निपूंताओं पर जोड दिया जाता है ने की धन संबंदी निपूंता पर इससे ही एह साप हो जाता है कि जिन स्मार्ट बेंकर्स, डॉक्टर्स और अकाउंटेंट्स के स्कूल में अच्छे नमबर आते हैं वे जिन्दगी विरपैसे के लिए संगर्श क्यों करते हैं हमारे देश पर जो भारी कर्ज लदा हुआ है वहकाफियाद तक उन उच्छित राजनेताओं और सरकारी अधितारियों के कारण है जो आर्थिक नितियां बनाते हैं और मजे की बात यह है कि वे धन के बारे में बहुत कम जानते हैं मैं एकसर नई सदी में आने वाली समश्याओं के बारे में सोचता हूँ तब क्या होगा जब हमारे पास एसे करोणों लोग होंगे जिने आर्थिक और चिकित सकी हैं मदद की जरूरत होगी धन संबंदी मदद के लिए या तो वे अपने परिवारों पर या फिर सरकार पर निर्वरोंगे क्या होगा जब मेडिकेर और सोचल सिक्रिटी के पास पैसा खतम हो जाएगा किस तरह कोई देश तरक्की कर पाईगा अगर पैसे के बारे में पढ़ाई की जिम्मेदारी माता पिता के उपर छोड़ दी जाएगी जिन में से ज़्यातर गरीब हैं या गरीब होंगे चुकि मेरे पास दो पर वहोशाली डेडी थे इसलिए मैंने दोनों से ही सीखा मुझे दोनों की इसला पर सोचना पड़ता था इस तरह से सोचते सोचते मैंने यह भी जान लिया कि किसी व्यक्ति के विचार उसकी जिन्दगी पर कितना जवर्दस्त असर डाल सकते हैं उधारन के तोर पर एक डेडी को यह कहने की आदत थी मैं इसे नहीं खरीच सकता दूसरे डेडी इन शब्दों के इस्तिमाल से चिड़ते थे वे जोड़ देकर कहा करते थे कि मुझे इसके बजाई यह कहना चाहिए मैं इसे कैसे खरीच सकता हूँ पहला वाक्या नकारात्मक है और दूसरा प्रशन वाचर एक में बात खतम हो जाती है और दूसरे में आप सोचने के लिए मजबूर हो जाते हैं मेरे जल्दी अमीर बनने वाले डैडी ने मुझे समझाया कि जब हम कहते हैं मैं इसे नहीं खरीच सकता तो हमारा दिमाग काम करना बंद कर देता है इसके बजाए जब हम यह सवाल पूचते हैं मैं इसे कैसे खरीच सकता हूँ तो हमारा दिमाग काम करने लगता है उनका यह मतलब नहीं था कि आपका जिस चीज़ पर दिल आ जाए उसे खरीदी ले वे लगबग दिवानगी की हद तक अपने दिमाग को कसरत करवाना चाते थे और उनके ख्याल से दिमाग दुनिया का सबसे ताकतवर कंप्यूटर है मेर मानना था कि मैं इसे नहीं खरीच सकता कहना दिमाग की आलश्य की पहचान है हालांकि दोनों इन डेड़ी अपने काम में कड़ी मेनद करते थे परंदु मैंने देखा कि पैसे के मामले में एक डेड़ी की आदत यह थी कि भी अपने दिमाग को सुला देते थे और दूसरे डेड़ी अपने दिमाग को लगातार कसरत करवाते रहते थी इसका दिर काले नतिजा यह निकला कि एक डेड़ी आर्थी ग्रूप से बहुत अमीर होते चले गए जबकि दूसरे डेड़ी लगातार कमजोर होते चले गए इसे इस तरह से समझे कि एक व्यक्ति हर रोज कसरत करने के लिए जिम जाता है जबकि दूसरा व्यक्ति अपने सोफे पर बैट कर टीवी देखता रहता है शरीर की सही कसरत से आफ ज्यादा तंदरूस्त हो सकते हैं और दिमाग की सही कसरत से आफ ज्यादा अमीर हो सकते हैं अलस्य से स्वास्त्य और धन दोनों का ही नुकसान हो גש उन लोगों को सजा देता है जो उत्पादन करते है और उन लोगों को इनाम देता है जो उत्पादन नहीं करते एक डैड़ी से गजआ दो महत थे मेहनेत से पढ़ो ताकि तुमें किसी अच्छी कंपनी में नोकरी मिल जाए जोकि दूसरे डैडी की सीखिया थी मेहनत से पढ़ो ताकि तुम्हें किसी अच्छी कमपनी को खरीदने का मौका मिल जाए एक डैडी कहते थे मैं इसलिए अमीर नहीं हूँ क्योंकि मुझे बाल बच्चों को पालना पड़ता है दूसरे डैडी कहते थे मुझे इसलिए अमीर बनना है क्योंकि मुझे बाल बच्चों को पालना है एक डैडी डिनर की टेबल पर पैसे और बिजनस के बारे में बात करते थे परन्तु दूसरे डैडी बोजन करते समय पैसे की बाते करने से लिए मना करते थे एक का कहना था जहां पैसे का सवाल हो सुरक्षित कदम उठाओ खत्रा मत उठाओ दूसरे का कहना था खत्रों का सामना करना सीखो एक का मानना था हमारा घरी हमारा सबसे बड़ा निवेश और हमारी सबसे बड़ी संपक्ति है जबकि दूसरे का मानना था मेरा घर मेरा दाइतव है और अगर आपका घर आपकी नजर में सबसे बड़ा निवेष है तो आप कष्ट में है दोनों ही टैडि अपने बिल समय पर चुकाते थे परंद उन में से एक सबसे पहले अपने बिल चुकाता था जबकि दूसरा सबसे आखिरी में एक डेड़ी का यह मानना था कि कमपनी या सरकार को आपका ध्यान रखना चाहिए और आपकी जरूरतों को पूरा करना चाहिए वे हमेशा तनख्वा में बड़ोतरी रिटाइर्मेंट योजनाओं, मेडिकल लाबों बिमारी की चुट्टी, चुट्टियों के दिन और बाकी सुईदाओं के लिए चिंतित रहते थे वे अपने दो चाचाओं से बहुत प्रवावित थे जो सेना में चले गई थे और 20 साल के सक्रिय जीवन के बाद उन्होंने अपने रिटाइर्मेंट और जीवन भर के लिए आराम का इंतिजाम कर लिया था वे मेडिकल लाब के विचार को पसंद करते थे और सेना दवारा अपने रिटाइर करमचारियों के दी जारी सुईदाओं की भी तारिफ करते थे उन्हें विश्व देला का टेने और सिस्टम भी काफी पसंद था कई वार नोकरी से आजीवन मिल रही सुरक्षा और नोकरी के लाब नोकरी से ज़्यादा मैत्वकूर्ण हो जाते हैं वे अक्सर यह कहते थे मैंने सरकार के लिए बहुत मेनत से काम किया है इसलिए बदले में मुझे यह लाब मिलने चाहिए दूसरे डैडी पूरी तरह से आर्थिक स्वाव लंबन में विश्वास करते थे वे सुईदाबों की मानसिक्ता के विरोधी थे वे यह मानते थे कि इस तरह की मानसिक्ता लोगों को कमजोर और आर्थी ग्रूप से जरूरतमंद बनाती है उनका द्रड विश्वास था कि आदमी को आर्थी ग्रूप से सक्षम होना चाहिए एक डैडी उस डॉलर बचाने के लिए परिसान रहते दूसरे डैडी एक के बाद एक निवेस करते रहते एक डैडी ने मुझे बताया कि अच्छी नोकरी तलासने के लिए अच्छा बायोड़टा कैसे लिखा जएग दूसरे ने मुझे यह सिखाया कि कैसे मजबूत व्यवसाईक और वित्य योजनाई लिखी जएगी जिससे मैं नोकरियां दे सकूँ दो पर वाव साले डैडियों के साथ रहने के कारण मुझे यह विसलेशन करने का मौका मिला कि उनके विचारों का उनके जीवन पर कितना आसर हो रहा है मैंने पाया कि दरसल लोग अपने विचारों से ही अपने जीवन को दिसा देते हैं उधारन के तोर पर मेरे गरीब डैडी हमेसा कहा करते थे मैं कभी अमीर नहीं बन पाऊंगा और उनकी यह वविश्यवनी सही साबित होई दूसरी तरफ मेरे अमीर डैडी हमेसा कुद को अमीर समझते थे वे इस तरह की बातें करते थे मैं अमीर हूँ और अमीर लोग ऐसा नहीं करते एक बड़े आर्थिक जटके के बाद जब वे दिवालियपन के कगार पर थे तब भी वे खुद को अमीर आदमी ही कहते थे वे अपने समर्थन में यह कहते थे गरीब होने और पैसा ने होने में फर्क होता है पैसा पास में ने होना ऐस थाई होता है जबकि गरीब स्थाई होता है मेरे गरीब डेड़ी यह भी कहते थे मेरी पैसे में कोई रूची नहीं है या पैसा में तपूर नहीं है मेरे अमीर डेड़ी हमेशा कहते थे पैसों में बहुत थाकत है हो सकता है आपके विचारों की ताकत को कभी भी नाम आपा जा सके या पिर उन्हें पूरी तरह से समझाने जा सके फिर भी बच्पन में ही मैं यह समझ गया था कि हमें विचारों पर ध्यान देना चाहिए और अपनी अभी व्यक्ति पर भी मैंने देखा कि मेरे गरीब डैडी इसलिए गरीब नहीं थे क्योंकि वे कम कमाते थे बलकि इसलिए गरीब थे क्योंकि उनके विचार और काम गरीबूं की तरह थे दो डैडी होने के खारण बच्पन से ही मैं इस बारे में बहुत साउधन हो चला था कि मैं किस तरह की विचारदारा को अपना हूँ, मैं किस की बात मानूँ, अपने अमीर डेडी की या अपने गरीब डेडी की, आलंकि दोनों ही सिख्षा और ग्यान को वैत्वपूर मानते थे, परंतु क्या सिखा जाए, इस बारे में दोनों की राए अलग लग थी, एक चाह करते थे, कि मैं अमीर बनने का रहसे सीख लूँ, यह समझ लूँ कि पैसा किस तरह काम करता है, और यह जान लूँ, इससे अपने लिए कैसे काम लिया जाता है, मैं पैसे के लिए काम नहीं करता, इन सब्दों को वे बार बार दोराया करते, पैसा मेरे लिए काम करता है, न कि उनके पास कालेज की बहुत सी डिग्रियां थी जो मेरे अमीर डेड़ी के पास नहीं थी रावर्ट प्रास्ट का सबग रावर्ट प्रास्ट मेरे पसंद दीदा कभी हैं हालांकि मुझे बहुत सी कविताइं पसंद है परन्तु दरोड नाट टेकन मुझे सबसे ज्यादा मैं इसकी सिख्षा का इस्तेमाल हर रोज करता हूँ दरोड नाट टेकन वह राव जिसे चुना नहीं गया पीले जंगल की दो राव बढ़ती थी और अफसोस कि मुझे एक को चुनना था और मैं देर तक खड़ा रहा दूर तक यह देखते हुए कि यह राव कहां तक जाती है जुर्मटो में मुड़ने से पहले फिर मैंने दूसरी रहा चुनी उतनी ही सुन्दर और शायद बैतर भी क्योंकि यहां गास ज्याता थी और कम लोग गुजरे थे हालांकि लोगों के गुजरने से यहां भी उतना ही नुक्सान हुआ था और दोनों ही उस सुबह बराब मैं आख बरकर यह करूंगा आज से सदियों बात शायद एक जंगल में दो रहीं बढ़ती थी मैंने कम चलियोगी रहा को चुना और इसी बात से सारा प्रक पड़ा बहुत समय गुजर चुका है पर मैं अब भी रावट फ्रास्ट की कविता पर चिंतन करता रहता हूं पैस एक बार मैंने यह फैसला कर लिया कि मुझे किसकी बात सुननी है तो उसके बाद मेरी धन संबंदी सिख्षा शुरू हो गई मेरे अमीर डैडी ने मुझे 30 साल से विज्यादा समय तक सिखाया तब तक जब तक कि मेरी उमर 49 साल नहीं हो गई और इसके बाद उन्होंने सिख पैसा तो आता और जाता रहता है पर अगर आप यह जानते हैं कि पैसा किस तरह से काम करता है तो आप ज़्यादा तक्तवर हो जाते हैं और आप दोलत कमाना चालू कर सकते हैं केबल सकारातमक्चिंतन से ही समश्या हल नहीं हो सकती क्योंकि ज़्यादातर लोग स्कूल में पढ़ते हैं और वहाँ वे कभी यह नहीं सीख पाते कि इस पैसा किस तरह से काम करता है इसलिए वे पैसे के लिए काम करने में अपनी सारी जिंद्गी बरबाद कर देते हैं मेरी सिक्ष्य जब शुरू हुई थी तब मैं केवल नो साल का था और इसी कारण मेरे अमीर डैडी ने मुझे जो पढ़ाया वे बहुत आसान थे और सारी बातों को छोड़कर विचार किया जाए तो उन्होंने मुझे 30 साल तक कुल 6 मैंतर पूर्ण पाट पढ़ाई यह पुष्टक उन्हीं छैपाटों के बारे में हैं और इसे भी उतना ही आसान बनाने की कोशिस की गई है जितना की मेरे अमीर डैडी ने मुझे मेरे लिए आसान बनाया था यह पाट आपके लिए जवाब की तरह नहीं लिखे गई हैं बलकि मार्गदर्सक की तरह लिखे गई हैं एसे मार्गदर्सक जो ज़्यादा अमीर बनने में आपकी और आपके बच्चों की मदद करेंगे चाहे बदलती हुई इस एनिस्चित दुनिया में कुछ भी होता र रिच डैड पूर डैड अध्याई दो अमीर लोग पैसे के लिए काम नहीं करते हैं डैडी क्या आप मुझे बता सकते हैं कि अमीर कैसे बना जाएं यह सुनते ही मेरे डैडी ने अपना शाम का अख़वार नीचे रख दिया बेटे क्या तुम अमीर बनना चाते हों क्योंक यार जिमी की ममी अपनी नई कैडलिक कार में आई और वे लोग पिकनिक पर अपने समुंदर तट वाले गार पर जा रही थे जिमी अपने साथ हमने तीन दोस्तों को ले गया परंतु माईक और मुझे नहीं ले गया उसने हमसे यह कहा कि वह हमें इसलिए नहीं ले जाएग नाग तक अपने चसमे को चड़ाया और फिर अख़बार पढ़ने लगी मैं उनके जवाब का इंतजार करता रहा यह है 1956 की बात है तब मैं 9 साल का था किसमत की बात थी कि मैं उसी पविलिक स्कूल में जाता था जिसमें अमीर लोगों के बच्चे पढ़ते थे हम शुगर प्लांटेशन के कस्वे में रहते थे प्लांटेशन के मैनेजर और कस्वे के बाकी लोग जैसे डॉक्टर और बिजनसमें और बैंकर अपने बच्चों को पहली कक्षा से चटी कक्षा तक इसी स्कूल में बेशते थे चटी कक्षा के बाद बच्चों को प्राइवेट और पर रहा होता तो मुझे अलग तरह के स्कूल में बेजा जाता जहां मेरे जैसे परिवारों के बच्चे पढ़ते थे सटीक अक्षा के बाद इन बच्चों की तरह मैंने भी पबलिक इंटरमेडियेट और हाई स्कूल किया होता क्योंकि उनकी ही तरह मेरे लिए भी प्राइविट स्कूल में जाना संभव नहीं था मेरे डेली ने आखिर अख़बार को नीचे रख दिया मुझे पता था वे क्या सोच रही थे उन्होंने दिमे से शुरू किया अगर तुम अमीर बनना चाथे हो तो तुमें पैसा पनाना सीखना चाहिए मैंने पूछा मैं पैसे बनाना किस तरह सीख सकता हूँ अपने दिमाग के इस्तिमाल से उन्होंने मुश्कुराते हुए कहा इसका असली मतलब यह था बस मैं तुम्हें इतना ही बता सकता हूँ या मैं इसका जवाब नहीं जानता इसलिए मुझे तंग मत करूँ अगली सुबह मैंने अपने सबसे अच्छे दोस्त माइक को अपने डेड़ी की बातें बताई जहां तक मुझे याद है उस स्कूल में मैं और माइक ही दो गरीब बच्चे थे माइक भी मेरी तरह था क्योंकि वह भी किस्मत की वज़े से इस स्कूल में था इसा लगता था जैसे किसी ने कस्पे के स्कूलों की सरदें तैक कर दी थी और इसी कारण हम लोग अमीर बच्चों के स्कूलों में पढ़ रहे थे सच कहा जाए तो हम लोग गरीब नहीं थे परन्तु ऐसा हमें लगता था क्योंकि बाकी सभी बच्चों के पास नए बेसबाल गलाउस नई साइकलें और हर चीज नई होती थी मम्मी और डैड़ी हमें भी सभी जरूटों की चीज़ें जिलवाते थे जैसे खाना, घर, कपड़े परन्तु इससे ज़्यादा कुछ नहीं मेरे डैड़ी कहा करते थे अगर तुमें कोई चीज चाहिए तो उसके लिए काम करो हमें बहुत से चीज़ें चाहिए थे परंतु 9 साल के बच्चे के करने के लिए ज़दा काम मौझूद नहीं थे माइक ने पूछा, तो पैसा बनाने के लिए हमें क्या करना चाहिए मैं नहीं जानता, मैंने कहा परंतु क्या तुम ने इस काम ने में मेरे पार्टनर बनना चाहोगे वह है राजी हो गया और उस शनिवार की सुवए माइक मेरा पहला बिजनस पार्टनर बन गया हम दोनों पूरी सुवए यही सोचते रहे कि पैसा किस तरह कमाया जाए कभी कभार हम उन बेफिकर बच्चों के बारे में बतें करते जो जिमी के सुवंदर कट वाले घर पर मजे कर रही होंगी इससे थोड़ी चोट पहुशती थी परन्तु यह चोट अच्छी थी क्योंकि इसने हमें यह सोचने के लिए प्रेदित किया कि पैसा कैसे कमाया जाए आखिरकार उस दो फैर को हमारे दिमाग में बिजली कौन गई यह एक ऐसा विचार था जो माईक ने किसी विज्ञान की किताब में पढ़ा था रोमान्चित होकर हमने हाथ मिलाई और पार्टनर्शिप के पास अब एक बिजनस था अगले कुछ अपतों तक मैं और माईक दोड़ भाग करते रहे हर दरवाजे पर दस्तक देते थे और पडोसियों से कहते थे कि वे अपने इस्तेमाल किये वे टूथ पेस्ट टूब हमारे लिए रख ले हैरत से हमें देखते हुए जालातर लोगों ने मुश्करा कर हमारी बात मान ले उसने हमसे पूछा कि टूथ पेस्ट टूब हमें क्यों चाहिए इसके जवाब में हमने कहा हम आपको यह नहीं पता रखते यह एक बिजनस सीक्रिट है सब्ता गुजटते गई और मेरी माँ बहुत दुकी हो गई अपने कच्चे माल को इकठा करने के लिए हमने जो जगेतु नहीं थी वह उनकी वाशिंग मशिन के ठीक पास थी एक भूरे कार्डबोर के बकसे में जिसमें कभी केचप की बोतले रखी रहती थी हमारे इस्तेमाल किये हुए टूथ पेस्ट के टूब्स और मैं यह नहीं सुनना चाहती कि यह एक बिजनस सिगरेट है इस कच्रे को साफ कर दो या मैं इसे बाहर उठा कर फैंक दूँगी माईक और मैंने उनके हाथ पेर जोड़े उन्हें यह बताया कि हमारी ही जल्दी हमारा कच्चा माल पर अप जमा हो जाएगा और फिर हम उत्वादन शुरू कर देंगे हमने उन्हें बताया कि हम कुछ पडोशियों का इंतजार कर रहे थे ताकि वे अपने टूथ पेस्ट के ट्यूब्स खतम कर ले माने हमें एक अपते की मौलत दे दी उत्वादन का काम यह था कि वे पडोशियों को अपने टूथ पेस्ट चल्दी खतम करने के लिए कहे और साथ में यह भी जोड़ दे दान्त के डाक्टरों का कहना है कि दिन में कई बार ब्रश करना चाहिए मैं उत्वादन की परक्रिया को ठीक ठाक करने में जुट गया एक दिन मेरे डैड़ी अपने एक दोस्त के साथ कार में बैठकर पोर्च में आई और उनके आश्चरिया का ठीकाना नहीं रहा जब उन्होंने वहाँ नो साल के दो बच्चों को उत्वादन की परक्रिया में पूरी कती से जुटे देखा हर तरब बारिक सफेद फाउडर बिखरा हुआ था एक लंबी मेजबर स्कूल से लाए गए दूद के छोटे कार्टन थे और हमारे परिवार की हिवाची ग्रिल लाल दैकते कोईलों के साथ अधिक्तम गर्मी पर चल रही थी डेड़ी साथ आनी से चल कर हमारे करीब आए चोकि हमारी उत्पादन की परक्रिया ने पोर्ट्स पर कबजा कर लिया था इसलिए उन्हें कार बाहर ही खड़ी करनी पड़ी जब वे और उनके दोस्त पास आई तो उन्होंने कोईलों के उपर रखा एक स्टील का बर्तन देखा जिसमें टूथपेस्ट के ट्यूथ पिगल रहे थे उन दिनों टूथपेस्ट प्लास्टिक के ट्यूप्स में नहीं आते थे ट्यूप्स सीसे के बने होते थे एक बार पेंट जल जाए तब हम ट्यूप्स को स्टील के बर्तन में डाल देते थे ताकि वे पिगल कर दरववया के रूप में आसके इस पिगले वे सीसे को हम छोटे छेद वाले दूद के काटनों में डाल रहे थे दूद के इन काटनरों में प्लास्टे का पेरिस बरा था हर तरफ फैला सफेद पाउडर प्लास्टे ही था जिसमें हमने पानी मिलाया था जल्द बाजी में मैंने उसके बैक को गिरा दिया था और पूरी जमीने से लग रही थी जैसे वहां अभी अभी वर्प का तुपान आया हूँ दूद के काटन बाहरी बक्से थे जिनके विदर प्लास्ट आप पेरिस के सांसे थे मेरे डैडी और उनके दोस्त में देखते रहे और हम पिगले वे सीसे के प्लास्ट आप पेरिस के क्यूब के उपर से चोटे छेद में डालते रहे संभल कर मेरे डैडी ने कहा मैंने बिना सीर उपर उठाई हमी बरती आखिरकार जब सीजे को डालने का काम खतम हो गया तो मैंने स्टील के बरतन को नीचे रख दिया और फिर अपने डैड़े की तरफ देखकर मुस्कुराया उन्होंने अलकी मुस्कान के साथ पूछा तुम लोग क्या कर रहे हो हम वही कर रहे हैं जो आपने बताया था हम अमीर बनने जा रहे हैं मैंने कहा हाँ माइक ने सिर को हिलाते हुए और मुस्कराते हुए कहा हम दोनों पाटनर हैं डैड़ी ने पूछा और इन प्लास्टर के संसों में क्या है देखिए मैंने कहा इनमें एक बहुत अच्छी चीज है चोटे अतोडे से मैंने सील को ठोका जिससे बाहर ही खोल तूट गया सावदानी से मैंने उपर के आदे प्लास्टर को अटाया और जस्ते का एक सिक्का बाहर किर गया हे बगवान मेरे डैड़ी ने कहा तो तुम लोग जस्ते के सिक्के डाल रहे थे बिलकुल सही माइक ने कहा हम वही कर रहे थे जैसा आपने हमसे कहा था हम पैसा बना रहे थे मेरे डैड़ी के दोस्ट जोर से हंसने लगे मेरे डैड़ी भी मुस्कुराई और उन्होंने अपना सीरे लाया उनके सामने आग और टूथ पेस्ट की टूपस के बखसे के साथ सफेद धूल में लिप्टे हुए दो बच्चे खड़े थे जो इस कान से उस कान तक मुस्कुरा रहे थे उन्होंने हमसे कहा कि हम सब कुछ छोड़ कर उनके साथ चले और घर के सामने वाली सीड़ी पर बैखें मुस्कुराते हुए उन्होंने हमें जालसा से सब्द का मतलब समझाया हमारे सपने दरासा ही हो गई थे तो आपका मतलब है कि यह गैर कनूनी है माइक ने कामती आवाज में पूछा छोड़ो भी डेड़ी के दोस्त ने कहा हो सकता है कि बच्चे अपने जन्मजात पर तिवागों विक्षित कर रहे हो मेरे डेड़ी हमें गुपते रहे हाँ यह गैर कनूनी है डेड़ी ने नर्मी से कहा परंतु तुम लोगों ने यह साबित कर दिया कि तुम में बहुत ज़्यादा रसनात मक्ता और मॉलिक भी जा रहे इसी तरह आगे बढ़ते रहो मुझे तुम पर गर्व है निराश होकर माई कोर में तकरिबन बीस मिनिट तक चुप चाप अपना सिर पकड़ कर बैठे रही इसके बाद हमने सारा आटाला साब करना शुरू कर दिया पहले ही दिन हमारा बिजनस चौपट हो गया था पाउडर साब करते वे मैंने माईक की तरफ देखा और कहा मुझे लगता है जिमी और उसके दोस्त ठीक है हम सचमुश गरीब है जब मैंने यह कहा तब डैडी बस जाने ही वाले थे बच्चो उन्होंने कहा और उसके सपने देखते रहते हैं तुमने कुछ किया है मुझे तुम दोनों पर गर्व है मैं एक बार फिर से यही कहूंगा आगे बढ़े चलो हार मत मनो माईक और मैं खामोस खड़े रहे यह सब चुनने में अच्छे थे परंथु हमें यह पता नहीं था कि हमें क्या करना चाहिए तो एसा क्यों है डेडी कि आप अमीर नहीं है मैंने पूचा क्योंकि मैंने एक स्कूल टीचर بنने का فیصلा लिया था स्कूल के टीचर अमीर बनने के बारे में नहीं सोचते हम सिर्फ पढ़ाना पसंद करते हैं कास कि मैं तुम लोगों की मदद कर सकता परन्तु हकीकत में मैं यह नहीं जानता कि दोलत कैसे कमाई जाती है माईक और मैं फल्टे और अपने सफाई अभियान में जुट गई डैडी ने कहा अगर तुम लोग यह सीखना ही चाते हो कि अमीर कैसे बना जाता है तो मुझ से मत पूछो माईक तुम अपने डैडी से ही यह सवाल पूछो मेरे डैडी माईक ने हैरानी से कहा हाँ तुमारे डैडी मेरे डैडी ने मुश्कराकद हो रहा है तुम्हारे डैडी और मेरा बैंकर एक ही है और वह तुम्हारे डैडी की बहुत तारिफ करता है उसने मुझे कई बार यह बताया है कि पैसा बनाने में तुम्हारे डैडी का कोई जवाब नहीं है मेरे डैडी माइक ने एक बार फिर हैरानी से पुछा फिर ऐसा क्यों है कि स्कूल के अमीर बच्चों की तरह हमारे पास शांदार कार और आलिसान बंगला नहीं है शांदार कार और आलिसान बंगले के होने का यह मतलब नहीं कि आप निस्ट रूप से अमीर है या आप पैसा बनाने की कला जानते है डैडी ने जबाव दिया जीमी के डैडी सुगर प्लांटेशन में काम करते हैं उन में और मुझ में ज्यादा फर fresh नहीं है वे एक company के लिए काम करते हैं और मैंशार कार के लिए company उने कार खरीद कर दे देती है इसमें शक्कर की कंपनी आर्थिक संकड में फजी हुई है और जीमे के डैडी के पास जल्दी कुछ नहीं बचेगा तुम्हारे डैडी अलग है माई एसा लगता है कि वे एक समराज ये बनाने जा रहे है और मेरा अंदाजा है कुछी सालों में बहुत अमीर बन जाएंगी यह सुनकर माईक और मैं एक बार फिर रोमांचित हो गई नए उत्सा से हमने अपने डूबी वे वेवसाई के कच्रे को साफ करना शुरू कर दिया जब हम सभाई कर रहे थे तो हमने यह भी योजना बना ली कि कब और कैसे माईक के डड़ी से बात की जाए समझ्य यह थी कि माईक के डड़ी बहुत जारा काम करते थे और तेर रात तक घर नहीं लोटते थे माइक के डैडी के पास कई वेराउज, कंस्ट्रक्शन कम्पनी, स्टोर्स की स्रंगला और तिन रेस्तरा थे रेस्तराओं के कार्णी उन्हें घर लोटने में देरी हो जाती थी सफाई खत्म करने के बाद माइक बस पकड़ कर अपने घर चला गया वेर बने डैडी से बात करने वाला था, चाहे वे कितनी देर से घर लोटे और उन से पूछने वाला था कि क्या वे हमें अमीर बनने की तरकीब सिखाने के लिए तयार है माइक ने मुझसे वादा किया कि जैसे ही वह अपने डैड़ी से बात कर लेगा वह अब मुझे फोन करेगा चाहे कितनी देर क्यों नहीं हो जाए फोन रात को साड़े आठ बजे आया ओके अगले शनिवार मैंने का रहा और फोन रख दिया माइक के डैड़े माइक और मुझसे मिलने के लिए तयार हो गए थे शनिवार की सुबह साठे साथ बजे मैंने शहर के दूसरे हिसे में जाने के लिए बस पकड़ी माइकल और मैं सुबह आठ बजे उसके डैड़ी से मिले थो पहले से इव्यश्क थे और उनके पास एक गंटे से भी ज्यादा का काम मुझूद था जब मैं उनके साधान सोटे और साफ गर के सामने पहुंचा तो मैंने देखा कि उनका कस्ट्रक्शन सुपरवाईजर अपने पिक अप ट्रक में वहां से जा रहा था माइक मुझे दर्वाजे पर ही मिल गया डैडी अभी फोन पर है और उन्होंने काया कि हम लोग पीछे के पोर्स में उनका इंतजार करें माइक ने दर्वाजा कोलते हुए कहा जब मैंने उस पूराने घर की देलेज के अंदर कदम रखा तो लकडी के पूराने फर्स की चर्म राहट सुनाई दी दर्वाजे के बीतर सस्ती सी चटाई थी चटाई वहां इसलिए रखी गई थी ताकि फर्स पर पड़े अंगिनत कदमों के निशानों को चुपाया जा सके हालांकि वह साब थी पर ये एस्पष्ट दिखता था कि उसे बदल लेना चाहिए जब मैं संक्रे लिविंग रूम में गुसा तो मेरा दम गुटने लगा था वहां पुराने फर्निचर की बू आ रही थी और निश्ची दूरों से उस फर्निचर को संग्राले में होना चाहिए था सोबे बर दो मैलाएं बैटी थी उनकी उमर मेरी मां से थोड़ी ज़्यादा थी मैलाओं के सामने एक पुरूस मजदूरों के कपड़ों में बैठा हुआ था उसने खाकी पैंट और खाकी शर्ट पैन रखा था हलांकि कपड़े साफ और प्रेस किये हुए थे पर उन्हें स्टार्च नहीं किया था उस आदमी की उमर मेरे डेडी से लगबग 10 साल ज़्यादा होगी शायद 45 साल जब मैं और माईक उनके पास से गुजरिते हुए किचन की तरफ गई जहां से पोर्च का रास्ता था तो वे मुश्कुराई मैं विजवाब में शर्मा कर मुश्कुरा दिया ये लोग कोन हैं? मैंने पुछा अरे ये लोग डेडी के लिए काम करते हैं बुड़ा व्यक्ति उनके वे रावसों को संबालता है और मेलाई रेस्त्राओं की मैनेजर है और तुमने उस कंस्ट्रक्शन सुपर्वाइजर को तो देखा ही होगा जो यहां से पचास मिल दूर एक सड़क पर योजना पर काम कर रहा है उनका दूसरा सुपर्वाइजर जो पहुत से घर बना रहा है वे तुमारे आने से पहले ही जा चुका है क्या एसा हमेसा ही होता है मैंने पूछा हमेसा तो नहीं परक्सर एसा ही होता है माइक ने कहा और मेरे पास अपने कुर्सी खिंचते वे मुस्कुराया मैंने उनसे पूछा था कि क्या वे हमें पैसा बनाना सिखाएंगे माइक ने मुझे बताया अच्छा और उन्होंने इसका क्या जवाब दिया मैंने साउधानी पूर्वर उच सुकता से पूछा पहले तो उनके चेहरे पर आशी आई पर फिर कुछ सोचकर उन्होंने कहा कि वे हमारे सामने एक उफर रखेंगे अच्छा मैंने कहा और अपने कुर्सी की पीट दिवार स सारे टिका बैठा रहा माइक ने भी ऐसा ही किया क्या तुम्हें पता है कि वे कौन सा आफर देने वाले हैं मैंने पूछा नहीं पर हमें जल्दी इसका पता चल जाएगा अचानक माइक के डैड़ी उस पूराने दर्वाचे से गुश कर पोर्च में दाखिल हुए माइक और मैं अपने पैरों पर कूद गए आदर के कार नहीं बल्कि इसलिए कि हम चोंग गए थे तो बच्चों तयार हो माइक के डैड़ी ने एक कुर्शी हमारे पास खिसकाते हुए पूछा हमने अपने सी रह लाए और अपने कुर्शियों को दिवार के पास से खिंच कर उनके सामने रख लिया वे विशाल सरीर के मालिक थे लगबग 6 पिट उन्चे और 200 पाउंड बजनी मेरे डैड़ी इससे उन्चे थे लगबग ऐसी बजन के और माइक के डैड़ी से 5 साल ज़्यादा बड़े वे लगबग एक जैसे ही थे हलाँके दोनों एक ही प्रजाती के नहीं थे हो सकता है कि उनकी उर्जा एक सी हो माइक का कहना है कि तुम पैसा कमाना सीखना चाते हो क्या यह सही है रावट मैंने ततकाल से हम्ती में अबना सेरी लाया हलांकि मुझे थोड़ा सा डर भी लग रहा था उनके शब्दों और मुस्कुराट के पीछे बहुत ताकत थी अच्छा यह रहा मेरा आपर मैं तुमें सिखाऊंगा परंतु मैं इसा क्लासरूम की शैली में नहीं करूँगा अगर तुम मेरे लिए काम करोगे जैसा कि तुम लोग स्कूल में करते हो तो इससे मेरा समय बरबाद होगा यह मेरा आफर है इसे या तुमान लो या फिर वापस लोड़ जाओ क्या मैं आप से पहले एक सवाल कर सकता हूँ मैंने पूछा नहीं इसे या तो मान लो या फिर वापस लोड जाओ मेरे पास परबात करने के लिए फाल तू समय नहीं है अभी डेर सा काम पड़ा है अगर तुम में ततकाल फैसला करने की क्षमता नहीं है तो तुम कभी पैसा बनाना नहीं सीख पाओगे मोके आते हैं और चले जाते हैं इसलिए ततकाल निरने लेने की क्षमता एक मेहत्वपून कला है तुमने जैसा चाहा था वैसा एक मोका तुमारे सामने मौजूद है अगले दस सेगेंड में या तो पड़ाई चलू हो जाएगी या फिर यह हमेशा के लिए खतम हो जाएगी माइक के डैड़ी ने चिड़ने वाली मुस्कुरार्ट के साथ कहा मन्जूर हम दोनों ने कहा बहुत बढ़िया माइक के डैड़ी ने कहा दस मिनिट में मिसेज मार्टिन आ जाएगी उनसे बाते करने के बाद मैं तुम्हें उनके साथ बहस दूँगा और तुम लोगों का काम शुरू हो जाएगा मैं तुम्हें एक गंटे के दस सेंट दूँगा और तुम हर सेनिवार तीन गंटे काम करूँगे पर आज तो मेरा साफ्ट वाल का मैच है मैंने कहा माईक के डैड़ी ने अपनी आवाज को दिल्मा परंतु कड़क करके कहा या तो मान लो या फिर वापस लोड़ जाओ मान लिया मैंने जबाब दिया साफ्ट बाल खेलने के बज़ाए काम करने और सीखने का भी कल्ब चुनने में ही समझदारी थी शनिवार की खुस उमा सुबह नो बज़े माईक और मैं मिसेज मार्टिन के साथ काम कर रहे थे वे एक दयालू और धहरे अवान मही ला थी वे हमेशा कहा करते थी कि माईक और मुझे देखकर उन्हें अपने दोनों बच्चों की यात आ जाती है और अब वे बड़े हो गई थी तदा दूर चले गई थे हालांकि वे दयालू थी पर उन्तु वे कड़ी मेनत में बरोसा करते थी और इसलिए वे हमें हमेशा काम में जुटाई रखते थी वे बहुत कड़क मेनेजर थी हम तीन गंटे तक डिवाबन साबानों को सेल पर से उतारते थे उनकी दोल साफ करते और फिर उन्हें करेने से जमाते थे यह बड़ी मेहनत का काम था और बहुर यतकावी माइक के डेड़ी को मैं अपना आमीर ठेरी कहता हूँ उनके पास इस तरह के नो सुपरेस्ट थे जहां पार्किंग के लिए बहुत सी जगह थी पर सेवन इलेवन कन्विनियन्स स्टोर के शुरवाती संसकर्ण थे परोडोस के जनरल स्टोर जहां लोग दूद, प्रेड, बटर और सिगरेट चैज़े-चीज़ें खरीते थे समझे यह थे कि हवाई में एर कंडिशनिंग नहीं थी और गर्मी के कार्ण स्टोर से अपना दरवाजा बन नहीं कर सकते थे स्टोर के दोनों और दरवाजों को पूरा खुला रखा जाता था ताकि सड़क और पार्किंग के जगे सामने दिखती रहे जब भी कोई कार पार्किंग में आती तो उसके साथ दूल का गुबार भी आता था जो स्टोर में गुशकर डिबों पर जम जाता था इसलिए हम लोगों की नोगरी तब ही तक चलती जब तक की एर कंडिशनें नहीं हो जाती तीन अफ़्तों तक माईक और मैं मिसेज मार्टिन के साथ जाकर तीन गंटे तक काम करते रहे दुपएर तक हमारा काम खतम हो जाता था और वे हम मेंसे हर एक के हात में इसलिए मैं अपने कमाई को कमिक्स पर खर्च कर देता था और घर लोड़ जाता था चोथे हफते के बुद्वार तक मैंने काम छोड़ने का मन बना लिया था मैं सिर्प इसलिए काम करने के लिए तैयार हुआ था क्योंकि मैं माईक के डैड़ी से ऐसा कमाना सीखना चाता था चोथे हफते के बुद्वार तक मैंने काम छोड़ने का मन बना लिया था मैं सिर्प इसलिए काम करने के लिए तैयार हुआ क्योंकि मैं माईक के डैड़ी के पास ऐसा कमाना सीखना चाता था इसलिए मैं दस सेंट परती गंटे के गुलामी कर रहा था और सबसे बड़ी बात तो यह थी उस पहले सेनिवार के बात से मैंने माईक के डेड़े खुद देखा तक नहीं मैं काम सोड़ रहा हूँ मैंने लंज के समय माईक से कहा स्कूल लंज बड़ा निरासा जनक था स्कूल भी उबाऊ था और अब तो मेरे पास सेनिवार भी नहीं थे इसलिए मैं इंतजार कर सुकूँ परनतु 30 सेंट के कारण मुझे बहुत दक्का लगा है इस बार माईक मुस्कुराया तुम किस बात परांस रहे हो मैंने गुष्चे और खुंठा से पूछा डैडी ने कहा था कि यह साई होगा उन्होंने कहा था कि जब तुम काम छोड़ने का फैसला कर लो तब वे तुमसे मिलना चाहिने क्या मैंने आवेस में पूछा क्या वे मेरे उपता जाने का इंतजार कर रहे थे कुछ-कुछ एक ने कहा मेरे डैडी जरा अलग किसम के थे उनका सिखाने का तरीका तुम्हारे डैडी के पढ़ाने के तरीके से बिलकुल अलग है तुम्हारे ममी डैडी बहुत बाते करते हैं दूसरी तरफ मेरे डेड़ी को कम बोलते हैं। तुम सिर्फ इस सनिवार तक इंतजार कर लो। मैं उन्हें बता दू कि तुमने काम सोड़ने का फैसला कर लिया है। इसका मतलब यह है कि मेरे साथ नाटक खेला गया है। नहीं ऐसा नहीं हुआ है पर शयद हो सकता है। डेड गरीव डेड़ी कहता हूँ। यह मानते थे कि मेरे अमीर डेड़ी बाल स्रम कारूनों को लंगन कर रहे थे और इस पूरे मामले की जांच होनी चाहिए। मेरे पडेली के गरीव डेड़ी ने मुझसे यह कहा कि मैं अच्छी तनकुआ मांगू। कम से कम 25 सेंट परती गंट मेरे गरीव डेड़ी ने मुझसे कहा कि अगर मेरी तनकुआ नहीं बढ़ती तो मुझे ततकाल नोगरी छोट देनी चाहिए। और वैसे भी तुम्हें इस गटिया काम की जरूरत नहीं है। मेरे गरीव डेड़ी ने जला कर कहा। पास था। मैंने कमरे के चारों तरफ देखा परंतु मुझे माइक नहीं डिखा। अजीब सा महसूस करते हुए मैं उन्हीं दोनों मैलाओं की बगल में बैठ गया जो मुझे चार अपते पहले वहीं पर मिले थी। वे मुसकराई और सोपे पर थोड़ी सी खिसक गई ताक बैठा और पिर वहे भी निकल गर चला गया। घर खाली था और हुआई में खुशन वासुबै को मैं सीलन बरे अंदेरे लिविंग रूम में बैठा हुआ था और इस बात का इंतजार कर रहा था कि एक लालची और बच्चों का सोशन करने वाल आदमी मुझ से बाते करे। मैं सुन सकता था कि वे फोन पर बाते कर रहे थे। ओफिस में इधर उदर के काम कर रहे थे और मुझे नजर अंदास कर रहे थे। मेरी इच्छा तो हो रही थी कि मैं उस गभंडी आदमी से बिना मिले ही गर लोट जाओ। पर किसी वज़े से रुप गया। आखिर पंद्रह मिनट भाद ठीक नो जे अमीर डैडी अपने अफिस से बाहर निकले बिना कुछ कही उन्होंने हाथ से मुझे इसारा किया कि मैं उनके दर्वे नूँ आफिस में आ जाओ। अमीर डैडी ने आफिस की कुर्सी में बैटते हुए कहा या तो तुम्हारी तंखवा बढ़ाई जाए या तुम काम छोड़ रहे हो है ना। हाँ समझोते के मुताबिक आप अपनी शर्थ पूरी नहीं कर रहे हैं। मैंने लगवगासों से विगस्वर में कहा नो साल के बच्चे के लिए एक वेसक का सामना करना बहुत ज़्यादा डरावना था। आपने कहा था कि अगर मैं आपके लिए काम करूँगा तो आप मुझे पैसा कमाना सिखाएंगे। अपनी तरफ से मैंने आपके लिए काम किया है। मैंने कड़ी मेहनत की है। इस काम के लिए मैंने अपने बेसबाल गेम की भी कुर्भाने दी हैं और अब आप अपने वादे से मुकर रहे हैं आप नो मुझे कुछ भी नहीं चिखाया आप दोपे बाज़ जैसा शायर के सभी लोग कहते हैं आप लाल्ची हैं आपके और पैसा कमाना चाहते हैं और अपने करमचारियों का बिल्कुल ध्यान नहीं रखते आपने मुझे इतनी देर तक बाहर बिठाई रखा और मेरी जराब इज़त नहीं मैं एक चोटा सा बच्चा हूँ और आपको मेरे साथ इससे बेतर बरताव करना चाहिए था अमीर डैड़ी अपने कुर्सी में पीछे जुग गई अपने हाथों को ठुड़ी तक लाकर उन्होंने मुझे गुरा यह साल लग रहा था जैसे वे मेरा स्विशलेशन कर रहे हूँ बुरा नहीं है उन्होंने कहा एक महिने से भी कम समय में तुम वही बहसा बोल रहे हो जो मेरे ज़्यादा तर करमचारी बोलते हैं क्या मैंने पूचा मैं समझ नहीं पा रहा था कि वे क्या कह रहे थे और इसलिए मैंने अपना दुबड़ा रोना चालू रखा मुझे लगता था कि आप अपने वादे पर काईम रहेंगे और मुझे कुछ सिखाएंगे इसके बजाए आप तो मुझे पर अत्याजार करना चाहते है यह तो जुल्म है सरा सर जुल्म मैं तुम्हे सिखा तो रहा हूँ ड़ेडी ने दिमे से आवाज में कहा आपने मुझे क्या सिखाया कुछ भी नहीं मैंने गुस्झे में कहा एक बार मैं संद जिक्कों में काम करने के लिए तयार हो गया उसके बाद तो आपने मुझे बात तक नहीं की दस सेंट परती गंटे, मैं आपके शिकायत सरकार से करूँगा, हमारे देश में भी बालक श्रम कनून है, आप तो जानते ही हैं, पिर मेरे डेड़ी सरकार के लिए काम करते हैं, शाबास, हम इस डेड़ी ने कहा, अब तुम उन जादातर लोगों भी बासा बोल रहे हो, जो क मुझे ये लग रहा था, कि कम उमर के बावजूद में बावदूरी से बतें कर रहा था, आपने मुझे जुट पुला, मैंने आपके लिए काम किया, और आपने अबादा पूरा नहीं किया, आपने मुझे कुछ भी नहीं सिखाया, कौन कहता है कि मैंने तुम्हें कुछ न अंदाज में कहा, क्या सिखाने का मतलब के बासन या बादचीत ही होता है, अमेरे डैड़ी ने पूछा, और क्या, मैंने चवाब दिया, इस तरह से वे तुम्हें स्कूल में सिखाते हैं, उन्होंने मुझकरा कर कहा, परंतु जिन्दगी तुम्हें इस तरह नहीं सिखाती और मेरा यह मानना है कि जिन्दगी सबसे बड़ी है टीचर होती है, ज्यादातर वक्त जिन्दगी आपसे बातें नहीं करती, यह एक तरह से आपको धक्का देती है, हर धक्के के जरीए जिन्दगी आपसे कहती है, जाग जाओ, मैं तुम्हें कुछ सिखाना चाहती हूँ, यह आदमी किसी बेज सिर्पैर की बातें कर रहा था, मैंने अपना आपसे पूछा, जिन्दगी अगर मुझे तक्का देती है, तो इसका मतलब है कि जिन्दगी मुझे बातें करती है, अब मैं जान चुका था, कि मुझे यह काम तदकाल छोड़ देना चाहिए, मैं किसी य इसा नहीं करते हो, तो जिन्दगी तुमें लगातार दख्के देती रहीगी, लोग दो चीजें करते हैं, कुछ लोग जिन्दगी के दख्के को सेहन करते चले जाते हैं, बाकि लोग गुसा हो जाते हैं, और जिन्दगी को दख्का दे देते हैं, परंतु वे दख्के देत कुछ लोग हर मान लेते हैं और ़िए बाकि की लोग लड़ते हैं कुछ लोग सबक्त सीخ लेते हैं और आगे बढ़ते हैं वे जिन्दगी के दुक्षागत सवागत करते हैं इन गिनिया चुने लोगों के लिए इसका मतलब यह होता है कि उन्हें कुछ नया सीखना चाहिए वे सीखते हैं और आगे बढ़ जाते हैं ज्यादातर लोग छोड़ देते हैं और कुछ लोग तुमारी तरह लड़ते भी हैं अमीर डैड़ी खड़ी होगे और उन्होंने टूटी-फूटी किड़की को बंद कर लिया अगर तुम यह सबक सीख लेते हो तो तुम एक समझदार अमीर और सुखी युवक बन सकते हो अगर तुम यह नहीं सीखते तो तुम जिंदगी बर अपनी समझ्याओं के लिए अपनी नोकरी कम तनख्वा या अपने बोस को कोशते रहोगे तुम हमेशा ऐसे बड़े मोके की उमीद करते रहोगे जो आए और तुमारी आर्थिक समझ्याओं को सुलजा दे अमीर डैडी ने मेरी तरफ देखा कि क्या मैं अब भी उनकी बातें सुन रहा हूँ उनकी आँखे मेरी आँखों से मिली हमें एक दूसरे की तरफ देखते रहे और हमारी आँखों के बीच संप्रेशन की दारहें बेहने लेगी आखिर जब मैं उनके संदेश का मतलब समझ गया तो मैंने अपनी नजरें जुखा ली मैं जान गया था कि वे सही थी मैं उन्हें दोसी ठहरा रहा था जबकि सीखने के जित मेरी ही थी मैं फालतों में लड़ा था अमीर डैडी ने कहा अगर आप इस चीजिए करते रहेंगे और किसी ऐसे वक्त का इंतजार करते रहेंगे जो आने वाला नहीं है और फिर आप एक बोरिंग बुड़े की तरह मर जाएंगे आपके बहुत से दोस्त होंगे जो आपकी सिर्प इसलिए तारिफ करेंगे क्योंकि आप एक मेहनती और भले आदमी आपने अपने जिन्दगी सुरक्षित खेल खेलने और सही चीजें करने में गुजार दे परन्तु सच बात तो यह है है कि आपने जिन्दगी के थपेड़ों के सामने उटने टेक दी आप खत्रा मौल लेने की कलपना तक से डरते थे हकीकत में तो आप जीतना चाहते थे परन्तु आपके लिए हारने का डर जीतने के रोमान्स से ज़्यादा ताकतवर साबित हुआ अंदर से आप और के वलाब जान पाएंगे कि आपने कभी जीतने की कोशिस नहीं की आपने सुरक्षित खेल खेलने के विकल्प चुना हमारी नजरें एक बार फिर मिले दस सेगेंद तक हमें एक दूसरे की तरफ देखते रहे और एक बार फिर मैंने तभी नजरें हटाई जब मैं उनकी बात समझ गया आप मुझे दक्का दे रहे थे मैंने पूछा कुछ लोग ऐसा कह सकते हैं हमेरी डैड़ी मुस्कुर है मैं तो यही कहूँगा कि मैं तुम्हें जिन्दगी का सवाद सखा रहा था कैसा सवाद मैंने कूछा मैं अब भी गुसा था परंतु अब मेरे जी कैसा भी जाग गई थी अब मैं सीखने के लिए तयार भी था तुम दोनों यह से पहले लोग हो जिन्हों नो मुझे पैसा बनाने की कला सीखने का आग रखिया मेरे पास डेट सो से भी ज़्यादा करमचारी है पर उन में से एक ने भी मुझे पैसा कमाने की कला सीखने के बारे में नहीं पूछा वे मुझे नोकरी मांगते हैं तंकवा मांगते हैं परंतु पैसा बनाने की कला नहीं सीखना चाते तो ज़्यादातर लोग इस तरह अपनी जिन्दगी के पैसे के लिए काम करने के लिए बर्बाद कर देते हैं और आखिर तक कि यह कभी समझ नहीं पाएंगे कि दरसल वे किस के लिए काम कर रहे हैं मैं पूरा ध्यान लगा कर उनकी बात सुनता रहा तो जब माईग ने मुझे कहा कि तुम पैसे कमाने के कला सीखना चाहते हो तो मैंने एक ऐसा कॉर्स तयार किया जो असले जिन्दगी के करीब था मैं बोलते बोलते ठक जाता पर अंतु तुम कभी मेरी बात का मतलब नहीं समझ पाते इसलिए मैंने यह फैसला किया कि तुम्हें जिन्दगी के थपेड़ों का स्वात चखा दिया जाए ताकि तुम मेरी बात सुन भी सको और समझ भी सको इसी कारण मैंने तुम्हें एक गंटे के दस सेंट दी तो दस सेंट परती गंटे काम करने के बाद मैंने क्या सबक्सी खाया यही कि आप गटिया है और अपने करमचारियों का सोसन करते है अमीर डैडी अपनी कुर्सी पर पीछे की तरफ जुकते हुए जोर से हंसने लगे जब उनकी हंसी बंद हुई तो उन्होंने कहा अच्छा होगा अगर तुम अपना सोचने का नजरिय बदल लो मुझे समश्या मत बनाओ मुझे दोस्त देना छोड़ दो अगर तुम सोचते हो कि तुम्हारी समश्या मैं हूँ तो तुम्हे मुझे बदलना चाहिए इसके बजाए अगर तुम्हें यह लगता है कि तुम्हारी समश्या तुम खुद हो तो तुम खुद को बदल सकते हो सीख सकते हो और ज़्यादा समझतार बन सकते हो ज़्यादातर लोग साते हैं कि दुनिया का हर आदमी बदल जाए बस हम खुद ही नहीं बखले मैं तुम्हें यह बता दू कि किसी दूसरे को बदलने से ज़्यादा आसान है यह कि खुद को बदला जाए मैं आपके बाद ठीक से समझ नहीं पाया मैंने कहा अपनी समझ्याओं के लिए मुझे दोज देना छोड़ दो अमीर डैड़ी ने अधिरता से कहा पर आपने मुझे सिर्फ दस सेंट का इवेतन दिया तो तुमने क्या सिखा अमीर डैड़ी ने मुस्करा कर पूछा यही कि आप गटिया हैं मैंने सरात वरी मुस्कान के साथ कहा अच्छा तो तुम यह सोचते हो कि समश्या मैं हूँ अमीर डैड़ी ने कहा वो तो आप है ही खैर इसी तरीके से सोचते रहूँ और तुम जिन्दगी बर कुछ नहीं कर पाऊगे अगर तुमारा नजरिया यही है कि समश्या मैं हूँ तो तुमारे पास क्या विकल्ब रह जाते है अगर आप मेरे तंक्वा नहीं बढते अगर आप मेरे तंक्वा नहीं बढते या मुझे जादा इच्छत नहीं देते तो मै काम छोड़ कर चला जांगा ठीक है? हमये डेड़ी ने कहा और ज्यादातर लोग यही करते हैं पर काम छोड़कर चले जाते हैं और दूसरी नोकरी की तलास करते हैं जहां उन्हें बेहतर मौके और ज्यादा अच्छी तनक्वाइं मिलती है तुम्हें यह कलत फैमी होती है नई नोकरिया ज्यादा तनक्वा से समश्या सोल सकती है ज्यादा तर मामलों में ऐसा नहीं होता तो समश्या किस तरह सोल सकती है मैंने पूछा दस सेंट परती गंटे के हिसाब से तनक्वा लेकर मुस्कुराते हुए अब मेरे डैड़ी मुस्कुराई यही बाकी लोग करते हैं वे यह जानते हुए कि कम तंकौवा में काम करते हैं क्योंकि नोकरी छूट जाने पर उनका और उनके परिवार का पेट कैसे बरेगा इसलिए मन मसोश कर वे नोकरी करते हैं और यह सोचकरतन को अबढ़ने का इंतजार करते हैं कि ज्यादा पैसा आने से समच्छा सोलच जाएगी ज्यादातर लोग ऐसा ही सोचते हैं और कड़ी मेहनत करते हुए दूसरी नोकरी भी करत लेते हैं पर अंतों उसमें भी उनने तनकुआ कमी मिलती है मैं फर्ष को गुर्टा रहा अब मैं अमीर डैडी के सबक को समझने लगा था मुझे यह एहाइसास हो गया था यह ज्यादगी का स्वाद है आखिर कर मैंने उपर की और देखा और अपना सवाल दो रहाया तो पिर यह समच्छा कि इस तरह सुल जाएगी इस सवाल के जवाब में अमीर डैडी ने मुझे वह बेस्क लिम्ती नजरिया दिया जो उन्हें अपने करमचारियों और मेरे गरीब डैडी से अलग करता था और जिसके बदोलत वे हवाई के सबसे अमीर आदमी बनने जा रहे थे जबकि मेरे पड़े लिखे गरीब डैडी जिन्दगी पर पैसे की तंगी से जूजने माले थे यह एक अद्बूत नजरिया था जिसने मेरे जिन्दगी का नक्षा ही बदल दिया अमीर डैडी ने बार बार मुझे यह नजरिया याद दिलाया जिसे मैं पहला सबक करूँगा गरीब और मद्य उमर गिये लोग पैसे के लिए काम करते हैं अमीरों के लिए पैसा काम करता है मेरे गरीब डैडी ने जो मुझे सिक्षा दी थी शनिवार के उस खुसन वासुब है मैं उससे बिलकुल अलग नजरिया सीख रहा था नो साल की उमर में मैं यह समझ गया था कि दोनों ही डैडी चाथते थे कि मैं सीखूँ दोनों ही डैडी मुझे पढ़ने के लिए प्रेरित करते थे फरक सिर्फ इतना था कि दोनों के सुझाई भी शे अलग अलग थे मेरे पड़े लिके डैडी चाथते थे कि मैं वही करूँ जो उन्होंने किया था बेटे मैं चाता हूँ कि तुम में एनद से पढ़ो अच्छे नम्मर लाओ ताकि तुम्हें किसी बड़ी कंपनी में सुरक्षित नोक्री मिल सके और यह अच्छी तरह इस देख लो उसमें बहुत से दूसरे लाओ हो मेरे अमीर डैडी चाते थे कि मैं सीखूं कि पैसा कैसे काम करता है ताकि मैं इससे अपने लिए काम करवा सकूँ यह सबक मुझे जीवन भर उनके मारक दर्शन में सीखना था ने की किसी प्लासरोम में मेरे अमीर डैडी ने मेरा पहला सबक जारी रखा मैं खुश हों कि तुम 10 सेंट परती गंटे की इसाफ से काम करने पर गुसा होगे अगर तुम गुसा नहीं होते और तुम इसा खुशी खुशी करते रहते तो मैं तुमें साफ कह देता कि मैं तुमें नहीं सिखा सकता यह जानलों की सची सिक्षा में उर्जा प्रवल वावना और जवर्दस्ट इच्छा की जरूरत होती है गुसा उसफार में लेगा एक बहुत बड़ा इसा है क्योंकि प्रवल वावना में गुसा और प्रेम का समने में होता है जब पैसे की बात आती है तो ज़्यादातर लोग सुरुच्छित रास्ता कोचते है इसलिए प्रवल वावना उन्हें राह नहीं दिखा पाती उन्हें राह दिखाता है उनका दर तो क्या इसलिए वे कम तनकवा पर काम करतने के लिए राजी हो जाते है मैंने पूछा हाँ अमेरे टेड़ी नहीं कहा कुछ लोग कहते हैं कि मैं लोगों का सोशन करता हूँ क्योंकि मैं उन्हें उतनी तनकवा नहीं देता जितनी उन्हें सुगर प्लांटेशन या सरकार की तरफ से मिलती है मैं यही कहना चाहता हूँ कि लोग खुद अपना शोशन करते हैं, डरते हैं भी, मैं नहीं पर क्या आपको नहीं लगता कि आपको उन्हें ज़्यादा तनक्वा देनी चाहिए मैंने पूछा, मुझे ज़्यादा देने के जूर्ट नहीं है और इसके अलावा, ज़्यादा पैसा मिलने से उनकी समश्या नहीं सुलजेगी अपने डैडी को ही देख लो, वे बहुत सा पैसा कमाते हैं और फिर भी वे अपने बिलों का बुकता नहीं कर पाते दुनिया में इसे बहुत से लोग हैं, जिनने अगर ज़्यादा पैसा मिल जाए तो वे ज़्यादा करज में डूप जाएंगी तो इसी करण आपने मुझे दस सेंट परती गंटे की तंकवा दी मैंने मुस्कराते वे कहा, यह सबक का इससा था बिल्कुल सही, अमरी डैडी ने मुस्करा कर कहा देखो, तुमारे डैडी स्कूल गई, और उन्होंने बहुत बड़ी असिक्षा इसलिए आसिल की ताकि उन्हें अच्छी तंकवा वाले नोकरी मिल सके, जो उन्हें मिल गई परंटो उनके पास आज भी पैसे की तंगी है, एसा इसलिए है, क्योंकि उन्हेंने स्कूल में पैसे के बारे में कुछ नहीं सीखा और सबसे बड़ी बात यह है, और उन्हें पैसे के लिए काम करने में वरोसा करते हैं और आप नहीं करते, मैंने पुछा, नहीं, सत पूछा जाए तो नहीं, अमेर डैड़ी नहीं कहा अगर तुम पैसे के लिए काम करना सीखना चाते हो, तो स्कूल में ही रहो यह सीखने के लिए उससे बढ़िया जगे, और कोई नहीं है परन्तु अगर तुम यह सीखना चाते हो, कि पैसा तुम्हारे लिए किस तरह काम करे, तो यह मैं तुम्हें सीखा सकता हूँ परन्तु तभी, जब तुम सीखना चाहो क्या हर कोई यह नहीं सीखना चाता, मैंने पुछा, नहीं अमेरे डैड़ी नहीं कहा, सिर्फ इसलिए, क्योंकि पैसे के लिए काम करना ज़्यादा आसान है खास तोर पर तब, जब पैसे के बारे में आपकी मूल बाऊना, डर हो मैं समझ नहीं पाया, मैंने टियोरियां से डाह कर कहा उसके चिंता फिलाल मत करो, अभी इतना ही समझ लो कि डर के कारण ही ज़्यादा तर लोग अपने नोक्रियां करते हैं अपने बिलों का बुदान नहीं कर पाने का डर, नोक्रिय से निकाल दिया जाएगा, इस बात का डर परियाप्त पैसा नहीं होने का डर, एक बार फिर से शुरूब करने का डर, यह किसी व्यवसाई को सीखने और पैसे के लिए काम करने की कीमत है ज्यादातर लोग पैसे के कुलाम बन जाते हैं, और फिर वे अपने बोस पर अपने बढ़ास निकालते हैं तो आपकी नजर में पैसे से अपने लिए काम करवाना एक बिल्कुल अलग भी शेय है, मैंने पूछा, बिल्कुल हम एड़ेडी ने जवाब दिया, बिल्कुल, शनिवार के उस कुस्न वासुब हावाई में हम लोग चुप-चाप बैठे रही, मेरे दोस्त, उस समें शिख पाएंगी, सिखने के लिए तयार हो, अमीज डैडी ने पूछा, बिल्कुल मैंने दाथ निकाल कर कहा, मैंने अपना वादा निवाया है, मैंने तुम्हें दूर बैठे बैठे ही सिखाया है, अमीज डैडी ने कहा, नो साल की उमर में तुम्हें ये पता चल चुका ह कि पैसे के लिए काम करना कैसा होता है अपने पिछले महीने को 50 सालों से गुना कर लो और तुमें इस बात का अंदाजा हो जाएगा कि ज्यादातर लोग अपने जिन्दी किस तरह गुजाते हैं मैं समझ नहीं पाया मैंने कहा जब तुम मुझे मिलने के लिए लाइन में इंतजार कर रहे थे तो तुमें कैसा लग रहा था एक बार नोकरी के लिए और दूसरी बार तन ख़वड़ वाने के लिए भैयानक मैंने कहा अगर तुम पैसे के लिए काम करने का विकल्ब चुनते हो तो ज़दा दर लोगों के लिए जिन्दिगी का मतलब यही होता है हमेर डैडी नहीं कहा और तुमें तब कैसा लगा था जब मिसेज मार्टिन तुमारे हाथ में तीन गंटे के काम के लिए तीन सिक्के थवाई थे मुझे लगा था कि यह काफी नहीं है मुझे लग रहा था कि यह कुछ भी नहीं है मैं निरास हुआ था मैंने कहा और यही ज़दातर करमचारियों को लगता है जब वे अपनी तनक्वा के चेक को देखते हैं खास कर तब जब उससे टेक्स और बाकी कटोतियां कर ली जाती है कम से कम तुम्हें पूरी तनक्वा मिलेती उन्हें तो पूरी तनक्वा भी नहीं मिलती आपका मतलब है ज़्यादतर करमचारियों को पूरी तनक्वा नहीं मिलती मैं है हैरान था नहीं हमेरे डेड़ी ने कहा सरकार हमेशा अबना इसा पहले ही ले लेती है सरकार एसा कैसे करती है मैंने पुछा टेक्स अमीर डेडी ने कहा जब आप कमाते हैं तो आप पर टेक्स लगता है जब आप खर्च करते हैं तो आप पर टेक्स लगता है जब आप बचाते हैं तो आप पर टेक्स लगता है जब आप मर जाते हैं तो भी आपर टेक्स लगता है लोग सरकार को इसा क्यों करने देते हैं अमीर लोग इसा नहीं करने देते अमीर डेड़ी ने मुश्कुला कर कहा परंतु गरीब और मद्य उमर गिये लोग इसा करने देते हैं मैं दावा करता हूँ कि मैं तुम्हारे डैड़ी से ज़्यादा कमाता हूँ परंतु वे ज़्यादा टेक्स देते हैं यह कैसे संभवगर मैंने पूछा नो साल का बच्चा इसा जीव आंकडे को समझ नहीं पा रहा था कोई आदमी सरकार को इसा करने की इजाज़त कैसे दे सकता है अमीर डैड़ी चुचप बैठे रहे मैं समझ गया कि वे चाहते थे कि मैं सुनू ने कि उनसे फाल तो सवाल पूछू आखिर मैं शान्त हो गया जो मैंने सुना था वे मुझे अच्छा नहीं लगा था मैं जानता था कि मेरे डैड़ी हमेशा टेक्स का रोना रोते रहते थे पर अंतु दारसल इस बारे में वे कुछ भी नहीं करपाते थे क्या जिन्दगी उन्हें धका दे रही थी अमीर डैड़ी मेरी तरफ देखते हुए अपने कुर्सी ने धीमे दिमे और खामोसी से हिलने लगे सीखने के लिए तरफ या रो उन्होंने पूछा मैंने अपना सिर्थी में से हिलाया जैसा मैंने कहा सीखने के लिए बहुत कुछ है पैसे से अपने लिए काम कैसे करवाया जाए यह जिन्दगी बर चलने वाली पढ़ाई है ज्यादा तर लोग चार साल के लिए काले जाते है और उनकी पढ़ाई पूरी हो जाती है मैं पहले से ही जानता हूँ कि मेरी धन संबंदी पढ़ाई जीवन बर चले ही और इसकी बज़ाई यह है कि मैं जितना ज्यादा जान लेता हूँ चलता है उससे भी ज़्यादा जानने की मेरी जिग्यासा बढ़ती चली जाती है ज्यादा तर लोग इस विशेगुक कभी नहीं पढ़ते ही वे नोकरी पर जाते हैं अपनी तनक्वा लेते हैं अपनी चेक बुक को बैलेंस करते हैं और बात खतम हो जाती है इसके बाद भी उने अचरज होता है कि उनके जिवन में पैसे की समझ़चा ही क्यों है फिर वे सोचते हैं कि ज़्यादा पैसों से उनकी समझ़चा हल हो जाएगी बहुत कम लोगों को यह ऐसास होता है कि असली समझा धन समन्दी सिक्षा या घ्यान की है तो मेरे डेटी को टेक्स की समझा इसलिए है क्योंकि उन में पैसे की समझ नहीं है मैंने विचली तोकर पुछा देखो, हमीर डेटी ने कहा पैसे के लिए अपने लिए कैसे काम करवाया जाए टेक्स तो उस सिक्षा का सिर्फ एक हिससा है आज जो मैं सिर्फ यह देखना चाहता था कि तुम मैं अब भी पैसे के बारे में सीखने के परबल इच्छा बची है या नहीं ज्यादातर लोगों में सीखने के परबल इच्छा नहीं होती पे स्कूल जाना चाते हैं कोई वेवसाई सीखना चाते हैं अपनी नोकरी में मज़े करना चाते हैं और डेहर सारा पैसा कमाना चाते हैं एक दिन वे तब जागते हैं जब उनके सामने पैसे की समश्या आ जाती है और तब वे काम करना बंद नहीं कर सकते पैसे के लिए काम करने की यही कीमत होती है और उन्हें यह कीमत चुकाना ही बढ़ता है अगर वे पैसे से अबने लिए काम करवाना सीख लेते तो उनके सामने यह समश्या नहीं आती तो तुम्हें अब सीखने की जानने की जी गयासा है अमेरे डैड़ी ने पूछा अच्छा अमेरे डैड़ी ने कहा अब काम पर वापस जाओ और इस बार मैं तुम्हें बिल्कुल तनक्वा नहीं दूँगा मैंने हैरानी से पूछा तुमने सही सुना तनक्वा बं तुम हर सनेवार तीन गंटे उसी तरह काम करोगे Getting to 10 سेंट पर 3 गंटे के हिसाब से तनक्वा नहीं मिलेगी तुम्हें नहीं तो कहा है कि तुम पैसे के लिए काम करना नहीं सीखना चाते इसलिए मैं तुम्हें बदले में कुछ भी नहीं दूँगा मैंने माइक से पहले ही बात कर लिये वह पहले से ही काम पर है मुफ्त में डिपो की सफ़ाई कर रहा है और उन्हें करेने से जमा रहा है अब तुम भी जल्दी से जाकर काम में जूट जाओ यह ठीक नहीं है मैं चिलाया आपको कुछ ना कुछ तंखवा तो देनी चाहिए तुमने कहा था कि तुम सीखना चाते हो अगर तुम इस बात को अभी नहीं सीख पाओगे तो तुम भी उन्हीं दो मैलाओं और बुड़े आदमी की तरह बन जाओगे जो मेरे लिविंग रूम में बैठे थे ये लोग पैसे के लिए काम करते हैं और डरते हैं कि उन्हें मैं नोपरे से निकाल नहीं दूँ या तुम अपने डैड़ी की तरह बन जाओगे जो पैसा तो बहुत कमाते हैं पर दुगले तक कर्ज में डूबे रहते हैं शायद उन्हें यह उमीद रहती है ज़्यदा पैसे जो उनकी समझे हैं सुझ जाएंगी अगर तुम यही चाहते हो तो मैं एक बार फिर दस सेंट के अपने पुराने वादे पर लोटने को तयार हूँ या तुम वहे कर सकते हो जो ज़्यादा तर लोग करते हैं इस बारे में शिकायत करो कितन ख़वा बहुत कम है और तुम यह नोगरी छोड़कर दूसरे नोगरी तलास शुरू कर दो मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूँ हूँ मैंने पूछा अमीर डैडी ने अपने सिर पर उंगली रखी इसका इस्तेमाल करो उन्होंने कहा अगर तुम इसका इसा ही इस्तेमाल करोगे तो तुम मुझे जल्दी इस बात के लिए धन्यवाद दोगे कि मैंने तुमें मुका दिया और एक दिन फिर अपने उंगली को सिर पर रखा और कहा इसका इस्तेमाल करो अब यहां से जाओ और अपने काम में जुड़ जाओ सबक ए अमीर लोग पैसे के लिए काम नहीं करते मैंने अपने गरीब डैडी को यह नहीं बताया कि अब मैं मुफ्त में काम कर रहा हूँ उन्हें यह समझ में नहीं आता मैं उन्हें इसकी बज़ा ठीक से इसलिए नहीं समझाओ सकता था क्योंकि मैं खुद भी इसे ठीक से नहीं समझ पाया था अगले तीन अपते माई को और मैं तीन गंटे तक हर शनिवार को काम करते रहे मुफ्त में काम बहुत परेशानी वाला नहीं था और वक्त गुज़ने के साथ साथ यह ज़्यादा आसान होता जा रहा था मुझे अफसोस था तो अपने छुटे वे बेजबाल गेम्स और कमिक्स का अब मैं उनका मज़ा नहीं ले सकता था तीसरे अफ़ते दो पैर में अमी डेड़ी आई हमने उनके ट्रक के पार्किंग में आने की आवाज सुनी वे स्टोर में गुशे और उन्होंने मिसेज मार्टिन को गले लगा कर अबगादन किया स्टोर में क्या चल रहा है यह जानने के बाद वे आईस क्रीम फ्रीजर के पास गाई उसमें से दो आईस क्रीम निकाली उनका दाम चुकाया और इसके बाद मेरी और माईक की तरवी सारा करके कहा चलो गुमने चलते हैं हम सड़क के पार कई उसकारों को चक्मा दिया और एक बड़े गास के मैदान में टहलने लगे जहां कुछ भ्यासक साफ्ट वाल खेल रहे थे दूर की पिगनेक टेबल पर बैटकर उन्होंने माईक और मुझे आईस क्रीम दी कैसा चल रहा है बढ़िया माईक ने कहा मैंने सेम्टी में सेरिलाया उस और सिखा हमें डैड़ी ने पूछा माईक और मैंने एक दूसरे के तरफ देखा मैंने कंदे उचकाई और अपने सिर को नहीं में एक सा हिलाया अच्छा यह होगा कि तुम बच्पन से ही यह सोचना चालू कर दो तुम अगर जिन्दगी के सबसे बड़े सबक को देख रहे हो अगर तुम इस सबक को सीख लेते हो तो तुम बहुत ज़्यादा आजा दी और सुरक्षा बरी जिन्दगी का सुख ले सकते हो अगर तुम यह सबक नहीं सीख पाते हो तो तुम भी मिसेज मार्टेन और इस पार्क में खेल रहे जाधतर लोगों की तरह बन जा हुए वे बहुत जादा मेहनद करते हैं फरन्तु उनके बगले में उन्हें बहुत कम पैसे मिलते हैं पर नोकरी की सुरक्षा के मुहों में फशे रहते हैं हर साल मिलने वाले तीन अफ़ते की चुटियां और पैंतालिस साल तक काम करते रहने के बाद मिलने वाले थोड़ी सी पिंचन का सफना देखते रहते हैं। अगर इस तरह एकी जिन्दगी जीने में तुम्हें सुख मिलता है तो मैं तुम्हारी तन को अब ड़ाकर 25 सेंट परती घंटे कर सकता हूँ। परन्तो ये लोग अच्छे लोग हैं और मेंती भी हैं फिर आप उनका मजाग क्यों उड़ा रहे हैं मैंने पूछा। हमें ड़ड़े के चेहरे पर मुसकान आ गई मिसेज मार्टिन मेरे लिए माज ऐसी है मैं इतना कठोर नहीं हो सकता कि उनका मजाग उड़ा हूँ। यह कठोर लगता जरूर है क्योंकि मैं तुम दोनों के सामने स्थेति स्पस्ट करना चाहता हूँ। और वह भी आसान सब्दों में मैं तुमारे नजरीयों को बड़ा करना चाहता हूँ। ताकि तुम कुछ आगे भी देख सको। दूर तक देख सको। ज्यादातर लोगों को आगे देखने का फाइदा कई बार सिर्फ इसलिए नहीं मिल पाता क्योंकि उनके देखने का दाइरा बहुत छोटा होता है ज्यादातर लोग जिस जाल में पसे हुए हैं तो उसे देख ही नहीं पाते माई को और मैं वहाँ पर सोचती वे बैठे रही क्योंकि हम उनकी बातों का मतलब पूरी तरह से समझ नहीं सकी थे उनकी बातें सुनने में कटोर और कड़वी लग रही थी परमतु हम यह भी जानते थे वे हमें कुछ सिखाने की काफी कोशिश कर रही थे मुस्कराट के साथ हमेरी डैड़ी ने कहा क्या 25 सेंट परती गंटे आप पर अच्छा नहीं लगा क्या इससे दिल की दरकंतेज नहीं होई मैंने अपना सिर्थ नहीं में हिलाया जबकि असल में ऐसा ही हुआ था एक गंटे काम के बदले 25 सेंट मेरे हिसाब से बहुत बढ़ी असोदा था अच्छा मैं तुम्हें एक गंटे के एक डालर डूमर अमीर डैड़ी शरार्थ बले मुस्कराट के साथ कहा अब मेरा दिल तुफान मेल की तरह दोड़ रहा था मेरा दिमाग चीख चीख कर कह रहा था इनकी बात मान लो मान लो मुझे अपने कानों पर गुरोसा नहीं हो रहा था परन्तों फिर भी मैं चुप था अच्छा दो डालर परती गंटे मुझे ऐसा लगा जैसे मेरे छोटे से नो साल पुरानी दिमाग में किसी ने बं फोड दिया हो उननीसो चपन में दो डालर परती गंटे मैं मुझे दुनिया का सबसे अमीर बच्चा बना दे थी मैं इतना सारा पैसा कमाने के गल्पनाई भी नहीं कर सकता था मैं हाँ कहना चाहता था मैं सोदा पक्का करना चाहता था मुझे नई सायकल दिख रही थी नई बेस्बाल के कलभ दिख रहे थी मेरे पास कड़क नोट देखकर मेरे दोस्तों की जलन और तारिब भी मुझे साब दिख रही थी सबसे बड़ी बात तु यह थी कि जिमी और उसके दोस्त मुझे फिर कभी गरिब नहीं कह सकते थे परन्तु किसी बज़े से मैं खामोस खड़ा रहा हो सकता है कि मेरे दिमाग में गर्मी बढ़ जाने के कारण फ्यूज उड़ गया हूँ परन्तु मनी मन दो डालर परती गंटे का आप पर मानने के लिए बेताव था आइस क्रीम पिगल चुकी थी और मेरे हाथ पर बह रही थी आइस क्रीम की डंडी खाली थी जिसके नीचे वनिला और चाकलेट के टुगड़े थे जिनके मज़े चिंटिया ले रही थी हमीरेडी हम दोनों बच्चों को देख रही थे जो आँखे फाड़ कर और खाली दिमाग से उन्हें गूर रही थे उन्हें मालूम था कि वे हमारी परिक्षा ले रही है और वे यह भी जानते थे कि हमारे दिल का एक कोना उसाफर को मानने के लिए बेताव हो रहा था वे जानते थे कि हर वेक्ति की आत्मा का एक इसा कमजोर और जरूरतमत होता है जिसे खरीदा जा सकता है और वे यह भी जानते थे कि हर व्यक्तिकी आत्मा का ये किसा मजबूत दरड़ निश्चे ही होता है जिसे कभी नहीं करीता जा सकता असली सवाल यह था कि इन में से कौन सा इस्सा जाला तक्तवर है उन्होंने अपनी जिन्दिगी में हजारों लोगों की परिक्षा ले थी जब वे नोकरी मागने के लिए आये लोगों का इंट्रिव लेते थे तो वे हर बार आत्माउं की परिक्षा लेते थे अच्छा पांस डॉलर परती गंटे अचानक मेरे अंदर शान्ती छा गई कुछ था जो बदल गया था हाफर बहुत ही बड़ा था और मुर्क ता कुन लग रहा था उन्निस सो चपन में गिने चुने वेसकों को पांस डॉलर परती गंटे से जाता मिलता होगा लालच खातम हो गया था और इसकी जगे शान्ती ने ले ली थी धीमे से मैं अपने बाईं तरफ खड़े माईक की तरफ मूड़ा उसने मेरी तरफ देखा मेरी आत्मा का जो इसा कंजोर और जरूट बन था वह खामोस हो चुका था मेरा वह इसा जिसे खरीदा नहीं जा सकता था वह आगे आ चुका था मेरे दिमाग और आत्मा में पैसे को लेकर हुवे इस युद में शान्ती और विश्वास जित चुके थे मैं जानता था कि माईक भी उसी बिंदू पर पूंच चुका था अच्छा अमेर डड़ी ने दिमे से खा ज्यादतर लोगों की एक किमत होती है और उनकी किमत इसलिए होती है क्योंकि हम सभी में दो बाउना ही होती है दर और लालच पहले वो पैसे के बिना रहने के दर से कड़ी मेनत करते हैं इसके बाद जब हमें तनकौा मिलती है तो हमें लालाच या इच्छा की बावना जाग जाती है पैसे होने पर हम उन बड़ी आचीजों के बारे में सोचने पर मजबूर हो जाते है जो उस पैसे से खरी दी जा सकती है इस तरह हमारे जिंदिगी का एक पैटर्न बन जाता है किस तरह का pattern मैंने पूछा सुबह जागने, काम पर जाने, खर्च करने, सुबह उठने, काम पर जाने, खर्च करने लोगों की जिन्दगी हमेशा डर और लालच इनी दो बाउनों से चलती है उन्हें अगर ज्यादा पैसा देज भी थे तो वे इसी pattern पर चलकर अपना खर्च बढ़ा लेंगे इसी pattern को मैं चुहा दोड कहता हूँ क्या कोई दूसरा रास्ता भी है? माईक ने पूछा हाँ, अमीर डैडी ने दिमे से का परन्तों ये बहुत कम लोग खोज पाते हैं और वह रास्ता क्या है? माईक ने पूछा उसी रास्ते को तुम लोग काम करते वे और मेरे इसाब से सीखते वे खोज लोगे, मैं यही उमीद करता हूँ इसी कारण मैंने तुम्हे पैसे देना बंद कर दिया इस बारे में कोई संकेत तो दीजिये वाइक ने कहा हम लोग मेनत से काम करते करते ठक चुके हैं खास कर तब जब इसके बदले में कुछ नहीं मिला हूँ पहला कदम तो यह है कि तुम लोग सच बोलो हमेरे डैड़ी ने कहा हम लोग जूट नहीं बोल रहे हैं मैंने कहा मैंने कब कहा कि तुम लोग जूट बोल रहे हूँ मैं तो यह कह रहा हूँ कि सची बात कह देना चाहिए हमेरे डैड़ी ने जवाब दिया किस बारे में मैंने कहा इस बारे में कि तुम लोगों को कैसा लग रहा है अमेरी डैडी ने कहा तुमें यह किसी और से कहने की जुरूरत नहीं है सिर्फ अपने आप से सच बोलो आपके कहने का मतलब यह है कि इस पार्क में मौजूद लोग आपके लिए काम करने वाले लोग यह सब लोग ऐसा नहीं करते है मुझे ऐसा ही लगता है अमेरी डैडी ने कहा इसके बज़ाए उन्हें अमेशा पैसा नहीं होने का डर सताता रहता है उस डर का सामना करने के बज़ाए सोचने की बज़ाए लोग सिर्फ परतिकरिया करते हैं इस दोरान वे दिल से काम लेते हैं दिमाग से नहीं अमेरी डैडी ने अपने सिर पर उंगली ठोकते हुए कहा फिर उनके हाथ में कुछ पैसे आ जाते हैं और उनमें खुशी इच्छा लालच की बहुना आ जाती है और एक बार फिर वे दिमाग से सोचने के बज़ाए दिल से काम करने लगते हैं तो वे दिल से अपनी बहुनाओं से सोचते हैं माइक ने कहा बिल्कुल ठीक अमेरी डैडी ने कहा वे इस बारे में सच नहीं बताते कि उन्हें कैसा लग रहा है वे अपनी बहुना से काम करते हैं और दिमाग से सोचने का कश्ट नहीं उठाते उन्हें डर लगता है वे नोकरी करने जाते हैं और आसा करते हैं कि ज्यादा पैसे आने से उनका डर दूर हो जाएगा परन्तो ऐसा नहीं होता है वही पुराना डर उन्हें फिर से सताने लगता है वे फिर से नोकरी करने जाते हैं और फिर आसा करते हैं कि पैसा उनके डर को कम करनेगा पर उन्तो ऐसा नहीं होता डर के ही कारण में नोकरी के जाल में फसे रहते हैं पैसा कमाते हैं, काम करते हैं, पैसा कमाते हैं और आसा करते हैं कि डर से उनका फिचा छूट जाएगा, परंदू हर रोज जब वे उटते हैं तो उनका पुराना डर भी उनके साथ उटता है, वही पुराना डर करोडों लोगों को रात बर जगाता है और उनकी रात बहुत चिंता और परेसानी से गुजड़ती है, तो यह है कि पैसा उनकी जिन्दगी को चला रहा है परन्तु वे इस बारे में कभी सच नहीं बोलते पैसे ने उनके बहुनाओं पर कबजा कर लिया है और उनकी आत्माओं पर भी यह कहकर हमेरे डेडी खामोस होगे ताकि उनके शब्दों में छुपा संदेश हमारे अंदर चला गए माईक और मैंने उनकी बाते सुनी थी परन्तु हम उनका मतलब पूरी तरह समझ नहीं पाई थी मुझे अक्सर यह आरानी होती है कि लोगों को आफिश जाने के इतनी जल्दी क्यों होती है उन्हें अपनी नोगरे में खास मज़ा नहीं आता था और वे कभी हमने उतना समझ लियthen नहीं का मैं यह चाता हूं कि तुम लोग इस जाल से बचो दरसल मैं तुमें यही सिहाना चाता हूं मेरा मकसद सिर्फ अमीर बनना सिकाना नहीं है अमेर बनने से समझा नहीं सुलजेगी मैंने अस्टेरे से पुछा बिलकुल नहीं मुझे दूसरी बहोना इच्छा के बारे में अपनी बात पूरी करने दो कुछ लोग इसे लालच कहते हैं पर तो मैं इसे इच्छा कहना ज़्यादा पसंद करता हूँ यह बुरा नहीं है कि हम किसी बेहतर ज़्यादा सुंदर ज़्यादा सुखर या रुमांचक चीज़ की इच्छा करें लोग इच्छा की बज़ए से भी पैसे के लिए काम करते हैं उन्हें सुख के लिए भी पैसे की जरूरत होती है क्योंकि वे मानते हैं कि पैसे से सुक खरिडा झा सकता है परन्तु पैसा जो कुछी देता है वो एक सर पल बर्की होती है उन्हें जYादा कुछी, जादा अनंद, जादा अराम, जादा सुरक्षा हासिल करने के लिए और जादा पैसे की जूरुड़त होती है इसलिए वे काम करते رہते हैं और यह सोचते रहते हैं कि पैसा डर और लाल्त से परिशान उनकी आत्माओं को श counties कर देगा परन्त उ पैसा यह काम नहीं कर सकता अमीर होने के बाद भी नहीं माइक नहीं कहा हाँ अमीर होने के बाद भी नहीं अमीरड़ी ने कहा Asal बहुत से अमीर लोग इच्चा के कारण नहीं बलकि डर के कारण अमीर होते हैं वे सच्मुच होशते हैं कि दोलत हो तो पैसे नय होने का डर गरीब होने का डर खतम हो जाता है इसलिए वे ढेर सारी दोलत जमा कर लेते हैं और तब जाकर उन्हें पता चलता है कि उनका डर और बढ़ गया है, उन्हें याब वो इसके खोने की चिंता सताने लगी है, मैं ये से दोस्तों को जानता हूँ, जो बहुत सा पैसा होने के बाद भी काम में जुटे रहते हैं, मैं ये से लोगों को भी जानता हूँ, जिनके पास आज करोडों की दोलत है परतु वे आज उससे भी ज्यादा चिंतित और परेशान है जितने वे अपनी गरीबी के दिनों में थी उन्हें इस बात का डर है कि वे अपनी सारी दोलत खो देंगी अमीर बनने से पहले जो डर उन्हें सता रही थे वे अमीर बनने के बाद और भी बढ़ गई है दरसल उनकी आत्मा का कमजोर और जरुत्मन हिसा अब और तेजी से चीक रहा है वे अपने आलिशान बंगलों शांदार कारों और उस एसवर आराम की जिंदी को खोना नहीं चाते जो पैसे से खरीदी गई है वे इसे चिंता में गुलते रहते हैं कि अग की वे अमीर तिकते हैं और उनके पास पहले से ज्यादा पैसा है तो क्या अमीर आदमी ज्यादा सुकी होता है मैंने बुचा नहीं मेरे इसाफ से तो ऐसा नहीं है था अमीर डैडी ने जवाव दिया पैसे से दूर रहना भी उतना ही बड़ा पागल पन है जितना कि उसके गुज़ा और कुड़े दान के पास रूपकर उसने कुछ ढूनने लगा जैसे उसे किसी ने समझा कर बेजाओ चर्चा के इस मोड़ पर हम तीनों उसके अरकतों को दिल्चस्पी के साथ देख रहे थे जबकि इस से पहले हमने उसे नजर अंदाज कर दिया होता हमीर डैड को धेर सारी सुबकाम नहीं दी और अपनी अच्छी किसमत पर खुशो कर गया जल्दी से वहां से चला गया इसमें और मेरे ज्यादातर करमचारियों में बहुत सा अंतर नहीं है अमीर डैड़ी ने कहा मैं ऐसे बहुत से लोगों से मिलता हूँ जो कहते हैं हरे मुझे पैस पैसे में रूची नहीं है तो मैं नोकरी पर क्यों जाते हैं इस तरह का चिंतन पागलपन का चिंतन है उस कंजूसी बरे चिंतन से भी ज्यादा पागलपन का है जिसमें कोई अमीर पैसे पर कुनली मारकर बैठ जाता है जब मैं वहाब ने अमीर डैड़ी की बात सुन रहा तब मेरे दिमाग में यह ख्याल आ जाता था कि मेरे गरीब डेड़ी हजार वार कह चुके थे मुझे पैसे में कोई रूची नहीं है वह है इसा अक्सर कहा करते थे वे खुद की असली बाउनाओं को चुपाने के लिए हमेशा यह भी कहा करते थे मैं इसलिए काम करता हूँ क्योंकि मुझे अपना काम बहुत पसंद है तो हमें क्या करना चाहिए मैंने पूचा यही कि हम पैसे के लिए काम नहीं करें जब तक कि हमारे मन से डर और लालच की बाउनाओं पूरी तरह जे निकल नहीं जाए उसमें तो बहुत समय बरबाद हो जाएगा हमें डैडी ने कहा बहुनाओं के कारणी तो हम इंसान है इनी के कारण हमारी हस्ती है बहुना सब्द का मतलब है चला इमानों जाओ अपनी बहुनाओं के बारे में इमानदार रहो और अपने दिमाग और बाउनाओं का इस्तेमाल अपने समर्थन में करो ने की विरोथ में आ, माइक ने कहा अगर तुम्हे मेरी बात समझ में नहीं आई हो तो इस बारे में चिंता मत करो आगे आने वाले सहलों में तुम्हें इसका मतलब समझ में आईगा अपने बहुनाओं पर प्रतिकिरिया करने के बजाए उनका विसलेशन करने की कोसिस करो ज़्यादा तर लोग यह नहीं जानते कि वे अपने दिमाग से सोचने के बजाए अपने दिल की बहुनाओं से सोचते है आपकी बावनाई तो आपकी रहेंगी परन्तु आपको अपने दिमाग से सोचना भी आना चाहिए क्योंकि दिमाग को सोचने के लिए ही पनाया गया है क्या आप मुझे इसका कोई उधान दे सकते हैं मैंने पुछा, नहीं क्यों नहीं, अमीर डैडी ने जवाब दिया जब कोई आदमी कहता है मुझे नोकरी खोजने की जरूर थे तो इस बात की बहुत संभावना है कि उसकी बावनाई फैसला कर रही है इस विचार का असलिकारन है पैसान नहीं होने का डर परन्तो अपने जिंदगी चलाने के लिए लोगों को पैसे की जरूर तो पढ़ती ही है मैंने कहा, बिलकुल पढ़ती है हमेर डैडी मुस्कुराई, मैं सिर्फ यह कह रहा हूँ कि उनके डर के कारण उनके मन में यह विचार आता है मैं समझ नहीं पाया माइक ने कहा हमेर डैडी ने कहा अगर आपके मन में पैसे की कमी का डर जाग जाए तो ततकाल नोकरी डूणने के लिए दोड़ मत लगाए ताकि कुछ पैसों के सारे उस डर को मार दिया जाए इसके बज़ाए आप कुछ से यह सवाल पूछे क्या लंबे समय में इस डर का सबसे बड़िया इलाज नोकरी है मेरे ख्याल से इसका जवाब नहीं होता है खासकर जब आप किसी आदमी की पूरी जिन्दगी को देखते हैं नोकरी दिर्ग कालिन समश्या का अल्प कालिन समादान है परन्तु मेरे डड़ी हम इसा कहा करते है स्कूल में पढ़ो अच्छे नमबर लाओ ताकि तुम्हें एक सुरक्षित और अच्छी नोकरी मिल सके मैंने हड़बड़ी में बोल दिया हाँ मैं समझ सकता हूँ कि वे इसा क्यों कहते है अमीर ड़ड़ी ने मुस्कुरा कर कहा ज्यादातर लोग इसी सला देते हैं और ज्यादातर लोगों के लिए एक अच्छा विचार होता है परन्तु लोगों के इस सला के पीछे भी डर चुपा होता है आपका यह मतलब है कि मेरे ड़ड़ी इसा इसलिए करते हैं क्योंकि वे डरे हुए हैं हाँ अमेरे ड़ड़ी ने कहा वे गवराई हुए हैं कि शायद तुम पैसा नहीं कमा पाओगे और समाज में फिट नहीं हो पाओगे मुझे गलत मत समझना वे तुमें प्यार करते हैं और तुमारा बला चाते हैं और मैं सोचता हूँ कि उनके डर सही भी है सिक्षा और नोपरी मैं तो पूर्ण है परन्तो इससे डर का इलाज नहीं होगा वही डर जो तुमें सुबह उठकर कुछ रुपए कमाने के लिए प्रेरित करता है उसी डर के कारण वे स्कूल जाने पर इतना जोर देते हैं तो आपकी सला क्या है मैंने पूछा मैं चाहता हूँ कि तुमें पैसे की ताकत पर काबू पाना सिखाऊं पैसे का डर तुमारे दिमाग से निकल जाना चाहिए और यह स्कूल में नहीं सिखाया जाता अगर तुम इसे नहीं सिखोगे तो तुम पैसे के गुलाम बन जाओगे अब उनके बाते मेरी समझ में आ रही थी वे हमारे विचारों को ज़्यादा व्यापक बनाना चाहते थे वे चाहते थे कि जो मिसेज मार्टिन नहीं देख सकती थी उनके करमचारी नहीं देख सकते थे या मेरे डेड़ी तक नहीं देख सकते थे वह देखने की योगविता हम में आ जाए उन्हें जो उतारन दिये थे वे उस समय कठोर जरूर लग रहे थे परंतों मैं उन्हें कभी नहीं मुझा मेरा नजरिया उस दिन बहुत बढ़ा हो गया था जब मैं उस जाल को देख सकता था जो जैजातर लोगों के सामने बिचा होता है देखो आखिरकार हम सभी लोग एक करमचारी है हम केवल अलग लग स्तरों पर काम करते हैं हमीर टेड़े ने कहा मैं तुम लोगों से बस यही कहना चाहता हूं कि तुम लोग इस जाल से बचे रहूं डर और लालच इन दो फंदों से बचने वाले जाल से इनका इस्तेमाल अपने समर्थन में करो अपने विरोध में नहीं मैं तुम लोगों को यह नहीं सिखाना चाहता कि धेर सारा पैसा कैसे इकठा कर लिया जाए उससे डर या लालच को नहीं जिता जा सकता अगर तुमें डर और लालच पर काबू पाना नहीं आता तो तुम चाहिए कितने भी अमीर बन जाओ असलियत में तुमें एक बड़ी तनक्वा पाने वाले गुलामी रहोगे तो हम किस तरह से इस जाल से बच सकते हैं मैंने पूछा गरेबी या पैसे की तंगी का खास कारण डर और अग्यान होता है ने की अर्थवेश्था या सरकार या अमेर लो यह खुद का उड़ा हुआ डर या अग्यान होता है जो लोगों को इस जाल में फसाई रखता है इसलिए तुम बच्चों को स्कूल जाना चाहिए और अपने कालेज की पढ़ाई पूरी करनी चाहिए मैं तुम लोगों को यह जरूर सिखाऊंगा इस जाल से कैसे बचा जा सकता है पहले के टुकडे अब सामने आ चुके थे मेरे पड़े लिखे डैडी के पास बड़ी डिग्रियां थी और एक बड़िया करियर था परन्तु स्कूल में उन्हें ये कभी नहीं सिखाया कि धन्या आपके डर को किस तरह काबू में रखा जा सकता है अब मैं समझ सुका था कि मैं अपने दो डैड़ियों से अलग अलग परन्तु में तो को बाते सीख सकता हूँ तो आप पैसे नहीं होने के डर के बारे में बात कर रहे थे पैसे कि इच्छा किस तरह हमारे सोच पर असर डालती है माइक ने पूछा तुम्हें तब कैसे महसूस हुआ जब मैंने तुम्हारी तनकवा बढ़ाने का लालस दिया था क्या तुमने यह देखा था कि तुम्हारी च्छाएं किस तरह बढ़ रही थी हमने अपने सिरामी में लाए पर तुमने अपने बाउनों के सामने हार नहीं मानी और इस कारण तुम लोगों ने जल्दबाजी में काम नहीं लिया इससे तुम्हें सोचने का वक्त मिल गया यह सबसे महतोपूर्ण है हमें हमेसा डर और लालस की बाउना ही होती है इस एक शण से तुम लोगों के लिए सबसे महतोपूर्ण है कि तुम इन बाउनाओं का इस्तेमाल अपनी समर्थन में करो और लंबे समय तक करते रहो अपनी बाउनाओं को अपने दिमाग पर हावी मत होने दो इस तरह अपने विचारों को दूसित मत होने दो ज्यादातर लोग डर और लालच का इस्तेमाल खुद के विरोध में करते हैं यह अग्यान की शुरुवात होती है डर और इच्छा की बावनाओं के कारण ही ज्यादातर लोग तनक्वा के चेक, तनक्वा की बड़ोतरी और नोक्री की सुरुक्षा के पीछे बागते बागते अपने पूरी जीकी निकाल देते हैं असल में मैं यह सोचते ही नहीं है कि भावनाओं के आदार पर बने हुए यह विचार उन्हें किस तरफ ले जा रही है यह तो वही बात हो गई जिसमें गाड़ी खीजने वाले गदे के सामने उसके मालिक गाजर लटकाई रखता है जो उसके नाक के ठीक सामने होती है गदे का मालिक जहां जाना चाता है वहां जाता है पर अंतु गदा तो लालच के कारण भाग रहा है कल गदे के लिए दूसरी गजर आ जाईगी और गदा उसका पीछा करने लगेगा आपके कहने का मतलब यह है कि जिस समय मैंने एक पेसवाल कलब्स, केंडी और खिलोनों के सपने देखना शुरू किया उस समय मेरी आलत उस गदे की तरह हो गई थी जो गाजर के पीछे बागता है माइक ने पूछा हाँ और उमर के साथ-साथ तुमारे खिलोने वे ज़्यादा महंगे होते जाएंगे अपने दोस्तों कर रोब जाड़ने के लिए नई कार, एक नाव और एक अलिशन गर अमीर डेड़ी ने मुस्करा कर कहा डर आपको दर्वाजे से बाहर धक्का देता है इच्छा आपको अंदर बुलाती है आपको चटानों की तरह लल्चाती है यही जाल है तो इसकी काट क्या है? माइक ने पूछा डर और इच्छा अग्यान की वज़े से बढ़ते हैं इसलिए अमीर लोगों के पास जितना ज़्यादा पैसा होता है उनका डर भी उतना ही ज़्यादा बड़ा होता है धन ही गाजर है ब्रह्म है अगर गदापूरी तस्वीर देख सकता तो शायद वह गाजर का पीछा करने के अपने फैसले पर दुबारा सोचता अमीर डैडी ने आगे यह समझाया कि आदमी की जिंदगी अग्यान और ग्यान के बीच होने वाला संगर्स है उन्होंने बताया कि एक बार को यह आदमी खुद के बारे में ग्यान की खोज करना बंद कर देता है तो उसकी जिंदगी में अग्यान खोज जाता है यह संगर्स हर पल होता है इसलिए हमें यह फैजला करना है यह सीखना है कि अपने दिमाग को खुला रखा जाई या इसे बंद कर लिया जाई देखो स्कूल बहुत बहुत ज़्यादा मैतुकूर्ण है पर आप स्कूल इसलिए जाते हैं ताकि आप वहां कोई कला या व्यावसाई सीख सकें और इस तरह से आप समाज में योगदान दे सकें हर समाज में सिख्षकों, डोक्टरों, मेकैनिकों, कलाकारों, रस्वयों व्यावसाईक लोगों, पुलिस अफसरों, आग बुजाने वालों और इसी भाईयों की जुरूरत होती है स्कूल उने यह सब सिखाते हैं ताकि हमारा समाज विक्सित हो सके और हमारी संस्कृति समर्द हो सके अमीर डेड़ी ने कहा दुरुबा कैसे कई लोगों के लिए स्कूल सिख्षा का अंत होना है शुरुआत नहीं एक लंबी खमोसी चाही रही अमीर डेड़ी मुस्कृरा रहे थे उस दिन उनने जो कहा था वे पूरी तरह से समझ नहीं आया पर उन्तु ज़्यादा तर महान सिख्षोगों के सब सालों तक हमें सिखाते रहते हैं उनके सब्द इसी तरह से आज भी मेरे साथ है मैं आज थोड़ा निर्मम हुआ अमीर डेड़ी नी कहा मैं एक वज़य से निर्मम हुआ मैं चाहता था कि तुम लोगों को आज की यह चर्चा हमेशा याद रहे मैं चाहता हूं कि तुम लोग हमेशा उस गड़े के बारे में सोचो इने कभी मत मुलना अगर तुमने अपनी समझदारी से उन्हें काबू नहीं किया तो डर और लालच की तुमारी दोनों वावनाई तुम्हें जिंदगी के सबसे बड़े जाल में फसा सकती है अपनी जिंदगी को डरते डरते गुजारना अपने सपनों को पूरा नयकरना निर्मम्ता है यह भी निर्मम्ता है कि पैसे के लिए कड़ी मेनत की जाई और यह सोचा जाई कि पैसे से खरीदी की चीज़ें सुक दे सकती है बिल चुकाने के डर से गवरा कर आदी रात को जागना जीने का एक पयानक तरीका है तनक्वा के इसाब से जिन्दगी जीना भी कोई जीना है यह सोचना कि कोई नोपरी आपको सुरक्षा या एसास दे सकती है कुछ से जूट बोलना है यह निर्मम्ता है और यही वहजाल है जिससे मैं तुमें बचाना चाता हूँ मैंने देखा है कि पैसा किस तरह लोगों के जिन्दगियों को चलाता है इसा अपने साथ मतोने दू भगवान के लिए पैसे को अपने जिन्दगी मत चलाने दो हमारी मेज के नीचे साफट बाला आ गई अमीर डैड़ी ने उसे उठाया और वापस के लाड़ियों के पास फेंग दिया तो अग्यान का लालच और डर से क्या तलूप है मैंने पूछा यह पैसे का अग्यान ही है जिसकी वज़े से इतना लालच और इतना डर पैदा होता है अमीर डैड़ी ने कहा मैं तुम्हें कुछ हुदान देता हूँ एक डोक्टर जो अपने परिवार को ज़्यादा खुशी देना चाता है अपने फीस बढ़ा देता है उसकी फीस बढ़ने की बज़े से स्वास्टे सोजदाईं हर एक के लिए महंगी हो जाती है अब इससे गریب लोगों को सबसे ज़्यादा नुकसान पहुँशता है इसलिए गریب लोगों का स्वास्टे अमेर लोगों से ज़्यादा बूरा होता है अब चुंकि डॉक्टर ने अपनी फीस बढ़ा दिये इसलिए वकील भी अपनी फीस बढ़ा देता है चुंकि वकीलों ने अपनी फीस बढ़ा दिये इसलिए स्कूल के टीचर भी अपनी तनक्वाब बढ़ाना चाहते है जिसके कारण हमारा टेक्स बढ़ता है और यह सिलसला अनंत काल तक यूँ ही चलता रहता है जल्द ही अमीर और गरीब लोगों के बीच इतना वहनक अंतर हो जाता है कि प्रले आ जाएगा और एक दिन महान सब्वेता दराशाई हो जाएगी महान सब्वेता इन तवी दराशाई हुई है जब अमीरों और गरीबों के बीच का फासला बहुत ज़्यादा हो गया है अमेरिका भी उसी रास्ते पर चल रहा है और इससे यह सावित होता है कि इतियास अपने आपको दोराता है क्योंकि हम इतियास से कुछ नहीं सीखते हम के उले इतियासिक तारिखें और नाम रखते हैं उनके सबक को बूल जाते हैं क्या किमते नहीं बढ़नी चाहिए मैंने पूछा अच्छी तरह से चल रही सरकार और एक सिक्षित समाज में तो नहीं किमते दरसल कम होने चाहिए जाहिर है कि ऐसा अक्यवल से दांद में ही हो सकता है किमते अग्यान से पैदा हुई लालत और डर के कारण बढ़ती है अगर सकूल में दन के बारे में सिखाया जाता तो लोगों के पास ज़्यादा पैसा होता और बाजार की किमते भी कम होती परंतो सकूलों में सिर्फ पैसे के लिए काम करना सिखाया जाता है पैसे की ताकत का इस्तेमाल नहीं सिखाया जाता परन्तु हमारे यहां बिजनस स्कूल भी है माइक ने पूछा क्या आप मुझे अपनी मास्टर डिगरी के लिए बिजनस स्कूल जाने के लिए प्रेट नहीं कर रहे हैं हाँ, हम यह टेटी ने कहा परन्तु अक्सर ऐसा होता है कि बिजनस स्कूले से करमचारियों को परशिक्सित करते हैं जो परिस्क्रत बीन काउंटर्स होते हैं इस वरी मालिक है जब कोई बीन काउंटर्स बिजनस संबाल ले वे सिर्फ संख्या को देखते हैं लोगों को निकालते हैं और बिजनस का गला गोन देते हैं मैं जानता हूँ क्योंकि मैं बीन काउंटर्स से काम लेता हूँ वे सिर्फ इतना ही सोचते हैं कि लागत कैसे कम की जाए और किमत कैसे बढ़ाई जाए इससे बहुत से समझाएं पैदा हो जाती है बीन काउंटर्स भी मैतोगून है मैं सोचता हूँ कि ज्यादा लोगों को इस बारे में जानना चाहिए पर अंतो यह भी पूरी तरस्विर नहीं बताती हमेरी डैड़ी ने गुस्से से कहा तो फिर क्या कोई इसका हल है? माइक ने कहा हाँ, हमेरी डैड़ी ने कहा सोचने के लिए अपनी बाउनाओं का इस्तेमाल करना सीखो अपनी बाउनाओं के बाउनाओं में आकर मत सोचो जब तुम लोग मुप्त में काम करने के लिए तैयार हो गई थे तो तुमने अपनी बाउनाओं को कबू में रखना सीख लिया था तब ही मैं समझ गया था कि तुम से उम्मिद की जा सकती है जब मैंने तुमें ज़्यादा तनक्वाख लालस दिया तब तुमने एक बार फिर बाउनाओं के बात नहीं मानी तुम ताक्तवर बाउनाओं के बावजूद सोचना सीख रही हो यह पहला कदम है यह कदम इतना मैत्वपूर्ण क्यों है मैंने पुछा यह तुम अपने आप जान पाओगे अगर तुम सीखना ही चाते हो तो मैं तुम लोगों को ब्राइन पैच में ले जाओगा यह वह जगह है जिससे लोग बचते हैं मैं तुम्हे उस जगह पर ले जाओँगा जहां जाने से ज़्यादतर लोगों को डर लगता है अगर तुम मेरे साथ जाओगे तो तुमारे मन से पैसे के लिए काम करने का विचार निकल जाएगा इसके बजाए तुम यह ऐसी कोगी कि पैसे से कैसे काम लिया जाता है और अगर हम आपके साथ जाते हैं तो हमें क्या मिलेगा अगर हम आपसे सीखने के लिए तैयार होते हैं तो हमें क्या मिलेगा मैंने पूछा वही जो ब्रायर रैबिट को मिला था अमेरे डेड़ी ने कहा टार बेबी से आजा दी क्या ऐसा कोई ब्राइर पैच होता है मैंने पूछा हाँ हमें डेड़ी ने कहा डर और लालच ही ब्राइर पैच है अपने डर से पीछा चुड़ा कर अपने लालच का सामना करके अपने कमजोजियों और जरूरतों को पहचान कर ही हम बाहर निकलने के रास्ते तक पहुंचते हैं और बाहर निकलने का रास्ता हमारे दिमाग से ओकर गुजरता है यही विचारों को चुनने से माईक ने आज से रहे सके दोकर पूछा हाँ इस विचार को चुन कर कि हम क्या सोचेंगे बजाए इसके कि हम अपने बहुनाओक में बैहकर लगातार परतिकिरिया करते रहें सुबह उठने और काम पर जाने से ये आपकी समस्या नहीं सुलच जाते क्योंकि बिल चुकाने के लिए प्रियाप्त पैसा नहीं होने के डर आपको सताता रहेगा सोचने से आपको एक खुद से सवाल पूचने का समय मिलता है इस तरह का सवाल क्या इस समस्या का सबसे बड़ी असमादान इस पर और जादा मेनत करना है ज्यादातर लोग इतनी बूरी तरह गवराई होते हैं कि वे खुद अपने आपको असली बात नहीं बताते हैं कि डर हावी हो रहा है और नतिजा यह निकलता है कि वे सोच ही नहीं पाते और इसकी बजाए दर्वाजे से बाहर दोड़ लगा देते हैं टारवे भी हवी हो जाती है अपने विचार चुनने से मेरा यही मतलब था पर हम ऐसा किस तरह करें हैं माईक ने पूछा यही तो मैं तुम्हें सिखाना चाहता हूँ मैं तुम्हें यह सिखाँ तुम हरे पास चुनने के लिए विचारों के विकल्प होने चाहिए ताकि तुम हर बड़ी में काम करने से बच सको जैसे अपनी सुबह की काफी पीकर दर्वाजे से बाहर दोड़ लगाने की आदत से मैंने तुम से पहले कहा था उसे याद रखो नोकरी दिर्ग कालिन समश्या कालिन समादान है ज्यादातर लोगों के दिमाग में सिर्फ एक समश्या होती है और यह थोड़े समय की होती है यह समश्या होती है महीने के आखिर में चुकाई जाने वाले बिल यानि टार बेवी अब पैसा उनकी जिंदगी चलाता है या मैं यह कहूँ कि पैसे को लेकर उनका डर और अग्यान उनकी जिंदगी चलाते हैं तो वे वही करते हैं जो उनके माता पिता ने किया था सुबह उठो और पैसे के लिए काम करो वे इतना समय भी नहीं निकाल पाते कि यह सोच सकें क्या कोई दूसरा तरीका है इस वक्त वे दिल से सोचते हैं दिमाग से नहीं दिल से सोचने और दिमाग से सोचने में क्या फरक होता है माइक ने पूछा अमीर डैटी ने जवाब दिया मैं इस तरह के जूंगले अक्सर सुनता हूँ हर आदमी को काम करना पड़ता है या अमीर लोग सोशक होते हैं या मैं दूसरी नोगरी डूंड लूँगा मेरी तनक्वा बढ़नी चाहिए आप इस तरह मेरा सोशन नहीं कर सकते या मैं इस नोगरी को इसलिए पसंद करता हूँ क्योंकि यह सुरक्षित है इसके बजाए हमें यह कहना चाहिए क्या यहां इसा कुछ है जो मुझे नहीं मिल रहा है इस तरह बहुना पर आदारित हमारे विचारों पी जंजीर तूड जाएगी और हमें ज़्यादा अच्छे तरिके से सोचने का मौका मिल जाएगा मुझे मानना ही पड़ेगा कि मेरे लिए यह सबक एक महान सबक साबित हुआ यह जानना कि कब कोई आदमें दिल से बोल रहा है और कब दिमाग से किस के सब्दों में भावनाई चुपी हुई है और किस के सब्दों में विचार यह एक ऐसा सबक था जो जिन्दगी वर मेरे काम आया खास तोर पर तब जब मैं अपने दिल से यानि अपनी भावनाँ से बोल रहा था ने कि अपने विचारों या दिमाग से जब हम स्टोर की तरफ मुड़े तो अमीर डेडे ने यह कहा कि अमीर लोग हकिकत में पैसा बनाते हैं वे इसके लिए काम नहीं करते उन्होंने यह भी बताया कि पांस सेंट के सिसे के सिके डालते समय जब माईक और मैं यह सोच रहे थे कि हम पैसा बना रहे थे तो हमारे विचार उसी रास्ते पर चल रहे थे जिस पर अमीर लोग चलते हैं दिक्कत सिर्फ इतने थी कि हमारे लिए इसा करना गैर कानूनी था सरकार और बैंकों के लिए इसा करना कानूनी था परंतो हमारे लिए नहीं था उन्होंने यह भी बताया कि पैसा कानूनी और गैर कानूनी दोनों इस तरीके से कमाया जा सकता है अमीर डेडनी बाद में हमें यह समझाया कि अमीर लोग जानते हैं कि धन एक ब्रहम है जो हकीकत में गदे के सामने लटकी गाजर की तरह होता है धन के ब्रहम के कारण जो डर और लालच पैड़ा होता है उसकी वज़े से ही अर्बों खर्बों लोग यह सोचते रहते हैं कि धन असली चीज है धन दरसल एक माया जाल है जनता के अज्यान और वरोसे के ब्रहम की वज़े से तास के पत्तों का यह महल खड़ा रह पाता है सच कहा जाए तो गदे की गाजर धन से ज़्यादा किमती है उन्होंने कहा उन्होंने अमेरिका के गोल्ड स्टंडर्ड के बारे में भी बात की और यह बताया कि हर डालर का नोट असल में चांदी का पर्मान पत्र है उन्हें इस अभवा से चिंता हो रही थी कि किसी दिन हम लोग गोल्ड स्टंडर्ड को छोड़ देंगे और हमारे डालर चांदी के पर्मान पत्र नहीं रहेंगे जब ऐसा होगा बच्चो तो कया मता जाएगी गरीब मद्य उमर्गे और ना समझ लोगों के जिंदगी सिर्फ इसलिए बरबाद हो जाएगी क्योंकि वे यह बरोसा करते रहते हैं कि धनी असली चीज है और वे जिस कमपनी के लिए काम करते हैं वे कमपनी या सरकार उनका ध्यान रखेगी उनकी बातें उस दिन हमारी समझ में नहीं आ रही थी परन तु सालों बात जाकर मुझे यह समझ में आया कि यह बड़े पते की बात थी जब वे अपने पिक अप ट्रक में चड़े तो उन्होंने कहा काम चालो रखो बच्चो पर जितने जल्दी तुम तनक्वा की जरूरत को भूल जाओगी तुम्हारी आगे की जिन्दगी उतनी आसान होती जाएगी अपने दिमाग का इस्तेमाल करो मुफ्त में काम करो और जल्दी तुम्हारा दिमाग तुमें पैसे कमाने के दूसरे तरिके बता देगा उन तरिकों से तुम इस नोक्री से ज़्यादा पैसा कमा लोगे तुम ऐसी चीजें देख पाओगे जो दूसरे लोग कभी नहीं देख पाते मोके उनकी नाक के नीचे होते हैं फिर भी जादातर लोग इन मोकों को कभी नहीं देख पाते इसका कारणी यह है कि वे पैसे और सुरक्षा भूटते रहते हैं इसलिए उन्हें यही मिलते हैं जिस वक्त तुम एक मोका बापने में काम्याब हो जाओगी उसके बाद तुम जिन्दगी वर्मों का बाप सकते हो जिस वक्त तुम एसा कर लोगे मैं तुम लोगों को कुछ और बातें सिखाऊंगा इस बात को ध्यान से समझ लो ताकि तुम जिन्दगी के सबसे वड़े जाल से बच सको वह टार बेवी तुमें कभी कभी नहीं चुपाएगी बाइक और मैंने स्टोर से अपनी चीजियों उठाई और मिसेज मार्टिन से गुडबाई कहा हम वापस पार्क गए उसी पिकनिक बेंच पर बैठे और वहाँ गंटों तक सोचते रहे और बातें करते रहे हमने अगला हफ़ता स्कूल में सोचते वे और इसी बारे में बातें करते वे बिताया दोस हफ़ता तक हम लोग सोचते रहे बातें करते रहे और मुफ्त में काम करते रहे दूसरे सनिवार के आखिर में मैं मिसेल मार्टिन से दुबरा गुडबाई कर रहा था और कामिक बुक स्टंडर को ललचाई नजर से देख रहा था हर सनिवार 30-30 मिलने से सबसे दुखत बाद यह थी कि मेरे पास कामिक्स पढ़ने कामिक्स रिदने के लिए बिल्कुल इस पैसे नहीं रहते थे अचानक जब मिसेज मार्टिन मुझे और माई को गुडबाई कह रही थी मैंने उन्हें एक ऐसा काम करते वे देखा जो इससे पहले कभी नहीं देखा था मेरा मतलब है मैंने इसके पहले उन्हें इसा करते तो देखा था पर उस तरफ ध्यान नहीं दिया था मिसेज मार्टिन ने कमिस के पहले पेज को आदेज में काटा और उसे संबाल कर अपने पास रख लिया भाकी की पुष्टक को उन्होंने एक बड़े से बुरे कार्डबोर्ड के बाक्स में डाल दिया जब मैंने उन्हें से पूछा कि वे इस कामिक्स का क्या करती है तो उन्होंने कहा मैं उन्हें फैंक देती हूँ जब वे नई कामिक्स लाता है तो मैं उपर के याद एकवर को क्रेडिट के लिए कामिक्स डिस्टीबिटर को दे देती हूँ वे एक गंटे में आने वाला है माईक और मैंने एक गंटे तक इंतजार किया, जल्दी ही वे डिस्टीबिटर वहां आया और मैंने उससे पूछा कि क्या हमें कॉमिक्स मिल सकती है इस पर उसने जवाब दिया आपको मिल सकती है अगर आप इस स्टोर में काम करते हैं और अगर आप यह वादा करें कि आप उसे दुबारा नहीं बेचेंगे हमारी पार्टनर्शिप एक बार फिर कायम हो गई माईक की ममी ने बेस्मेंट में हमें एक खाली कमरा दे दिया जो उनके किसी काम का नहीं था हमने इसकी सफाई करके उसमें सैंकडो कामिक्स जमा कर ली जल्दी हमारी कामिक्स लाइबरेरी जनता के लिए कोल दी गई बाइक की छोटी बैन को पढ़ने का बहुत शोंक था इसलिए हमने उसे अपना लाइबरेरियन बना लिया लाइबरेरी में आने और कामिक्स पढ़ने के लिए हम हर बच्चे से 10 सेंट लेते थे स्कूल खतम होने के बाद हर दोपैर रही से साड़े चार तक लाइवरेरी खुलती थी पड़ोंस के बहुत से बच्चे इसके ग्रहाग बन गई थे और वे जितने कामिक्स पढ़ना चाते थे दो गंटे में पढ़ सकते थे यहें उनके लिए बहुत बढ़ी असोदा था क्योंकि एक कामिक्स की गिमत दस सेंट होती थी और दो गंटे में वे पांच या च्छे कामिक्स पढ़ लेते थे माईक की बहन लोटेज में बच्चों की तलासी लेती थी और यहें देख लेती थी कि वे अपने कपड़ों में कामिक्स चुपा कर तो नहीं ले जा रही है वहें इस बात का रिकार्ड भी रखती थी कि हर रोज कितने बच्चे आए उनका नाम क्या था और उनके सुझाओ क्या थे माईक और मुझे तीन महीने तक हर अपते साड़े नो डालर का ओसत लाब हुआ हमने उसके बहन को हर अपते एक डालर का बूधान किया और उसे मुफ्त में कामिक्स पढ़ने का फायदा भी दिया हालंकि वह कामिक्स कभी कभारी पढ़ती थी माईक और मैं समझोते के मुताबिक हर शनिवार स्टोर में काम करते रहे साथ ही हम अलग लग दुकानों के से कामिक्स ही कट्थी करते रहे हमने वादे के मुताबिक कामिक्स नहीं बेचे जब कोई कामिक्स फढ़ जाती थी तो हम उसे जला देते थे हमने इसके एक साखा पोलने के भी कोशिस की परन्तु हमें माईक की बेहन की तरह में इन्दी और ब्रोसे मन लाइबरेरियन नहीं मिला बहुत कम उमर में ही हमने यह जान लिया था कि अच्छे स्टाफ को खोजना कितना मुस्किल होता है लाइबरेरी खुलने के तीन महीने बाद हमरे लाइबरेर में एक समश्या आ गई दूसरे मुले के कुछ गुंडे अंदर गुसाई और उन्होंने जगरना शुरू कर दिया माईक के डेड़ी ने सुझाओ दिया कि हम अपना यह कारुबार बंद कर दें तो इस तरह हमारा कामिक्स का दंदा बंद हो गया और हमने कन्वेनियन स्टोर पर हर से निवर काम करना भी बंद कर दिया फिर भी अमीर डेड़ी रोमान चित थी क्योंकि उनके पास ऐसी बहुत सी नई बातें थी जो भी हमें सिखाना चाते थी वहें खुश थे क्योंकि हमने उनकी पहले सबक को इतनी अच्छी तरह से सीख लिया था हमने यहें भी सीख लिया था कि पैसे से अपने लिए काम कैसे करवाया जाए स्टोर में नोकरी के बदले में पैसा नहीं मिलता था इसलिए हमें मजबूरन अपनी कलपना शक्ति पर जोड डालना पड़ा ताकि हम पैसा कमाने का कोई दूसरा तरीका ढूंड सके कामिक्स लाइबरेरी हमारा अपना वेवसाई था हमारा धना हमारे काभू में था और हम किसी मालिक के मौताज नहीं थे इसमें सबसे अच्छे बात यह थी कि हमारे वेवसाई से हमें तब भी पैसा मिलता था जब हम वास्वें मुझूद नहीं होते थे उस समय हम पैसे के लिए काम नहीं करते थे बलकि हमारा पैसा हमारे लिए काम करता ज्यादा तनक्वा देने की बज़ाए अमीर डैड़े ने हमें इतने बढ़िया नसियत दे दी थी धन्यवाद अध्याए तीन जो है पैसे की समझ क्यों सिखाई जानी चाहिए रिच डैट पूर डैट अध्याए तीन पैसे की समझ क्यों सिखाई जानी चाहिए 1990 में मेरे सबसे अच्छे दोस्त माईक ने अपने डैडी का लंबा चोड़ा कारोबार संबाल लिया है और उसे अपने डैडी से ज़्यादा काम्याभी मिल रही है हम एक दूसरे से साल में एक दो बार गोल्प कोर्स पर मिलते हैं वह है और उसकी पतनी इतने ज़्यादा अमीर है कि आप इसकी कलपना भी नहीं कर सकते अमीर डैडी का सामरज्य बहुत सुरक्षितातों में है और अब माईक अपने बेटे को उसी तरह सिखा रहा है जिस तरह से उसके डैडी ने हमें सिखाया था 1994 में मैं 47 साल की उमर में रिटायर हो गया और मेरी पतनी किम उस वक्त 37 साल की थी रिटायर्मेंट का यह मतलब नहीं है कि हम काम नहीं करते या आगे काम नहीं करेंगे इसका मतलब यह है कि जब तक कोई चमतकार ही नय हो जाई तब तक हम काम करने या नए करने के लिए आजाद है इसका कारण यह है कि हमारी दोलत अपने आप बढ़ती रहती है मुद्रा स्पिति की दर से कहीं ज़्यादा तेज रुपतार से मुझे लगता है कि आजादी इसी को कहते है हमारे दोलत इतनी ज़्यादा है कि यह आपने आप बढ़ सकती है यह पेड़ लगाने की तरह है आप सालों तक इसे पानी देते हैं और एक दिन इसे आपकी जुरूर नहीं रह जाती है इसकी जड़े जमीन में काफी गैराई तक पहुंच जाती है इसके बाद पेड़ा आपके सुक के लिए छाया और फल दिता है माइक ने सामराज्य चलाने का विकलब चुना और मैंने रिटाइर होने का जब भी मैं लोगों से बात करता हूँ तो वे अक्सर मुझसे सला मांगते है कि उन्हें क्या करना चाहिए शुरुवात कहां और कैसे की जाई आपकी नजर में कौन सी फुस्तक बढ़िया रहेगी हम अपने बच्चों को यह सब कैसे सिखाई है कामयभी का रहष्य क्या है मैं किस तरह करोडों रुपे कमा सकता हूँ एसे वक्त मुझे हमेशा एक लेक की यादाती है जो यहां दिया जा रहा है सबसे अमीर बिजनस्में 1923 में हमारे सबसे महान नेता और सबसे अमीर बिजनस्में शिकागो में एजवाटर बीच पर इकटे हुए ये लोग बहुत मशूर थे चार्ल स्वाब सबसे बड़ी स्टील कंपनी के मुख्या थे सैमूल एंचोल दुनिया की सबसे बड़ी यूटिलिटी के अध्यक्स हावर्ड हाप्चन सबसे बड़ी गैस कंपनी के मुख्या आईवर क्रूजर दुनिया की सबसे बड़ी कंपनीयों में से एक International Match Company के अध्यक्स लियान फ्रेजियर Bangkok International Settlement के अध्यक्स थे रिचर्ड वाइटनी New York Stock Exchange के मुख्या Arthur Cotton और J.C. Livermore सबसे बड़े दो स्टाक्स के Speculators थे और Albert Fall President Harding के cabinet के मंतरी थे 25 साल बाद इन में से 9 लोगों का अंत इस्तरह हुआ स्वाब 5 साल तक करजे में डूबे रहने के बाद गरीबी में मरे इन्सुल की मौत विदेश में दिवालियपन की हालत में हुई क्रूजर और काटन भी गरीबी में मरे हापसन पागल हो गए वाइटनी और Albert Fall उस समय जेल से रिया हुए थे फ्रीजियर और लिवर मौर आतमत्या कर चुके थे शायद कोई भी ठीक से यह नहीं बता सकता कि इन लोगों के साथ ऐसा क्यों हुआ यह 1923 की बात है हम इतना अंदाजा तो लगा सकते हैं कि यह 1939 के मार्केट क्रेश आर्थिक मंदी के ठीक पहले हुआ था मंदी का इन लोगों पर निश्चित रुप से बहुत ज़्यादा असर हुआ होगा देखने वाली बात यह है आज हम इन लोगों से ज़्यादा मुश्किल समय में जी रहे हैं परिवर्तन ज़्यादा तेजी से हो रहे है और पूरी दुनिया में हो रहे है मुझे लगता है कि आने वाले 25 सालों में बहुत से एसे उतार चड़ावा आएंगे जो इन लोगों द्वारा जेले गए उतार चड़ावों की तरह ही होंगे मुझे यह चिंता है कि बहुत से लोग सिर्फ पैसे पर अपना ध्यान लगाई बैठे हैं और अपनी सबसे बड़ी दोलत पर ध्यान नहीं दे रहे हैं जिसका नाम है सिक्षा अगर लोग लचेले होने दिमाग पुला रखने और सीखने के लिए तयार रहे तो इन परिवर्तनों के बावजूद वे बहुत अमीर बन सकते हैं अगर लोग यह सोचेंगे कि पैसा ही उनकी समझ्याओं को सुलजा सकता है तो एसे लोगों के लिए आगे आने वाला समय बहुत परेशानी बरहा होगा बुद्धी से समझ्याओं सुलजती है और पैसा आता है अगर आपके पास पैसे की समझ्याओं नहीं है तो पैसा चाहिए आभी जाई पर ज़्यादा देर तक नहीं दिखता ज्यादातर लोग जिन्दगी बर यह नहीं समझभाते कि असल बात यह है नहीं है कि आप कितना पैसा कमा पाते है बल्कि यह है कि आप कितना पैसा रख पाते हैं हमने लाटरी जीतने वाले उन गरीब लोगों की कहानिया सुनी है जो अचानक अमीर बन जाते हैं पर कुछ समय बाद वे फिर से गरीब हो जाते हैं ये लोग लाकों करोडों जीतते हैं फिर भी वे लोटकर वहीं आ जाते हैं जहां से उन्होंने शुरू किया था आपने उन्हें व्यवसाइक एथलेटों की कानिया भी पड़ी होंगी जो 24 साल की उमर में हर साल करोणों डालर कमाते हैं और 34 साल की उमर में उन्हें पुल के नीचे सोना पड़ता है आज ही के एखवार में एक युवा बास्केट वाल खिलाडी की खबर चपी है जो एक साल पहले करोणों का मालिक था आज वह यह सिकायद करता फिर रहा है कि उसके दोस्तों, वकीलों और अकाउंटेड ने उसके पैसे हडप लिये और इसी वज़े से आज उसे बहुत कम मजदूरी पर कार्द होने का काम करना पड़ रहा है वह सिर्फ 29 साल का है, उसे कार्द होने के काम से भी निकाल दिया गया है इसके वज़े यह थी कि उसने कार साप करते समय अपनी चैंपियंशिप रिंग उतारने से मना कर दिया और इसलिए उसकी खबर अखबार में छप गई वह अपने निकाले जाने का विरोध कर रहा था और कहता है कि यह बेहदवाव है अंगुठी ही तो उसकी महान जिंद्गी की क्लोती निशानी है उसका कहना है कि अगर आप उसके अंगुठी उतार लेने तो उसके पास जिंदा रहने का कोई सहरा ही नहीं बचेगा और वहम मर जाएगा 1997 में मैं यह से बहुत से लोगों को जानता हूँ जो नए ने करोड़ पती बन रहे हैं एक बार फिर यह 1920 के उचाल वाली दसक की याद दिलाता है हलांकि मैं खुश हूँ कि इतने ज़्यादा लोग अमीर बनते जा रही है परंतु मैं उन्हें चेतावनी देना चाहता हूँ लंबे समय में यह मैत्वण नहीं है कि आपने कितना पैसा कमाया बलकि मैत्वण यह है कि आपने कितना पैसा रखा और आपने कितने पीडियों तक उस पैसे को सहे जा तो जब लोग मुझे से पूछते हैं हम किस तरह शुरू करी या मुझे बताईए कि जल्दी से अमीर कैसे बना जा सकता है तो वे मेरे जवाब से बहुत निराश होते हैं मैं उनसे सिर्फ यही कहता हूँ जो मेरे अमीर डैडी ने मुझे से बच्पन में कहा था अगर तुम अमीर बनना चाते हो तो तुम्हारे पास पैसे की समझ होना चाहिए जब भी मैं अमीर डैडी से मिलता था यह विचार मेरे दिमाग में हर बाठ ठोका जाता था जैसा मैंने कहा मेरे पड़ेल के डैडी हमेचा किताबे पढ़ने के फायदे बताते रहते थे दूसरी तरफ मेरे अमीर डैडी वित्या साक्षता या पैसे की समझ विक्षित करने पर जोर देते थे अगर आप एंपाइर स्टेट बिल्डिंग बनाने जा रही है तो सबसे पहले आपको एक गहरा खटा कोदना पड़ेगा और एक मजबूत नीव डालने पड़ेगी अगर आप किसी उपनगर में एक घर बनाने जा रही है तो आपको सिर्फ 6 इंस का कंक्रीट का स्लेब डालना होगा ज्यादातर लोग अमिर बनने के चकर में 6 इंस के स्लेब पर एंपाइर स्टेट बिल्डिंग खड़ी करना चाते है हमारा स्कूल सिस्टम उजबाने का है जब खेतिक इसानी ही अर्थ व्यवस्ता का आदार थी आज भी यह बिना नीम के गरों में बरोसा करता है दूल की फर्स आज भी लोग प्रिया है इसलिए स्कूल से निकलने वाले बच्चों की कोई आर्थिक नीम ही नहीं है एक दिन जब उन्हें नीम नहीं आती और वे करज में डूब जाते हैं तो वे अमेरिकी सपनों को देखते हैं और यह फैसला करते हैं कि पैसे की जो समश्या उनके सामने खड़ी है उसे अमीर होकरी सुलज़ाया जा सकता है इमारत बनना शुरू हो जाती है यह तेजी से उपर उठती है और जल्दी एंपाइर स्टेट बिल्डिंग के बज़ाए हमारे पास सबर्बिया का लिनिंग टाउर होता है हमारी रातों की नींदे एक बार फिर उड़ जाती है माईक और मेरे लिए माईक और मेरे लिए दोनों ही विकल्ब संबव थे क्योंकि हमारी आर्थी गिनिव मजबूत थी और पैसे की समझ हमें बच्पन से सिखाई गई थी देखा जाए तो अकाउंटिंग शाए दुनिया का सबसे बोरिंग विशे है यह बहुत उलजन बरा विशे भी है परन्तु अगर आप लंबे समय तक अमीर बने रहना चाते हैं तो यह सबसे मेत्पूर्ण विशे भी है सवाल यह है कि आप इस बोरिंग और उलजन बरे विशे को अपने बच्चों को किस तरह सिखा सकते हैं इस सवाल का जवाब है इसे आसान बना कर पहले से तस्वीरों के जरिये सिखाईए अमीर डैडी ने माईक और मेरे लिए एक मजबूत आर्थिक नियूम डाली थी चुकि हम लोग छोटे बच्चे थे इसलिए उन्होंने हमें सिखाने का एक आसान तरीका इजाद किया था सालों तक वे के उल्चितर बनाते रहे और उनके साथ सब्दों का इस्तेमाल करके हमें समझाते रहे जब माईक और मैंने उन आसान डाइगराम्स की मदद से आर्थिक सब्दावली और पैसे के खेल को समझ लिया आर्थिक सब्दावली और पैसे के खेल को समझ लिया आज माईक को जितने अकाउंटिंग विसलेशन की ज़रूरत है वह उससे भी कहीं सुक्षम और जटिल विसलेशन कर सकता है उसके पास 10 अरब डालर का सामराज्य है मैं इतना ज़्यादा जटिल विसलेशन नहीं करता क्योंकि मेरा समराज्य छोटा है परन्तु हम दोनों की ही नियम आसान नियम थी आगे आने वाले प्रस्टों में मैं आपके सामने वही आसान से चित्र खिंचूगा जो माइक के डैड़ी ने हमारे लिए खिचे थे हालांकि वह आसान है परन्तु इन चित्रों के सार है उन्होंने दो छोटे बच्चों को ठोस और गैरे नियम पर दोलत का महल बनाना सिखाया था नियम एक आपको संपत्ति और दाइतों का अंतरपता होना चाहिए और हमेशा संपत्ती ही खरीदना चाहिए अगर आप अमीर बनना चाहते हैं तो आपको बस इतना ही जानने की जरूरत है यह पहला नियम है यही इकलोता नियम है यह बहुत आसान लगता है परंतु ज़्यादा लोगों को यह पता ही नहीं है कि यह नियम कितना मेत्वपूर्ण है ज़्यादा तर लोग ऐसे की समश्याओं में सिर्फ इसलिए उलजे रहते हैं क्योंकि उन्हें यह पता ही नहीं होता कि संपत्ती और दाइतों में क्या फरक होता है अमीर लोग संपत्ती कठी करते हैं गरीब और मद्य उमर गये लोग दाइतों में कठी करते हैं और मज़े की बात यह है कि उन लोगों को यह लगता है कि वे संपत्ती कठी कर रहे है जब अमीर डैड़ी ने माई को और मुझे यह बताया तो हमने सोचा कि वे मजाक कर रही है हम दो बच्चे अमीर बनने का रहस्या जानने के लिए इतने हैरान परेशान थे जब कि उसका जवाब इतना आसान था यह इतना ज़्यादा आसान था कि हमें इस बात पर सोचने के लिए बहुत देर तक ठैरना पड़ा संपत्ति क्या है माइक ने पूछा अभी उस बारे में चिंता मत करो अमीर डैडी ने कहा अभी सिर्फ इस विचार को अपने दिमाग में घुश जाने दो अगर तुम इसे आसाने से समझ सकते हो तो तुम्हारे जिंदगी के की योजना होगी और तुम्हें जिंदगी पर पैसे की कभी दिक्कत नहीं आएगी यह आसान है इसलिए इसे अंदेखा कर दिया जाता है आपका मतलब है कि हमें बस इतना ही जानने की जरूरत है कि संपत्ति क्या है यह जानने के बाद हम उसे आसिल कर लें और अमीर बन जाए मैंने पूछा अमीर डैडी ने हामी बरी हाँ यह इतना ही आसान है अगर यह इतना आसान है तो फिर हर आदमी अमीर क्यों नहीं बन जाता मैंने पूछा अमीर डैडी मुस्कुराई क्योंकि लोग संपत्ति और दाइतों में फरक नहीं कर पाते मुझे याद है मैंने पूछा था व्यसक लोग इतने मुर्ग कैसे हो सकते हैं अगर यह इतना आसान है और इतना मैतोपूर्ण है तो हर कोई इसे जानना या कोजना क्यों नहीं चाता संपत्ति और दाईतों क्या होते हैं यह समझाने में अभी डेडी को बस कुछ ही मिनिट लगी बड़े लोगों को यह नियम समझाने में बहुत कटनाई होती है क्योंकि बड़े लोग ज़्यादा स्मार्ट होते हैं मैंने अक्सर देखा है कि ज़्यादातर लोग आसान विचारों को नहीं समझ पाते इसका कारण यह है कि उनकी सिक्षा अलग तरह से हुई है उन्हें दूसरे प्रोफेशनल्स ने पढ़ाया है जैसे बेंकर्स, अकाउंटेंट्स, रियल इस्टेट एजेंट्स, फैनेंशियल प्लान ना दित्यादी जादातर बड़े लोगों के सामने मुझ के लिए है होती है कि उन्हें बहुत कुछ बूलना पड़ता है और एक बार फिर से बच्चा बनना पड़ता है एक समझदार व्यसक को अक्सर एसा लगता है कि आसान परिवासों पर ध्यान देना मुरकता है अमीर डैडी के आई एसस सिधानत में यकीन करते थी कीप इट सिंपल स्टूपिड मुरक इसे आसान ही रहने दो इसलिए वे हम दो छोटे बच्चों के सबग को आसान बनाते थे और इस तरह उन्होंने हमारी पैसे के नियूं को ज़्यादा मजबूत बना दिया तो दिक्कत या उलजन किस बात से आती है या इतनी आसान चीज किस तरह कटिन बन जाती है कोई ऐसी संपत्ति क्यों खरीटता है जो असल में दाईतो होती है इसका जवाब हमें अपनी बुनियादी शिक्षा में मिलता है हम साक्षर्टा सब्द पर ध्यान देते हैं और पैसे की साक्षर्टा को अंदेका कर देते है कोई वस्तु संपत्ति है या दाईतो यह कैसे पता चलेगा अगर आप सचमुच संकट में फसना चाहें तो इन सब्दों को डिक्सेंटरी में देख लें मैं जानता हूँ कि वहां दी होई परिवासाएं किसी अकाउंटरेंट को अच्छी लगती होगी परंतु दिक्कत यह है कि आम आदमी उन्हें पूरी तरह से समझ नहीं पाता फिर भी हम व्यसक लोग यह मानने में अपनी तोहिन समझते हैं कि कोई चीज हमें समझ में नहीं आ रही है चोटे बच्चों को समझाते समय अमीर डैडी ने एक बार कहा था संपत्ति को सब्द से नहीं अंकों से पढ़ा जाता है और अगर आप अंकों को नहीं पढ़ सकते तो आपको संपत्ति और जमीन में खुदे गड़े में कोई फर्क मैसूस नहीं होगा अकाउंटिंग में अंक मैत्वकून नहीं है मैत्वकून तो वह बात है जो अंक आपको बता रहे है यह शब्दों की ही तरह है शब्द मैत्वकून नहीं होते मैत्वकून वह बात होती है जो सब्दों के जरी बताई जाती है कई लोग पढ़ते हैं परंतु ज़्यादा समझ नहीं पाते हैं यह रीडिंग कॉम्प्रियेंशन या पढ़े हुए को समझने की काबलियत होती है और इस क्षेतर में हम सब की अलग-लग काबलियत होती है उधारन के लिए मैंने हाली में एक नए अबीशियार खरीदा इसके साथ निर्देश पुस्तिका भी थी जिसमें समझाया गया था कि अपने बीशियार को किस तरह प्रोग्राम किया जाता है मैं शुकरवार की शाम को आने वाले अपने फेवरेट शो को रिकार्ड करना चाता था पर उस निर्देश पुस्तिका को पढ़ते बढ़ते मैं पागल हो गया मुझे दुनिया में कोई भी काम इतना मुश्किल नहीं लग रहा था जितना की अपना वीशियार प्रोग्राम करना मैं शब्दों को पढ़ सकता था परन्तो इसके बावजुद मुझे समझ में कुछ नहीं आ रहा था मुझे सब्दों को पैचानने में A मिल रहा था परन्तो उन्हें समझने में मुझे F मिल रहा था और यही ज़्यदातर लोगों के साथ पैसे के मामले में होता है अगर आप अमीर बनना चाते हैं तो आपको अंकों को पढ़ना और उन्हें समझना आना चाहिए मैंने अपने अमीर डेड़ी से यह बात हाजारों बार सुनी है और मैंने यह भी सुना है अमीर लोग संपत्ती कठी करते हैं जबकि गरीब और मध्यम वरगिये लोग दाइत तो भी कठे करते हैं यहां पर यह बताया जा रहा है संपत्ती और दाइतों में क्या फरक होता है ज़्यादा तर अकाउंटेंट और फाइनेंशियल प्रोफेशनल्स परिवासाओं पर आपस में सैमत नहीं होते परन्तु यह आसान चित्र या रेखा चित्र दो छोटे बच्चों के लिए मजबूत वितिय नेव डालने में काम आए बहुत छोटे बच्चों को सिखाने के इसाब से अमीर डेली ने हर चीज को बहुत आसान बनाई रखा और जहां तक बन पड़ा उन्होंने चित्र या रेखा चित्र का प्रियोग जारा किया सब्दों का उप्योग कम से कम किया और अंकों का तो कई वर्सों तक इस्तिमाल किया ही नहीं पिछले प्रस्ट पर दिया हुआ बोक्स एक इंकम स्टेटमेंट है जिसे एक सरलाव और रहानी का स्टेटमेंट भी कहा जाता है यह हैं आमदनी और खर्च बताता है आने वाला पैसा और जाने वाला पैसा नीचे का चितर बैलेंस सीट है इसे इसलिए यह कहा जाता है क्योंकि इसमें संपत्ति और दाइत्वों को एक साथ मिला कर देखा जाता है यानि उन्हें बैलेंस किया जाता है कुछ लोग जिनमें पैसे की समझ नहीं होती इनकम स्टेटमेंट और बैलेंस सीट के बीच के संद्बंद को नहीं जानते है यह समझ जानना बहुत बहुत चुरूरी है पैसे की तंगी की असली वज़ाई यह होती है कि लोग संपत्ति और दाइतों के बीच के अंतर को ठीक से नहीं समझ पाते है अक्सर उन दोनों सब्दों की परिवासाईं भी समझ खड़ी कर देती है अगर आपको दूविदा में पढ़ना अच्छा लगता है तो आप संपत्त को उठाकर उसमें संपत्ति और दाइतों सब्दों का मतलब देख ले हो आप परिवासा के लिखेवे शब्दों को पड़तो सकते हैं परंत उन्हें अच्छी तरह समझना कठिन है इसलिए जैसा मैंने पहले कहा था मेरे अमीर डैडी ने हमेशा दोनों चोटे बच्चों को यह आसान परिवासाईं सिखाई संपत्ती वह होती है जो आपकी जेब में पैसा डालती है अच्छी आसान और रुप्योग में आने वाली परिवासा यह एक दाइतों का कैस्पलो पैटर्न है अब चुंकि संपत्ती और दाइतों को चित्रों से समझा दिया गया है इसलिए सब्दों में दी गई परिवासा संपत्ती वह चीज है जो आपकी जेब में पैसा डालती है दाइतों वह है चीज है जो आपकी जेब से पैसा निकालती वास्ताव में आपको इतना ही जानने की जरूरत है अगर आप अमीर बनना चाते हैं तो आप जिंदगी वर संपति खरीगते रहे अगर आप गरीब या मद्यमबरगी आदमी बनना चाते हैं तो आप गाइत्तों खरीगते रहे इनके बीच के फरकों ने जानने से ज़्यादा जिन लोगों के सामने पैसे की मुश्कले आ रही हैं उन्हें यह समझ लेना चाहिए कि शब्दों या अंकों में इसा कुछ है जिसे वे पड़ नहीं पा रही हैं। समझदारी मेतव पूर्ण हैं सब्दों में भी और अंकों में भी। चित्रों में जो तीर लगे हैं वे पैसे के बहाव यानि कैश्प लोगों को बताते हैं। असी फिजदी परिवारों की पैसे की कहानी यह होती है कि वे अमीर बनने के लिए कड़ी मेनत करते जाते हैं। इसका कारण यह नहीं है कि वे पैसा नहीं कमाते हैं। असली कारण यह है कि वे जिंदगी भर संपक्ति की जवे उधारन के तोर पर यह एक गरीव आदमी या घर पर रहने वाले नोजवान का कैश्प लोगों है। यह मद्यम वरगी आदमी का कैश्प लोग पैटर्न है। यह एक अमीर आदमी का कैश्प लोग पैटर्न है। जैसा कि आप देख सकते हैं, यह सभी चित्र बहुत ज़्यादा सरल बना दिये गए हैं। हम में से हर एक को जिन्दा रहने के लिए खर्च करना पड़ता है। हम सभी को रोटी, कपड़ा और मकान की जरूरत होती है। चित्र यह बताते हैं कि गरीब, मद्यम वरगी और अमीर आदमीों की जिन्दगियों में पैसा किस तरह आता जाता है। कैस्पलो पूरी कहाने बता देता है। इस कहाने में यह बताया जाता है कि वह आदमी अपने पैसे का किस तरह इस्तेमाल करता है। एक बार पैसा हाथ में आ जाने के बाद वह उस पैसे का क्या करता है। मैंने अपनी कहानी अमेरिका के सबसे अमीर वेक्तियों से इसलिए शुरू की ताकि मैं यह बता सकूं कि इतने सारे लोगों की सोच में कहां गलती होती है। गल्ती यह होती है कि वे यह मानते हैं कि पैसे से सारी समझ्चाइं सुलज जाती हैं इसलिए जब लोग मुझे फटा-फटा मेर बनने के नुकसे पूछते हैं तो मैं काप जाता हूँ या यह है कि उन्हें कहां से शुरू करना चाहिए मैं एकसर सुनता हूँ मैं करज में हूँ इसलिए मुझे और ज़्यादा पैसा कमाना चाहिए परन्तु यह देखने में आया है कि ज़्यादा पैसे समझ्चाइं नहीं सुलज ती हैं सच कहा जाए तो इससे समझ्चाइं और अधिक बढ़ सकती हैं पैसा हमारी इंसानी कमजोरियों को अकसर ज़्यादा उबार देता है पैसा अकसर हमारे ऐसे पहलू पर रोशनी डालता है जिसके बारे में हम अंजान रहते हैं इसलिए अगर किसी आदमी को अचानक बहुत सी दोलत मिल जाए जैसे पैत्रक संपत्ती, तनक्वा में भारी बडोतरी या उसके लाटरी लग याई तो पैसा मिलने के कुछ समय बाद ही वह अपने पूराने हाल में पहुंच जाता है और कई बार तो उससे भी बुरे हाल में पैसा आपके दिमाग में चल रहे कैस पलो पैटरन को उजागर करता है अगर यह पैटरन ऐसा है कि अपनी पूरी कमाई खर्च करना है तो इस बात की बहुत संभावना है कि आपकी आमदनी बढ़ेगी तो आपका खर्च अपने आप बढ़ जाएगा इसलिए यह कावत सही है मूरक और उसके पैसे से शांदा दावते होती है मैंने यह कई बार कहा है कि हम स्कूल इसलिए जाते हैं ताकि हम सेक्षनिक और व्यवसाई कावलियत हासिल कर सकें निश्चित रूप से यह दोनों ही मैत्रपूर्ण है हमारी व्यवसाई कावलियत के कारण ही हम पैसा बनाना सीखते हैं 1960 के दसक में जब मैं हाई स्कूल में था यह माना जाता था कि अगर कोई पढ़ने लिखने में अच्छा है तो वह होना और विद्यार्थी आगे जाकर डोक्टर बनेगा अक्सर उस बच्चे से यह नहीं पूछा जाता था कि क्या वह डोक्टर बनना चाहेगा यह मान लिया जाता था इसका कारण यह है था कि इस दंते में सबसे ज़्यदा पैसा नज़राता था आज डोक्टरों के सामने पैसे के बहुत बड़ी संकट है जो बगवान नए करे किसी और के सामने हो बीमा कंपनिया इस व्यवसाय पर काबू किये है सरकार भी दखल दे रही है और अदालतों में मुवावजे के केस दाईर हो रही है इत्यादी आज बच्चे बास्केट वाल स्टार बनना चाहते हैं टाइगर बूर्स की तरह गोलफर बनना चाहते हैं कम्प्यूटर विशेजर के बनना चाहते हैं मूवी स्टार, रोक स्टार, ब्यूटी क्वीन या वाल स्ट्रीट पर ट्रेडर बनना चाहते हैं इसलिए क्योंकि अब दोलत, शोरत और इज़त इन्ही जगव में है इस कारण स्कूल में बच्चों को अच्छा पढ़ने के लिए प्रेडित करना मुश्किल हो गया है वे जानते हैं कि वेल्साइक सफलता का सेक्षने की सफलता के साथ कोई सीधा समद नहीं है जैसा कभी हुआ करता था चूंकि विद्यार्थियों में स्कूल सोड़ते समय पैसे की कोई समझ नहीं होती है इसलिए करोडों पढ़े लिखे लोग अपने कारुबार में तो सफल हो जाते हैं परन्तु बाद में वे पैसे की तंगी से जूझते रहते हैं वे और जदा मेंनत करते हैं परन्तु अपने समझ्याओं से जीत नहीं पाते हैं उनकी सिक्षा में कमी यह नहीं है कि उन्हें पैसा कमाना नहीं सिखाया गया है बल्कि यह है कि उन्हें पैसा खर्च करने का तरीका नहीं सिखाया गया है पैसा बनाने के बाद उसका किस तरह इस्तेमाल किया जाए और उसे किस तरह समभाला जाए इसे पैसे की समझ गहते हैं पैसा एक बार कमाने के बाद उसका क्या किया जाए इसे अपने पास कितने लंबे समय तक रोका जाए और अपने पैसे से कड़ी मेहनत कैसे करवाई जाई ज्यादातर लोग यह नहीं बता पाते कि उनकी पैसे की तंगी का कारण क्या है एसा इसलिए होता है क्योंकि उनमें कैश्फलो की समझ नहीं होती कोई आदमी बहुत बढ़ालिका हो सकता है अपने कारोबार में सफल हो सकता है परन्तु हो सकता है कि उसमें पैसे की बिल्कुल भी समझ नहीं हो एसे लोग अक्सर जरूरत से ज़्यादा कड़ी मेहनत करते हैं क्योंकि उन्होंने कड़ी मेहनत करना तो सिखा है परन्तु पैसे से अपने लिए कड़ी मेन्द करवाना नहीं सिखा यह कहानी बताती है कि पैसे का सुख बरा सपना किस तरह दुख बरे सपने में बदल जाता है कड़ी मेन्द करने वाले लोगों की फिल्मी कहानी एक गिसे पिटे धर्रे पर चलती है हाली में शादी शुदा, खुश, बहुत पड़े लिखे पती बदनी साथ-साथ किराई के मकान में रहने लगते हैं जल्दी उन्हें यह लगने लगता है कि वे पैसा बचा रहे हैं क्योंकि दो लोगों के साथ-साथ रहने का खर्च भी लगवग उतना ही होता है जितना की अकेले आत्मी का समझ्या यह है कि जिस अपार्टमेंट में वे रहते हैं वे है छोटा है वे अपने सपनों का खर खरीदने के लिए पैसा बचाने लगते हैं ताकि वे बच्चे पैदा कर सके अब उनके पास दो तनक्वाई होती है और वे अपने करियर पर ज़्यादा द्यान देने लगते हैं उनकी आमदनी बढ़ने लगती है जैसे जैसे उनकी आमदनी बढ़ने लगती है उनके खर्च भी वैसे ही बढ़ने लगते है ज्यादातर लोगों के लिए पहले नंबर का खर्च होता है टेक्स कई लोग सोचते हैं इंकम टेक्स परन्तु ज्यादातर लोगों के लिए सबसे वड़ा टेक्स होता है सोसल सिक्योरिटी टेक्स करमचारी को एक साल लगता है कि सोसल सिक्योरिटी टेक्स मेडी केर टेक्स को मिलाकर कुल टेक्स लगवख 7.5 फिस्दी के करीब होता है परन्तु हकीकत में यह 15 फिस्ति होता है क्योंकि आपके बोस को भी सोसल सिक्यर्टी की उतनी रकम मिलानी पड़ती है मुद्दे की बात यह है कि यह वह है पैसा है जो आपका बोस आपको नहीं दे सकता इससे भी बड़ी बात यह है कि आपको अपने वेतन में से कटे सोशल सिक्योर्टी टेक्स की रखम पर इंकम टेक्स भी देना होता है और यह है एसी आमदनी होती है जो आपके हाथ में नहीं आई है बलकि सीध ही सोशल सिक्योर्टी में चली गई फिर दाइतों बढ़ने लगते हैं इसे समझाने का सबसे अच्छा तरीका यह है कि हम वापस युवापती पतने की कहानी के तरफ चलें उनकी आमदनी बढ़ने के कारण वे फैसला करते हैं कि अब वे किराय के मकान में नहीं रहेंगे बलकि अपने सपनों का घर खरीदेंगे जब वे अपने घर में पहुंच जाते हैं तो उन पर एक नई टेक्स का बोजा जाता है जिसे property tax कहते हैं फिर वो लोग नई कार खरीदते हैं नया furniture और नया सामान खरीदते हैं ताकि उनका घर आलिशान लगे अचानक वे अपने सपने से जागते हैं और देखते हैं कि उनके दाइतों का कालम बढ़ गया है वे करजे में हैं और उन्हें बहुत से मार्केज गरिण और क्रेडिट कार रिण चुकाने हैं अब वे चुहा दोड़ में फस चुके हैं एक बच्चा भी पैदा हो जाता है वे और कड़ी मेहनत करते हैं पर किरिया फिर दोर आई जाती है ज्यादा पैसा आता है उस पर ज्यादा टेक्स लगता है जिसे ब्रेकेट क्रीब्स भी कहा जाता है तभी उनके पास डाक में एक और क्रेडिट कार आ जाता है वे इसका इस्तेमाल करते हैं वे एक खतम हो जाता है तभी एक लोन कमपनी का आदमी आकर उन्हें बताता है कि उनकी सबसे बड़ी संपत्ती उनके घर की कीमत बढ़ गई है कंपनी उन्हें एक बिल कंसालिडेशन लोन देने का आफर देती है क्योंकि उनकी क्रेडिट बहुत अच्छी है कंपनी उन्हें यह भी बताती है कि समझदारी इसे में होगी कि वे अपने उन्ची ब्याजदर पर लिए गए कंजूमर लोन को उनके क्रेडिट कार्ड से चुका दे और इसके अलावा उनके घर पर लगने वाले ब्याज़ से उन्हें टेक्स में चूट भी मिलेगी वे ऐसा ही करते हैं और ज्यादा ब्याज़दर वाले क्रेडिट कार्ड का बुक्तान कर देते हैं इसके बाद वे राहत की सांस लेते हैं उन्होंने क्रेडिट कार्ड का इसाब साब कर दिया है अब उन्होंने अपने उब उक्तारेन को होम मौटकेज में बदल दिया है उनका बुगतान भी कम हो जाता है क्योंकि उन्हें अपने कर्ज को 30 साल की आसान किस्तों में चुकाना होता है समझ्या से निपने का यही स्मार्ट तरीका है उनके पडोसी आते हैं और उन्हें शोपिंग पर चलने का नियुता देते हैं मेमोरियल डे की सेल लगी हुए यही तो मौका है कुछ पैसे बचाने का वे आपस में बात करते हैं वे अपने आप से कहते हैं मैं कुछ नहीं खरीदूँगा मैं तो सिर्फ देखने जा रहा हूँ परंतु अगर कोई चीज जम जाई है तो उसे खरीदने की उम्मीद में भी अपने क्रेडिट काड को ले जाना नहीं बोलते हैं मैं एक युवा दमपती से हर समय ठकराता हूँ उनके नाम बदलते रहते हैं परंतु उनके पैसे की तंगी एक सी ही रहती है वे मेरी चर्चाओं में यह सुनने के लिए आते हैं कि मैं इस बारे में क्या कहता हूँ वे मुझसे पूछते हैं क्या आप हमें बता सकते हैं कि और ज़्यादा पैसा कैसे कमाया जाता है उनकी खर्चे लिए आत्तों ने उन्हें और जादा कमाने के लिए मजबूर कर दिया है पे इतना भी नहीं जानते कि दरसल समच्चा पैसा कमाने की नहीं पैसा सही तरीके से खर्च करने की है और यही पैसे की तंगी का कारण है यह समझ्चा इसलिए पैदा होती है क्योंकि उन में पैसे की समझ नहीं होती यह समझ्चा इसलिए भी और बेयानक हो जाती है क्योंकि बेसंपत्ती और दाइतों में फर्क को नहीं समझवाते मेरा मानना है कि जादा पैसे से शायद ही कभी किसी की पैसे की समझ्षें सूलच्ती हूँ समझ्षें समझदारी से सूलच्ती है मेरा एक दोस्त बार बार कर्ज में फसे लोगों को यही सला देता है अगर आपको लगता है कि आपने अपने आपको किसी कड़े में फसा लिया है तो कड़ा को अधना बंद कर दो मेरे डेड़ी बच्पन में हमें बताया करते थे कि जापानी तीन ताक्तों को मानते हैं तलवार की ताकत, रतनों की ताकत और दरपण की ताकत तलवार हतियारों की टाकत का परतीक थी अमेरिका ने हतियारों पर खर्वों डोलर खर्च कर दिये और इसी करण वह आज विस्व में सबसे ताकत वर्देश है रतन पैसे की ताकत का परतीक है इस कावत में कुछ तो सचाई है यह स्वर्णिम नियम याद रखो जिसके पास स्वर्ण है वही नियम बनाता है दरपन आतम ज्यान का प्रतीक है जापानी दंत कता के अनस्वार यह आतम ज्यान इन तिनों में से सबसे कीमती वस्तु थी गरीब और मद्यम वरगिया लोग अक्सर धन की ताकत से नियंत्रित होते हैं वे सुबह सुबह उठकर कड़ी मेनत करने यानि नोकरी करने चले जाते हैं और कुछ से यह तक नहीं पूछते कि क्या ऐसा करना समझदरी है पैसे की समझ ने होने के कारण ज्यादातर लोग पैसे की डगावनी ताकत का यह इजाज़त दे देते हैं पैसे की ताकत उनके विरोध में इस्तिमाल होती है अगर वे दरपण की ताकत का इस्तिमाल करते तो वे खुच से यह सवाल पूछते क्या इसमें समझदरी है बहुत बार अपनी अंदरूनी समझदरी पर बरोसा करने के बजाए लोग बीड के साथ साथ चलने लगते हैं वे कोई काम इसलिए करते हैं क्योंकि सभी लोग ऐसा करते हैं वे सवाल पूछने के बजाए नकल करने लगते हैं अक्सर वे ना समझी के कारण वही दोराते हैं जो उन्हें सिखाया गया है इस तरह के विचार कि आपका घर आपकी सबसे बड़ी पूझी है आपका घर आपका सबसे बड़ा निवेस है अगर आप ज़्यादा करज लेते हैं तो आपको टेक्स में ज़्यादा छुट मिलेगी सुरक्षित नोकरी खोजो गलतियां मत करो, खत्रे मत उठाओ एसा कहा जाता है कि ज़्यादातर लोगों के लिए मोच से भी डरावनी चीज होती है बीड के सामने बोलने का डर मनोवैकेनिक कहते हैं कि ज़्यादातर लोग सारवजनिक मंस पर बोलने से इसलिए कतराते हैं क्योंकि उन्हें यह डर होता है कि उनकी बुराई हो भी, लोग वाग उनकी हासी उड़ाएंगे, वे अकेले रह जाएंगे, सबसे कट जाएंगे और विरादरी से अलग थलग कर दिये जाएंगे, सबसे अलग होने का डर या अकेले रह जाने का डर ही, वह है सबसे बड़ा कारण है, जिस वज़े से जात हतर लोग अपनी समश्या हल करने के लिए नए तरीके नहीं ढूलते इसलिए मेरे पड़ेल के डैडी कहा करते थे कि जापानी लोग दर्पण की ताकत को सबसे ज्यादा मेहतों देते थे क्योंकि जब इंसान दर्पण में खुद को देखता है तभी उसे सचाई का पता चलता है और ज्यादातर लोग खत्रे मत उठाओ इसलिए कहते हैं क्योंकि वे खुद डरे वे होते हैं यह किसी भी चीज के बारे में कहा जा सकता है जैसे खेल में संबंदों में करियर में या दन में इसी समाज से कड़ जाने के डर के कारण लोग लिक पर चलते हैं और समाज की स्विक्रत मानेताओं या लोग प्रिय प्रवर्तियों के खिलाप नहीं जाते आपका घर एक संपर्ति है बिल कंसोलिडेशन लोन लो और कर्द से बाहर निकल जाओ कड़ी में इनत करो प टिकल में एलमो डॉल्स अभी स्टोक में नहीं है परंतु मेरे पास एक डॉल रखी है जो दूसरा गराक अब तक लेने नहीं आया है भीड के साथ चलने और पडोशियों के एशो और आम की नकल करने के कारण पैसे की बहुत सी समझाएं पैदा होती है कई बार हम सभी को दरपड में देखने की जरूरत होती है और हमें अपने डर्ग के बजाए अपनी अंदरुनी समझदरी से सोचना चाहिए जब माईक और मैं 16 के हुए तो हमें स्कूल में समझ्चाएं आने लगी थी हम बुरे बच्चे नहीं थे हम केवल अपने आपको भीड से अलग कर रही थे स्कूल के बाद और सनिवार रविवार को हम माईक के डैड़े के लिए काम करते थे माईक और मैं एक सर गंटों तक हो इसके डैड़े के पास बैठे रहते थे जब वे अपने बेंकर्स, वकीलों, अकाउंटेंड, ब्रोकर्स, निवेसकों, मैनेजर और करमचारियों के साथ चर्चा करते थे माईक के डैड़ी ने तेरह साल की उमर में स्कूल छोड़ दिया था अब वे पडेली के लोगों को रास्ता दिखा रहे थे उन्हें आदेश और निग्रेश दे रहे थे उनसे सवाल पूछ रहे थे पडेली के लोग उनकी एक आवास पर दोड़ी चले आते थे और उनके गुसे से डरते थे यह है आदमी कभी भीड के साथ नहीं चला इस आदमी ने खुद की दम पर सोचा और फैसला लिया उन्हें इन सब्दों से चिड होती थी हमें इसे इस तरह से इसलिए करना पड़ेगा क्योंकि सभी लोग इसे इस तरह करते हैं वे नहीं हो सकता से भी बहुत चिड़ते थे अगर आप उनसे कोई काम करवाना चाते थे तो आपको बस इतना ही कहना था मुझे लगता है कि आप इसे नहीं कर सकते माईक और मैंने उनके साथ रहकर जितना सीखा उतना आमने स्कूल में बिताई सालों में कभी नहीं सीखा कालेज में भी नहीं माईक के डैडी के पास स्कूल की शिक्षा तो नहीं थी परंतु उनके पास पैसे की शिक्षा थी और इसी कारण में सफल भी थे वे हमें बार-बार बताया करते थे एक समझदार व्यक्ति अपने से ज़्यादा समझदार लोगों को नोकरी पर रख सकता है इसलिए माईक और मुझे समझदार लोगों की बातें सुनने और उनसे सिखने का लाब मिला परंतु इसके कारण माईक और मैं दोनों ही उन समझिक मानिताओं के साथ नहीं चल पाई जो हमारे सिक्षक हमें बताते थे और इस वज़े से कई समझे पैदा हो गई जब कोई टीचर कहता था अगर तुम्हें अच्छे नंबर नहीं मिलते हैं तो तुम दुनिया में कुछ नहीं कर सकते तो माईक और मैं अपनी बोहें चड़ा लेते थे जब हमें गिसे-पिटे ड़़े पर चलने को कहा जाता था और नियमों का अक्षर से पालन करना सिखाया जाता था तो हमें यह लगता था कि स्कूली सिक्ष़ा दरसल रचनात मक्ता का गलागो उट देती है हम अमे ड़ड़ी की यह बात समझने लगे थे कि स्कूलों को इसलिए बनाए गया है ताकि वहां अच्छे करमचारी तयार हो ने की अच्छे मालिक कभी कबाद माईक या मैं टीजर से पूछते थे कि हम जो पढ़ रहे हैं उनकी असली जिन्गे में क्या उप्यू बिता है या यह है कि हमें पैसे के बारे में क्यों नहीं पढ़ाया जाता दूसरे सवाल का अक्सर हमें यह जबाब बिलता था कि पैसा मैतवोर नहीं है और अगर हम अच्छी पढ़ाई लिखाई करेंगी तो पैसा अपने आप मिलने लगएगा हम पैसे की ताकत के बारे में जितना ज़्यादा जानते थे अपने सिक्षकों और सैपाटियों से उतना ही दूर होते जाते थे मेरे पढ़ेलिके डैड़ी ने कभी मुझे पर अच्छे नमबरों के लिए दवाव नहीं डाला मुझे इस बात पर हैरानी होती है कि उन्होंने इसा क्यों नहीं किया परंतो हम लोगों में पैसे को लेकर अक्सर वाद विवाद होने लगे थे जब मैं 16 साल का हुआ तो मेरी पैसे की बुनियाद मेरे मम्मी डैड़ी से अच्छी हो चुकी थी मैं हिसाब किताब रख सकता था मैं टैक्स अकॉण्टेंट्स, कर्पोरेट्स, अटार्नि, बैंक कर्स, रियल इस्टेट ब्रोकर्स, निवेश को इत्यादी की बाते सुनता था मेरे डैड़ी सिख्ष्कों की बातें करते थे एक दिन मेरे डड़ी मुझे बता रहे थे कि हमारा गर हमारे लिए सबसे बड़ा निवेश क्यों है इस बात को लेकर हम दोनों में बहस हो गई जब मैंने उन्हें यह बताया कि गर हमारे लिए अच्छा निवेश क्यों नहीं है आगे आने वाले चितर से यह साप हो जाता है कि अपने अपने गरों को लेकर मेरे अमीर ड़ेड़ी और मेरे गरीव ड़ेड़ी के विचारों में कितना अंतर था एक ड़ेड़ी के इसाब से उनका गर एक संपत्ती थी जबकि दूसरे डेड़ी के हिसाब से यह एक दाइटो था मुझे याद है मैंने नीचे वाला चितर खींच कर अपने डेड़ी को कैश फलो की दिशा समझाने की कोशिश की थी मैंने उन्हें यह भी बताया था कि घर के साथ-साथ उनसे जुड़ी कुछ दिगार खर्च भी बढ़ जाते हैं एक ज़्यादा बड़े घर का मतलब था और ज़्यादा खर्च और इसका मतलब यह था कि कैश फलो खर्च के कालम से उपर गुजरता रहता था आज ही लोग बाग मुझे इस बात पर बहस करते हैं कि उनका घर संपत्ति क्यों नहीं होता मैं जानता हूँ कि बहुत से लोगों के लिए खुद का घर उनका सबसे बड़ा सपना होता है और इसलिए वे इसे अपना सबसे बड़ा निवेस मानते हैं अपने घर के मालिक होने से ज्यादा अच्छा कुछ भी नहीं है मैं इस लोग प्रियमानियता को देखने का एक और नजरिया सुजाना चाहता हूँ अगर मैं और मेरी पतनी एक ज्यादा बड़ा और आलिशान मकान खरीदने की बात सोचते हैं तो हम जानते हैं कि यह एक संपत्ती नहीं होगी बलकि एक दाइत तो होगा क्योंकि इससे हमारी जेब से पैसा निकल जाएगा तो यह रहा मेरा तरक हालनकि ज्यादातर लोग मुझसे सहमत नहीं होगी क्योंकि घर एक भावनात्मक चीज़ होती है और जब पैसे का सवाल आता है तो भावनाई पैसे की समझ को हरा देती है मुझे व्यक्तिकत अनुवा उसे पता है कि पैसा हर फैसले को भावनाटपक बना देता है नमबर एक जब घर की बात आती है तो मैं यह है बताना चाहता हूँ कि ज्यादातर लोग उस घर की कीमत चुकाने के लिए जिन्दगी भर काम करते हैं जिसके वे कभी पूरी तरह मालिक नहीं होते दूसरे शब्दों में ज्यादातर लोग एक घर खरीदने से कुछ सालों बार दूसरा घर खरीदते हैं और हर बार अपने पहले मकान के लिए जो करज बे लेते हैं उस पर उनके पास हर बार सिर्फ फिर से तीन साल का नया करज होता है नमबर दू हालांकि लोगों को माटगेज पेमेंट पर ब्याज के लिए टेक्स में छूट मिलती है पर उन्तु वे अपने दिगर खर्चों के लिए टेक्स के साथ मिलने वाले डालरों का उप्योग करते हैं अपनी माटगेज को पूरी तरह चुकाने के बाद भी नमबर तीन प्रोपर्टी टेक्स मेरी पतनी के में में डेडी को धक्का लगा जब उनके घर का प्रोपर्टी टेक्स एक अजार डॉलर परती महा तक पहुंच गया यह तब हुआ जब वे रिटायर हो चुके थे और इस बड़ोतरी से उनका रिटायरमेंट के बाद का बजट गड़ बढ़ा गया और उन्हें मजबूरन मकान बदलना पड़ा नमबर चार घर की कीमत हमेशा नहीं बढ़ती मेरे कुछ दोस्त हैं जिन्होंने अपने घर के लिए कर्ज लिया था उन्हें तस लाग डॉलर से भी ज़्यादा का कर्द चुकाना है पर आज उस गर की कीमत साथ लाग डालर से ज़्यादा नहीं है नमबर पांस सबसे बड़े नुकसान अवसर गमाने की बज़ेसे होते हैं अगर आपका सारा पैसा मकान में फसा रहता है तो आपको ज़्यादा कड़ी मेहनत करनी पड़ती है ताकि आपका खर्ट चलता रहे है इस दोरान आपके संपती वाले कॉलम में कोई बड़ोतरी नहीं होती है अगर एक युवापती बतने शुरुआत में यह अपना पैसा संपती वाले कॉलम में लगाए तो उनके आगे के साल आराम से गुजरेंगे खास कर उस समय जब वे अपने बच्चों को कॉलेज में भेजेंगे इस दोरान उनकी संपती भी बढ़ जाएगी और उनके खर्चें भी आराम से निकलते ल रहेंगे अक्सर एसा होता है कि आपका घर आपके बढ़ते हुए खर्च के बुगदान के लिए होम एक्विटी लोन का सालन बन जाता है संक्षेप में अपना घर खरीदना का फैसला बहुत खर्चिला पड़ता है इसके बज़ाई बेहतर यह होगा कि जल्दी ही इन्वेस्टमेंट पॉर्टफोलियो पना लिया जाए किसी आदमी पर इसका असर कम से कम तीन तरह से पड़ता है क्योंकि इस दोरान दूसरी संपतियों का मुल्य बढ़ गया होता है अक्सर ऐसा होता है कि लोग यह मानते हैं कि उनकी संपति वले कोलम में उनका घर बचा तो रिटाइर्मेंट प्लान आते हैं चुकि उनके पास निवेस्ट करने के लिए पैसा नहीं होता इसलिए वे बिल्कुल भी निवेस्ट नहीं करते हैं इस कारण उन्हें निवेस्ट कानूब कभी नहीं मिल पाता ज्यादातर लोग कभी एक समझदार निवेसक नहीं बन पाते और सबसे बड़ी अनिवेस्ट सामान्य तोर पर सबसे पहले समझदार निवेस्ट को बेचे जाते हैं जो बाद में उन्हें सुरक्षित खेलने माले लोगों को बेचते हैं मेरे पड़ेलिके डैड़ी का फाइनेंसियल स्टेटमेंट चुहादोड में फसे व्यक्ति का सबसे अच्छा उदारन है उनके खर्चा में सा उनकी आमदनी से ज़्यादा होते थे इसलिए उन्हें समपत्ती में निवेस करने का मोका ही नहीं मिलता था इसका नतीजा यह होता था कि उनके दाइतों जैसे मार्केज और क्रेडिट कार्ड की कर्ज उनकी समपत्ती से कहीं ज़्यादा होते ही यह चित्र एक अजार सब्दों की तरह एक कहानी बताता है पड़ेलिके डैड़ी का फाइनेंसियल स्टेटमेंट दूसरी तरफ मेरे अमीर डैड़ी का फाइनेंसियल स्टेटमेंट यह दिखाता है कि वे जी जान लगा कर निवेस कर रही थे और उन्होंने अपने दाइतों को कम से कम रखा था अमीर डैड़ी का फाइनसियल स्टेटमेंट मेरे अमीर टेडी के financial statement से यह है भी पता चलता है कि अमीर लोग और ज़्यादा अमीर क्यों बनते हैं संपत्ति वाले कोलम से इतने ज़्यादा आमदनी होती है कि खर्च आराम से चल जाता है और कुछ पैसा बच भी जाता है इस बचे हुए पैसे को एक बार फिर से संपत्ति वाले कालम में दुबारा निवेश कर दिया जाता है संपत्ति वाला कालम बढ़ता जाता है और इससे होने वाली अम्दनी भी बढ़ती रहती है नतीज़ा यह होता है अमीर लोग और ज़्यादा अमीर होते चले जाते हैं अमीर लोगों और ज़्यादा अमीर क्यों होते हैं यह है रहा financial statement मद्यम वर्ग के लोग हमेशा पैसे की तंगी से जूचते रहते हैं उनकी मूल आमदनी तंखवा से होती है और जैसे जैसे उनकी तंखवा बढ़ती है उनके टेक्स भी बढ़ते जाते हैं इसके साथ ही आमदनी बढ़ने पर उनके खर्च भी बढ़ जाते हैं इसलिए इसे चुहा दोड कहा जाता है। ये लोग मानते हैं कि उनका घर उनकी मूल संपर्ती है और इसलिए वे आमदनी दिलाने वाली संपर्ती में निवेस नहीं करते हैं। मद्यां वर्ग को पैसे की तंगी क्यों होती है। यह रहा फाइनेंसियल स्टेटमेंट। आज की कर्जदार सोसाइटी दो बाते मानती हैं। पहली यह है कि खुद का घर एक निवेस होता है और दूसरी यह है कि तंखवा बढ़ने पर खर्च भी बढ़ना चाहिए। या एक ज़्यादा बढ़ा घर खरीद लेना चाहिए। बढ़ते वे खर्च के कारण परिवार ज़्यादा कर्ज में फस जाते हैं। और उन्हें पैसे की और ज़्यादा तंगी का सामना करना पड़ता है हालांकि वे अपनी नोक्रियों में लगातार तरक्की कर रही है और उनकी तनक्वा लगातार बढ़ती जा रही है इसे हाई रिस्क लिविंग या बहुत जोखिम बरी जीवन से लिक कहा जाता है और इसका कारण यह है कि एसे लोगों में पैसे की समझ नहीं होती 1990 के दसक में नोक्रियों में बारी कटोती जी यह बात पता चली कि मद्यम वर्ग पैसे के मामले में कितना ऐसुरक्षित है अचानक कंपनी पेंशन प्लान की जगह पर 41 के प्लान आगे है सोसल सिक्रोटे निश्चित रूप से संकट में है और इसे रेटायरमेंट का सारा नहीं बनाया जा सकता मद्यम वर्ग में गवराहट का माहूल पैदा हो गया है आज एक अच्छी बात यह है कि ज्यादा तर लोग ये बातें समझते हैं और इसलिए उन्होंने म्यूच्वल पंड करीदा शुरू कर दि हैं म्यूच्वल पंड इसलिए लोग प्रिये हुए क्योंकि वे सुरक्षा के प्रतीक हैं और सथ म्यूच्वल पंड खरीदने वाले आदमी नोकरी में टैक्स और मार्केर्ट चुकाने में अपने बच्चों की सिक्षा की फीज के लिए पैसे बचाने में और अपने करने में बहुत ज्यादा व्यस्त हैं उनके पास इतना समय नहीं है कि वे निवेस करने की कला सीख सकें इसलिए वे म्यूच्वल पंड के मेरेजर की कावलियत पर भरोसा करते हैं चुकि म्यूच्वल पंड कई तरह के निवेस करता है इसलिए उन्हें ऐसा लगता है कि उनक सिफाई सिदान को सही मानता है सुरक्षित रहो जो किन से बचो असली तराजदी यह है कि पैसे की समझने होने के कारण ओसत मद्यमर्गे लोग खत्रों का सामना करते हैं उनके सुरक्षित खेलने का असल कारण यह होता है कि उनके पास पैसे की तंगी होती है उनकी बैलेंस सी खली रहता है। जहां से आमधनी आती है। जबकि उनके दायटों वाला कोलम पूरा भरा रहता है। समन्य तोर पर उनकी आमधनी का इकलोता साधन उनका वेतन होता है। उनका जीवन वे अपन पूरी तरह से उनके बोस पर निर्वन करता है। और जब सचमुत जिन्दगी में एक बार आने वाला मुका आता है तो ये लोग उस मुके का फाइदा नहीं उठा पाते क्योंकि वे इतनी कड़ी मेनत करते हैं इसलिए वे सुरक्षित खेल खेलते हैं सबसे ज़्यादा टेक्स चुकाते हैं और कर्ज के बोच से दवे रहते हैं जैसा मैंने इस खंड में शुरू में कहा था सबसे महत्वपून नियम यह है कि संपत्ति और दाइतों के बीच के अंतर को पैचाना जाए एक बार आप इसमें फर्क समझ लें इसके बाद आप आम अमधने देने वाले संपत्ति खरीदने की लगातार कोसिस करते रहें यह हैं अमीर बनने की राहा पर चलने का सबसे लोगप्रिय और बढ़िया तरीका है इसे करते रहें और आपका संपत्ती वाला कोलम बढ़ाते रहें अपने ताइत और खर्च को कम करने की कोशिस भी करते रहें इससे पैसा आपके संपत्ती वाले कोलम में आता रहेगा जल्द ही आपकी संपत्ती वाला कोलम इतना ज़्यादा मजबूत हो जाएगा कि आप और ज़्यादा जोखिम वाले निवेश कर सकेंगे एसे निवेश जिनमें 100 फिजदी से अनंद तक फायदा हो सकता है एसे निवेश जिनमें 5000 डोलर की रकम जल्दी ही 10 लाख डोलर या इससे ज़्यादा हो जाती है एसे निवेश जिने मद्यमवर्ग बहुत जोखिमबरा मानता है निवेश जोखिमबरा नहीं है यह उस व्यक्ति की पैसे की नासमजी है वित्तिय निरक्षर्ता है जो उसे बहुत जोखिमबरा बना देती है अगर आप वही करते हैं जो सभी लोग करते हैं तो आपको यह चित्र मिलेगा एक करमचारी होने के नाति जो घर का मालिक भी है आपकी नोकरी का पैटरन सामनेत है यह होता है नमबर एक आप किसी के लिए काम करते हैं तनकवा पर काम करने वाले ज़्यादातर लोग मालिक को या शेर होल्डर्स को ज़्यादा मेर बना रही है आपकी कोशिशों मेहनत और सफलता से दरसल आपका मालिक सफल होता है और उसके रेटाइर्मेंट में मदद मिलती है नमबर दू आप सरकार के लिए काम करते हैं आप इसे देख पाएंगे इसके पहले कि सरकार आपकी तनख़आ मैंसे अपना इसाल ले लेती है जियादा करी मेहनत करके आप सरकार को देने वाले टैक्स में बढ़ोतری करते हैं जियादा तर लोग ज़नुवरी से मई तक सिर्फ सरकार के लिए काम करते हैं नमबर तीन काम करते जाएं तो समझ चाहिए यह है कि तीनों ही मामलों में आपके ज़्यादा मेनत से किसी और को ज़्यादा फाइदा होता है आपको यह सीखना चाहिए कि आपके ज़्यादा मेनत से किस तरह आपको और आपके परिवार को सीधा फाइदा मिल सकता है अगर आप यह फैसल को बनाई रखना चाहते हैं और अपने तनक्वा के सारे ही संपत्ति बनाना चाहते हैं जब उनकी संपत्ति बढ़ती है तो वे किस तरह अपनी सफलता का अंकलन करते हैं कब कोई व्यक्ति यह मैसूस करता है कि वह अमीर है कि उसके पास दोलत है संपत्ति और दाइतों की मेरी अपनी परिवासाओं की ही तरह दोलत के बारे में भी मेरी अपनी परिवासा है दरसल मैंने इसे बक्मिन्स्टर फुलर नामक वेक्टी से सिखा है कुछ लोग उसे नीम हकिम कहते हैं और कई लोग उसे एक जीता जागता जीनियस कहते हैं सालों पहले सभी वास्तो भी इसलिए हैरान हो गए थे क्योंकि 1961 में उसने जियोडेसिक डॉम के पेटेंट के लिए आवेदन किया था और उस आवेदन में फूलर ने दोलत के बारे में भी कुछ कहा था पहले तो उसका ठेक ठेक मतलब समझ में नहीं आया था परंतु उसे कई बार पढ़ने के बाद इसका मतलब समझ में आने लगा दोलत किसी आदमी की वह योग्यता है जिसके सारे वह आगे आने वाले दिनों में जिन्दा रह सकता है यानि अगर मैं आज काम करना बंद कर दूँ तो मैं कितने दिनों तक जिन्दा रह सकता हूँ यह नेटवर्थ की तरह नहीं है जो आपकी संपत्य और दाइतों के बीच का अंतर है हर व्यक्ति को लगता है कि उसके पास जो सामान है वह बहुत किम्ती है परन्तों इस परिवासा से सच्मुच सही आंकलन नहीं किया जा सकता मैं अब आंकलन कर सकता हूँ और सच्मुच चांथा हूँ कि आप्थी ग्रूप से आजाद होने के लिए मेरे लक्षय के संदर्व में मैंने कितनी तरक्की कर ली है अलंकि नेट वर्थ में एसी चीज़ें भी आ जाती है जिन से पैसा नहीं आता जैसे वह बस्तू जो आपके गैरेज में खड़ी है दोलत का सिधा सा इसाव यह है कि आपका पैसा कितना पैसा बना रहा है और इसलिए आप आर्थी ग्रूप से कितने दिनों तक जिन्दा रह सकते हैं दोलत दरसल संपत्ति के कोलम के कैश फलो का दाइतो वाले कोलम के साथ तुलना है एक उधारन ले यह कहें कि मेरे पास हर मैने में संपत्ति वाले कोलम से 1000 डालर का कैश फलो है और मेरा खर्च हर मैने 2000 डालर है मेरे पास कितनी दोलत है अब हम बक्मिन्स्टर फूलर की परिवासा की तरब चलें उसकी परिवासा के इसाब से मैं कितने दिनों तक जिन्दा रहे सकता हूँ अगर हम एक मैने में 30 दिन माल ले तो इस परिवासा के इसाब से मैं 15 दिन तक जिन्दा रहे सकता हूँ जब मैं अपनी संपत्ती से हर मैने 2000 डालर का कैस्पलो आसिल करने लग जाऊंगा तो मैं दोलतमन्द हो जाऊंगा हालांकि मैं अमीर नहीं हूँ परंतु मैं दोलतमन्द जरूर हूँ हर मैने मेरी संपत्ती से मुझे जो आमदनी मिलती है वह मेरे मैने बर के खर्च के लिए काफी होती है अगर मैं अपने खर्च को बढ़ाना चाता हूँ तो मुझे इसके पहले अपने संपत्ती से आने वाले कैस्पलो को बढ़ाना होगा यह ध्यान रखें कि इस बिंदू पर मैं अपनी तनक्वा पर बिल्कुल भी निर्वन नहीं मैंने संपत्ती वाले कालम को परने में जी तोड कोशिस की थी और मैं इसमें सफल भी हुआ था जिसके कारण आज मैं आर्थिक रूप से आजाद हो गया हूँ अगर मैं आज अपने नोगरी छोड़ भी दूँ तो भी मेरी संपत्तियों से इतना कैश्पलो आता रहेगा कि मेरा खर्चासाने से चलता रहेगा मेरा आगला लक्षय यह होगा कि मेरी संपत्तियों से आने वाले अतिरित कैश्पलो गो फिर से संपत्ति वाले कालम में निवेस कर दिया जाएगा मेरी संपत्ती वाले कालम में जितना ज़्यादा पैसा जाता है मेरा संपत्ती वाला कालम उतना ही बढ़ता रहता है मेरा संपत्ती वाला कालम जितना ज़्यादा बढ़ता है वहां से उतना ही ज़्यादा कैस्फलो आता है और जब तक मैं अपने खर्च को आने वाले कैसफलों से कम रखता हूँ तब तक मैं और ज़्यादा अमिर बनता रहूंगा और ध्यान देने वाली बात यह है कि मेरी आमदनी शारिरिक मेनत से नहीं बलकि दूसरे जर्यों से आ रही है जब तक पुनर निवेश की यह परक्रिया चलती रहती है मैं अमीर बनने की रहा पर तेजी से चलता रहूंगा अमीर की असली परिवासा देखने वाले की निगाह में होती है आप कभी यत्ते दिक अमीर नहीं हो सकते इस आसान सबक को याद रखें आमीर संपत्ती खरीदे हैं गरीब केवल खर्च करते हैं मद्यम वर्ग दाईतों खरीदता है पर तुछ यह सोचता है कि वह संपत्ती खरीद रहा है तो किस तरह मैंने अपने काम से काम रखा इस सवाल का जवाब क्या है मेक टोनाल्स के मालिक की बातें सुने धन्यवाद आईए चलते हैं अध्याई च्यार की तरफ जो है अपने काम से काम रखो आपका दिन शुब हूँ रिच डेड, पूर डेड अध्याई च्यार अपने काम से काम रखो उनिस सो चोथर मेक डोनाल्स के मालिक रेक रोक से अग्रेक किया गया कि वे आस्टिन में टेकसास यूनिवेस्टी में एम्बिये की कख्षया में व्याख्यान दे मेरा एक करीबी दोस्त कीथ कनिंगम वहां एम्बिये कर रहा था बहुत अच्छी और प्रेणा डाइक चर्चा के बाद कक्षया खतम हो गई और विद्यार्थियों ने रे से पूछा कि क्या वे बियर के लिए उनकी फेवरेट बार में चलेंगे रे तयार हो गई जब सब लोगों के हाथ में बियर आ गई तब रे ने पूछा मेरा असली बिजनेस क्या है हर कोई हंस पड़ा ज़्यादा तर एंबियो विद्यार्थियों को यसा लगा जैसे रे मजाग कर रहे थे किसे ने जवाब नहीं दिया इसलिए रे ने दुबारा यही सवाल पूछा आप लोगों की नजर में मेरा बिजनेस क्या है विद्यार्थियों दुबारा हंस दिये और आखिर कर एक बादूर विद्यार्थियों ने जोर से कहा रे दुनिया में इसा कौन है जो यह है नहीं जानता कि आप हैंबर्ग बिजनेस में है रे हंस दिये मुझे मालूम था कि आप लोग यही कहेंगे वे एक पल के लिए रुके और इसके बाद उन्होंने कहा लेडिज एंड जेंटलमेंट मैं हैंबर्ग बिजनस में नहीं हूँ मेरा आशली बिजनस है रियल इस्टेट कीत ने कहा कि रे ने अपने नजरियों को समझाने के लिए काफी समय लिया अपने बिजनस प्लान में रे जानते थे कि बिजनस का मूल लक्षे हैंबर्ग फ्रंचाइजी बेचना था परन्तु वे कभी भी हर फ्रंचाइजी की लोकेशन को नहीं भूले वे जानते थे कि रियल इस्टेट और इसकी लोकेशन हर फ्रंचाईजी की सबलता में सबसे मेत्वपून तक तो है मुलते वह है आदमी जो फ्रंचाईजी खरीद रहा था और रेकराक के संग्टन की फ्रंचाईजी चेन का सदश्य बनता था वह है भी उस जमीन के लिए पैसे दे रहा था और उसे खरीद रहा था आज मेकडोनाल्ड दुनिया में रियल इस्टेट का सबसे बड़ा केला मालिक है जिसके पास कैथोलिक चर्च से भी बड़ा ज़्यादा रियल इस्टेट है आज मैकडोनल्ड के पास अमेरिका और दुनिया के दूसरे देशों में सबसे किमती चुराई और नुकड़ है कीत ने कहा कि यह उनकी जिंदगी का बहुत बड़ा सबकता आज कीत के पास कार दूने का बुजनस है परनतो उसका असली बुजनस है कार दूने के खरेज के नीचे का रियल एस्टेट पिछल अध्याई के अंद में हम्ने यह बताया था कि ज़्यादातर लोग दूसरों के लिए काम करते हैं बस अपने लिए काम नहीं करते वे पहले तो कंपनी के मालिकों के लिए काम करते हैं फिर टेक्स के कारण सरकार के लिए काम करते हैं और आखिर कार बैंक के लिए काम करते हैं जो उनके मार्क गेज का मालिक होता है जब हम छोटे थे तो हमारे आसपास मैक डूनल्ड का कोई फ्रंचाइज याउटलेट नहीं था परन्तु मेरे अमीरी डैड़ी ने माईक और मुझे वही सबक सिखा दिया जो टेकसास यूनिवेस्टी में रेक राकने सिखाया था यह है अमीरों का रहश्य नंबर तीन है रहश्य है अपने काम से काम रखो लोगों के जिन्दगी में पैसे की तंगी इसलिए आती है क्योंकि वे अपनी सारी जिन्दगी दूसरों के लिए काम करते रहते हैं कई लोगों के पास तो जिन्दगी भर काम करने के बाद भी अपने लिए कुछ नहीं बच पाता एक बार फिर एक चित्र एक हजार सब्दों के बराबर है यहाँ एक इंकम स्टेटमेंट और बैलेंस सीट का चित्र दिया गया है जो रेक राकी सलागा सबसे अच्छा उधारन है हमारी वरतमान शिक्षा पद्धती आज के युवाओं में अकादमी कुछ अलताएं विक्षित करूने अच्छे नोकरियां दिलाने के लिए तैयार करती है उनकी जिंदगी उनकी तनकुआँ के चारों तरफ गूमती है या जैसा पहले बताया जा चुका है उनकी आदम्धनी वाले कालम के चारों तरफ और जारा अकादमी कुछ अलताओं को विक्षित करने के बाद वे अपनी व्यवसाई की युगताओं को बढ़ाने के लिए और उनसे शिक्षा हासिल करते हैं वे इंजिनियर, वे ग्यानिक, रसोई, पुलिस अबसर, कलाकार, लेखकी ज्याती बनने के लिए पढ़ाई करते हैं उनकी व्यवसाई की युगताओं उन्हें काम करने और पैसा कमाने का मुका देती हैं परंतु ध्यान रहे, वे पैसे के लिए काम करते हैं आपके प्रोफेशन और आपके बिजनस में बहुत बढ़ांतर है मैं एक सर लोगों से पूस्ता हूँ आपका बिजनस क्या है? और वे कहते हैं मैं एक बैंकर हूँ फिर मैं उनसे पूस्ता हूँ कि क्या वे बैंक के मलिक हैं? और समाने ता उनका जवाब होता है नहीं मैं वहाँ काम करता हूँ इस तरह उन्होंने अपने प्रोफेशन और अपने बिजनस को एक ही समझ लिया है उनका प्रोफेशन एक बेंकर काफ हो सकता है परन्तु उनका अपना बिजनस कुछ भी नहीं है रेक राक अपने प्रोफेशन और अपने बिजनस के बीच की अंतर को बहुत अच्छी तरह जानते थे उनका प्रोफेशन हमेशा वही था वे एक सेल्जमेन थे एक समय वे मिल्क शेक के लिए मिक्सर बेचते थे और कुछ ही समय बाद वे हैंबर्ग फरंचाईजी बेचने लगे आलांकि उनका प्रोफेशन हैंबर्ग फरंचाईजी बेचना था परंतु उनका बिजनस आई दिलाने वाले रियल इस्टेट को इकठा करना था स्कूल के साथ एक समय से यह है कि आप जो विशेफ पढ़ते हैं आप वही बन जाते हैं उधारण के लिए अगर आप कुकिंग का अध्यान करते हैं तो आप शेफ बन जाते हैं अगर आप कानून का अध्यान करते हैं तो आप वकील बन जाते हैं और अगर आप आटो मेकेनिक का द्यान करते हैं तो आप मेकेनिक बन जाते हैं जो पढ़ा जाई वही बन जाने में गलती यहां होती है कि लोग अपने काम से काम रखना भूल जाते हैं वे अपना सारा जीवन दूसरों के काम पर ध्यान देने में लगा देते हैं और इस तरह कि आदमी को अपने काम से काम रखने की ज़रूरत है आपका बिजनस आपकी संपत्ति वाले कालम के रीपरीद होता है जैसा पहले बताया जा चुका है नमबर एक नियम यह जानना है कि समपत्ति और दाइतों के बीच अंतर होता है और इसलिये हमें समपत्ति ही खरीदना चाहिए अमीर लोग अपने समपत्ति वाले का लमपर ध्यान देते हैं जबकि बाकी सभी लोग अपने इंकम स्टेटमेंट पर ध्यान देते हैं इसलिए हमें यह बहुत सुनने में आता है मुझे ज़्यादा तनक्वा की जरूरत है कास कि मुझे प्रमेशन मिल जाए मैं एक बार फिर स्कूल जाकर कुछ और प्रशिक्षन लेने वाला हूँ ताकि मैं बेहतर नोक्री पास हूँ मैं और टाइम करने वाला हूँ शाहिद मुझे कोई पार्ट टाइम काम मिल जाए मैं दो सब्ता में नोकरी छोड़ रहा हूँ मुझे एक नई नोकरी मिल गई है जिसमें तन्खवा जा रहा है कई समूओं में ये समझदारी के विचार है परंतु अगर आप रेक राक की बात समझ लेते हैं तो ऐसा करके आप अपने काम से काम नहीं रख रही है ये सभी विचार अपना पूरा ध्यान अमधनी वाले कालम पर केंद्रित की हुए है और अगर अतिरिक धन का उप्योग अमधनी बढ़ाने वाली संपतियों को खरीबने में किया जाता है तभी वह आदमी आर्थी गरूप से सुरक्षित हो सकता है गरीब और मध्यमर्ग के ज्यादातर लोग पुरातन पंती होते हैं यानि मैं जोखिम नहीं उठा सकता यानि कि उनका आर्थी कादार नहीं होता वे अपनी नोक्रियों से चिपके रहते हैं वे खेल को सुरक्षित तरीके से खेलते हैं जब कमपनियों का कार छोटा होने लगा तो लाकों करोडों लोगों पता चला कि जिसे वे अपनी सबसे बड़ी संपत्ती मानते थे यानि कि उनका घर वे उनने जिन्दा मार रहा है उनकी घर नमक संपत्ती हर माँ उनकी जेव से पैसे निकलवा रही है उनकी कार उनकी दूसरी संपत्ट उन्हें जिन्ना मार रही थी गैरेज में रखे एकजार डालर में खरी दे गए उनकी गुल्फ कलब अब एकजार डालर के नहीं रह गई थी नोकरी की सुरक्षा ने होने के कारण अब उनके पास जीवन या पनका कोई यादार नहीं बचा था उनके विचार में जो संपत्टियां थी पैसे के संकट के समय में वे उनकी कुछ भी मदद नहीं कर सकती थी मैं यहे मान कर चल रहा हूँ कि हम में से ज़्यादातर ने मकान खरीदने या कार खरीदने के लिए बैंकर से लोन के लिए आविदन फार्म भरा है नेट वर्थ कंड पर नज़र डालना हमेशा रोचक रहता है यह है रोचक इसलिए होता है क्योंकि इससे हम जान पाते हैं कि बैंकर और अकाउंटिंग में बैंकिंग और अकाउंटिंग में किन चीजों को संपतिया माना जाता है एक दिन कर्ज लेने के लिए मेरी माली आलत बहुत अच्छी नहीं लग रही थी इसलिए मैंने अपने नईव गोल्प कलप मेरे आर्ट कलेक्शन पुस्तगें स्टीरियो टेलिविजन अर्वानी सूट्स कलाई गडियान जूते और दिगर चीजों को संपति वाले कालम में दिखा दिया मेरे लोन के आवे दन को एस्टिकार कर दिया गया क्योंकि मेरा बहुत जादा निवेस रियल इस्टेट में था लोन कमेटी को यह पसंद नहीं आया कि मैं अपार्टमेंट हाउसे से इतने ज़्यादा पैसे कमा रहा था वे यह जानना चाते थे मेरे पास एक सामान या नोगरी क्यों नहीं है जिसमें बेतन मिलता हूँ उन्होंने मेरे आदमाने सूट्स गोल्प कलब या आर्ट कलेक्शन के बारे में कोई सवाल नहीं कि जिन्दगी कई बार कठिन हो जाती है जब आप स्टेंडर्ड परफाइल में फिट नहीं होते हैं मैं हर बार चौप जाता हूँ जब मैं किसी को यह कहते वे सुनता हूँ कि उनकी नेट वर्थ 10 लाग डालर है या एक लाग डालर है या एसा ही कोई और आंकड़ा नेट वर्थ के सटीक नहीं होने का एक खास कारण यह है कि जिस पल आप अपने संप्रतियों को बेचना शुरू करते हैं आपकी प्राप्तियों पर टेक्स चुकाना पड़ता है इतने सारे लोग अपने आपको पैसे के गहरे संकट में डाल लेते हैं जब उनकी आमदनी कम हो जाती है पैसा जुटाने के लिए वे अपने संप्रतिया बेचते हैं पहले तो उनकी व्यक्तिगत संप्रतियां शामाने तय उस मुल्ये से बहुत कम में बिखती है जो उनकी balance sheet में दिखाया गया है या अगर संपतियों को बेजने से कोई फाइदा होता है तो उस पर tax लगा दिया जाता है तो एक बार फिर सरकार फाइदे में से अपना हिस्सा ले लेती है और इस तरह कर्द से उबरने के लिए जुटाई जाने वाली रकम को कम कर देती है अपने काम से काम रखना शुरू कर दे दिन में नोकरी को करते रहें परन्तु अपने संपतियों को खरीदना भी चालू कर दे एसे दाइतों या वेक्तिगत चीजों से बचें जिनकी कीमत एक बार घर लाने पर कम हो जाई आप जिस क्षण एक नई कार को शुरूम से बाहर निकाल कर ले आते हैं उसकी कीमत 25 फिजदी कम हो जाती है यह सची संपति नहीं है हालांकि आपके बैंकर भी इसे संपति मानते हैं मेरा 400 डालर का नया टाइटेनियम ड्राइवर खरीदे के कुछी मिन्टों बाद 1500 डालर मुल्यका हो गया था व्यसकों के लिए यही सही है कि वे अपने खर्च कम कर लें अपने दाइतों को गटा लें और मेनत से ठोज संपतियों का आधार बना लें उन यूवा लोगों को जिनोंने अभी घर नहीं छोड़ा है यह ऐसी खाया जाना चाहिए कि संपतियों और दाइतों के बीच क्या फार्क होता है घर चोड़ने से पहले ही उन्हें संपतियों वाले कालम को बनाने की प्रेणा दी जानी चाहिए इसके पहले की वे घर चोड़े शादी करें घर खरी दें बच्चे पैदा करें खतरना कार्थिक स्थिति में फसें नोकरी को कसकर पकड़े रहें और हर चीज को उधार खरी दें मैं बहुत सारे युग अदम पतियों को देखता हूँ जो शादी कर लेते हैं और अपने आपको एक ऐसे जाल में फसा लेते हैं जिससे वे अपने नोकरी के बहुत सालों तक कर्द से बाहर नहीं निकल पाते हैं जब आखिरी बच्चा घर चोड़ कर चला जाता है तब ज़्यादा तर लोगों को यह है एसास होता है कि उन्होंने रिटायर्मेंट की प्रयाप तैयारी नहीं की है और वे थोड़ा पैसा अलग रखना शुरू कर देते हैं फिर उनके अपने ममी डैडी बीमार हो जाते हैं और उन पर नई जिम्मेदारिया आ जाती है मैं तो आपको या आपके बच्चों को किस तरह कि संपतियों के संग्रहन की प्रयणा दे रहा हूँ मेरी दुनिया में असली संपतिया कई तरह की होती है नमबर एक ऐसी बिजनस जिसमें मेरे होने की जरूरत नहीं हो मैं उनका मालिक जरूर हूँ परन्तु उन्हें दूसरे लोग चलाते हैं अगर मुझे वहाँ काम करना पड़े तो यह बिजनस नहीं होगा यह मेरी नोपरी होगी नमबर दो स्टोप नमबर तीन बांड नमबर चार म्यूच्वल पंड नमबर पांस आमदनी देने वाला रियल एस्टेट नमबर च्छे नोट्स आई ओ यू नमबर साथ बोधिक संपता जैसे संगीत पढ़कता पे टेंटी दियाती से मिलने वाली रोयलिटी नमबर आठ और एसी हर चीज़ जो कीमती है जो आमदनी देती है और जिसका मुल्य बढ़ जाता है और जिसका बाजात तैयार है जब मैं चोटा था तब मेरे पड़ेली के डैडी ने मुझे एक सुरक्षित नोबरी डोनने की सला दी दूसरी तरफ मेरे अमीर डैडी ने मुझे इसी संपतियों को इकठा करने की सला दी जिने मैं पसंद करता था अगर तुम उन्हें पसंद नहीं करते होगे तो तुम इसका ध्यान नहीं रख पाओगे मैं रियल इस्टेट इसलिए इकठा करता हूँ क्योंकि मुझे इमारतों और जमीन से प्यार है मैं उनके लिए शोपिंग करना भी पसंद करता हूँ मैं सारा दिन उन्हें निहार रसकता हूँ जब समश्य होती है तो वे उतनी बुरी नहीं होती कि उनके कारण रियल इस्टेट के लिए मेरा प्यार कम हो जाई एसे लोग जो रियल इस्टेट से नपरत करते हैं उन्हें इसे नहीं खरीदना चाहिए मुझे चोटी कंपनियों के स्टोक से भी प्रेम है खास कर नई कंपनियों के स्टोक से इसका कारण यह है कि मैं इंटर्प्रियोनर हूँ नए की कोई कॉर्परेट वेक्ती अपने शुरुवाती सालों में मैं बड़े संग्ठनों में काम कर चुका हूँ जैसे कैलिफोर्निया के स्टंडर्ड में यूस मारीन कार्प्स और जेराक्स कार्परेशन में मैंने इन संग्ठनों में बिताई समय का मजा लिया और मेरे पास कई सुकह दिया दे हैं परन्तु बीतर से मैं कंपनी में काम करने वाला आउट भी नहीं हूँ मुझे कंपनी चालू करना अच्छा लगता है परन्तु उन्हें चलाना मुझे उतना अच्छा नहीं लगता इसलिए मैं जो शेर खरीदता हूँ वह भी सामाने तेर छोटी कंपनीयों के होते हैं और कई वारतों मैं कंपनी चालू करता हूँ और उसे सारुजनिक बना देता हूँ नए स्टोक के सेर में कीमत चमक सकती है और मुझे यह खेल पसंद है कई लोग कम पुझी वाली कंपनीयों से टरते हैं और उन्हें खतरना कहते हैं और वे खतरनाक हैं भी, परन्तु खतरा हमेशा कम हो जाता है, अगर आप निवेश से प्रेम करते हैं, उसे समझते हैं, और खेल को अच्छी तरह से जानते हैं, छोटी कमपनियों के साथ मेरी रणनिती यह होती है, कि एक साल में अपने शेर बेश किये जाएं, दूसरी तरब में रिस्तिती रियल एस्टेट की रणनिती होती है, छोटी प्रोपर्टी से शुरू करने की होती है, फिर मैं उस छोटी प्रोपर्टी को बेच कर उसे थोड़ी बड़ी प्रोपर्टी ले लेता हूँ, और इस तरह आपने 5 दे पर टेक्स चुकाने से बस्ताग रहता इससे property की value में नाट की अब डोतरी होती है, मैं सामान्य तोर पर real estate को 7 साल से कम समय अपने पास रखता हूँ, वरसों तक जब मैं marine carbs और जिरेक्स में था, तब भी मैंने वही किया जो मेरे अमीर डैडी ने मुझे सिखाया था, मैं अपनी दिन की नोबरी करता, परंतु मैं अ पती वाले कालम में कुछ ने कुछ करता रहता था, मैं real estate और छोटे stocks की खरीद प्रोट भी करता था, अमीर डैडी ने हमेशा पैसे की समझ के मैतों पर जोड दिया, जितनी अच्छी तरह मैं accounting और cash management को समझ सकता था, उतनी ही अच्छी तरह मैं निवेसों का विशलेशन कर सकता था, और आखिर कार खुद की company शुरू कर सकता था, और उसे सफल बना सकता था, जब तक कि कोई पहले से यह सहने सोच रहा हो, मैं किसी को भी अपनी company बनाने के लिए प्रोट साइट नहीं करता, मैं जानता हूं कि company चलाने में कितना जंजट होता है, और मैं नहीं चाह था, कि आप उस जंजट में फसें, कई बार यह सा भी समय आता है, जब लोगों को रोजगार नहीं मिलता, और उनके लिए company चालू करना एक समाधान होता है, पर अंतु सबलता के अवसर बहुत कम है, दस में से नो company आपन सालों में लूप जाती है, पहले पान सालों में जो company बची रहती है, उन में से भी दस में से नो company बाल में बंद हो जाती है, तो अगर आपकी पहले से अपनी company शुरू करने की इच्छा हो, तब ही मैं इसकी सला दूँगा, अन्य था, अपने दिन की नोकरी करते रहें और अपना काम से काम रखें, जब मैं कहता हूँ कि अपन बाहर नहीं निकल पाई, इसे इस तरह सोचें, कि जब एक डालर आपकी संपत्ती वाले कालम में जाता है, तो वह आपका करमचारी बन जाता है, ऐसे के बारे में सबसी अच्छी चीज यह है, कि यह हर दिन 24 गंटे काम करता है, और इसा पीडियों तक कर सकता है, अपनी दि खुछ विला चीजे की चीजे करे सकते है, इस बारे में एक मैत्यकोन तक्या यह है, है, कि अमीर लोग बीला सिथा की चीजे सब्से बाद में खरिछिते हैं, जबकि गरीब और मध्यों गरीजियों लोग अक्सर बड़े घर, हीरे, फर, जोयल्री जैसे विला सिथा की वे लोग जिनके पास फीडियों से पैसा है जो लंबे समय से अमीर हैं वे अपने संपत्थी वाले कालम को सबसे पहले बनाते हैं फिर संपत्थी वाले कालम से होने वाले आमधनी उनके लिए विलासिता की चीजें खरीद लेती हैं गरीब और मद्य उमर गे लोग अपनी खून पसेने की कमाई और बच्चों की विरासत की कीमत पर विलासिता की चीजें खरीटते हैं सच्चे विलासिता असली संपत्ति में निवेश करने और उसे विक्षित करने का प्रोच साहन है उधारन के लिए जब मेरी पत्नी और मेरे पास हमारे अपार्टमेंट हाउसे से अतिरिक पैसा आने लगा तो वह बजार गई और अपने लिए मर्सिडेज खरीद लाई इसमें जरासी भी मेहनत या जोखिम्द नहीं था क्योंकि अपार्टमेंट हाउस के कारण उसने कार खरीदी थी परंतु उसे इसके लिए चार सालों तक इंतिजार करना पड़ा था जब रियल एस्टेट पोर्टपोलियो बढ़ रहा था और आखिर गार उसने इतना अतिरिक पैसा दे दिया कि कार खरीदी जा सकती है परंतु मर्सिडीज की यह विलासिता दरसल एक सचा पुरुसकार है क्योंकि उसने यह सावित कर दिया था कि वह अपनी संपत्ती वाले कालम को सही तरह से बढ़ा ना जानती है अब उसके लिए उस कार की किमत समान्य रूप से खरीदी गई कार से कहीं ज़्यादा है ज्यादातर लोग अक्सर इच्छा जागने पर बिना सोचे समझे जाते हैं और कर्ज पर कार या विलासिता की कोई चीज खरीद लगते हैं हो सकता हो कि वे जिन्दगी से उप चुके हो या उन्हें सिर्फ एक नए खिलोने की जुरूत हो कर्ज पर विलासिता की चीज खरीदने से तेर सवीर वह आदमी उस चीज से चिडने लगता है क्योंकि उसके कारण जो कर्ज लिया है वह एक बाहर बन गया एक बार आपने अपने बिजनस को बनाने उसमें निवेश करने का समय निकाल लेते हैं तो फिर आप उसमें जादू की चड़ी खुआ सकते हैं जो अमीरों का सबसे बड़ा रहष्य है यह है रहसे अमीरों को भीड में सबसे आगी रखता है अपने काम से काम रखने काई नाम जो आपको उस रहा पर चलने के लिए मिलता है जिस पर अमीर लोग चलते हैं धन्यवाद आईए चलते हैं अध्याई 5 की तरफ जो है टेक्स का इतियास और कॉर्परेशन्स की ताकत आपका दिन शुब हूँ रिच डेड पूर डेड अध्याई 5 टेक्स का इतियास और कॉर्परेशन्स की ताकत मुझे याद है हमें स्कूल में राबिन हूड सोर उसके सुखी गिरो की कहानी बताई गई थी मेरे स्कूल के टीचर का मानना था यह केविन कोसनर की तरह के एक रोमांटिक हीरो की अद्गुत कहानी है जो अमीरों को लुटता था और गरिबों में बांट देता था मेरे अमीर रेडी की नजर में राबिन हूड हीरो नहीं था वे उसे बदमास मानते थे राबिन हूड को गुजरे वे तो लंबा समय गुजर चुका है परन्तूस के अनुनाई आज भी जिन्दा है कितनी बार मैंने लोगों को यह कहते सुना है इसके लिए अमीर लोग पैसे क्यों नहीं देते या अमीरों को और ज़्यादा टेक्स देना चाहिए और उन्हें गरीबों में बांट देना चाहिए राविन हूड का यह विचार कि अमीरों से लेकर गरीबों में बांट दिया जाए गरीब और मद्यम वर्ग के लोगों के लिए सरवादी कष्ट का कारण है इसी रोविन हूड आदर्स के कारण मद्यम वर्ग पर टेक्स का इतना भारी बोज लगा हुआ है सचाही तो यह है कि अमीरों पर टेक्स लगता ही नहीं है गरीबों की बलाई के लिए जो पैसा लगता है वह हैं मद्यम वर्ग से आता है खास कर शिक्षित और उंची आमदनी वाले वर्ग से टेक्स के बारे में पूरी तरह से समझने के लिए हमें इसकी इतियासिक प्रस्ट लूमी को समझने की जरूरत है हमें टेक्स के इतियास को जानने की जरूरत है हलांकि मेरे पडेल के डैडी सिक्षा के इतियास कमाल का ग्यान रखते थे परन्तु मेरे अमीर डैडी टेक्स के इतियास पर विशे सक्गे थे अमीर डेडी ने माईक और मुझे यह समझाया कि इंगलेंड और अमेरिका में सबसे पहले कोई टेक्स नहीं लगते थे कभी कबार युद का खर जुटाने के लिए कुछ समय के लिए टेक्स जरूर लगा करते थे राजा या राश्टवती मुहें से कह भर देता है और हर आदमी उसकी कही बात मान कर अपना से योग देता है ब्रिटेन में 1799 से 1816 के बीच नेपॉलियन से युद के समय टेक्स लगाया गया था और अमेरिका में 1861 से 1865 के बीच वे सिविल वार के खर्च को जुटाने के लिए टेक्स लगाया गया था 1864 में इंग्लेंड ने इंकम टेक्स को अपने नागरिकों पर स्थाई रूप से लगू कर दिया 1913 में समिधान के 69 सरसोधन के साथ अमेरिका में भी आईकर स्थाई रूप से लगू किया गया एक समय था जब अमेरिकी लोग टेक्स विरोधी हुआ करते थे चाई पर बहुत ज़्यादा टेक्स लगने के कारण ही बोस्टन हार्वर पर पर प्रसीद टी पार्टी की गटना हुई थी जिससे करांतिकारी यूद को ताकत मिली इंग्लैंड और अमेरिका दोनों को इन नियमित इंकम टेक्स के विचार को जन्ता के गले उतारने में लगवग 50 साल का समय लगा इन एतियासिक दिथियों से हमें यह पता नहीं चल पाता कि दोनों इमामलों में टेक्स शुरू में केवल अमेरों पर लगाए गए थे अमीर डेड़ी चाहते थे कि माई को और मैं इस बात को कभी नहीं मूले उन्होंने सबस्ट किया कि टेक्स का विचार लोग पर यह बना और उसे ज़्यादतर लोगों ने सिर्फ इसलिए माना क्योंकि उन्हें यह बताया गया कि टेक्स अमेरों को सजा देने का और मद्यम दरसल यह उन्हीं लोगों को दंड़ देता है जिन्हों ने इसका समर्थन किया था यानि गरीब और मद्यम वरक एक बार सरकार ने पैसे का स्वाथ चक लिया तो उसकी भूक बढ़ती गई अमीर डेड़ी ने कहा तुम्हारे डेड़ी और मैं पूरी तरह विरोद करते हैं वे एक सरकारी बिरोक्रेट हैं और मैं एक पूंजी पती हूँ हमें विपरित व्यावार के कारण पैसे मिलते हैं और हमारी सफलता अलग अलग माब दंड़ों पर तोली जाती है उन्हें पैसा खर्च करने और लोगों को काम देने के लिए पैसे दिये जाते हैं वे जितना ज़्यादा खर्च करते हैं और जितने ज़्यादा लोगों को काम परक रखते हैं उनका संगठन उतना ही बड़ा होता जाता है सरकार में जितना बड़ा उनका संगठन होता है उतना ही ज़्यादा सम्मान उन्हें दिया जाता है दूसरी तरफ, मेरे संगठन में, मैं जितने कम लोगों को रखूँ और जितना कम पैसा खर्च करूँ, मेरे इतनी वेसक मेरा उतना ही ज़्यादा सम्मान करते हैं इसलिए मैं सरकारी आद्मियों को पसंद नहीं करता हूँ उनके लक्षे बिजनस के ज़्यादातर लोगों से हटकर होते हैं जैसे जैसे सरकार के करमसारी बढ़ते हैं, उन्हें तनकवा देने के लिए उतने ही ज़्यादा टेक्स की जरूरत होती है मेरे पढ़ेले के डेड़ी इस बात में बरोसा करते थे कि सरकार को लोगों की मदद करनी चाहिए वे जान अब कैनेडी से प्रेम करते थे और खासकर पीस कार्प्स के विचार से वे इस विचार को इतना ज़्यादा पसंद करते थे कि वे और मेरी माँ दोनों ही पीस कार्प्स में के लिए काम करते थे और मलेसिया, थाइलेंड और फिलिपिन्स जाने वाले सिम्चे वोगों पर सिक्षित करते थे वे हमेसा आतरिक तनुदानों और बजट में बढ़ोतरी की कोसिस करते थे ताकि वे ज़्यादा लोगों को बढ़ती कर सके एसा वेसिक्षित वाकि अपनी नोकरी में भी करते थे और पीस कार्प्स में भी, यह हैं उनका काम था जब मैं दस साल का था, तब से मैं अबने अमीर डेड़ी से यह सुनता आया हूं की सरकारी करमजारी आल सी चोरों का गिरू है और मेरे गरीब डेड़ी से मैं यह सुनते आया हूं कि अमीर लोग लाल्ची और बद्वास होते हैं जिन से सरकार को ज़्यादा टेक्स लेना चाहिए दोनों ही वीचारों के पक्स में तरक दिये जा सकते हैं मेरे लिए यह बहुत मुश्किल था क्योंकि एक तरफ तो मैं शेहर के सबसे बड़े फुंजी पतियों में से एक के लिए काम करता था और दूसरी तरफ जब मैं घर आता था तो वहां मेरे डेड़ी होते थे जो एक नामी सरकारी नेता थे यह थे करना असान नहीं था कि कौन सही बोल रहा है और किस की बात पर मुझे बरोसा करना चाहिए परन्तों जब आप टेक्स के इतियास काद्यन करते हैं तो एक दिल्चस पहलो सामने आता है जैसा मैंने कहा कि टेक्सों का लागू होना सिर्फ इसलिए संभव हो सका क्योंकि जन्ता राभी नूट के अर्थ सास्त्रे से दांत में बरोसा करती थी जिसमें अवीरों से लेकर बाकी सब में बाट दिया जाता है समझ्या यह थी कि सकार की पैसे की भूक इतनी बढ़ गई कि जल्दी मद्यम वर्क पर भी टेक्स लगाने की नोगता दी और वहां से धीरे धीरे टेक्स का बोज नीचे की तरफ आता गया दूसरी तरफ अमीरों नीचे एक मोके की तरह देखा वे उने नियमों से नहीं खेलते हैं जिन से जनता खेलती है जैसा मैंने बताया है अमीर पहले ही कार्पोरेशन के बारे में जानते थे जो पानी के जहाजों के जमाने में लोग प्रिय हुई थे अमीरों ने हर समुंदरी यात्रा की संपर्थी की जोखिम को सीमित करने के लिए कार्पोरेशन का उप्योग किया अमीर लोग हर समुंदरी यात्रा के लिए पैसा जुटाने के लिए कार्पोरेशन में अपना पैसा डालते थे फिर यह कार्पोरेशन न्यू वर्ल्ड के घजाने की खोज के लिए नाविकों की बर्ती करता था अगर जहाज डूब जाता तो नाविकों की जान जाती ही परन्तु अमीर लोगों को सिर्फ इतना ही नुक्सान होता था कि उनका वह पैसा डूब जाता था जो उन्होंने उस समूंदरी यात्रा के लिए दिया था आगे आने वाला चितर दर्साता है कि किस तरह कार्पोरेशन स्ट्रेक्चर आपके इंकम स्टेट्मेंट और बैलेंस के बाहर बैठता है अमीर लोग किस तरह खेल को खेलते हैं कार्पोरेशन के कानूनी डांचे की ताकत का ग्यान ही अमीरों को गरीबों और मद्य उमर की तुलना में बहुत ज़्यादा देता है मुझे दो डेडियों ने सिक्षा दी थी जिस मेंचे एक समाजवादी थे और दूसरे पूंजी पती मुझे जल्दी यह मैसूस हुआ कि पूंजी पती में पैसे की ज़्यादा समझ है मुझे इसा लगा कि पैसे की ना समझी के खारण समाजवादी आखिरकार खुद को ही सजा देते है मुझे इसा लगा कि पैसे की ना समझी के खारण समाजवादी जितना जोड लगा ले अमीर लोग उनसे जीतने का रास्ता हमेशा डूंड निकलते है इसी कारण टेक्सा किरकार मद्य उमर्ग पर लगे अमीरों ने बुद्धी जीवियों को अपनी बुद्धी से हरा दिया सिर्फ इस कारण क्योंकि वे पैसे की ताकत को जानते थे और यह विशे स्कूलों में नहीं पड़ाया जाता अमीर लोगों ने बुद्धी जीवियों को किस तरह हराया एक बार अमीरों से वसोलों का कानून पारिद हुआ तो सरकार की तीजोरी में पैसा आने लगा पहले तो लोग इस बात से खुश हुए यह पैसा सरकारी करमचारियों और अमीरों को दिया जाने लगा सरकारी करमचारियों के पास यह पैसा नोकरियों और पैंशनों के रूप में गया अमीरों के पास यह पैसा उनकी फैक्टरियों के जटिये मिले सरकारी कॉंट्रेक्ट से आया सरकार के पास धेर सारे पैसे थे परंतु उस पैसे के मैनेजमेंट की समश्या थी उसमें कोई री सरकूलेशन नहीं था दूसरे सब्दों में सरकारी नेती में अगर आप एक सरकारी बिरोक्रेट है तो आप पैसा बचाना पसंद नहीं करते अगर आप अपने लिए आमंटित फंड को खर्च नहीं कर सकते तो आपको अगले बजट में उतनी राशिन नहीं मिलेगी और निश्चित रूप से आपको योग्या तो माना ही नहीं जाएगा दूसरी तरफ बिजनस में पैसे बसाने के लिए इनाम मिलता है और ऐसा करने पर आपको काबिल बना जाता है जब बढ़ते हुए सरकारी खर्चों का यह चकर चलता है तो पैसे की मांग बढ़ी और अमीरों से टेक्स वसूलों के विचार में अब कम अमीर लोगों को भी शामिल कर लिया गया और इस तरह सरकार इतनी नीचे आ गई कि वे गरीब और मद्यमर गया लोग भी टेक्स के दाइरे में आ गई जिन्होंनों इसके लिए वोट दिया थे सच्चे पुझी पतियों ने बचने का तरीका खोजने के लिए अपनी ऐसे की समझ का प्रियोग किया वे कार्परेशनों की सुरुक्षा में चले गई कार्परेशन अमीर लोगों को सुरुक्षा देता है परंतु कई लोग जिन्होंने कभी कार्परेशन नहीं बनाया यह नहीं जानते की कार्परेशन जैसी कोई चीज नहीं होती कार्पुरेशन केवल एक फाइल का फॉल्डर होता है जिसमें कुछ कानूनी दस्ताविज लगे होती है और जो रज्य सरकार की एजेंसी में दर्ज होकर किसी वकील के आफिस में रखा जाता है यह कोई बड़ी फिल्डिंग नहीं होती जिसके बाहर कार्पुरेशन का नाम लिखा होता है यह कोई फेक्टिय या लोगों को समूवे भी नहीं होता कार्पुरेशन केवल एक कानूनी दस्ताविज है जो एक ऐसी कानूनी देव बना देता है जिसकी कोई आत्मा नहीं होती अमीरों की संपतिय एक बार फिर सुरुक्षित हो गी एक बार फिर कार्परेशन का प्रियोग लोप्रिया हो गया यह स्ताई इंकम टेक्स कानूनों के पारित होने के बाद हुआ क्योंकि कॉर्परेशन के लिए इंकम टेक्स की दर्व एक्तिकत इंकम टेक्स की दर्व से कम है इसके अलावा जैसा पहले बताया जा चुका है कॉर्परेशन दुबारा कुछ खर्च टेक्स चुकाने से पहले किये जा सकते है अमीरों और करीबों के बेजी यह लड़ाई सदियों से चली आ रही है अमीरों से बसू लोग अमीरों की खमेसा खिलाब रही है यह लड़ाई तब छिटती है जब कानून बनते हैं और यह लड़ाई अनंत काल तक चलती रहती है समझ चाहिया है कि जो लोग हारते हैं उनमें समझ की कमी है हारने वाले लोग वे हैं जो हर सुबह उटकर तयार होते हैं और अपनी नोकरी में कड़ी मेहनत करते हैं और उस पर टैक्स देते हैं अगर वे यह समझ पाते कि अमीर लोग किस तरह से पैसे का खेल खेलते हैं तो वे भी इस बीड़ को उसी तरह से खेल सकते हैं फिर वे भी पैसे से आजाद हो सकते हैं और अमीर बन सकते हैं इसलिए मैं हर बार शेयर जाता हूँ जब भी मैं किसी को अपने बच्चे को यह सला देते हुए सुनता हूँ कि स्कूल जाओ ताकि सुरच्षित नोकरी मिल सके जिस करमचारी में पैसे की समझ नहीं है वह बच नहीं सकता चाहे उसकी नोकरी कितने भी सुरच्षित क्यों नहीं हो वोसत अमेरिकी वेक्ति आज सरकार के लिए 5-6 मेहने तक काम करता है ताकि वह चुकाने के लिए पैसा जमा कर सके मेरे विचार में यह समय बहुत ज़ादा है आप जितनी ज़्यादा मेहनत करते हैं आपको सरकार को उतना ही ज़्यादा टैक्स देना होता है इसलिए मेरा मानना है कि अमीरों से वसुलों का नारा उन्हीं लोगों पर भारी पड़ गया जिन्होंने इसके लिए वोट किया था हर बार लोग अमेरों को सजा देने की कोशिश करते हैं अमीर लोग सचमुच उसका पालन नहीं करते बलकि वे पलट कर वार करते हैं उनके पास पैसा, ताकत और इरादा होता है जिनके दम पर वे चीज़ें को बदल सकते हैं वे सचमुच बैटकर स्वेच्छा से ज़्यादा टेक्स नहीं चुकाते वे इसे तरीके खोशते हैं जिन से उन पर टेक्स का कम से कम बोज़ पड़े इसके लिए वे चतूर और स्मार्ट वकीलों तदा आकाउंटेंट्स की सेवाई लेते हैं और राजनिताओं को मनाते हैं कि वे कानून बदले या कानून ये बचाओ के रास्ते बनाएं जिनके पास परिवर्तन करवाने के लिए जरूरी संसादन होते हैं अमेरिका का टेक्स कानून भी टेक्स बचाने के कई रास्ते प्रदान करता है इसमें से ज्यादातर रास्ते हर एक के लिए खुले हैं परंतु इनका फाइड़ा सामान्य तोर पर अमीर लोग ही उठाते हैं क्योंकि वे इनकी खोज करते हैं और इसा इसलिए होता है क्योंकि वे अपने काम से काम रखते हैं उधारन के तोर पर लोप्रिय सब 1031 इंटरनेशनल रेवेन्यू कोड के अनुछे 137 का संक्षित रूप है जिससे रियल एस्टेट बेशने वाले को टेक्स चुपाने में देरी करने का मौका मिलता है अगर वह ज्यादा मेहँगे रियल एस्टेट को खरिदता है और सोदेवाजी में फायदा नहीं लेता रियल एस्टेट है एक ऐसा पूज निवेस है जो बहुत ज्यादा टेक्स लाव देता है जब तक आप कम कीमत की प्रोपर्टी बेचकर उंची कीमत की प्रोपड़ी को बनाने का एक बहुत बड़ा मौका खो देते हैं गरीबों और मध्यम वर्ग के पास इतने संसादन नहीं होते वे चुप चाप बैटे रहते हैं और सरकार की सुजियों को अपनी बाह पर लगने देते हैं और बलड डोनेशन की इजाज़त दे देते हैं आज मैं ज्यादा चुकाने वाले या कम छूड लेने वाले लोगों की संख्या से लगातार स्थब्द होता रहता हूं और वे एसा सिर्वेस लिए करते हैं क्योंकि वे सरकार से डुटते हैं और मैं जानता हूं कि सरकार टैक्सेजेंट कितना डराऊना होता है मेरे कुछ दोस्त हैं जिनके ब बहुत बड़ी कीमत है जो हम टेक्स के डर के कान चुकाते हैं। मेरे गरीब डैडी ने कभी पलट कर वार नहीं किया। मेरे अमीर डैडी ने भी ऐसा नहीं किया। उनके आफिस में बैठकर उनका इंतजार करता था वे जान बूज कर मुझे नजर अंदास करते रहते थे वे चाहते थे कि मैं उनकी ताकत को पहचानू और एक दिन खुद भी उतना ही ताकत वर बनता जाऊ जितने भी समय तक मैंने उनके मार्क दर्सन में पढ़ा और सीखा उन्होंने मुझे हमेशा याद दिलाया कि ग्यान ही ताकत है और पैसे के साथ तो बड़ी ताकत होती है उसे बनाई रखने के लिए और उसे कई गुना आगे करने के लिए सही ग्यान की जरूरत होती है उस ग्यान के बिना संसार आपको इधर उधर दक्ये मारता रहता है अमेरिटेडी हमेशा माईक और मुझे यह याद दिलाते कि सबसे ज़्यादा दरावना वेक्ति बोस या सुपरवाजर नहीं होता बलकि टेक्समेन होता है अगर आप उसे मुका देते हैं तो टेक्समेन होता है आप से ज़्यादा से ज़्यादा वसूद कर सकता है पैसा मेरे लिए काम करें मैं पैसे के लिए काम ने करूँ मेरा यह पहला सबक दर असल ताकत के बारे में है अगर आप पैसे के लिए काम करते हैं तो आप ताकत को अपने बोस के हाथ में देते हैं अगर आपका पैसा आपके लिए काम करता है तो आप ताकत को अपने पास रखते हैं और उसे काबू में रखते हैं एक बार हमें हमारे लिए काम करने वाले पैसे की ताकत का ग्यान हो जाए फिर हमें पैसे के लिए आसे स्मार्ट हो जाना चायीए और हमें डराने वाले लोगों से निपटने का रास्ता ढूर्णा चाहिए इसके लिए आपके बास कानून की समझ होनी चाहिए और इस बात की भी कि सिस्टम कैसे काम करता है अगर आप अग्यानी है तो आपको आसानी से डराया जा सकता है अगर आप जानते हैं कि आप क्या बात कर रहे हैं तो आपके पास बजने का मुका है हाँ इसलिए मेरी डैडी स्मार्ट टेक्स का काउंटेंट्स और वकिलों को इतना ज़्यादा वेतन देते थे वकिलों को वेतन देना सरकार को टेक्स देने से सस्ता था मेरे लिए उनका सरवस्रे सबक था स्मार्ट बनो ताकि तुम्हें इधर उधर ढख्ये ने दिये जा सकी और मैंने जिंद्गी बरी से अपनाया है वे कानून जानते थे क्योंकि वे कानून का आधर करते थे क्योंकि नए जानना बहुत महँगा साभित हो सकता था अगर आप जानते हैं कि आप सही है तो आप किसी से भी उलजिने से नहीं डरेंगी चाहे आपका मुखाला रोबिनोड और उसके गिरों से ही क्यों नहीं हो जाए मेरे पढ़े लिके डैडी मुझे हमेशा प्रोचसाइट करते थे कि मैं किसी बड़े अच्छे कॉर्परेशन में बड़ी असी नोपरी ढूंड लूँ वे मुझे हमेशा उन अच्छाईयों के बारे में बताते थे जो कॉर्परेट सीडी पर चड़ने से आसिल की जा सकती थी वे यह नहीं समझ पाते थे कि कॉर्परेट नियुक्ता से मिलने वाले वेतन के चेक पर पूरी तरह निर्बर रहने उसे मैं एक एसी दुधारूगाई बन जा था जिसे दुभा जा सकता था जब मैंने अपने अमीर डैडी को अपने डैडी की सलाव बताई तो बेकेवल हंसे उन्होंने सिर्फ यही कहा सीडी के मालिक ही क्योंने बना जाई बच्पन में मुझे यह समझ में नहीं आया था कि अपने कोर्कुरेशन के मालिक होने से अमीर डैडी का क्या मतलब था यह एक ऐसा विचार था जो असंबव और डरावना लग रहा था हलांकि मैं इस विचार से रोमान्चित था परन्तो मेरी कम उमर में इस अमावना पर विचार ही नहीं कर पा रहा था कि एवे ऐसक लोग किसी दिन मेरी कमपनी में काम करने लगे है मुद्दे की बात यह है कि अगर अमीर डैडी नहीं होते तो मैं अपने पड़ेलिके डैडी के सलाका पालन कर रहा हुता अमीर डैडी ने बार बार याद दिलाने के कारण ही मेरे अपने कोर्परेशन का विचार जीवित रहा और यह मुझे एक तरह पर चलाता रहा जब मैं पंद्रह या सोला साल का था तो मैं जानता था कि मैं उस रापर नहीं चलने वाला जो मेरे पढ़े लिके टैडी ने बताई है मैं नहीं जानता था कि मैं इसा किस तरह करूँगा परंतु मैंने दरड निश्चे कर लिया था कि मैं फीट के साथ नहीं चलूँगा और उस दिसा में नहीं जाँगा जिस तरफ मेरे सैपरटी जा रही है इस फैसले ने मेरी जिन्दगी बदल दी जब तक मैं 25 साल का हुआ तब तक अमीर डेड़ी की सला मुझे पूरी तरह समझ में नहीं आई थी मैंने हाल ही में मेरिन काप शोड़ी थी और जेराक्स के लिए काम कर चुरा था मुझे बहुत पैसा मिल रहा था परंतु हर बार जब भी मैं अपनी तंकवा के चेक को देखता था तो मुझे हमेशा निरासा होती थी कोटोती बहुत ज़्यादा थी और जितना ज़्यादा मैं काम करता था कोटोतीयां उतनी ही ज़्यादा होती थी जब मैं ज़्यादा सपल होने लगा तो मेरे वरिष्ट बोस मेरे प्रमोशन और तंकवा बढ़ाने की बातें करने लगे यह सुनने में तो अच्छा लगता था परन्तु मैं अपने कानों में अपने अमीर डेडिक की आवाज भी सुन सकता था तुम किसे लिए काम कर रहे हो तुम किसे अमीर बना रहे हो 1994 में जराक्स के करमचारी के रूप में ही मैंने अपना पहला कॉर्परेशन बनाया और अपने काम से काम रखना शुरू कर दिया पहले से ही मेरे संपती वाले कालम में खुछ संपतिया मौजूद थी परन्तु अब मैंने ठान लिया था कि उन्हें ज़्यादा बढ़ाया जाए कटोतियों वाले थनको अब उदेल देखकर मुझे अमीर डेड़ी की सला में समझदारी दिखने लगी थी अगर मैं अबने पड़ेली की डेड़ी की सलावर चलता तो मुझे अपना वविश्या साफ नजर आ रहा था कई नियुक्ता यह नुबव करते हैं कि अगर करमचारी अपने आकाम से काम रखे तो यह उनके बिजनस के लिए बुरा होता है मुझे विश्वास है कि यहसा कुछ लोगों के साथ हो सकता है परन्तु मेरे साथ ऐसा नहीं था एक बार मैंने अपने काम से काम रखने के ठान ली और अपने संपतियां बढ़ाना चालू कर दिया तो मैं एक बेतर करमचारी बन गया मेरे पास अब एक लक्षा था मैं सुगए जल्दी आ जाता था और मेहनत से काम करता और इस तरह ज्यादा से ज्यादा पैसा कमाता था ताकि मैं उसे रियल स्टेट में निवेस कर सकूँ हवाई में उसक मैं कीमते तेजी से बढ़ रही थी और वहां किसमत चमकाई जा सकती थी जितना ही ज्यादा मुझे यह लगा कि वहाँ निवेस की सम्भावनाई है उतनी ज्यादा जेराक्स मेशीने मैंने बेची मैंने जितनी ज्यादा मेशीने बेची मुझे उतना ही ज्यादा पैसा मिला और हाँ मेरी तनक्वागे चेक से उतनी ही ज्यादा क्टोटिया हुई यह परेना दाइक था मैं करमचारी होने के जाल से बाहर निकलना जाता था और इसलिए मैं कम मेहनत करने के बज़ाई जादा कड़ी मेहनत करता था 1978 तक मैं सेल्ज में चोटी के पांच लोगों में से एक था प्राइर नमबर वन मैं चुहा दोड़ से बहुत जल्दी बाहर निकलने के लिए भिताब था तीन साल से भी कम समय में मैं जेरक्स की तुलना में अपने छोटे से कॉर्परेशन से कहीं ज़्यादा कमा रहा था जबकि मेरा कॉर्परेशन रियल इस्टेट में निवेश करने वाली कमपनी थी और वह है पैसा जो मैं अपने कॉर्परेशन से अपने संपती वाले कालम में बना रहा था वह है पैसा मेरे लिए काम कर रहा था मुझे कोपियर बेशने के लिए दरवाजे खटखटाने के जरूरत नहीं थी अमीर डेड़ी की सला में मुझे ज़्यादा समझधरी दिख रही थी यानि कि मेरी प्रोपर्टी से आने वाला कैस्पलो इतना ज़्यादा हो गया कि मेरी कमपनी ने मेरे लिए पहली कार खरीद थी जेरा इसके लोगों को लगा कि मैं अपने कमिशन बेज रहा हूँ पर तुमें इसा मैं नहीं कर रहा था मैं अपने कमिशन को संपतियों वाले कालम में निवेश कर रहा था मेरा पैसा और ज़्यादा पैसा कमाने के लिए कड़ी मेनत कर रहा था मेरी संपत्ति वाले कालम का हर डोलर एक बढ़ी अकरमचारी था जिसकी कड़ी मेनत के कारण और ज़्यादा करमचारी तयार होते थे और वे सब मिलकर अपने बोस को एक नई कार्टोपे के रूप में द अपने अमीर डेड़ी से सीके गए सबक के खारण उस चुहा दोड़मी थक से बाहर निकलने में सफल हो जगा था और कम उमर में ये एक नियुकता बन गया यह पैसे की समझ से ही कुछ संबग हुआ था इस वित्य ग्यान के बिना जिसे मैं फैनेंसियल आईक्यू को हूँगा आर्थिक सोतंतता के मेरी रहा में बहुत ज़़ा मुस्किले आई होती अब मैं फैनेंसियल सेमिनारों में दूसरों को इस आसा के साथ सिखाता हूँ ताकि मैं उनके साथ अपना ग्यान बाढ़ सकूँ जब भी मैं लेक्चर देता हूँ तो मैं लोगों को यह याद दिलात हूँ कि फैनेंसियल आई क्यू विसे सग्यता के चार बड़े शक्षेत्रों से आने वाले ग्यान से बनता है नंबर एक है अकाउंटिंग जिसे मैं फैनेंसियल साक्षरता कहता हूँ अगर आप सामराज्य बनाना चाहते हैं तो यह बहुत मैतुप उन्दक्षता है आप ज जिसमें वरनन या सुक्षमता जरूरी है फैनेंसियल साक्षरता वह यह विखता है जिसके सारे फैनेंसियल स्टेटमेट्स को पढ़ा और समझा जा सकता है इस यह विखता से आप किसी भी विवसाई की कमजोरी और मजबूतियों को पैचान सकते हैं नंबर दो है निवेस जिसे मैं पैसे से पैसे बनाने का विख्यान कहता हूँ इसमें तक्निकों रन नीतियों और फार्मूलों की जरूरत होती है यह मस्तिस्क का दायां पहलू है यानि रचनात्मक पहलू नंबर तीन है बाजार की समझ मांग और पूर्टी का विख्यान बाजार के तक्निकी प वाउनाओ द्वारसंचालीज बाजार का उधरन है। बाजार का दूसरा अता तो निवेश की मूल भूत या आर्थिक समझ है। क्या किसी निवेश में समझदारी है या वरतमान बाजार की परिस्तितियों के हिसाब से ऐसा करना ना समझी है। कई लोग यह सोचते हैं कि परिश्यों को अनुपूती से समझ लेते हैं। जो लोग इल्म और डोल से परिचित नहीं होंगे। उनके लिए है एक सीसस चीट करेक्टर थी। जिसे क्रिस्मस से पहले बच्चों में खूब पर्चारिप किया गया था। लगवक सभी बच्चे इसे खरीदना चाहते थे और अपनी क्रिस्मस की सुची में उन्होंने इसे सबसे उपर रखा था। परम्तु क्रिस्मस के लिए इसका विग्यापन करने के बाद जब यह बाजार से गाइब हो गई तो कई लोग यह सोचने लगे कि कहीं कंपनी ने जान बुज़दर तो इसे बाजार से गाइब नह तो दुकानदारों और दूसरे खिलोने वालों में इसमें मुनाफ़ा कमाने का मुखा देखा जिने डॉल नहीं मिल पाई थी वे दुरवाग्या साली ममी डेडी क्रिस्मस के लिए कोई दूसरा खिलोना करी देने के लिए मजबूर हो गई टिकल मी एलमोंडोल की एव इस्वस्ने लोग प्रियता मेरी समझ में नहीं आई परन्तु यह मांग और पूर्ति के अतसास्तर का बड़िया उधारन है यही बात स्टोक, मौन्ट, रियल इस्टेट और वेसवाल कार्ड बाजारों पर लागू होती है नमबर चार है कानून उधारन के तोर पर अकाउंटिंग निवेस और बाजारों की तक्निकी दक्स तागे सारे कार्परेशन का परियोग इस पोटक वुरत भी परदान कर सकता है कोई भी आदमी जिसे कोर्परेशन दवारा दिये जाने वाले टेक्स फाइदों और सुरक्षागा ग्यान हो वह बहुत ज़्यादा तेजी से तरक्की कर सकता है और अमिर बनता है जो किसी करमचारी या चोटे बिजनस के मालिक के लिए संभव नहीं है उसमें उतना ही अंतर है जितना पैदल चलने वाले और उड़ने वाले में होता है यह अंतर बहुत च्यादा हो जाता है जब हम इसे दिर्ग कालिन संपर्ति के संदर्ब में देखते हैं नमबर एक है टेक्स लाव एक कॉर्परेशन कई ऐसी चीजें कर सकता है जो एक आदमी नहीं कर सकता जैसे कि यह टेक्स देने से पहले खर्च कर सकता है यह विशे सग्याता का एक एस अक्षेत्र है जो बहुत रोमान्चक है परन्तु इसमें अंदर गुसना तब तक जुर चलाते हैं एक कार्परेशन कमाता है जितना खर्च कर सकता है करता है और फिर बची हुई रकम पर टेक्स चुकाता है यह अमीरों द्वारा इस्तेमाल किये जाने वाला सबसे बड़ा कानूनी बचाओ का रास्ता है उन्हें बनाना आसान है और बहुत ज़्यदा मेंगा नह हो जो अच्छा कैस्वलों दे रहे हैं उधारन के तोर पर अपने कोर्परेशन का फाइदा यह है गूमने जाने का करेकरम हवाई में बोर्ड मीटिंग बन जाता है कार का बुटान बीमारी के रित्याडी कंपनी खर्च में डाल दिये जाते हैं हेल्ट कलब की सबस्यता भी अंसिक भी हैं और भी यह से बहुत से खर्च हैं जो टेक्स चुपाने के पहले किये जाते हैं नंबर दो कानूनी मुक्दुगों से सुर्क्षा हमें कानूनी समाज में रहे रहे हैं हर आदमी आपसे फाइदा चाता है अमीर लोग अपने क्रेडिटर से अपनी ज्यादातर समपत्ती को चुपाने के लिए कोर्पोरेशन्स और ट्रस्ट का सारा लेते हैं जब भी कोई किसी अमीर आदमी पर दावा ठोकता है तो उसे यह पता चलता है कि यह कानूनी कवच से घिरा हुआ है और दरसल उस अमीर आदमी के पास कोई समपत्ती है ही नहीं वे हर चीज प दावाट होगा जाता है तो वे सरकार या आपने साथी नागरिकों के हाथों अपनी समपत्ती खो बैठते हैं उन्होंने राविनूर के कानी चे यह सिखा है कि आमीरों से वसुलो गरीबों में बांडो इस पुस्त का लक्षा यह नहीं है कि कार्परेशन बनाने का तरीका बताया जाए परंतु मैं कहूंगा कि अगर आपके पास किसी तरह की वैद समपत्तियों हो तो आप जितनी जल्दी हो सगे कर्परेशन द्वारा दिये जाने वाले फाइदों और सुरक्षा के बारे में ज्यादा जान ले इस विशह पर कई पुस्त के लिखी गई है जो इन उस तक कोर्परेशन की ताकत का बखुबी वर्मन करती है फाइनेंसियल आईक्यू दरसल कई कुछलताओं और गुनों का मेल है मैं तो यही कहूंगा कि यह उपर बताए गई चार तक्निकी दख्षताओं का समय वैसा है जो मूलभूत फाइनेंसियल ग्यान का अधार है आपकी संपतियों के चारों तरफ कोर्परेशन का कवच लपेटने की बहुत ज़्यादा सला देते हैं धन्यवाद आईए चलते हैं अध्याई च्छे की तरफ जो है अमीर लोग पैसे का आविश्कार करते हैं आपका दिन शुब हो रिच डैड पूर डैड अध्याई च्छे अमीर लोग पैसे का आविश्कार करते हैं पिछली रात मैंने लिखना बंद किया और अलेकजन्र ग्राहम बेल के जीवन पर आधारी तेक टीवी कारिग्रम देखा बेल ने टेलिफोन का पेटेंट करवाया था और उनकी नई खोज की बहुत मांग थी चुकि उन्हें एक बड़ी कमपनी की जुरूरत थी इसलिए वे उस समय की नामी कमपनी वेस्टरन यूनियन के पास ले और उनसे कहा कि वे उनका पेटेंट और उनकी छोटी सी कमपनी क को खरीद लिए वे पूरे पैकेज के एक लाग डालर साते थे वेस्टरन यूनियन के अर्जेक्स ने यह सुनते ही तियोरियन से डाली और प्रस्ताव को यह कह कर ठोगरा दिया कि मांगी जाने वाली कीमत बहुत ज्यादा है बाकी इतियास है अर्बों डालर के उद्ध्यो कोप में कटोती के बारे में एक खबर थी करमसारी नाराज थे और शिकाइब कर रही थे कि कमपनी के मालिक जाज़तिया कर रही है एक्ट्री के सामने एक 45 साल का नोपरी से निकला गया मैनेजर अपनी पत्नी और दो बच्चों के साथ खड़ा था और सुरक्षा गाड़ों से अंदर जाने की इजाज़त मांग रहा था ताकि वे मालिकों से यह विंती कर सके कि उन्हें नोपरी से ने निकला जाए उसने हाली में एक मकान खरीदा था और उसे डर था कि उसे मकान बेचना पड़ेगा कैमरा उसके अनुने विने पर नजरें गड़ाए था और पूर और पूरुसकार रहा है यह एक विचलित करने वाला काम भी है क्योंकि मैंने हजारों बचों को पड़ाया है और मैंने सभी में एक बात देखी है जिसमें मैं भी शामिलू हमें बहुत ज़्यादा संभावना ही होती है और हमें परकरतिने बहुत से उपार दिये होते हैं प बलकि आता हो इस्वास की कमी के कारण पीछे रहते हैं कई लोगों पर इसका अज़र ज़्यादा होता है एक वार हम स्कूल छोड़ देते हैं कालेज डिग्री के होने या अच्छे नमर आने का कोई खास मैतव नहीं होता सेक्शन एक माहोल के बाहर असली जिन्दगी में अ है तक तो चाहिए इसे किसी भी नाम से कुकारा जाए कुल मिलाकर हमारे वेविशे पर स्कूल के नमरों से ज़्यादा आसर डालता है हम सभी के वीतर एक बाहदूर प्रतिबाशाली और जोखिम लेने वाला चरितर मौजूद होता है परन्तु हम सभी के वीतर चरितर का एक जानकारी मिली दोनों में से किसी को भी बुरा नहीं कहा जा सकता परन्तु एक अध्यापक के रूप में मैंने यह जाना की वेक्ति की प्रतिबा के सबसे बड़े यह दुश्मन है बहुत ज्यादा डर और खुद की इक्षमताओं के बारे में शंका यह देखकर मुझे दु लोगा बढ़ जाते हैं मेरे अपने अनुभव में आपके फाइननसियल जीनियस के लिए तकने की ग्यान में जरूरी है और सास भी अगर आपको बहुत ज़्यादा डर लगता है तो आपकी प्रतिबा का दमन होता है मेरी कक्षाओं में मैं विद्यार्चियों को बहुत प् करता है जबकि कईयों को यह डराम ना लगता है मैंने यह भी जाना है कि ज्यादा कर लोग पैसे के बारे में बहुत सुरुक्षित के लिखेलना पसंद करते हैं मैंने इसे सवाल भी चुने है जोकिम क्यों लिए जाए अपने फाइननसियल आईक्यों को विक्सित करने की ज जाना भी कल भूँ हमारे आगे बहुत से परिवक्तन खड़े हैं जिस तरह मैंने इस अध्याए के शुरू में युवाविसक अलेकजेंडर ग्राहम बेल की कहानी बताई थी आगे आने वाले सालों में उनकी तरह के कई और लोग होंगे बिल गेट्स की तरह के सेंकड़ों होंगे और दुनिया भर में हर साल माइक्रोसोफ जैसे बहुत सी अत्य देखसाफल कंपनिया बनेंगी और दिवालिया पन कंपनी बंद होने स्टाफ निकालने की बहुत सी घटनाए होगी तो आपको फाइनन्सियल आईक्यू विक्सित करने की जंजट में क्यों पढ़ना इसका जवाब कोई और नहीं दे सकता आप खुद दे सकते हैं पर उन्तु मैं आपको बता दूँ कि मैं इसा क्यों करता हूँ मैं इसलिए इसा करता हूँ क्योंकि आज का यूद सबसे ज़्यदा रोमांस काड़ी जूग है मैं चाहता हूँ कि मैं परियो तन से डलने के में आज का यूग सरवादिक रोमांच कारी समय है जो दुनिया के इतियास में अबुत पुरू है कई फीडियों के बाद लोग इस यूग याद करते हुए यह कहेंगे कि यह कितना ज्यादा रोमांच कारी रहा होगा इसे पुराने की मोद नए का जनम का यूग कहा जाएगा इस यूग में बहुत उतल उतल थी और रोमांच भी था तो अपने फाइनन्सियल आईक्यू को विक्सित करने की जंजट क्यों उठाई जाएगी क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं तो आप ज़्यादा अमीर हो जाएने और अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आगे आने वाल पहले जमीन ही संपत्ती थी इसलिए जिस आदमे के पास जमीन थी उसके पास संपत्ती थी फिर फैक्टरियां आई फुद बादन शुरू हुआ और अमेरिका में अपना दबदबा बना लिया उद्योग पती के पास संपत्ती आ गई आज सूचना का यूग है इसलिए जिस पत्ति को सीमा और तायरों में नहीं बाला जा सकता जिस तरह जमीन और फेक्ट्रियों को बाला जा सकता था परी वर्तन जादा तेज़् और जादा नटकिये होंगे नई करोड़ पुतियोंगी सक्ख्या में नटकिया अब डोत्री होगी एसे भी लोग होंगे जो पीछे वे चाते हैं कि चीज़ें उनके ही साब से हों, वे परिवर्तन का विरोध करते हैं, मैं ये से लोगों को जानता हूं जिनकी नोकरित सुट गई है, घर बिग गया है, और वे इसके लिए टेकनोलजी के आर्थवे उस्ता या अपने बोस को दोस्ते थे हैं, दुरभागय से उ यहे नहीं जान पाते की, जो विचार पुराने जमाने में संपत्ती था, वहे आज इसलिए नहीं है क्योंकि जमाना आगे बढ़ चुका है, एक दोबेर मैं अपने दोबारा इजाद किये के बोर्ड गिम कैश्ट फलो से सिक्षा दे रहा था, मेरा एक दोस्त किसी को अपन उड़ रही थी, उसके मित्र को लगा कि शायद इस खेल से उसे कुछ चिखने को मिलेगा, इस खेल को इस तरह से बनाया गया है, ताकि लोग यह सीख सकें कि पैसा किस तरह काम करता है, खेलने के दोरान वे इंकम स्टेट्मेंट और बैलेंस सीट के आपसी संबन के बारे मे सीखते हैं, वे सीखते हैं कि किस तरह दोनों के भी कैस का फ्लो होता है, और किस तरह पैसे की रहा में आपको अपनी संपत्ति वाले कालम से निकलने वाले मासिक कैस फ्लो बढ़ाना होता है, ताकि यह आपके मासिक कर्द से ज़्यादा हो जाए, एक बार आप इसे आसल कर हैं तो आप चुआ दोर से बाहर निकल जाते हैं और तेज रहा पर चल पड़ते हैं जैसा मैंने कहा है कुछ लोगी स्केल से नफरत करते हैं कुछ इससे प्रेम करते हैं और कुछ इसका मतलब भी नहीं समझ पाते हैं एक महिला ने कुछ शीखने का बहुमली अफसर खो दिया शुरुवती राउंड में उसने एक डूडेट कार्ड खींचा जिस पर एक नाव बनी होई थी पहले तो वैख खुश होई अरे मेरे पास तो एक नाव है फिर जब उसके मित्तर नहीं है बताया कि किस तरह आंकडे उसके इंकम स्टेट्मेंट और बैलेंस सीट पर काम करते हैं तो वैख उन्ठी तो हो गई क्योंकि उसे खनिक जरावी पसंद नहीं था बाकी के खिलाडियों ने शानती पुरूप इंतिजार किया जब उनका दोस्ति इंकम स्टेट्मेंट बैलेंस सीट और मासी कैस फ्लो के बारे में उसे समझाता है अजानक जब उसने यह जान ल पुछित हुआ कक्षा के बाद उसका दोस्त आया और उसने मुझे बताया कि वह बहुत विचलित है वह कक्षा में निवेस के बारे में सीखने के लिए आई थी और उसे यह बहुत मुर्गता पूम लगा था कि इतने बेकार खेल को खेलने में इतना ज़्यादा समय बरबा पूम लिया उसने कहा कि यह विचार मुर्गता पूर्ण है कि कोई खेल किसी के अंदरूनी फेलू पूजागर करता है उसका पैसा तत्काल वापिस कर दिया जाई और वाए वापिस चली गई 1984 से मैं करोडों कमा रहा हूँ और सिर्फ इसलिए कमा रहा हूँ क्योंकि स्कूल सिस्टम वहें नहीं सिखा था जो मैं सिखा रहा हूँ स्कूल में ज़्यादा तर्शिक्षक वासन देते हैं अपने चातर जीवन में मुझे वासनों से चिड़ थी मुझे बहुत जल्दी बोरियत हो जाती थी और मेरा दिमाग इधर उधर बठकने लगता है 1984 में मैंने खेल खेल में सिख्षा देना चालू किया मैंने व्यासक विद्यार्थियों को प्रोथसाइद किया कि वे इन खेलों को ग्यान बढ़ाने के इस पेलू से देखें कि वे क्या जानते हैं और उन्हें क्या सीखना चाहिए सबसे मैतुपून बात यह है सबसे मैतुपून बात यह है कि इस खेल में आदमी के विवार पर भी प्रकास पड़ता है यह एक तत्काल फीड़बेक सिस्टम लिये टीचर लेक्चर दे इसके बजाए खेल एक वेक टिगत लेक्चर बन जाता है जो आपके लिए बनाया गया है उस मैला के मित्र ने बाद में मुझे पूरी बात बताने के लिए फोन किया उसने कहा कि उसकी मित्र अफशांत है फशांत होने के बाद उसने खेल और अपने जीवन के भीच में कुछ आपसे सम्बन की मैसूश की ए है हलांकि उसके और उसके पती के पास नाव नहीं थी परंतो उसके पास बाकी सब चीजे थी वह अपने तलाक के बाद बहुत नाराज थी उसका पती एक कम उमर की मेला के साथ बाग गया था और 20 साल के वेवाई जीवन के बाद उसके पास दोलत के नाम पर बहुत कम सामान था उसके बीच बांटने के लिए लगवग कुछ भी नहीं था बीच साल के उनकी शादी सुधा जिन्दगी में मज़ा बहुत आया था पर उन्होंने केवल डेडूड ही कर्थे किये थे उसने यह मैसूस किया कि आंकड़ों पर उसका गुसा इंकम स्टेटमेंट और बैलेंस सीट पर इसलिए था क्योंकि वह उन्हें समझ नहीं पा रही थी उसका यह मानना था कि पैसे देलेगा इसाब किताब रखना पूर उसका काम है वह घर संबालती थी और उसका पती पैसों को संबालता था उसे अब यह पका वरोसा हो चुका था कि उनकी शादी के आखरी पांच सालों में उसके पती में उससे पैसे चुपाई थे वह इस बात पर खुच से नाराज थी कि उसे यह पता ही नहीं चला था कि पैसा कहा गया है और यह भी पता नहीं चला था कि उसका किसी दूसरी उनक के साथ संबन्द बन चुका है बोर्ड गेम की ही तरह दुनिया भी पतकाल फीड़ बैक देती है अगर हम ज़्यादा ध्यान दे तो हम ज़्यादा सीख सकते हैं कुछ समय पहले की बात है मैंने अपनी पत्नी से कहा कि दोबी ने मेरी पेंट को सिकोड दिया मेरी पत्नी देमे से मुस्कुराई और उसने मेरे पेट में उंगली कड़ाते हुए मुझे बताया कि पेंट नहीं सिर्कुरी है बलकि कोई और चीज फैल गई है कैस्पलो ना मगिया है खेल हर कि लाड़ी को विर्तिकत फीड़ बेक देने के इसाब से तैयार किया गया है इसका लक्षे आपको विकल्प परदान करना है अगर आप नाव वाला कार्ड निकालते हैं और यह आपको करज में डाल देता है तो सवाल यह उठता है अब आप क्या कर सकते हैं आपके पास कितने फैनाशियल विकल्प मुझूद है यही खेल का लक्षे है खेलाडियों को सोचना सिखाना ताकि वे नए और भूट से फैनाशियल विकल्प बना सकें मैंने एक अजार से ज़्यादा लोगों को यह खेल खेलते देखा है वे लोग जो इस खेल की चुहा दोड़के सबसे जल्दी निकल जाते है उन्हें अंकों की समझ होती है और उनके पास रचनात्मक फैनाशियल दिबाक होता है वे बहुत से फैनाशियल विकल्पों को देख सकते हैं जिन लोगों को सबसे ज़्यादा समय लगता है वे ऐसे लोग होते हैं जिने अंकों की समझ नहीं होती और जिने पारई निवेस की ताकत का एसास नहीं होता अभी लोग पारई रचनात्मक होते हैं और सोच समझ कर खत्रे उठाते हैं, कैस्वलों खेलने वाले कई ऐसे भी लोग होते हैं, जो इस खेल में बहुत सा पैसा तो कमा लेते हैं, पर अंतु उन्हें यह नहीं पता होता कि वे इस पैसे का क्या करें, उनसे ज्यादातर असले जिन्दगी में भी आर्थिक रूप से स और फिर भी वे आर्थि ग्रूप से आगे नहीं मड़ पड़ते हैं, अपने विकल्पों को सिमित कर लेना पुराने विचारों से चिपके रहने की ही तरह है, हाई स्कूल के समयगा मेरा एक दोस्त अभी तीन नोप्रियां कर रहा है, 20 साल पहले वह मेरे सभी से प्राटियो कड़ी मेंनत करो, समश्या यह थी कि उसे कोई बराबरी की नोकरी नहीं मिल पाई, जो पूरानी कमपनी में उसकी वरिष्टा को मने, इसका परेणाम यह हुआ, कि वह है अभी जो काम कर रहा है, उसकी योग्यता के बहुत नीचे के काम है, और इसलिए उसकी तनक्वा कम है उसे जिन्दा रहने के लिए जितना पैसा चाहिए, इतना कमाने के लिए उसे तीन नोकरियां करनी पड़ रही है, मैंने कैश प्रो खेलने वाले लोगों को यह है शिकायत करते सुना है, कि सही मौका देने वाले कार्ड उनके पास नहीं आ रही है, इसलिए वे जहां के तह करते देखा है और फिर उनके पास परियापत पैसा नहीं होता फिर वे यह ऐसी कायद करते हैं कि एगर उनके पास ज्यादा पैसा होता तो वे चुहा दोड़के बाहर निकल सकते थे इसलिए वे वहीं बैटे रहते हैं मैं असले जिन्दगी में भी ऐसे लोगों को जानता हू जो यही करते हैं वे महान अवसर देखते हैं परंतु उनके पास पैसा नहीं होता और मैं देखता हूँ कि लोग एक महान अवसर वाले कार्ड को खिंशते हैं उसे जोर से पढ़ते हैं और उन्हें यह पता ही नहीं होता कि यह एक महान अवसर है उनके पास पैसा भी होता है समय भी होता है कार्ड भी होता है परंदो वे आउसर को नहीं देख पाते वे यह देखने में ऐसा अगल हो जाते हैं कि चुवादोर से बच निकलने के लिए यह किस तरह उनकी फाइनेंसिल योजना में फिट होता है और मेरी राहे में इस तरह के लोग दूसरे सभी तरह के लोगों से ज़्यादा शंका में होते हैं ज़्यादा तर लोगों पे जिन्निके में एक बार मिलने वाला सुने राहसर उनके सामने पड़ा हुआ मिलता है परंदो वे उसे नहीं देख पाते एक साल बाद उन्हें इसका पता चलता है जब बाकी सभी लोग अमीर वन जाते हैं फाइनांशियल बुद्धी का मतलब है ज़्यादा विकल्ब होना अगर आउसर आपके सामने नहीं आ रही है तो आप अपनी आर्थिक्स्टितिस उदारने के लिए क्या कर सकते हैं अगर कोई आउसर आपके गोद में आ रहा है और आपके पास पैसा नहीं है और बैंक वाले आपको उधार नहीं दे रही है तो आप उस आउसर से तो आप उस आउसर से कैसे लाव उठा सकते हैं अगर आपका अनमान गलत है और अगर आप इसके उमीद करते हैं कि वह नहीं होता है तो आप किस तरह एक निम्बू को लाकों में बदल सकते हैं यह फाइनांसियल गुद्धी है क्या होता है इससे हमारा ज्यादा सा रुकार नहीं है बलकि आप एक निम्बू को लाकों में बदलने के लिए कितने अलग-अलग तरह के आर्थिक समाधान खोच सकते हैं इसका मतलब है कि आप अपनी पैसे की समश्या को अपसुल जाने में कितने रचनात्मक है ज्यादातर लोग के विले एक समाधान जानते हैं कड़ी मेनत करो, बचत करो और उधार लो तो आपको अपनी फाइनसिल फुदी क्यों पढ़ानी चाहिए क्योंकि आप उस तरह के इनसान होना चाहते हैं जो अपनी किसमत खुद बनाता हो आप जो होता है, उसे होने देते हैं और उसे बेहतर में बदलने की क्षमता रखते हैं बहुत कम लोग यह समझ बाते हैं की किसमत भी हमी बनाते हैं जिस तरह की पैसा बनाया चाता है अगर आप ज़्यादा किसमत वाले होना चाहते हैं और ज़्यादा पैसा बनाना चाहते हैं तो कड़ी मेहनत करने के अलावा आपकी financial buddhi में तो पूर्ण है अगर आप उस तरह के आदमी है जो सगी चीज होने का इंतजार करता है तो शायद आपको बहुत लंबे समय तक इंतजार करना पड़ेगा यह है तो उसी तरह की बात हो गई कि आप garage से गाड़े निकालने से पहले यह है पक्ता करना चाहें कि अगले पांस मिल तक भी सभी स्ट्रिट लाइटें हरी हो जब हम चोटे थे तो अमेर डैड़ी माईक और मुझे लगाता यह है बताते थे पैसा असली नहीं है अमेर डैड़ी हमें बार बार यह याद दिलाया प्लास्टर आप फिर इसके सिक्के डाले थे तो हम पैसे के रहसे के करीब सबसे करीब आ गई थे क्योंकि हम पैसा बना रही थे गरीब और मद्य अमर पैसे के लिए काम करते हैं उनका कहना है अमेर लोग पैसे बनाते हैं आप धन को जितना असली समझेंगे आप उसके लिए उतनी ही ज़्यादा मेनत से काम करेंगे अगर आप इस विचार को मन में उतार लें कि पैसा असली चीज नहीं है तो आप ज़्यादा तेजिसे अमीर बन सकते हैं अगर पैसा असली चीज नहीं है तो फिर क्या है? अगर इसे अच्छी तरह प्रशिक्षित कर दिया जाई तो यह एक पल में धेर सारी दोलत बना सकता है। विश्वसन यह रूप से अमीर हो जाते हैं और इसके लिए वेकेवल कुछ विचारों और अनमंदों का सारा लेते हैं। विश्वसन यह रूप से टोरंटों के ग्रहाक के आदेश पर लिश्वन के ट्रेडर्स की स्क्रीन पर बत्ती जलती हैं। और शेर पलवर में टोरंटों पहुंच जाते हैं। एक मिनट बाद शेर बेचने का आदेश दिया जाता है। और वे पलवर में बिख जाते हैं। इस पूरे मामले में धन का लेंदेन नहीं हुआ। अनमंदों का हुआ था। तो अपनी फाइनशियल परतिवा क्यों विक्सित करें। इसका जवाब के वला आप ही दे सकते हैं। मैं आपको बता सकता हूँ कि मैं क्यों इसे विक्सित कर रहा हूँ। मैं इसा इसलिए करता हूँ क्योंकि मैं तेज इसे देन कमाना चाहता हूँ। इसलिए नहीं कि मुझे इसकी जुरूरत है बलकि इसलिए क्योंकि मैं इसे करना चाहता हूँ। यह सीखने के दिल्चस्प पर किरिया है मैं अपना फाइनांस से लाइक यो इसलिए विक्षिट करता हूँ तोकि मैं दुनिया के सबसे तेज और सबसे बड़े खेल में भाग लेना चाता हूँ और अपने छोटे तरीके से मैं मानवता के अबूत पुरु विकास का हिस्सा होना चाता हूँ एक एसे यूप का जहां इनसान विशुद रूप से केवल अबने दिमाग से काम करते हैं शरीर से नहीं इसके अलावा यहां ज़्यादा रोमांच है, यहां पैसा है, यहां डर है, यहां आनंद है इसलिए मैं अपनी फाइनेंशियल बुद्धी में निवेश करता हूँ और अपनी सबसे शक्ति साली संपत्ति को विक्सित करता हूँ मैं बहादुरी से आगे बढ़ने वाले लोगों के साथ होना चाहता हूँ मैं पीछे रह जाने वाले लोगों के साथ नहीं होना चाहता हूँ मैं पैसे बनाने वाला एक्स आसान उगान देना चाहता हूँ 1990 के दसक की शुरुवात में फिनिक्स की आत्रियोस्ता बहुत बुरी थी, मैं गुड मॉर्निंग अमेरिका टीवी सीरियल देख रहा था, जब एक फाइनेंसियल प्लानर आया और उसने निरासावादी बविशयवानी करना शुरू कर दिया, उसकी सला थी पैसे बचाओ, हर म इने निश्ची तरकम बचाना भी एक अच्छा विचार है, यह एक विकल्ब है, एक एसा विकल्ब जिसे बहुत से लोग मान लेंगे, समश्चा यह है कि एसा करने से आदमी यह नहीं जान पाता, कि उसके आसपास क्या हो रहा है, फिर अपने पैसे में ज़्यादा मैत्रप थी, मेरा काफी पैसा उस समय स्टोप मार्केट और अपार्टमेंट आउसेज में पसा हुआ था, मेरे पास नगत पैसा नहीं था, सुंकि हर कोई बेच रहा था, इसलिए मैं खरीद रहा था, मैं पैसे बचा नहीं रहा था, मैं निवेस कर रहा था, मेरी पतनी और मेरे पा परंतु कई बड़ी बातें जरूर बताना चाहूंगा वे घर जिनकी कीमत कभी एक लाग डालर होती थी अब पिछे तरसो डालर के रहे गए थी परंतु स्थानिया रियल इस्टेट आफिस में खरिदारी करने के बजाई मैंने दिवालिया वकील की आफिस या अदालत की सीड डालर का लोन लिया 90 दिनों में एक लोन पर ब्यास 200 डालर था मैंने वकील को कैशियर का चेक दे दिया जब अनुमंद की कारवाई चल रही थी तब मैंने अगवार में भी क्लपन दिया कि पीछे 30,000 डालर का गर केवल 60,000 में भी का हूँ है और किसी डाउन पेमेंट की जर कर देखने की जाज़त दी गई अत्यांत रुत्मांचकारी गठना करम के बीच घर कुछी मिंटों में बिग गया मैंने पची सो डालर की परसेसिंग फीस मांगी जो मुझे खुशी खुशी दे दी गई और इसके बाद कानूनी नमांतरन की कारवाई चलू होगी मैंने जार डालर में करीदे गए गर को 60,000 डालर में बेज दिया मेरे पास करीदार का सपद बतर था जिसने मेरे संपत्ती वाले कालिम में 40,000 डालर जमा कर दिये थे इस पूरी कारवई में मुझे 5 गंटे लगे थे तो अब जबकि आप में पैसे की समझा आ चुकी है और आप अ जबकि हमारा ज्यादातर पैसा बड़ी प्रोपर्टी और स्टाक मार्केट में फसा हुआ था हम खरीदने और बेजने के सोदे में अपनी संपत्ती वाले कालम में 1,90,000 डालर से ज्यादा बनाने में कामियाब हो गए थे इस तरह हर साल की अनुमानित आई 1,90,000 डालर हो ग का बड़ा हिस्सा हमारी कंपनी की कारों पेट्रोल ट्रिप्स भी में इंग्राहकों के सारे देनर इत्यादी चीज़ों पर खर्च हो सकता था जब तक सरकार को उसामदनी पर टैक्स लगाने का मुख़ा मिलता तब तक यह कानूनी रूप से खर्च हो चुका होता अपने फ चाने के लिए आपको कितना समय लगेगा क्या बैंक आपके पैसे बर दस फिज़ के ब्यास देगा और सपत बतर तीस सालों तक वैब था मुझे आसा है कि वे मुझे कभी एक लाग नब बैजार डालर नहीं देंगी मुझे टैक्स देना पड़ेगा और मुझे मुझे मूल पैसे नहीं चुकाई ऐसा होता है और यह एक अच्छी ख़बर है 1994 से 97 तक फिनिक्स रियल इस्टेट बाजार देश में सबसे ज़्यादा गर्म बाजार सावित हुआ उस 60,000 डालर के घर को दुबारा 70,000 डॉलर में बेचा जा सकता है और एक बार फिर से 500 डॉर्ड पर्चेसिंग फीस के रूप में वसूल किये जा सकते है नए खरीदार के लिए भी यह मुफ्त का सोदा होगा और यह पर करियाद चलती रहे सकती है जब मैंने पहली बार घर बेचा था तो मैंने केवल 2000 डालर खर्च किये थे तकनिकी द्रस्टे से इस सोदे में मेरा एक भी पैसा खर्च नहीं हुआ था निवे इस पर मेरी वसूली अनंत थी यह एक उधारन है कि पैसा पास में नहीं होने पर भी बहुत सा पैसा किस तरह कमाया जा सकता है दूसरे स पैसे के पैसे बनाता हूं मैं नहीं जानता पर तो यह 100 डालर हर मेंने बचाने से बेथर तो है ही 100 डालर हर मेंने दरसल 1500 डालर पर ती मां की रकम है क्योंकि 40 सालों तक इस पर 50 का टेक्स लग चुका है और एक बार फिर आई पर 50 टेक्स लगता है यह करना बहुत लिख रहा हूं तो बाजार की स्थितियां 5 साल पहले की स्थिति से भी पूरी तरह अलग है फिनिक्स का रियल इस्टेट बाजार पूरे अमेरिका की इर्शा का केंदर बना हुआ है जो घरू समय मने 60,000 डालर में बेचे थे आज उनकी किमत 1,10,000 डालर हो चुकी है अब भ बहुत कम समझदारी वेरे मोके मوجود है बाजार बदल चुका है यह आगे बढ़ने का समय है और संपत्ति वाले कालम में दूसरे मोके डूमने का समय है आप यहां इसार नहीं कर सकते यह कानून के खिलाफ है आप जोट बोल रहे हैं मैं इस तरह की परतिक्रिया हूं को ज़् सुनता हूं और क्या आप मुझे इसा करने का तरीका बता सकते हैं यह आगरे कम सुनता हूं गणित असाल है आपको इसमें पीज गणित या कैल्कुलेशन की जुरूरत नहीं है मैं ज़्यादा इसलिए नहीं लिखता क्योंकि एसक्रो कंपनी कानूनी सोदों को संबालती है और बुगतान की सेवा को भी मुझे चत ठीक करवाने अटाइलर ठीक करवाने में जंजट भी नहीं उटानी पड़ती क्योंकि यह कामगर के मलिक का है यह उनका घर है कभी गवार कोई पैसा नहीं चुकाता और यह भी अच्छा होता है क्योंकि उसके विलम शुल्क मिलता ह यह वेगार छोड़ कर चले जाते हैं और प्रोपरटी एक बार फिर से बेच दी जाती है पोर्ट सिस्टम यह सब संभाल लेता है और हो सकता है यह आपके इलाके में काम नहीं करें बाजार के स्थितिया अलग हो सकती है पर तो यह उदान दर्साता है कि किस तरह एक आसान वित्या प्रक्रिया कुछ ही समय में लाकों डालर बना सकती है जिसे बनाने में आपका ज्यादा पैसा भी नहीं लगता और आपको जोखिम भी कम होता है यह अनुबंद से बनाए जाने वाले पैसे का उधारन है जिसके पास भी हाई स्कूल तक की सिक्षा है वह इसा कर सकत है परन्तु ज्यादा तर लोग इसा नहीं करते ज्यादा तर लोग मेहनत करो और पैसे बनाओ कि पुरानी सला सुनते हैं लागवए 30 गंटे की मेहनत के बाद एक लाग 90 जार डालर संपत्ती वाले कलों में आगे और इसके लिए टेक्स भी नहीं देना पड़ा इन में से कौन से सला आपको ज़ला कठिन लगती है नमबर एक कड़ी मेनत करो 50 विजदी की दर से टेक्स चुको और फिर जो रकम बसती है उसमें से बचत करो आपकी बचत पर आपको 5 विजदी ब्याज भीलता है जिस पर एक बार फिर टेक्स लगता है या नमबर दो पैसे की समझ विक्सित करने का समय निकाले और अपने दिमाग और समपती वाले कालम की ताकत का इस्तेमाल करें इसमें वह समय भी जोड़ ले जो आपको विखल्प नमबर एक के परियोग द्वारा एक लाख नबे अजार डालर बचाने में लगता है क्योंकि समय आपकी सबसे बड़ी समपती है अब आप समझ सकते हैं कि मैं क्यों चुप चाबा बनासी रेलाता हूँ जब मैं लोगों को यह कहते सुनता हूँ मेरा बच्छा स्कूल में अच्छी बढ़ाई कर रहा है और उसे अच्छी सिख्या मिल रही है यह अच्छी हो सकती है परन्तु क्या यह प्रियाप्त है मैं जानता हूँ कि उप्यूप निवेस टकनीक एक चोटी टकनीक है इसे यह बताने के लिए लिखा गया है कि किस तरह एक चोटी सी रकम बड़ी रकम में बदल सकती है एक बार फिर मेरी सफलता यह बताती है कि मजबूत वित्या निम कितनी मेत्वपून होती है जो मजबूत वित्या सिक्षा से शुरू होती है मैंने इसे पहले कहा है और यह एक दम मेत्वपून है और यह इतना मेत्वपून है कि मैं इसे एक बार फिर दो रहना चाहूँगा वित्य गुति चार मुख्य तकने की तक्ष्टाओं से मिलकर बनती है नमबर एक वित्य साक्षरता पंकों को पढ़ने की योगेता नमबर दो निवेश की रननेती धन दवारा धन बनाने का विज्ञान ग्राहम बेल ने बाजार को वह दिया जो इसे चाहिए था यही बिलगेट्स ने भी दिया यह मुका भी बाजार ने दिया था 20,000 डालर ने कोई मकान खरीट कर उसे 60,000 डालर में बेच दिया जाए जबकि उसके असली किमत पिछे 30,000 डालर थी कोई खरीद रहा था, कोई बेच रहा था नमबर चार, कानून अकाउंटिंग, कार्पोरेट, स्टेट और नेशनल कानून और नेतियों के बारे में जाग डुपता मैं यहमों के बितर रहकर खोल मैं यहमों के बितर रहकर खेलने की सला देता हूँ अगर आप पैसे काविस्कार करना चाहते हैं तो आप में यहमों बूतादार सिला होना चाहिए या इन दक्षताओं का समन में होना चाहिए चाहिए आप इसाप छोटे घर, बड़े अफ़र्टमेंट, कमपनियां, स्टो, बांड, मिच्छल फंड, मुल्यवान दातुएं बेसवाल कार्ड खरीद कर करें या इसी किसम का कोई दूसरा काम करें 1996 में तक रियल एस्टेट मार्केट सुर्खियों में था और हर कोई इसमें जा रहा था स्टोक मार्केट में भी बूम हो रहा था और हर कोई इसमें जा रहा था अमेरिका की अर्टवे उस्टावने पैरों पर खड़ी हो रही थी मैंने 1996 में बेसना सालो कर दिया और अब मैं पेरू, नार्वे, अलेशिया और फिलिपिन्स की यात्रा कर रहा था निवेश बढ़ गए थे जहां तक खरिदारी का सवाल था अब हम रियल इस्टेट बाजार बेजे बाहर थे अब मैं अपनी संपत्ती वाले कालम के बीतरांकरों को बढ़ते देखता हूँ और शायद इस साल के आखरे में बेचना शुरू करता हूँ यह कांग्रेज द्वारा पारित की यह जाने वाले कानूनी परिवर्थनों पर निर्वर करता है मैं आसा करता हूँ कि 6 छोटे गरों के सोदे को बेच दूँगा और 40,000 डॉलर के नोट को धन में बदल लूँगा मुझे अपने काउंटेंट को बुला कर उसे कहना पड़ता है कि वह इतने रकम के लिए तैयार हो जाए और इसे टेक्स से बचाने के लिए तरिक्षिक हो जाए मैं आपको सिर्फ इतनी सी बात बताना चाहता हूँ कि निवेस आते जाते रहते हैं मार्केट गड़ता और बढ़ता रहता है अर्थ वे उस्ताइं सुदरती और बिगड़ती रहती है दुनिया आपको हर दिन जिन्दगी के अनूठे अवसर देती रहती है आपकी जिन्दगी के हर दिन परंतुप्राई हम उन्हें देख नहीं पाते हैं परंतुप्राई वहाँ होते हैं और टेक्नोलजी जितनी ज़्यादा बदलती है आपके और आपके परिवार के लिए स्थाई आर्थिक सुरुक्षा के लिए उतने ही ज़्यादा मोके होते हैं तो अपनी फैनेंसियल बुद्धी को विक्षित करने की जंजट क्यों उठाई जाई एक बार फिर मैं यही कहूंगा कि आप यह इसका जवाब दे सकते हैं मैं जानता हूँ कि मैं क्यों इसे सीखता हूँ और विक्षित करता हूँ मैं इसा इसलिए करता हूँ क्योंकि मुझे पता है कि परिवर्तन हो रहे हैं और होने वाले हैं मैं परिवर्तनों का स्वागत करता हूँ और अतीद से चिपका नहीं रहना चाहता मैं जानता हूँ कि मार्केट में जवार आएगा और मार्केट में बाटे भी आएंगे मैं लगातार अपने financial गुद्धी को विक्सित करना चाहता हूँ क्योंकि मार्केट में हर परिवतन पर कुछ लोग अपने नोकलियों के लिए अपने गुपने टेक कर भीख मांगेंगे इसी समय कई दूसरे लोग जिन्दगी दवारा दिये गए इन निम्बूओं को लेकर उन्हें करोडों में बदल लेंगे और हमें यह नहीं बोलना चाहिए यह हमें कभी कभार जिन्दगी निम्बू दे देती है यही financial गुद्धी है मुझसे अक्सर पूछा जाता है कि मैंने निम्बूओं को किस तरह करोडों में बदला व्यक्तिकत रूप से मैं व्यक्तिकत निवेसों के कई और उधान देने से जिजगता हूँ मैं इसलिए जिजगता हूँ क्योंकि मुझे डर है कि मुझे बड़ बोला या अपने सेखी बगारने वाला कहा जाएगा यह मेरा इरादा नहीं है मैं सिर्फ इसलिए उधारन देता हूँ ताकि उसके अंकों और समयावद्धी से सच्ची और सामान गट्टाओं को बताया जा सके मैं उधारन इसलिए देता हूँ ताकि आपको यह बता सकूँ कि यह आसान है यह ज़दा आसान है अगर आप फाइनेंशियल बुद्धे के चार स्थम्बों के जानकार है वेक्टिगत रूप से फाइनेंशियल बुद्धे के लिए दो मुखे सादनों का इस्तेमाल करता हूँ रियल इस्टेट और सोटे स्टोप्स मैं रियल इस्टेट को अपने निव की तरह इस्तेमाल करता हूँ हर दिन मेरी प्रोपरडी कैश्ट फ्लोप बदान करती है और उनका मुल्य वढ़ता जाता है सोटी पूंजी के स्टोप्स को तेज बडोतरी के लिए इस्तेमाल किया जाता है मैं अपने द्वारा की गई हर चीज की अनुसंसा नहीं करता दारण के वल उन दारणी है अगर आउसर बहुत जटिल है और मैं निवेस को नहीं समझ पाता हूँ तो मैं निवेस नहीं करता हूँ पैसे के बारे में निरने लेने में हमें के वल साड़ारन गनी तोर कमन सेंस की जुरूरत होती है उदारणों का प्रियोग निमन पांस कारणों से किया जाता है नमबर एक यह बताने के लिए कि कौई डहर सारा पैसा बना सकता है नमबर चार यह दिखाने के लिए कि आपके लक्शों को हासिल करने के करूडder तरीकी है नमबर पांस यह बताने के लिए कि यह कोई गाखेत्विक्ञान नहीं है 1989 में मैं ओरेगन के पोर्ट लेंड में एक खूपसूर जगह पर जोगिंग किया करता था यह एक उपनगर था जहां छोटे छोटे गर बने हुए थे वे छोटे और सुन्दर थे हर कई मुझे विकावू है के बोर्ड दिखते थे इंबर मार्केट का बुरा हाल था एक दिन इसके पास से जोगिंग करते समय मेरी मुलाकात इसके मालिक से होगी जो परिशान दिखा था मैंने पूछा आपने अपने घर की क्या किमत लगाई है मालिक गुमा और फिकी मुस्कुराट के साथ कहा आप किमत लगा ले यह एक साल से ज़्यादा समय से भिका हुए और अब तक कोई इसे देखने तक नहीं आया मैंने कहा और आदे गंटे बाद मैंने इसे 20,000 डालर में खरीब लिया जो उसके द्वारा मांगी के लिए किमत से कम थी यह दो बेटरूम का छोटा सा सुन्दर घर था मैंने मालिक को 45,000 डालर के घर के लिए 5,000 डालर नगर दिये जिसकी असरे किमत 65,000 डालर होगी परंत दिक्कत सिर्फ इतनी थी कि इसे कोई खरीदना नहीं चाहता था मालिक ने एक अपते मेजे खाली कर दिया और वहे इससे पीछा चुड़ा कर खुश हुआ मेरा पहला किराएदायर वहां आ गया जो एक स्थानिय कालेज में प्रोफेसर था मार्टगेज, खर्थ और मेनेजमेंट फीच चुपाने के बाद हर महिने के आखिल में मेरीजे में आकर ओरेगन और वासी गिटन में खरिदारी कर रही थी मैंने उस छोटे गर को कैलिपोर्टनिया से आये कि युव अदमपती को 95,000 डालर में बेश दिया जिनने यह बहुत सस्ता सोदा लग रहा था इस सोदे में मुझे लगबग 40,000 डालर का कैपिटल गेन हुआ जो मैंने 1031 के टेक्स विहिन एक्सेंज में रख दिया और मैं अपने पैसे को लेकर कोई बड़ी प्रोपर्टी खरीद ने चल दिया एक महिने में मुझे बीवर्टन ओरेगन में इंटेल प्लांट के पास 12 यूनिट का एक अपार्टमेंट मिल गया उसके मालिक जर्मनी में रहते थे और उन्हें इसके कीमत का अंदाजा ही नहीं था और यह एक बार फिर वे उसका पीछा चुडाना चाहते थे मैंने साड़े चार लाग डॉलर के इमार्ट के लिए दो लाग पीछे तर अजार डॉलर का परस्ताव दिया वे तीन लाग डॉलर पर मान गई मैंने इसे खरीद लिया और इसे दो साल तक हमने पास रखा फिर उसी यवन जीरो त्री यवन एक्सेंज पर खिरिया का फाइदा उठाते हुए मैंने उसी मारत को चार लाग पीछानुए जार डॉलर में बेस दिया और एरिजोना फिनिक्स में एक तीस यूनिट का अपार्टमेंट खरी लिया तब तक हम फिनिक्स चले गए थे हमें वैसे भी इसे बेसना था पहले जो हाल ओरेगन के बाजार का था वही मंदी का माहूल फिनिक्स के रियल इस्टेट मार्केट में देखने खुछ मिला फिनिक्स में तीस यूनिट की अपार्टमेंट बिलिंग की किमत आठ लाग पीछे तर अजार डॉलर थी इस में से दो लाग पच्छे जार डाउन पेमेंट थी तीस यूनिट से आने वाला पांस जार डालर परती महा से कूच जा रहा था एरिजोना का बाजार भी बढ़ने लगा और उन्निस औच्छानमे में एक कोलोरेडो के निवेशक ने हमें उस प्रोपर्टी के लिए बारा लाग डालर देने का परस्ताव रखा मेरी पतनी और मैं बेचने पर विचार कर रही थे परन्तु हमने यह देखने का इंतजार किया कि क्या कांग्रेस कैपिटल गेन कानूनों में परिवर्तन करेगी अगर वह परिवर्तन करती है तो प्रोपर्टी की किमत 15 से 20 परतिसर तक बढ़ जाएगी इसके अलावा हर मेने 5,000 डालर मिलते रहना अच्छा लगता था इस उदारन में मुद्दे की बात यह है कि किस तरह एक छोटी रकम एक बड़ी रकम में बदली जा सकती है एक बार फिर मैं यह कहना चाहता हूँ कि इसके लिए फैनेंसियल स्टेटमेंट निवेस की रननेती बाजार की समख और कानून की जानकारी होनी चाहिए अगर लोग इन विशों के बारे में जानकारी नहीं रखते हैं तो स्पस्ट रूप से वे स्टंडर्ड सलागा पालन करेंगे जो कहती है सुरक्षित खेलो और सुरक्षित निवेसों में पैसा लगाना चाहिए सुरक्षित निवेसों के साथ समझा यह है कि वे अक्सर बहुत कम मुनाफ़ा देते हैं उन्हें इतना सुरक्षित बना दिया जाता है कि उन से मिलने वाला मुनाफ़ा कम हो जाता है ज्यादातर बड़े ब्रोकरेज आउसेज जो कि मबरे सोदों से बसते हैं ताकि वे खुद की और अपने ग्राकों के सुरक्षा कर सके और यह निती समझदारी की भी है असली गर्म सोदे नोसिक्षियों को नहीं दिये जाते प्राइस सरवसरे सोदे उन लोगों के लिए सुरक्षित रखे जाते हैं जो इस खेल को अच्छी तरह समझते हैं और यह सोदे अमीरों को और भी अमीर बना देते हैं वैसे भी इस तरह के जो कि मबरे सोदे नोसिक्षियों के सामने रखना तकनिकी रूप से घर कानूनी माना जाता है पर अंतो यह सा कभी कभार होता भी है मैं जितना ज़्यादा परिसकरत होता जाता हूँ उतने ही अवसर मुझे मिलते जाते हैं जिन्दगी में फाइनशियल बुद्धी विक्षित करने का एक और फाइदा यह होता है कि इससे हमारे सामने ज़्यादा तरह सर आते हैं और आपकी फाइनशियल बुद्धी जितनी ज़्यादा बढ़ती है आपके लिए यह वताना असान होता है कि कोई सोदा अच्छा है या बुरा आपकी बुद्धी ततकाल एक बुरे सोदे को पैचान सकती है या एक बुरे सोदे को अच्छे सोदे में बदल सकती है मैं जितना ज़्यादा सीखता हूँ और सीखने के लिए भी बहुत कुछ बाकी है मैं उतना ही ज़्यादा पैसा सिर्फ इसलिए कमाता हूँ क्योंगी समय के साथ-साथ मेरा अनुभव और बुद्धी बढ़ती जाती है मेरे कुछ दोस अब भी सुरक्षित खेल खेल रही है और अपने प्रोफेशन में कड़ी मेनत कर रहे है परंतुन की फाइनेशियल बुद्धी विक्षित नहीं हो पाई है जिसे विक्षित होने में बहुत समय लगता है मेरी कुल जमा फिलोसपी है अपने संपत्ति वाले कोलम में 20 होना यह है मेरा फार्मूला है मैं छोटे फ्हमाने पर शुरू करता हूँ और 20 बोता हूँ कुछ 20 उग जाते हैं और कुछ नहीं उगते हमारे रियल इस्टेट कोर्पोरेशन में हमारे पास करोडों डालर की प्रोपर्टी है यह हमारा अपना REIT याने रियल इस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट है अब मैं आपको यह पते की बात बताना चाहता हूँ कि इन करोडों में से कई प्रोपर्टी तो पान जार डालर से दस जार डालर के निवेश शुरू ही थी नगत पैसे से खरीदी गई ये प्रोपर्टी उस किसमती से तेजी से बढ़ते बाजार में ज़्यादा कीमती हो गई थी और टेक्स से मुक्त रहते हुए उन्हें खरीदा और बेचा गया था और इसा कई सालों तक किया गया था हमारा एक स्टोप पोर्टफोलियो भी है जिसे मैं और मेरी पत्नी हमारा परसनल म्यूचिल फंड कहते हैं हमारे कुछ दोस्त हमारे जैसे निवेश कों के साथ ही बिजनस करते हैं जिन के पास हर महिने निवेश करने के लिए कुछ सतिरी धन होता है हम ज़्या जोखिम वाली प्राइविट कंपनियों के शेर करीदती हैं जो अमेरिका या कैनेडा में स्टोप एक्सचेंज पर सारुजनिकोंने जा रही है कितनी तेजी से धन बढ़ता है इसका उदारने इस तरह देखे हमने कंपनी के सारुजनिकोंने से पहले 25 सेंट परती शेर की द बढ़ती रहेंगी और स्टोप 20 डालर परती शेर या इससे भी ज्यादा होगा एसे भी कई वर्स रहे हैं जब हमारे 25,000 डालर एक लाग से भी कम समय में 10 लाख डालर बन गई हैं यह जुआ नहीं है अगर आप जानते हैं कि आप क्या कर रहे हैं यह जुआ है अगर आप सो जोखिम तो होता ही है यह financial गुद्धी होती है जिससे आपकी सबलता के अवसर बढ़ जाते हैं इसी कारण जो चीज़े एक आदमी के लिए जोखिम बरी होती है वह दूसरे आदमी के लिए उतनी ही जोखिम बरी नहीं होती यह वह मूल कारण है जिसके वज़े से मैं लोग व्यक्तिकत रूप से जिन स्टोक्स में निवेश करता हूँ उनमें बहुत ज़्यादा जोखिम होता है और इसलिए मैं उनके अंसंसा नहीं करता है मैं इस खेल को 1989 से केल रहा हूँ और मैंने इसमें काफी अनुववासिल किया है परन्तो अगर आप दुबारा पढ़ेंग कम जो किम्बरा होगा जैसा पहले ही कहा जा चुका है मैंने जो लिखा है मैं आपको वैसा करने की सलाह नहीं देता हूँ मैं सिर्फ आपको यह समझाना चाहता हूँ कि यह आसान है और संभव है बात इतनी सी है कि वोसत आदमी के लिए एक लाग डालर से ज़्यादा की पर सकते हैं अगर आप अपने खर्च को कम रख सकते हैं तो एक लाग डालर की अतिरिक ताइये आपको सुखद न लगएगी। चाहिए आप काम कर रही हूं या नहीं caregiver सरकारी टेक्स सिस्टम को अपने विरोध के बजाई समर्थन में भी परियूप कर सकते हैं मेरा बग्टी इंगतादार, रियल एस्टेट है, मैं रियल एस्टेट से प्रेम करता हूँ, क्योंकि यह स्थाई और धिमी गती से चलने वाली होती है, मैं ठोस आदार को पसंद करता हूँ, कैश फलो भी आम तोर पर स्थाई ही होता है, और अगर इसे अच्छी तरह मैनेज किया जाए, तो इसकी कीमत बढ़ने की भी समावना होती है, रियल एस्टेट की ठोस आदार सिला होने के कारण, मैं जोकि मेरे स्टोक्स करीदने का खत्रा मोल ले सकता हूँ, अगर मुझे स्टोक मार्केट में खासा मुनापा होता है, तो मैं मुनापे पर कैपिटल गेंस टेक्स देता हू और बची होई रकम को रियल एस्टेट में लगा देता हूँ, ताकि मेरी संपत्ती की नीव और ज़्यादा मजबूत हो जाए, रियल एस्टेट पर एक और बात है, मैं दुनिया वर में गुमा हूँ, और मैंने हर जगे निवेस करना सिखाया है, हर सेर में मुझे यह सुनन पर लोग नजर अंदास कर देते हैं, सिंगापूर में, जहां भी रियल एस्टेट की किमते बहुत ज़्यादा चल रही है, ऐसी बहुत सी प्रोपरटीज हैं, जो चंद मिनटों की ड्राइविंग की दूरी पर हैं, इसलिए जब भी मैं किसी को यह सुनता हूँ, आप यहा इसा कैसे किया जा सकता है, महान अवसरों को आपकी आँके नहीं देख सकती, उन्हें आपके दिमाग से देखा जा सकता है, ज्यादातर लोग सिर्फ इसलिए अमीर नहीं बन पाते, क्योंकि उन्हें यह जानने के लिए फैनेंशियल पर सिक्षन ही नहीं मिला होता है, कि व वाले दस कदमों का उल्लेक किया है, परंतु यह हमेशा याद रखें, कि आपको मज़ा आना चाहिए, यह के वले खेल है, कई बार आप जीत जाते हैं, और कई बार आप कौन वो मिलता है, परंतु हमेशा आनंद ले, जादातर लोग कभी नहीं जीत पाते, अगर हम इन्सानों को सीखने की परकरिया पर नज़र डाले, तो हम पाएंगे की इन्सान गल्तियां करके ही सीखते हैं, हम गिर गिर कर ही चलना सीख पाते हैं, अगर हम कभी नहीं गिरे, तो हम कभी चल भी नहीं पादेंगे, यही मोटर साइकल सलाने के बारे में भी सही है मेरे गुटने पर आप भी चोटके निसान है परंतु आज मैं बिना सोचे मोटर साइकल सला सकता हूँ यही अमीर बनने के बारे में भी सही है दुर्बाग्य से ज्यादातर लोगों के अमीर नए बन पाने का मुख्य कारण यह है कि वे हारने से ड़ते हैं जीतने वाले हारने से नहीं ड़ते परंतु हारने वाले ड़ते हैं सफलता की प्रक्रिया का एक वाग ऐसे बलता भी है जो लोग ऐसे बलता से ड़ते हैं सफलता उनसे बचती है मैं पैसे कमाने को टेनिस के खेल की तरह मानता हूँ मैं मेहनत से खेलता हूँ, गल्तियां करता हूँ, गल्तियां सुधारता हूँ और ज्यादा गल्तियां करता हूँ, सुधारता हूँ और इस तरह से मेरा खेल सुधारता जाता है अगर मैं खेल में हार जाता हूँ तो मैं नेट के पास जाकर अपने विरोधी से हाथ मिलाता हूँ मुस्कुराता हूँ और कहता हूँ अगले शेनिवार को मिलेंगे निवेसक दो तरह के होते हैं पहले और सबसे आम तरह के निवेसक वे लोग होते हैं जो एक package में निवेश करते हैं वे retail outlet में phone करते हैं जैसे एक real estate company या stock broker या financial planner को और फिर वे कुछ खरीदते हैं यह है एक mutual fund, stock या bond हो सकता है यह है निवेश का एक अच्छा, साप सुत्रा और आसान तरीका है यह है उसी तरह की खरीदारी हो गई जैसे कोई बिरहात computer store में जाकर cell पर रखके computer को खरीद ले दूसरी तरह के निवेश के वे होते हैं जो निवेशों को बनाते हैं इस तरह के निवेशक आम तोर पर सोदों को assemble करते हैं जिस तरह computer engineer computer के पurजों को assemble करते हैं मैं यह है तो नहीं जानता कि computer के पूर्जों को किस तरह assemble किया जाता है परंतु मैं यह जानता हूँ कि आर्थिक अफ़रों के पूर्जों को किस तरह assemble किया जा सकता है या मैं यह से लोगों को जानता हूँ जो इसा करते हैं दूसरी किस्म का निवेसगी professional निवेसक होता है कई बार तो पुर्जों को इकठा करने में सालो लग जाते और कई बार वे कभी इकठे नहीं हो पते मेरे अमीरी डेड़ी ने मुझे दूसरी किस्म का निवेसक बनने के लिए प्रोचाइट किया यह सीखना में तकूर्ण है कि फुर्जों को किस तरह आसे बिल किया जाएग क्योंकि यहीं पर भारी जीत का मुखा होता है और अगर किस्मत आपके साथ ने हो तो यहीं पर भारी नुकसान का खत्रा होता है अगर आप दूसरी किस्म के निवेसक बनना चाहते हैं तो आपको मुख्य रूप से तीन मुख्य दक्षताइं विक्सित करने की जुरूरत है फाइनेंशल बुद्धी के अलावा इन दक्षताओं की जुरूरत होती है नमबर एक किस तरह ऐसे मुख्यों को कोजे जो दूसरों को दिखाई नहीं देता हो दूसरे लोग अपनी आँखों से उस मुख्य को देख नहीं पाएंगे पर आप अपने दिमाग से उस मुख्य को देख सकते हैं उधारन के लिए मेरे एक दोस्त ने एक तुराना गर खरीदा यह दिखने में बुरा सा था हर एक को हैरत थी कि उसने इसे क्यों खरीदा परन्तु दूसरे जो देख नहीं पाई थे और जो उसने देख लिया था वह है यह था कि उस गर के साथ चार खाली जमीन के टुपड़े भी थी उसने यह कंपनी जाकर पता कर लिया था गर खरीदने के बाद उसने उसे तोड़ दिया और उन पांसो पलाटों को बिल्टर को बेश दिया इस सारे सोदे में उसे अपने मूल निवेस से तीन गुना रकम मिली उसने दो मैने के काम में पिछे तरहजार डालर कमा लिए यह बहुत ज़्यादा रकम तो नहीं है परन्तु यह इन्युन्तम वेतन से तो ज़्यादा ही है और यह तकनी की रूप से कठिन भी नहीं है नमबर दो पैसा किस तरह जुटाया जाए ओसत आदमी बैंक जाता है परन्तु इस दूसरे किसम के निवेस सरक को यह पता होना चाहिए कि पूंजी किस तरह जुटाई जाए और बिना बैंक जाए कितने तरीकों से पैसा जुटाया जा सकता है मैंने यह सीखा कि बिना बैंक की मदद लिए घर कैसे खरीदा जा सकते है घर करिदना मैतुपों नहीं है परंतु पैसा ही कठा करना मुल्यवान कला है अक्सर मैं लोगों को यह कहते सुनता हूँ बैंक मुझे करज नहीं दे रही है या मेरे पास यह खरीजने के लिए पैसे नहीं है अगर आप दूसरी किसम के निवेसिक बनना चाहते हैं तो आपको यह सीखने की जरूरत है क्योंकि इसी कारण ज्यादातर लोग की योजनाई ठप हो जाती है दूसरे सब्दों में ज्यादातर लोग सिर्फ इसलिये सुदें नहीं कर पाते क्योंकि उनके पास पैसा नहीं होता अगर आप इस बादा को पार कर सकते हैं तो आप ऐसे लोगों से मिलो आगे होंगे जिन्होंने इन दक्स्ताओं को नहीं सिखा ऐसे कई मोके आई हैं जब मैंने घर या स्टोग या अपार्टमेंट बिल्डिंग को खरीदा है जबकि मेरे पास बैंक में एक भी पाई नहीं थी मैंने एक अपार्टमेंट हाउस को बारा लाख में खरीदा मैंने इसके लिए एक अनुमंद किया जो खरीदार और बेचने वाले के बीच में लिखित अनुमंद था फिर मैंने एक लाग डालर का डिपोजिटी कटा किया जिससे मुझे बाकी पैसे के जुटाने के लिए 90 दिन की मौलत मिल गई मैंने ऐसा क्यों किया क्योंकि मैं जानता था कि इसके असल खिमत 20 लाख डालर थी मैंने इस पैसे को कभी नहीं जुटाया इसके बजाए जिस आदमी ने मुझे 1 लाख डालर दिये थे उसने मुझे 50,000 डलर दिये ताकि यह मेरी जगह पर आ जाए और इस तरह वह मेरी जगह पर आ गया और मैं इस निवेश से बाहर निकल गया और इस काम में मेरे कुल जमा तीन दिन लगे एक बार फिर मैं यह कहना चाहता हूँ कि आप क्या खरीगते हैं यह मेतवपूर्ण नहीं है मेतवपूर्ण यह है कि आप कितना जानते हैं निवेश करना खरीबना नहीं है यह एक ग्यान है नमबर तीन किस तरह समार्ट लोगों को संगिठित किया जाए ऐसे लोग समझदार होते हैं जो यह तो अपने से ज़्यादा समझदार लोगों के साथ काम करते हैं यह उन्हें काम पर रखते हैं जब भी आपको सला की जरूर्ट हो तो यह सुनिश्चित कर लें कि आपका सला कार समझदार हो सीखने के लिए बहुत कुछ है परन्तो इसके पुरुषकार भी बहुत कीमती हो सकते हैं अगर आप इन दक्षताओं को नहीं सीखना चाते हैं तो आपको पहली किस्म का निवेसक बनने की सला दी जाती है आप जो ज़नते हैं वही आपकी सबसे बुड़ी पूंजी है आप जो नहीं जानते हैं वही आपका सबसे बड़ा जोखिम है जोखिम तो हमेशा रहता है इसलिए इससे बचने के बजाए इसे मैनेज करना सिखें धन्यवाद आईए चलते हैं अध्याई साथ की तरफ जो है सीखने के लिए काम करें पैसे के लिए काम नहीं करें रिच डैड पूर डैड अध्याई साथ सीखने के लिए काम करें पैसे के लिए काम नहीं करें 1995 में मैंने सिंगापूर के एक अख़वार में एक इंट्रिव दिया युवा महिला रिपोर्टर समय पर आगई और इंट्रिव ततकाल सुरू हो गया हम एक आलिशान होटल की लोबी में काफी की चुस्कियां ले रहे थे और मेरी सिंगापूर यात्रा के उदेशे पर चर्चा कर रहे थे उसके लेखों में पाटकों की रूची जगाने की ख्षमता थी आपकी शैली बहुत बढ़िया है मैंने जवाब दिया कौन सी चीज आपको अपने सपनों को हकीकत में बदलने से रोक रही है मेरा काम कहीं का कहीं जाता है उसने शान्ति पूर्वक कहा हर आदमी कहता है कि मेरा उपन्यास बहुत पढ़िया है परन्तु कुछ नहीं होता इसलिए मैं अख़वार के लिए काम कर रही हूँ कम से कम इससे मेरा खर्श तो चल जाता है क्या आप इस बारे में कोई सुजाओ देना चाहेंगे हाँ बिलकुल मैंने उत्सा से कहा सिंगापूर में मेरा दोस्त है वह एक स्कूल चलाता है जहां लोगों को बेजने का परशिक्षन दिया जाता है वह सिंगापूर में कई चोटी के कोर्परेशन के लिए सेल्स ट्रेनिंग कोर्स चलाता है और मैं समझता हूँ कि उसके कोर्स में शामिल होने से आपका करियर बहुत ज़़ा विक्सित हो जाएगा उसका सरीर शक्त हो गया आप यह कहना चाहते हैं कि बेजना सीखने के लिए में ज़े स्कूल जाना पड़ेगा मैंने सेम्टी में सीरे लाया आप सच मुच ज़ेसा कह रहे हैं या मजाक कर रहे हैं एक बार फिर मैंने सेम्टी में सीरे लाया इसमें गलत ही क्या है मैं अब अपने सब्द वापस लेना चाहता था उसे मेरी किसी बात से बुरा लग गया था और अब मैं सोच रहा था कि कितना अच्छा होता अगर मैंने उसे कोई भी सुजाओं नहीं दिया होता उसकी मदद करने की कोशिस में अब मैं खुद के सुजाओं की रक्षा करता नजर आ रहा था मेरे पास अंग्रेजी साइटे में मास्टर डिग्री है मैं सेल्जमेन बनना सीखने के लिए स्कूल जाओं क्या मैं एक प्रोफेशनल हूँ मैं एक प्रोवेशन में प्रशिक्सित होने के लिए स्कूल गई थी ताकि मुझे सेल्जमेन नहीं बढ़ना बढ़े मैं सेल्जमेन उसे नफरत करती हूँ उन्हें के वल पैसा चाहिए होता है तो आप मुझे बताएं कि मैं सेल्स गाते हैं क्यों करूँ अब वह अपना ब्रीफ के स्ताकत से बंद कर रही थी इंटरिव्यू खतम हो गया था कोफी टेवल पर मेरी एक बेस चेलिंग पुस्तक रखी हुई थी मैंने इसे उठाया और उसके द्वारा लिखे गए नोट्स को भी अपने दूसरे हाथ में रखा क्या आप इसे देख सकती हैं मैंने उसके नोट्स की तरफ इसारा किया उसने अपने नोट्स पर नजर डाली क्या उसने उलजन में कहा एक बार फिर मैंने उसके नोट्स की तरफ जान बूज कर इशारा कि उसके पैड पर उसने लिखा था रावट कियोसा की बेस्ट सेलिंग लेकर यहाँ पर बेस्ट सेलिंग लेकर लिखा हुआ है नय की बेस्ट राइटिंग लेकर उसकी आंखे तत्काल फैल गई बेस्ट राइटिंग लेकर बन सकती हैं उसकी आँखों में गुसा था मैं कभी इतनी नीचे नहीं गिरूंगी कि बेचना सीखने के लिए पर्शिक्षन लो आप जैसे लोगों को तो लिखना ही नहीं चाहिए मैं एक प्रोफेशनल लेकर कूँ और आप एक सेल्जमेन है यह सही नहीं है उसने अपने बाकी के नोट्स भी समेट लिये और वैसिंगापूर की उस नम सुबह में तेजी से बाहर निकल गई कम से कम उसने अगले दिन मुझे एक अच्छा कवरेश दिया दुनिया स्मार्ट, गुणी, सिक्षित और प्रतिवासंबल लोगों से भरी हुई है हम उनसे हर दिन मिलते हैं वे हमारे चारों तरफ है उस दिनों पहले मेरी कार में कुछ गड़वड हो गई थी मैं एक गेरेज में गया और यूवा मेकेनिग ने उसे कुछ मिंटों में ठीक कर दिया इंजन की आवाज सुनकर यूँ से समझ में आ गया था कि गड़वड कहां थी मैं हैरान देखता रहा दुखत सस्तो यह है कि परतिवाई प्रयाप्त नहीं होती मुझे लगातार यह देख देखकर जटका लगता है कि परतिवाई संपन लोग कितना कम कमाज पाते है मैंने अभी हाल ही सुना है कि पांस पिस देजेवी कम अमेरिकी एक साल में एक लाग डालर से ज़्यादा कमा पाते है मैं इसे परतिवासाली और उत्षिक्षित लोगों से मिला हूँ जो एक साल में 20,000 डालर से भी कम कमाते है मेडिकल वेवसाई में विशे सग्यता रखने वाला एक वेवसाईक सलाकार कि कितने डोक्टर, दंद चिकित सक और दूसरे लोग पैसे की समस्या से जूज रही है और मेरी सोच यह थी कि एक बार डाक्टर बनने के बाद तो पैसा उनके घर परसने लगता है इस वेवसाईक सलाकार ने मुझे एक बड़ी अवाक्या दिया तो वे भारी दोलत से सिर्फ एक दक्सता दूर है इस वाक्या का यह मतलब है कि जादातर लोगों के वल एक और दक्सता सीखने की जरूरत होती है और इसके बाद उनके अमदनी अपने आप बहुत जादा बढ़ जाएगी मैं यह पहले ही बता चुका हूँ कि फाइनांसियल बुद्धी, अकाउंटिंग, निवेस, मार्केटिंग और कनून का समन्वे है इन चार तक्निकी दक्सताओं को मिला दें और पैसे से पैसा बनाना ज़्यादा असान हो जाएगा जब पैसे की बात आती है तो ज़्यादातर लोगों में केवल ज़्यादा कड़ी मेहनत करने की दक्सता होती है दक्सताओं के समन्वाया का एक अच्छा उदारन अकबार की उस रिपोर्टर का है अगर वैं सेल्ज और मार्केटिंग के क्षेतर में दक्सता हासिल कर ले तो उसकी आमदनी हवा से बातें कर सकती है अगर मैं उसकी जगह होता तो मैं एड़टाइजिंग, कॉपी राइटिंग और सेल्ज के पॉर्स में शामिल हो जाता फिर अख़बार में काम करने के बजाए मैंने किसी एड़टाइजिंग एजेंसी में नोपरी कोजी होती चाहे इस काम में वेतन कम ही मिलता पर अंदुई से वह यह सीख जाती कि सफल एड़टाइजिंग में परियुक्त होने वाले शोटकट का परियुक किस तरह किया जाई उसे अपना कुछ समय जन संपर्ग में भी देना होता जो एक मैत्तपों दक्षता है वह यह भी सीखती कि मुख्त परचार के लिए किस तरह लाखों कमाई जाए फिर रातों में और सब्तान्तों में वह अपना महान उपन्यास पूरा करती जब वह पूरा हो जाता तो वह अपनी पुस्तक को बेशने के लिए ज़्यादा अच्छी स्थिति में होती फिर कुछ ही समय में वह एक बेस्ट सेलिंग लेखी का हो सकती थी जब मैंने अपनी पहली पुस्तक इफ यू वान्ट तो बी रीच एंड हैपी डॉंट गो टू स्कूल छपवाई तो एक परकासक ने मुझे यह सुजाओ दिया कि मैं सिर्शक को बदल कर दा इकोनुमिक सोफ एजुकेशन कर दू मैंने परकासक से साफ कह दिया इस तरह के सिर्शक से उस तक कि कुल दो परतियां भी खेनी एक तो मेरा परिवार करी देगा और दूसरा मेरा सबसे अच्छा दोस्त दिक्कत यह है कि वे दोनों ही से मुफ्त में पाने की आसा करेंगे इफ यू वांट टू बी रिच एंड हैपी डॉंट गो टू स्कूल सिर्शक को जान बूझ कर चुटिला बनाया गया था क्योंकि मैं जांता था कि एसा करने से इसे हजारों टन परषार मिलेगा मैं सिख्शा का समर्थक हूँ और सिख्शा के सुधार में विश्वास करता हूँ अन्य था मैं अपने पुरातन 35 शिक्षातंतर को बदलने की बार-बार मांग क्यों करता इसलिए मैंने एक ऐसा टाइटल चुना जो टीवी और रेडियो शो पर जादा परचारित हो सकता था सिर्फ इसलिए क्योंकि मैं विवादास पद होने से नहीं ड़ता कई लोगों का विचार था कि मैं कोई फ्रूट केट था परन्तु पुस्तक भी की और बहुत भी जब मैं यूएस मर्चेंट मरीन अकेडमी से 1969 में ग्रेजुट हुआ तो मेरे पड़े लिखे डैडी बहुत खुश हुए Standard Isle of California ने मुझे अपने आईल टेंकर फ्लीट में काम दे दिया मैं थर्ड मेट था और हलानकी मेरी तनकुआ मेरे साहबाटियों की तुलना में कम थी परन्तु कालिस के बाद पहले काम के हिसाब से ठीक थी मेरी शुरुआती तनकुआ 42,000 डालर परती वर्स थी जिसमें और टाइम भी शामिल था और मुझे केवल साथ महीने काम करना पड़ता था बाकी के पांस महीने मेरी चुट्टी थी अगर मैं चाहता तो मैं एक सायक शिपिंग कंपनी के साथ भी अतना हम जा सकता था और अपनी पांस महीनों की छुट्टियों के बदले अपनी तनक्वा दुगनी कर लेता मेरे सामने एक बहुत बढ़िया करियर था परंदु मैंने च्छे महीने बादी इस्तिफ़ा दे दिया और मरीन कार्स तुम्हें बरती हो गया ताकि मैं हवाई जास उड़ाना सीख सकूँ मेरे पढ़े लेके डैडी का दिल तूर गया अमेरी डैडी ने मुझे पताईया दे स्कूल और नोपरी में विशेशग्यता का विचार एक लोप्रिय विचार है यानि कि ज्यादा धन कमाने के लिए या प्रमोशन आसिल करने के लिए आपको विशेशग्यता आसिल करने की जरूरत है इसलिए मेडिकल डोक्टर्स ततकाल बाल रोग विशेशग्य या अस्ति रोग विशेशग्य जैसी इसे सगी तासिल करने में जुट जाते हैं यही अकाउंटेंट्स, आर्किटेक्ट्स, वकीलों, पाइलेटों और बाकी लोगों के बारे में सही है मेरे पडेले के डैडी इसी विचारदारा में विश्वाद रखते थे इसलिए वे डोक्ट्रेट मिलने के बाद रुमान्चित हो गए थे वे अक्सर यहे मानते थे कि स्कूल में ऐसे लोगों का सम्मान किया जाता है जो कम से कम चीज़ों के बारे में ज़्यादा यह ज़्यादा पड़ते हैं अमीर डेड़ी मुझसे इसके अठीक उल्टा करने के लिए प्रोचसाइट करते थे आपको हर चीज़ के बारे में थोड़ा थोड़ा पता होना चाहिए यह हैं उनका सुझाओ था इसलिए मैंने उनकी कमपनियों में कई विवागों में सालों तक काम किया कुछ समय के लिए मैंने उनके अकाउंटिंग डिपार्टमेंट में काम किया हालांकि मैं कभी अकाउंटेंड नहीं बन सकता था परंतु भे चाहते थे कि मैं उस विवाग में रहकर उसके बारे में मोटी मोटी बतें समझ लूँ अमीर डेड़ी जानते थे कि मैं वहां की सब्दावली को पकड़ लूँगा और यह भी समझ लूँगा कि क्या मैं तो पून था और क्या नहीं मैं एक बस बॉय और कंस्ट्रक्शन वर्कर के रूप में भी काम कर चुका हूँ और सेल्ज, रिजर्वेशन और मार्किटिंग में भी वे मुझे और माईक को पीडी दर-पीडी सिखा रही थे इजलिए वे चाते थे कि हम लोग उनके बेंकर्स, वकीलों, अकाउंटेंट्स और ब्रोकर्स के साथ बेटको में बाग लें वे चाते थे कि हम लोग उनके सामराज्य के हर पहलू के बारे में थोड़ी बहुत जानकरी रखे है जब मैंने स्टंडर्ड आयल की अच्छी तनकवा वाली नोकरी छोड़ी तो मेरे पढ़ेली के टेड़ी ने मुझसे दिल खोल कर बाते ही उने कुछ समझ में नहीं आ रहा था वे मेरे निरने के पिछे के कारण को नहीं समझ पा रही थी क्योंकि जिस नोकरी से मैंने इस्तिवा दिया था उसमें तनकवा अच्छी थी, फाइदे बहुत थी, खाली समय भी बहुत मिलता था और उसमें तनक्वा और प्रमोशन के अच्छे हो सकते जब एक शाम को उन्होंने मुझसे पूछा तुमने नोपरी क्यों चोड़ दी तो मैं लाग कोशिश करने के बाद भी उन्हें इसका कारण नहीं समझा सका मेरे तर्क उनके तर्क के दायरे में फिट नहीं हो पा रहे थे समझा यह थी कि मेरा तर्क मेरे अमीर डैडी का तर्क था मेरे पडेल के डैडी के लिए नोपरी की सुरुख शाही सब कुस थी मेरे अमीर डैडी के लिए सीखना ही सब कुस था मेरे पडेल के डेडी का विचार था कि मैं शिप का अफसर बनने के लिए सिक्षा ग्रेंड करने स्कूल गया था अमीर डेडी जानते थे कि मैं अंतरा स्टेव यापार के अध्यन के लिए स्कूल गया था तो एक विद्यार्थी की तरह मैं पूरू और सौथ पसिफिक जाने वाले जाजों पर बड़े फ्रेट्स पर आइल टैंकरों बर और यात्री जाजों पर काम करता रहा अमीर डेडी इस बात पर जोड देते थे कि वे यूरोप की तरफ जाने वाले जाजों के बज़ाए परसांत महासागर पर अपना ध्यान के अन्दिलित करूँ क्योंकि बवश्य के देश एसिया में है, यूरोप में नहीं जब कि मेरे ज्यादातर सहबाटी जिसमें माईक भी शामिल था अपने गरों पर पार्टी और मोजबस्ती करते थे तब मैं जापान, ताइवान, थाइलेंड, सिंगापूर, होंग कोंग, वियतनाम, कोरिया, ताहिती, समोआ और फिलिपिन्स में व्यवसाई, लोगों, बिजनस की सेलियों और संसक्र्टियों का अध्यन करता था मैं भी पार्टी कर रहा होता, परन्तु अबने गर पर नहीं, मेरा ज्यान बहुत तेजी से बढ़ रहा था पढ़े लिके डैडी कभी नहीं समसके, मैंने यह नोगरिक्यों छोड़ी, और इसके बाद मरीन कार्ट्स में क्यों सामिल हुआ मैंने उन्हें बताया, कि मैं जहाज उड़ाना सीखना चाहता हूं, परन्तु वास्तों में मैं टूप का नेता बनना सीखना चाहता था अमीर डैडी ने मुझे बतला रखा था, कि कमपनी चलाने का सबसे कठीन काम था, लोगों से काम लेना उन्होंने तीन साल तक से नामे काम किया था, मेरे पड़ेलिके डैडी ने कभी इसा नहीं किया था अमीर डैडी ने मुझे बताया, कि खतरनाक परिस्तितियों में किस तरह लोगों का नेतरतों किया जाई तुम्हें जो अगली चीज़ सीखनी चाहिए, वह है, नित्रत हो उन्होंने कहा, अगर आप एक अच्छे नेता नहीं है, तो आप पर पीछे से गोलियंच लाई जा सकती है, जैसा बिजनस में किया जाता है वियत नाम से उन्होंने सो त्येटर में लोटने पर मैंने कमिशन से इस्तिवा दे दिया, हलांकि मैं हवाई जाज उडाना पसंद करता था, मैं जेराक्स कंपनी में काम करने लगा मैंने इसमें एक वज़े से नोकरी की थी, और नोकरी के फाइड़े वह वज़े नहीं थी मैं एक शर्मिल आदमी था, और बेचने का विचार मुझे दुनिया का सबसे डरावना विशे लगता था जेराक्स अमेरिका में सेल्स टेर्णिंग प्रोग्राम में बहुत बड़िया कंपनी मानी जाती थी अमेर डेड़ी को मुझे पर करव था, मेरे पडेली के डेड़ी को मुझे पर शर्म आती थी एक बुद्धी जीवी होने के नाते, वे सोचते थे कि सेल्ज मैन उनके निचले स्तरके होते हैं मैंने जेराक्स में चार साल तक काम किया, जब तक कि मुझे दरवाजे खटखटाने और ऐस विकार कर दिया जाने के डर्से मुक्तिन नहीं मिल गई एक बार मैं विक्रिया में चोटी के पांस लोगों में लगा तार आने लगा तो मैंने एक बार फिर इस्तिवा दे दिया और आगे बढ़ गया एक बार फिर मैंने एक अच्छी खासी कंपनी के साथ अपना बढ़िया करियर छोड़ दिया था 1977 में मैंने अपनी पहली कंपनी खुली, अमीर डेड़ ने मुझे और माईक को कंपनिया चलाने का प्रशिक्षन दे रखा था, तो अब मुझे उन्हें स्तापित करना है सीखना था, मेरा पहला उत्वाद था नाइलोन और वेल्क्रो का वैलेट, जो फारेश्ट में बनता था, और समुदरी जहाद से न्यूँ यार्क में एक बेर आउसक्ता आता था, मेरी उप्चारिक सिक्षा पूरी हो चुकी थी, और अब मेरे पंकों की मजबूती की परिक्षा का समय आ गया था, अगर अब मैं ऐसे पल होता, तो मैं दिवालिया हो गया होता, अमीर डेडी का मानना था कि 30 साल से पहले दिवालिया होना सबसे अच्छा होता है, आपके पास संबलने का मोखा होता है, उनकी सला थी, मेरे तीसमें जनम दिन की शाम को मेरा पहला सिप्मेंट पोरिया से निवयर्क के लिए रवना हुआ, आज मैं अंतराश्टी अस्तर पर बिजनस करता हूँ, और जैसा मेरे अमीर डेडी मुझे प्रोटसाइट किया करते थे, मैं विकास से इल्डेसों पर ध्यान के निरिद करता हूँ, आज मेरे निवेश कमपनी दक्षिन अमेरिका, एसिया, नार्वे और रूस में निवेश करती है, एक कहावत है, जो वेक संक्षिप्त रूप है, जस्ट ओवर ब्रोग का, और दुर्वागे से यह करोडों लोगों के लिए सही साबित होता है, चुकि स्कूल यह है नहीं समझता, कि फाइनेंशियल बुद्धी भी बुद्धी का एक रूप है, इसलिए ज़्यादातर करमचारिया मजदूर, अपने सादनों के बीतर रह रहे रहे हैं, वे मेनत करते हैं और अपने बिल चुकाते हैं, एक और ड्रावनी मैनेजमेंट ठियोरी है, काम करने वाले इसलिए कड़ी मेनत करते हैं, ताकि उन्हें नोकरी से नहीं निकाला ले, और मालिक उन्हें केवल इतना देते हैं, ताकि काम करने वाले छोड़ करने चले गए और अगर आप ज्यादातर कंपनियों की तनक्वाइन देखे तो आप आएंगे कि इस बात में थोड़ी बहुत सचाई तो है इसका पुल परिणाम यह होता है कि ज्यादातर करमचारी आगे नहीं बढ़ताते वे वही करते हैं जो उन्हें सिखाया जाता है सुरक्षित नोकरी खोजलो ज्यादातर काम करने वाले कम समय के पुरुषकारों से वेतन और दूसरे फाइदों के लिए काम करते हैं परन्तु दिर्ग काली इंद्रिष्टी से यह उनके लिए गाटे का सोदा सावित होता है इसके बजाए में युवा लोगों को यही सला दूआ कि नोकरी खोजते समय वे इस बात का ध्यान दे कि वे कितना कमा रही है और इस बात पर भी ज़्यादा ध्यान दे कि वे कितना सीख रही है रास्ते बर आगे की तरफ देखते रही हत्या खरे कि किसी खास प्रोबेशन को चुनने के पहले और चुहा दोड़ में पसने इसे पहले वे कितने दक्षताओं में पारंगत होना चाहते हैं एक बात लोग बिल चुकाने के आजीवन पर किरिया में फस जाते हैं तो वे छोटे हैंस्टर्स की तरह दातु के छोटे पैयों के चारों तरफ गुंते रहते हैं उनके छोटे पैर तेजी से गुंते हैं पैये की तेजी से गुंते हैं परन्तु आने वाले कल में भीवे उसी पिंजरे में रहेंगे नोकरी। जेरी मैगवाइर नाम की फिल्म में टाम क्रूज का बहुत बढ़िया रोल था और इस फिल्म में कई बहुत जोरदार समवाद थे। शायद सबसे यादगार लाइन थी मुझे पैसा दिखाओ परन्तु एक और लाइन थी जो मेरे इसाब से ज़्यादा सच्ची थी। यह उस द्रेश्य में थी जहां टॉम क्रूज फरम छोड़कर जा रहा है। उसे नोकरी से निकाल दिया गया है और वह पूरी कंपनी से पू होने वाला है। यह वाक्या शायद पूरी फिल्म का सबसे सचा वाक्या है। यह उस तरह का वेक्टव यह है जो बिल चुकाने के लिए मेहनद करने वाले लोग हमेशा इस्तेमाल करते हैं। मैं जानता हूँ कि मेरे पड़े लिखे डैड़ी हर साल तनकुवा बढ़ने की जासा लगाए रखते हैं और हर साल उन्हें निरासा होती थी। इसलिए वे फिर से स्कूल जाकर और ज़्यादा यह हासिल करते थे ताकि उन्हें एक और वेतन ब्रदी मिल सकें। परन्तु एक बार फिर उन्हें निरासा ही हाथ लगती थी। मैं अक्सर लोगों को यह सवा क्या निकल रहा है, उनका भविश्य कैसा होगा सीरिल ब्रिट फिल्ड, दे अमेरिकन एसोसेशन आप रिटायर्ट प्यूपिल्स के भूतपुर एक्जिगुटिव डारेक्टर का कहना है कि प्राइवेट पेंशन की हालत बहुत कराब है पहली बात तो यह है, कि आज काम करने वालों में से पचास फिजदी को कोई पेंशन नहीं मिलेगी इसी बात से चिंता होना चाहिए और बाकी बचे पचास फिजदी में से पिछेतर से असी फिजदी लोगों को नामातर की पेंशन मिलेगी जो 55 डालर या 500 डालर या 300 डालर परतिमा होगी अपनी पुस्तक दे रिटाइर्मेट मित में क्रैक एस कारपिल लिखते हैं मैं एक बड़ी राश्चिय पेंशन सलाकार फर्म के मुखाले में गया और मैनेजिंग डारेक्टर से पूछा जिसकी विशे सगे था बड़ीया रिटाइर्मेट योजनाई तयार करने में थी जब मैंने उनसे पूछा कि छोटे आफिसों में काम करने वाले लोगों को पेंशन से कितनी आमदनी की उमीद करनी चाहिए तो उसने विश्वाजवरी मुस्वराट के साथ कहा सिल्वर बुलेट सिल्वर बुलेट का क्या मतलब होता है मैंने पूछा उसने वने कंदे उचकाई अगर बुज़ुर्कों को लगता है कि बुड़ापे में उनके पास जिन्दा रहने के लिए प्रियाप्त दन नहीं है तो वे अपने आपको गोली मार सकते हैं कारपेल इसके बाद पुराने रिटायर्मेंट प्लान को ज़्यादा खतरनाक नए 401G प्लान के अंतर को स्वस्ट करते हैं ज्यादातर काम करने वालों के लिए यह कोई सुखत तस्वीर नहीं है और यह है तो हुई रिटायर्मेंट की बाद जब इस तस्वीर में मेडिकल फीज और दिर काली नर्सिंग होम सुईदा को जोड़ा जाता है तो तस्वीर डरामनी हो जाती है उनके 1995 की पुस्तग में वे बताते हैं कि नर्सिंग होम की फीज 30,000 डालर परती साल से 1,25,000 डालर परती वरसा है वे अपने इलाके के साफ सुत्री परंतु सादार नर्सिंग होम में गई और उन्होंने 1995 में चीमत को 88,000 डालर पाया आज भी समाजबादी चीकित्सा वाले देश्टों के कई अस्पितालों में कई कड़े फैसले लेने होते हैं जैसे कौन जीएगा और कौन मरेगा वे यह फैसले विशोद रूप से इस आधार पर लेते हैं कि उनके पास कितना पैसा है और मरीज कितने वरद हैं अगर मरीज वरद है तो वे एक्सर मेडिकल केर अप्लिक शाकरत युवा आदमी को दे देते हैं बुड़ा गरीब मरीज लाइन में सबसे पीछे खड़ा रहता है तो जिस तरह अमीर लोग बेतर शिक्षा हासिल कर सकते हैं उसी तरह अमीर लोग अपने आपको जिन्दा भी रख सकते हैं जबकि जिन के पास दोलत नहीं है वे मर जाएंगे तो मैं हैरान हो जाता हूं कि क्या करमचारी बविशे में देख पा रहे हैं या उनकी बविशे की द्रस्टी केवल उनकी अगली तनकवा तक ही जाती है और वे अपने आप से कभी दूरगामी बविशे के बारे में सवाल ही नहीं करते जब मैं ज़्यादा पैसा कमाने की इच्छा रखने वाले बैसकों के सामने बोलता हूं तो मैं हमेशा एक ही चीज की सला देता हूं मैं यह सुझाओ देता हूं कि वे अपने जीवन के बारे में एक लंबा द्रिष्ट कौन रखें केवल पैसे और सुरक्षा के लिए काम करने की बजाए जो हालां कि मैं तोकून है मैं सुझाओ देता हूं कि वे एक और काम करने लगे जो उन्हें एक और दक्षता सिखा दे अगर वे सेल्स टक्निक सिखना चाते हैं तो अक्सर मैं उनसे किसी नेटवर्क मार्केटिंग में शामिल हो जाने के लिए कहता हूं जिसे मल्टी लेवल मार्केटिंग भी कहा जाता है इन में से कुछ कंपनियों के पर शिक्षन कारेगा हम बहुत बढ़िया होते हैं जो लोगों के मन से जिजग और ऐस अपलता का डर निकाल देते हैं जो लोगों के ऐस अपल होने का मुख्या कारण होते हैं लंबे समय में शिक्षा धन्स से ज़्यादा मुल्यवान है जब मैं यह सुझाओ देता हूं तो अक्सर लोगों की परतिकिरिया होती है पर इसमें बहुत जंजट है या मैं केवल वही करना चाहता हूं जिसमें मेरी दूची है इसमें बहुत जंजट है के जबाब मैं पूचता हूं तो आप जिन्दगी वर सिर्फ इसलिए काम करते रहेंगे ताकि आपकी आई में से 50 पिजदी आप सरकार को दे देंगे दूसरे रगत तब्ये मैं केवल वही करना चाहता हूं जिसमें मेरी दूची है के जबाब मैं कहता हूं मैं जिम जाने में बिल्कुल रूची नहीं रखता परंतु मैं वहाँ इसलिए जाता हूं ताकि मैं ज़्यादा फिटोस कूँ और ज़्यादा समय तक जिन्दा रह सकूँ दुर्बागे से उस पुरानी कावत में कुछ सचाई है आप एक बुड़े कुटे को नई चालवाजी नहीं सिखा सकते जब तक कोई आदमी बदलने के लिए तैयार नहीं हो बदलना बहुत कठीन होता है परंतुन लोगों के लिए जो कुछ नया सिखने के विचार से प्रेरित हो जाते हैं और दोराए पर खड़े हैं आसान हो जाता है ये से कई दिन आई जब मैं जिम जाने के नाम से काम जाता हूँ परंतुन एक बार मैं वहाँ पूंग जाता हूँ तो काम शुरू कर देता हूँ और मुझे इसमें मज़ा आने लगता है जब मैं वहाँ से निकलता हूँ तो मुझे हमेसा खुशी होती है कि मैं वहां गया था अगर आप उस नया सीखने के प्रती अनिचुक हो और इसके बजाए आप अपने क्षेतर में बहुत विसे सग्यता हासिल करने पर जोर देते हो तो यह सुनी सिथ कर लेंगे जिस कंपने के लिए आप काम करते हैं वहां यूनियन हो लेवर यूनियने विसे सग्यों की रक्षा के लिए बनाई जाती है मेरे पडेले के डैडी जब गवर्नर की करपा दरस्टी से तूर हो गई तो वे हवाई में टीचस यूनियन के अध्यक्स हो गई उन्होंने मुझे बताया कि यह उनके द्वरा किया गया सबसे कथिन काम था मेरे अमीर डैडी ने दूसरी और जिंदगी बरी एकोसिस की कि उनकी कंपनियों में यूनियन ने बनस पाई वे सभल हुए हालांकि यूनियन काफी करीब आ गई थी पर तो अमीर डैडी हमेशा उन्हें दूर रखने में कामियाब हो जाते थी व्यक्तिगत रूप से मैं किसी का पक्ष नहीं लेता क्योंकि मुझे दोनों इन बातों में फाईदे दिखते हैं और उनकी जुरूरत दिखती है अगर आप स्कूल द्वारा सुजाई रास्ते पर चलते हैं उच बेसे सग्यता हसिल करते हैं तो फिर आप यूनियन की सुरुक्षा में चले जाएं उधारन के लिए अगर मैं अपने हवाई जाज उड़ाने के करियर में गया होता तो मैंने ऐसी कंपनी पसंद की होती जिसकी पाईलेट यूनियन बहुत तगड़ी होती क्यों? क्योंकि मेरी जिन्दगी केवल एक दक्स्ता को सीखने के लिए समर्पित होती जिसका मुल्य केवल एक उध्योग में ही हो सकता था अगर मुझे उस उध्योग से निकाल दिया गया होता तो मेरे जिवन की दक्स्ताई किसी दूसरे उध्योग में उतनी मुल्यवान नहीं होती अगर किसी वरिस्ट पाईलेट को निकाल दिया जाई जिसके पास हवाई उडान का एक लाग गंटे कानुगा हो और जो हर साल डेड़ लाग डालर कमा रहा हो तो उसे स्कूल टीचिक में इतनी ज़्यादा कमाई वाला बराबरी का काम ढूनने में बहुत दिक्कत आएगी दक्सताएं एक उड्योग से दूसरे उड्योग में ट्रांस्फर नहीं होती क्योंकि एरलाइन उड्योग में जिन दक्सताओं की अज़रूरत होती है और जिसके लिए पाईलोटों को ज़्यादा वेतन दिया जाता है वे स्कूल सिस्टम में उतनी मेत्वकून नहीं होती आज डोक्टरों के लिए भी यही सही है चिकित सागेख छेतर में इतने परिवर्थन हो रहे है कई मेडिकल विसे सग्या मेडिकल संक्टनों जैसे M.H.O. से जुड़ना पसंद करते है स्कूल के सिक्षकों को यूनियन का सबस्या होना पड़ता है आज अमेरिका में टीचर्स की यूनियन सबसे बड़ी और अमीर लेवर यूनियन है ENA यादि National Education Association के पास बहुत ज़्यादा राजनितिक परभाव है सिक्षकों को अपनी यूनियन की सुरक्षा की बहुत ज़रूड दोती है क्योंकि सिक्षा के बाः उनकी दक्सताओं का मुल्य अप्य शक्रत काफी कम होता है तो नियम यह हैं उच विसे जगता हासिल करो और यूनियन बना लो स्मार्ट लोग यही करते हैं जब मैं अपनी कक्षा में पूशता हूँ आप मेंसे कितने मैक डोनाल्ड से अच्छा हैंबर्ग बना लेते हैं तो लगभग सबी भी द्यारतिया अपने हाथ खड़े कर देते हैं मैं फिर पूछता हूँ अगर आप मेंसे ज़्यादा तर बेतर हैंबर्ग बना लेते हैं तो ऐसा क्यों होता है कि मैक डोनाल्ड आपसे ज़्यादा पैसा बना लेते हैं जवाब साफ है मैक डोनाल्ड बिजनस सिस्टम में आपसे अच्छा है ज्यादातर पत्तिवासाली लोग शिर्फ इसलिए गरीब होते हैं क्योंकि वे अपना सारा ध्यान बेहतर हैंबर्ग बनाने में लगाते हैं और बिजनस सिस्टम के बारे में कुछ नहीं जानते हुआई में मेरा एक दोस्त है जो एक महान कलागार है वह काफी पैसा कमा लेता है एक दिन उसकी मा के वकील ने उसे बताया कि उसकी उसने अपने पुत्तर के नाम पर 35,000 डालर छोड़े हैं यह रकम सरकार और वकीलों दोरा अपना हिस्सा लेने के बात बची थी ततकाल उसने इस पैसे जे विग्यापन करके अपने व्यवसाई को बढ़ाने की सोची दो महीने बाद उसका पहला पूरे पेज़ का विग्यापन चार रंगों में एक महेंगी पत्रिका में प्रकासित हुआ जिसके पाटक बहुत अमीर लोग थे यह विग्यापन तीन महिने तक चला उसे विग्यापन के परती उत्तर में जबाब नहीं मिला और उसकी सारी पूझी इस विग्यापन में खर्प हो गई अब वह पत्रिका पर दावा ठोगना चाहता था यह एक ऐसे आदमी का सामाने उदारने जो एक बेतरीन हैंबर्ग बना सकता है परन्तु बिजनस की बिल्कुल समझ नहीं रखता है जब मैंने उससे पूछा कि उसने क्या सिख तो उसका जवाब केवल यही था कि विग्यापन करने वाले लोग दोखेवाज होते हैं मैंने फिर उससे पूछा कि क्या यह सेल्ज में या डारेक्ट मार्केटिम में कोई कोर्स करना जाता है तो उसका जवाब था मेरे पास समय नहीं है और मैं अपना पैसा प्रबादन नहीं करना जाता दुनिया परतिवा संपन गरीब लोगों से भरी पड़िये अक्सर वे या तो गरीब हैं या फिर पैसे की समझा से जूज रही है या अपनी दख्सताओं से कम पैसा प्कमा रही है और इसका बेतरी नुदारन और इसका जिम्मेदार उनके ग्यान का विशह नहीं है बलकि उनका ग्यान है वे एक बेतर हैंबर्ग बनाने की दख्सता को पैना करने में ही लगी रहती है और हैंबर्ग को बेचने और उसे घर तक बहुंचाने की दख्सता पर बिलकुल विध्यान नहीं देते शायद मैक्टोडाल सबसे अच्छे अमबर्ग नहीं बनाते थे परन्तु वेक मूल गूत रूप से ओसत अमबर्ग को बेचने और उसे घर तक पहुंचाने में सर्वस रेस्ट है गरीब डेड़ी चाहते थे कि मैं विशे सगेता हासिल करूँ उनका विचार था कि अगर मैं यह सा करूँगा तो मुझे ज़्यादा वेतन मिलेगा हाला कि उन्हें हवाई के गवर्नर ने साफ कह दिया था कि वेराज्य सरकार के लिए अब काम नहीं कर सकते फिर भी मेरे पडेली के डेड़ी मुझे विशे सगेता आसिल करने के लिए प्रोटसाइट किया करते थे पडेली के डेड़ी ने टीचर्स यूनियन का काम संभाल लिया था और वे उच्छित और निपून प्रोफेशनल्स के लिए और ज़्यादा सुरक्षा और फाइदों के लिए वियान छेड़ रहे थे हम में इस बात पर काफी बहस हुई परंदू मैं जानता हूँ कि वे इस बात पर कभी सैमत नहीं हुए जादा विश शग्यता के खरण ही यूनियन के सरेंक्षन की ज़रूर्त होती है वे यह कभी नहीं समजबाई कि आव जीतनी जादा विश शग्यता आचिल कर लेते हैं उतने ही जादा आप जाल में फस जाते हैं और आप अपने विशे सग्यता पर निर्वर हो जाते हैं। अमीर डेड़े की सलाई यह है थी कि माई को और मैं खुद विकास करें। कई कार्पोरेशन्स यही करते हैं। वे बिजनस स्कूल के किसी युवा प्रतिवासाली विद्यार्थी को चुन लेते हैं। और फिर उस आदमी को इस तरह विक्षित करते हैं ताकि एक दिन वह कंपनी की जिम्मेदारी समाल सके। और यह प्रतिवासाली युवा करमशारी किसी एक डिपार्टमेंट में विशे सग्यते नहीं होते। वे बिजनस सिस्टम के सभी पहलगों की जानकरी लेने के लिए इस डिपार्टमेंट से उस डिपार्टमेंट तक काम करना सीखते हैं। अम ये लोग अक्सर अपने बच्चों या दूसरों के बच्चों को इसी तरह विक्षित करते हैं। एज़ा करने से उनके बच्चों को बिजनेस की पूरी प्रकिरिया अच्छी तरह समझ में आ जाती है और वह यह है भी समझ जाते हैं कि किस तरह भी बिन डिपार्टमेंट्स में तालमेल होता है दूसरे विश्यू यूद की पीडी में एक कमपनी से दूसरी कमपनी में जाना बुरा समझा जाता था आज इसे स्मार्ट समझा जाता है चूंकि लोग ज़्यादा विश्य सग्यता आसिल करने के बज़ाई इस कमपनी को बदलकर दूसरी कमपनी में जाना पसंद करेंगी में दक्स्ताओं की जुरूरत होती हैं, वे हैं, नमबर एक, कैश फलो का मनेज्मेंट, नमबर दो, सिस्टम का मनेज्मेंट, आपको और आपके परिवार के साथ समय को मिलाकर, नमबर तीन, लोगों का मनेज्मेंट, सबसे मैं तो पूर्ण विसे सग ये दक्स्ताइं, सफल्टा की आदार भूत कुशल्टा है, इसलिए आपको दूसरे आदमी के साथ संप्रेशन में कुसल होना चाहिए, साहिव है कोई ग्राहक हो, करमचारी हो, बोस हो, पतनी हो, या बच्चे हो, कमिनकेशन स्किल्ड जैसे लिखना, बोलना और सोदेवाजी करना, सफल खरीद ता रहता हूं, जैसा की मैंने बताया, मेरे पड़े इलिखे टेडि ने जितनी ज्यदा मेhrनत की, वे उतने ही ज्यदा काबिल बने, उन्होंने जितनी ज्यदा विशे सक गेता हजिल की, वे उतने ही ज्यदा फसते चले गए, हलांकि उनकी तनकुआ बड़ी, परंद उनके विकल्प कम होते चले गए जब उन्हें सरकारी नोगरी से अटा दिया गया तब ही उन्हें पता चला कि वे वेवसाई की दरस्टी से कितने जोखिम में थे यह तो उसी तरह का मामला हो गया जैसे प्रोफेशनल एथलीट को अचानक चोट लग जाई या वैखेलने के लिए ज़्यादा बुड़ा हो जाई उनकी उन्ची तनक्वाबाली स्थिती चली जाती है और वे अपने सीमी दख्षताओं के सारे जीवने आपन करते हैं मैं सोसता हूँ कि इसलिए मेरे पड़ेली के डैड़ी बाद में यूनियनों के इतने समत्थक बन गई थे उन्होंने यह महसूस कर लिया था कि यूनियन ने उन्हें कितना ज़्यादा दिलाया होता अमीर डैड़ी माईक और मुझे सभी चीज़ों के बारे में एक टीम के रूप में काम करवाई आज इसे प्यवसाइक विशे सग्यताओं का समन में कहा जाएगा आज मैं बूटपूर स्कूल टीचर से मिलता हूँ जो हर साल लाख उन डालर कमा रही है वे इतना ज़्यादा इसलिए कमा रही हैं क्योंकि उनके पास आपने ख्यत्र की विशे सेगा दक्षताओं के अलवगी दक्षताई हैं वे शिखा भी सकते हैं और बेच भी सकते हैं बेचने और मार्कटिंग दक्षताईं ज्यादातर लोगों को इसलिए इकठिन लगती है क्योंकि उनमें नकारे जाने या ऐस विकार किये जाने का डर होता है आप संप्रेशन, सोदेवाजी और अपने नकारे जाने के तरका सामना करने में जितने बेतर होंगी आपके लिए जिंदगी उतनी ही आसान होगी जिस तरह मैंने अख़वार की लेखिका को सला दी थी जो बेस्ट सेलिंग लेखिका बनना चाहती थी मैं किसी को भी वही सला देना चाहूँगा तकनिकी रूप से विशे सकता हासिल करने के कुछ मजबूत पहलू होते हैं और कुछ कमजोर पहलू होते हैं मेरे कुछ दोस्त हैं जो जीनियस हैं परंतो वे दूसरे लोगों के साथ प्रवावी डंग से बात नहीं कर पाते और परेणाम स्वरूप उनके आमजनी बहुत कम है मैं उन्हें सला देता हूँ कि वे एक साल तक बेचने की कला सिखें चाहिवे कुछ भी ने कमाए परंतो उनकी कमिन्फेशन स्किल्ज सुदर जाईगी और यह अनमौल है अच्छे सीखने वाले, बेचने वाले और मार्केटिंग करने वाले वेक्ति होने के अलावा हमें अच्छे सिख्षक और अच्छे विद्यात्य होने के भी ज़रूरत है दरसल अमीर होने के लिए आप में लेने के साथ ही देने की काबलियत भी होनी चाहिए आर्थिक या प्रोफेशनल संगर्स के मामलों में देने और लेने में बहुदा कमी देखी गई है देने का एक परकार था जितना ज़्यदा उन्होंने दिया उतना ही उन्हें मिला पैसे देने के मामले में जरूर उन दोनों में अंतर था मेरे अमीर डेड़ी ने बहुत सा पैसा दान दिया उन्होंने अपनी चर्च को दान दिया समाच से भी संस्ताओं को दान दिया और अपने फाउंडेशन को दान दिया वे जानते थे कि पैसा आसिल करने के लिए पैसा देना होता है पैसा देना ज्यादातर अमीर परिवारों का रहशे है इसलिए राकफेलर फाउंडेशन और फॉर्ड फाउंडेशन जैसे संगठन काम कर रही है यह संगठन उनकी संपत्वी को लेते हैं उसे बढ़ाते हैं और लगाता देते रहते हैं मेरे पड़ेलिके डैड़ी हमेशा कहते थे जब मेरे पास अतरिक्त पैसा होगा मैं उसे दान कर दूँगा समझे यह थी कि उनके पास कभी अतरिक पैसा नहीं आया इसलिए वे ज़्यादा पैसा कमाने के लिए ज़्यादा मेनद करते रहे और पैसे के सबसे मेतबों नियम को खुल गए दो और आपको मिल जाएगा इसके बज़ाए वे यह यकीन करते रहे लो और फिर दो निसकर्स में मैं यही कहना चाहता हूँ कि मुझ पर दोनों ही डेडियों की छाप है मेरा एक इसा कट्र पुंजी पती का है जो पैसे से पैसा कमाने के खेल से प्रेम करता है मेरा दूसरा इसा एक सावाजी ग्रूप से जिम्मेदार सिक्षक का है जो परीबों और अमीरों के पीश बढ़ती आर्थ इक खाई से बहुत ज़्यदा चिंतित है मैं इस बढ़ती ओई खाई के लिए मूल रूप से दक्यान उसी सिक्षय तंत्र को जिम्मेदार मानता हूँ धन्यवाद आईए चलते हैं अधाय आठ की तरफ जो है बादाओं को पार करना आपका दिन शुब हो रिच डेड पूर डेड अध्याई आठ बादाओं को पार करना एक बार लोग अध्यन कर लें और उनमें पैसे की समझ भी आ जाई तो भी आर्थी का जादी हासिल करने के लिए उन्हें कई बादाओं और अवरोदों का सामना करना पड़ सकता है ये से पांच कारण है जिनके कारण पैसे की समझ रखने वाले लोग अपने संपत्ति वाले कोलम को ज्यादा नहीं बढ़ा पाते समपत्ति वाला कोलम जिसमें बहुत सारा कैश्प लोगाता है समपत्ति वाला कोलम जो उन्हें अपने सपने के जिन्दगी जीने का मुका देता है और अपने बिल चुकाने के लिए हर काम करने की जंजट से मुक्ति दे सकता है ये पांच कारण है नमबर एक टर नमबर दो सनकीपन नमबर तिन आलश्य नमबर चार बुरी आदते और नमबर पांच है जिद पैसा कोने के डर से पार पाना मैं कभी किसी ऐसे वेक्ती से नहीं मिला जिसे पैसे का नुकसान अच्छा लगता हो और मेरी जिन्दगी में मैं कभी किसी अमीर आदमी से नहीं मिला जिसे पैसे का नुकसान नहीं हुआ हो परंतु मैं ऐसे बहुत से गरीब लोगों से जरूर मिला हूँ जिनोंने एक दमड़ी भी नहीं खोई है निवेस में पैसे के नुकसान का डर असली है यह हर व्यक्ति को होता है अमीरों को भी परंतु समझ्चा डर नहीं है समझ्चा यह है कि आप इस डर का सामना किस तरह से करते हैं पैसा खोने के बाद स्थिति से किस तरह निपड़ते हैं आप ऐस बलता को किस तरह से लेते हैं यह आपके जीवन में बहुत मैतो पूर्ण है यह जिन्दगी में केवल पैसे के बारे में ही नहीं बलकि हर चीज के बारे में सही है एक अमीर व्यक्ति और एक गरीब व्यक्ति में मूलबूत अंतर यह होता है कि वे इस पैसे से किस तरह मुकाबला करते हैं डरने में कोई बुराई नहीं है पैसे के मामले में डर पोक होना भी कोई बुरी बात नहीं है आप अब भी अमीर हो सकते हैं हम सबी कुछ मोकों पर बादूर होते हैं और कुछ मोकों पर डर पोक मेरे दोस्त की पतनी एक emergency room की nurse है जब भी वहे खुन देखती है वहे ततपरता से काम में जुड़ जाती है जब भी मैं निवेश का जिक्र करता हूँ वहे भाग जाती है जब मैं खुन देखता हूँ तो मैं नहीं भागता मैं बेहोस हो जाता हूँ मेरे अमीर डैडी पैसे के नुक्सान के डर या फोबिय को समझते थे कुछ लोग सांपों से डरते हैं, कुछ लोग पैसा गवाने से डरते हैं दोनों ही फोबिया है, उनका कहना था पैसा गवाने के बारे में उनका सुजाव या छोटी पंक्ती थी अगर आप जोखिम से गवराते हैं और चिंता करते हैं, तो जल्दी शुरू कर दें इसलिए बैंके तभी बचत की आद़ डालना चाहती है, जब आप छोटे होते हैं अगर आप कम उमर में शुरू करते हैं, तो आपके लिए अमीर होना ज्यादा आसान होता है मैं इस बारे में ज़्यादा विस्तार से कुछ नहीं कहूँगा, परन्तो बीस साल की उमर में बचत शुरू करने वाले और तीस साल की उमर में बचत शुरू करने वाले लोगों में बहुत बड़ा फर्क होता है, बहुत ही बड़ा फर्क कहा जाता है कि विश्व के अजूबों में से एक है चक्रवर्दी ब्याज की ताकत मैनहटन आईलेंड की खरीद दुनिया के महांतम शोदों में से एक मानी जाती है नियुयार्क को 24 डॉलर में खरीदा गया था परंतो अगर उस 24 डॉलर को आठ फिजदी सालाने ब्याज पर निवेश कर दिया जाता तो वही 24 डॉलर 1995 के अंत तक 28 ट्रिलियन डॉलर से ज़्यादा हो गई होती मैनटन को 1995 की रियल एस्टेट की कीमतों पर दुबारा खरीदा जा सकता था और इसके बाद भी इतना पैसा बच जाता कि लास एंजलेस का ज्यादा तर हिसा खरीदा जा सकता था मेरा पड़ोसी एक बड़ी कंप्यूटर कंपनी के लिए काम करता है वह 25 सालों से वहाँ पर है अगले 25 सालों में वह कंपनी को छोड़ देगा और उसके 401 जी रिटाइर्मेंट प्लान में 40 लाख डालर जमा होंगे यह मुख्य रूप से अच्छी गती से विक्सित हो रही मिच्चुर फंड में निवेस किये गए है जो बाद में बॉंड और गवर्रमेंट सिक्यूरिटीज में बदल लिये जाएंगे नोकरी छोड़ते से मैं उसकी उमर केवल 55 साल होगी और उसके पास 3 लाख डालर से ज़्यादा की निश्क्रिया आये होगी जो कि उसके वेतन से ज़्यादा होगी अगर आप हारने से डरते हैं या जोखिम लेने से डरते हैं तो भी यह किया जा सकता है परन्तो आपको जल्द ही इसकी शुरुवात करनी होगी और एक रिटायर्मेंट प्लान तो बनाना ही होगा और आपको निवेश करने से पहले एक बरोसे मन फाइनेंसियल प्लानर की सेवाई लेनी होगी परन्तो अगर आपके पास समय नहीं है या आप जल्दी रिटायर होना चाते है तो आप किस तरह पैसे खोने के डर का सामना करते है मेरे गरीब डैडी ने कुछ नहीं किया वे केवल इस विशे को टालते रहे और इस बारे में चर्चा करने के लिए तैयार नहीं हुए दूसरी तरफ मेरे अमीर डैडी का सुझाओ था कि मैं टेकसास के लोगों की तरह ही मान सिकता रखूँ मैं टेकसास और वहां के लोगों को पसंद करता हूँ उनका कहना था टेकसास में हर चीज बड़े वेमाने पर होती है जब टेकसास के लोग जीतते हैं तो वे बड़ी जीत होती है और जब वे हारते हैं तो वे हार भी अदबुत होती है। वे हारना भी पसंद करते हैं मैंने पूछा मेरे कहने का यह मतलब नहीं है कोई वी हारना पसंद नहीं करता। मुझे एक खुश आरा हूँ व्यक्ति दिखा दो और मैं तुम्हें बता सोचते हैं वे बड़े पैमाने पर जीते हैं वे यहां के ज्यादातर लोगों की तरह नहीं जीते हैं जो पैसे के मामले में बिलकुल काकरोच की तरह होते हैं जब कोई उन पर रोशनी डालता है तो कोकरोच घबरा जाते हैं जब किराने वाला उनकी चिलर में से चवन्नी क प्रक्राइब कर देता है तो वे शोर मचाने लगते हैं। के लिए डुपलेक्स भी नहीं होता। वे माईक और मुझे यह लगातार बताया करते थे कि आर्थिक ऐस पलता का सबसे बड़ा कारण यह होता है कि लोग खेल को बहुत ज़्यादा शुरुक्षात्मक तरीके से खेलते हैं। लोग हारने से इतना ज़्यादा डरते हैं कि वे हार जाते हैं। यह उनके शब्द थे। फ्रेंट टार्केंटर ने जो एक वक्त का महान एन एफल क्वाटर बेंक था इसी बात को दूसरी तरह से कहा है। जीतने का मतलब है हारने से ने डरना। मेरी अपनी जिन्दगी में मैंने यह पाया है कि जीत अमेशा हार के ठीक बाद आती है। जब मैंने आखिर कार मोटर साइकल चलाना सीखा तो इससे पहले मैं कई बार गिरा। मैं आज तक किसी गोलफर से नहीं मिला हूँ जिसने कोई गोलफ बाल ने गुम की हो। मैं आज तक ऐसे प्रेमियों से भी नहीं मिला हूँ जिसका दिल ने तूटा हो। और मैं आज तक कभी ऐसे अमीर व्यक्ति से भी नहीं मिलाूं, जिसने कभी पैसा नहीं खोया हो। तो ज़्यादातर लोग आर्थी ग्रूप से इसलिए नहीं जीत पाते क्योंकि उन्हें अमीर होने की खुशी से पैसा खोने का दर्द कहीं ज़्यादा होता है। टेकसास में एक और कहवत है, हर व्यक्ति स्वर्ग जाना चाता है, परंतु कोई मरना नहीं चाता। ज़्यादातर लोग अमीर होने का सपना देखते हैं, परंतु पैसा खोने के विचार से कांप जाते हैं, इसलिए वे कभी स्वर्ग नहीं पहुंच पाते। अमीर डेडी माइक और मुझे टेकसास में अपनी यात्राओं के बारे में कहानिया सुनाया करते थे। यह पढ़ने काबिल प्रेरक कता है, वैसे यह एक दुखत सेन्य हार है, वे आखिरकार ऐसा पलुए, वे हार गए, तो टेकसास के लोग किस तरह ऐसा बलता का सामना करते हैं, वे अब भी चिलाते हैं, अलेमों को याद रखो। माईक और मैंने यह कहानी कई बार सुनी। जब भी हमें डैडी किसी बड़े सोदे को करने वाले होते थे और वे नर्वस होते थे, तब वे हमें यह कहानी सुनाया करते थे। जब भी वे परियाप्त मेंनत कर चुके होते और या तो मामला सही हो जाता या बिगड़ जाता, तब वे हमें यह कहानी सुनाया करते थे। हर बार जब वे गलती करने या पैसा गवाने से डरते थे, तब वे हमें यह कहानी सुनाया करते थे। इससे उन्हें ताकत मिलती थी क्योंकि यह कानी उन्हें याद दिलाती थी कि किस तरह पैसे के नुकसान को अर्थिक विज़े में बदला जा सकता है अमीर डेड़ी जानते थे कि ऐस बलता उन्हें ज़्यादा मजबूत और ज़्यादा स्मार्ट बनाएगी एसा नहीं था कि उन्हें खारना पसंद था या वे हारना चाते थे वे केवल इतना जानते थे कि वे कोन थे और वे किस तरह हर का सामना करेंगी वे नुकसान उठा लेंगे और फिर उसे जीत में बदल लेंगे यही उन्हें एक विजेता बनाता था और दूसरों को पराजित इसे उन्हें जोकिम उठाने के लिए सीमा लांदने का साहस मिलता था जबकि बाकी लोग उस सीमा के पार नहीं जा पाते थे इसलिए मैं टेकसास के लोगों को इतना पसंद करता हूँ उन्होंने एक बड़ी ऐसा फलता को लिया और उसे परेटन स्थल के रूप में बदल लिया जिससे करोडों की आमदनी हो रही है परंतु उनके सबसे अर्थपूर्ण सब्द शायद ये है टेकसास के लोग अपनी ऐसा फलताओं को दखनाते नहीं है वे उनसे परेड़ना लेते है वे अपनी ऐसा फलताओं को लेकर उन्हें नारों में बतल देते है ऐसा फलता टेकसास के लोगों को जीतने के लिए परेड़ित करती है परंतु यह फार्मूला के वर टेकसास के लोगों का इफार्मूला नहीं है यह सभी जीतने वालों का फार्मूला है जैसा मैंने अभी कहा मोटर साइकल से बार बार गिरना गाड़ी चलाना सीखने की परक्रिया का हिस्सा है मुझे याद है कि कि गिरने के बाद मुझे में गाड़ी चलाना सीखने के लिए ज्यादा दरद निश्चे आ गया था मेरा दरद निश्चे गिरने से कम नहीं हुआ था मैंने यह भी कहा कि मैं कभी किसी ऐसे गोलफर से नहीं मिला जिसकी बाल कभी गुब नहीं हो किसी चोटी के प्रोफेशनल गोलफर के लिए बाल खोना या टूर्णामेट हारना उसे ज़्यादा बेतर बनने, कड़ी मेनत करने और ज़्यादा अध्यन करने के लिए प्रेहरित करता है इससे वे ज़्यादा बेतर बनते हैं जीतने वालों के लिए हार प्रेहरना दायक बन जाती है हारने वालों को हार बरबाद कर देती है हारबर अमेरिकी गलती थी मैं कहता हूँ कि यह जापानी गलती थी टोरा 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 फिलम में एक संयमित जापानी एड्मिरल खुश्या मना रहे अपने अधिनस्तों से कहता है मुझे डर है कि हमने एक सोते वे राक्षस को जगा दिया है परल हारबर को याद करो एक नारा बन गया यह अमेरिका की सबसे बड़ी हारों में से एक थी फिर भी इसके कारणों से जीतने के प्रेणना मिली एक बड़ी हार से अमेरिका को ताकत मिली और अमेरिका जल्दी दुनिया में एक बहुत बड़ी ताकत के रूप में उबर कर सामने आया ऐस भलता जीतने वालों को प्रेणना देती है और ऐस वलता हारने वालों को बर्बार कर देती है यह जीतने वालों का सबसे बड़ा रहशे और सुत्र है यह वह रहशे है जिसे हारने वाले नहीं जानते जीतने वालों का महानतम रहशे यह है कि ऐस वलता जीतने की प्रेणना देती है इसलिए उन्हे हार से डर नहीं लगता मैं फ्रेंक टारकेंटन के शब्दों को एक बार फिर से दोराना चाहता हूँ जीतने का मतलब है हार से नहीं डरना फ्रेंक टारकेंटन जैसे लोग हारने से इसलिए नहीं डरते क्योंकि वे जानती हैं कि वे कौन है वे हारने से नफरत करते हैं इसलिए वे जानते हैं कि हार के उलोंने बेतर बनाने के लिए प्रेरित कर सकती है हारने से डरने और हारने से नफरत करने में बहुत बढ़ा अंतर होता है ज्यादातर लोग पैसा गवाने से इतना डरते हैं कि वे हार जाते हैं वे डुपलेक्स के कार्ण ही दिवालिया हो जाते हैं। आर्थिक रूप से वे जीवन में बहुत ज़्यादा सुरक्षात्मक खेल खेलते हैं और बहुत छोटे पैमाने पर खेलते हैं। वे बड़े घर और बड़ी कारें तो खरीद लेते हैं परन्तु वे बड़े निवेस नहीं करते हैं। वे है प्रमुक कार्ण जिसके कार्ण 90 फिजदी अमेरिकी जनता पैसे के लिए संगर्स करती हैं। यह है कि वे हार से बचने के लिए खेलते हैं, वे जीतने के लिए नहीं खेलते हैं। वे अपने financial planner या accountants या stock brokers के पास जाते हैं और एक संतुलित portfolio करीते लेते हैं। ज्यादातर के पास CD, कम आमदनी वाले bond, mutual fund और बहुत कम stock में बहुत सा नगत जमा होता है। यह है एक सुरक्षित और समझदारी पूरण portfolio होता है, परनतु यह जीतने वाला portfolio नहीं होता। यह उस व्यक्ति का portfolio होता है, जो हार से बचने के लिए खेल रहा है। मुझे गलत मत समझीए, शायद यह 70% जनसंख्या से बेतर portfolio होता है, और यह बयानक है। क्योंकि portfolio नहीं होने से बेतर है, सुरक्षित portfolio होना। यह किसी ऐसे व्यक्ति के लिए बहुत बड़िया portfolio होता है, जो सुरक्षा को पसंद करता है। परंतु सुरुक्षित खेल खेलने और संतुलित निवेस पोर्टफोलियो वह बेतर तरीका नहीं है जिससे सफल निवेसक अपना खेल खेलते हैं। अगर आपके पास कम पूंजी है और आप अमीर होना चाते हैं तो पहले तो केंदरित हो जाएं। संतुलित नहीं। अगर आप किसी सफल व्यक्ति को देखेंगे तो शुरुवात में वेस संतुलित नहीं होते। संतुलित लोग कहीं नहीं जा पाते। वे एक ही जगे पर बने रहते हैं। प्रगति करने के लिए आपको पहले ऐस संतुलित होना पड़ता है। इसे देखने के लिए आप अपने चलने की परगति को देखें। अगर आप में अमीर होने की इच्छा है तो आप केंदरित कर लें। अपने बहुत से अंडों को केवल कुछ बास्केट में रख लें। वहें नहीं करें जो अमीर और मद्यमर गया लोग करते हैं। वे बहुत कम अंडों को बहुत सी बास्केट में रखते हैं। अगर आप की उम्र 25 साल से ज्यादा है और आप जोकिम उठाने से डरते हैं तो बदले नहीं सुरक्षित खेलें परंतो इसकी शुरुवात जल्द करें अपने अगले अंडे को जल्दी इकठा करना शुरू कर दें क्योंकि इसमें समय लगेगा परंतो अगर आपके पास आजादी के सपने है चुहा दोड़ से बाहर निकलने का इरादा है तो आपको खुद से यह सवाल पूछना चाहिए मैं किस तरह आपको जीतने के प्रेड़ना मिलती है तो शायद आपको कोशिस करना चाहिए परंतु केवल शायद अगर ऐसा वल्दाब को कमजोर बना देती है या आप पर मान्शिक तनाव डालती है उस बिगडे नवाब की तरह जो हर बार कोई चीज गलत होने पर मुद्बा दायर करने के लिए वकील को ढूंटा है तो सुरक्षित ही खेलें अपने दिन की नोकरी को बनाई रखें बोंड या म्यूचल फंड खरीदें परंतु याद रखें कि इन में भी खत्रा होता है हलांकि तुलनात्मक रूप से वे ज़्यादा सुरक्षित होते हैं मैं यह सब इसलिए कह रहा हूं और टेक्सास तता फ्रेंक तारकेंटन का जिक्र कर रहा हूं क्योंकि संपत्य वाले कालम को बढ़ाना आसान है यह एक कम बुद्धी का खेल है इसमें बहुत ज़्यादा शिक्षा के जुरूरत नहीं है पांचवी कक्षा का गणित का विद्यार्थी भी यह कर सकता है परंतो संपत्य वाले कॉलम को तेजी से बढ़ाना बहुत ज़्यादा बुद्धी का खेल है इसमें हिम्मत, धीरज और ऐस बलता जेलने की ताकत की जरूरत है हारने वाले ऐस बलता से बस्ते है जबकि ऐस बलता हार को जीत में भी बदल सकती है अलेमों को याद रखिए कारण नमबर तो संकी परन से पारपाना आसमान गिर रहा है हम में से ज़्यादातर लोग उस छोटे मुर्गे की कहनी जानते है जो आसमान गिरने की चेताउनी देता हुआ अपने दड़बे में दोड रहा था हम इस तरह के बहुत से लोगों को जानते है परन्तु हम सब के वितर भी एक एसा ही छोटा मुर्गा होता है और मैंने जैसे पहले ही कहा है संकी व्यक्ति दरसल छोटे मुर्गे की तरह नहीं है हम सबी में एक छोटा मुर्गा होता है जो तब उबर कर सामने आता है जब हमारे विचारों पर डर और संका हावी हो जाती है हम सबी के मन में संकाई होती है मैं स्मार्ट नहीं हूँ मैं प्रियापत अच्छा नहीं हूँ अमुक व्यक्ति मुझसे बेतर है हमारी संकाई अक्सर हमें निस्करिये कर देती है हम क्या होगा वाला खेल खेलते है क्या होगा अगर मेरे निवेस के बाद अर्थ वे उस्ता धरासा ही हो जाई या क्या होगा अगर मेरा नियंतरन खो जाई और मैं पैसा वापस ने चुका सुकूं क्या होगा अगर गटनाए मेरी योजना के इसाब से नह हो या हमारे कईये से दोस्त या प्रेजन भी हो सकते हैं जो हमें अपनी कमजोरियों को याद दिला दे चाहे हमने उनकी सला मांगी या ना मांगी हो वे अक्सर कहते हैं तुम्हें इसा क्यों लगता है कि तुम यह कर सकते हो या अगर यह इतना ही बड़िया होता तो हर कोई इसा क्यों नहीं कर रहा है या यह कभी सफल हो ही नहीं सकता तुम्हें पता ही नहीं है कि तुम किस बारे में बात कर रहे हो शंका के ये तीर कई बार इतने तीखे होते हैं कि हम काम करना चालू ही नहीं कर पाते हमारे दिल में डर बैड़ जाता है कई बार हम सो भी नहीं पाते हम आगे बढ़ने में ऐसबल होते हैं तो हम सुरक्षित चीजों के साथ ही बने रहते हैं और आवसर अमारे पास से होकर गुजर जाता है हम जिन्दगी को अपने पास से गुजरते हुए देखते रहते हैं और हम अपने सरीर में जकडन के कारण बिना हिले डूले बैठे रहते हैं हमने इसे अपने जिन्दगीओं में कभी न कभी इस तरह से महसूस किया होगा और भी इसे सुनते हैं। शोर या तो हमारे दिमाग में सुनाई देता है या फिर या बाहर से आता है। प्राइद दोस्तों से, परिवारों से, सहे कर्मियों से और मेडिया से। लिंच 1950 के दसक के दोरान का एक अनुबह पताते हैं। जब पर्माणयू युद का खत्रा समाचार कि लोगों ने फालाउट शेल्टर बना लिये थे, और अनाज पानी कठा करना चालू कर दिया था। अगर उन्होंने फालाउट शेल्टर बनाने के बज़ाए इस पैसे को समझदारी पूरों क बाजार میں निवेस कर दिया होता, तो शायद आज भी आर्थी ग्रूप से आज जब कुछ साल पहले लास एंजलेस में दंगे बढ़के तो सारे देश में बंदूकों की बिक्री बढ़ गई वासिंगेटन राजे में एक वेक्ती हैंबर्ग के मास के कारण मर जाता है और एरिजोना हेल्थ डिपार्टमेंट सभी रेस्तराओं को आदेश देता है कि बीव को अच्छी तरह से पकाया जाई एक दवाई की कमपनी राश्ट्रिय टीवी विग्यापन में लोगों को सर्दी होते हुए दिखाती है विग्यापन फरवरी में दिखाया जाता है सर्दी से ग्रस्त होने बालों की संक्या बढ़ जाती है और उस दवा की बिक्री भी ज़्यादातर लोग गरीब होते हैं क्योंकि जब निवेस की बात आती है तो संसार में एसे छोटे मुर्गों की संक्या बहुत है जो यह चिलाते हुए गूम रही है आसमान गिर रहा है और छोटे मुर्गे इसलिए प्रवावी होते हैं क्योंकि हम सभी के अंदर एक छोटा मुर्गा होता है विनास की अफवाँ और बुरे समय की कलपना से आपके मन में शंका और डर पैदा नहीं हो इसमें बहुत ज़्यादा बादुरी की जरूरत होती है 1902 में में मेरा रिचर्ड नाम का दोस्त मुझ से मिलने फिनिक्स आया वह स्टोक और रियल इस्टेट में हमारे द्वारा की ये काम से बहुत परवावित था फिनिक्स में रियल इस्टेट की कीमतों में मंदी चल रही थी हमने उसके साथ दो दिन गुजारे और उसे बताया कि कैस पलो और पूंजी बढ़ाने के बहुत बढ़ी अमोके है दो बेडरूम के लिए उस गर की कीमत केवल 42,000 डालर थी इसी तरह के यूनिट उस समय पैंसट अजार में बिक रहे थे उसे यह बहुत फाइदे का सोदा लगा रोमान्ची तो होकर उसने इसे खरीद लिया और बोस्टन लोट गया दो सब्ताबाद एजेंट ने हमें फोन किया कि हमारा दोस्ट पीछे हड़ गया है मैंने ततकाल उसे फोन करके इसका कारण पता किया उसने इतना ही कहा उसने इस विशेपर अपने पडोसी से चर्चा की थी और उसके पडोसी ने उससे कहा था कि यह एक बुरा सोदा था क्योंकि वह ज़्यादा महेंगे में खरीद रहा था मैंने रिचर्ड से पूछा कि क्या उसका पडोसी निवेशक है रिचर्ड ने कहा नहीं फिर मैंने उससे पूछा कि उसने उसकी सला क्यों मनी तो रिचर्ड सुरक्षात मक हो गया और उसने बस यही कहा कि वह बड़ी अचांज परताल करता रहता है फिनिक्स में रियल इस्टेट बाजार के दिन पल्टे और 1994 में उस छोटे से यूनिट के एक अजार डालर परतिमा किराया मिल रहा था जाड़े के पीक सीजन में डाही हजार डालर परतिमाहा 1995 में यूनिट की कीमत बढ़कर 95 हजार डालर हो गई थी रिचर्ड को इतना ही करना था कि वह शुरुआत में पांस हजार डालर चुका दे और चुहादोड से बाहर निकलने की परक्रिया शुरू हो जाती आज तक वह कुछ नहीं कर पाया और फिनिक्स के सोदे जैसे मौके अब भी मुझूद है बस आपको उन्हें कुछ ज़्यादा गोर से देखना पड़ेगा रिचर्ड के पीछे हटने से मुझे ताजूब नहीं हुआ था इसे खरिदार का पस्तावा कहा जाता है और यह हम सब को परवावित करता है यही संकाई हमें ले डूपती है छोटा मुर्गा जीच जाता है और हम आजादी का मौका गवा देते हैं दूसरे उदार्ण में मैं सीडी के बजाए टेक्स लिये इन सर्टिफिकेशन में अपनी संपती का कुछ हिसा रखता हूँ मैं अपने पैसे पर 16 फिजदी प्रतीक वर्ष कमाता हूँ जो बैंकों दुआरा दिये जाने वाले 5 फिजदी से निश्चित रूप से काफी जादा है ये परमान पतर रियल एस्टेट द्वारा सुरक्षित होते है और राज्य के कानून द्वारा सुरक्षित होते है जो निश्चित रूप से ज्यादातर बैंकों से ज्यादा बेतर होते है जिस आदार पर उन्हें खरीदा जाता है वहें भी काफी सुरक्षित फार्मूला है उनमें सिर्फ एक दिक्कत यह होती है कि उन्हें बुनाया नहीं जा सकता तो मैं उन्हें दो से साथ साल की सीड़ी मान लेता हूँ हर बार जब भी मैं किसी को बताता हूँ खास कर उसे जिसके पास पैसा सीड़ी में रखा हुआ है कि मैं अपने पैसे को इस तरह रखता हूँ तो वे मुझे बताते हैं कि यह खतरनाक है वे मुझे बताते हैं कि मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था मैं उनसे पूछता हूँ कि उन्हें यह ग्यान कहां से मिला तो वे कहते हैं कि उनके दोस्त या निवेस की पत्रिका से उन्होंने ऐसा कभी नहीं किया और वे दूसरी वेक्ति को जो ऐसा कर रहे हैं यह बता रहे हैं कि उसे ऐसा क्यों नहीं करना चाहिए मैं जिस सबसे कम आमदनी की उमीद करता हूँ वह सोला फिजदी होती है परन्तु जिन लोगों के मन में शंका होती है वे केवल पांच फिजदी से ही संतूस्ट हो जाते है शंका बहुत महिंगी साबित होती है मेरा मानना है कि यही संदे और संकीपन ज्यादातर लोगों को गरीब बनाई रखता है और उनसे सुरक्षित खेल खिलवाता है असली दुनिया इंतजार कर रही है कि आप अमीर बने केवल आपके संदे ही आपको गरीब बनाई हुए है जैसा मैंने कहा चुहा दोड से बाहर निकलना तकनिकी रूप से आसान है इसमें ज्यादा शिक्षा की जुरूरत नहीं होती परंतो इन सोदों के कारण ज्यादातर लोग इससे बाहर नहीं निकल पाते संकालू लोग कभी नहीं जीत पाते अमीर डैडी का कहना था संका और डर के कारण व्यक्ति संदेवादी बन जाता है संकालू व्यक्ति आलोचना करते हैं जबकि जीतने वाले लोग विसलेशन करते हैं यह उनकी एक और पसंदिदा कावथी अमीर डैडी ने यह इसपस्ट किया कि आलोचना से दिमाग बंद जाता है जबकि विसलेशन से आंके खुल जाती है विसलेशन से जीतने वाले यह देख सकते हैं कि आलोचना अंदे हैं और वे उन मोकों को भी देख सकते हैं जो और किसी को नहीं दिख रहे हैं और दूसरे लोग जिन मोकों को नहीं देख पते हैं उन्हें देखने की किशमता किसी भी तरह की सफलता की कुझी है। जो लोग पैसे की आजादी ढूंड रही हैं, उनके लिए रियल इस्टेट निवेस का एक दमदार तरीका है। यह निवेस का एक अद्वूत तरीका है। परंतु जब भी मैं रियल इस्टेट का जिक्र करता हूँ, तो मुझे यह सुनने को मिलता है, मैं टाइलेट नहीं सुदारना चाता। इसी को पीटर लिंच शोर कहते हैं। इसी को मेरे अमीर डैडी संकालो लोगों के बहाने कहते हैं। एसे लोग जो केवल आलोचना करते हैं, विशलेशन नहीं करते। एसे लोग जिनके दिमाग पर उनकी शंकाओं और डरों का परदा पड़ाव रहता है, वे अपनी आँखें नहीं खोलते। तो जब कोई कहता है, मैं टाइलेट नहीं सुधारना चाता, तो मैं जवाब देता हूँ। आपको ऐसा क्यों लगता है कि मैं यह करना चाता हूँ। वे यह कह रही हैं कि जो उन्हें चाहिए, टाइलेट उससे ज़्यादा मैत्वपूर्ण है। मैं चुहा दोड से बाहर निकलने के आजादी के बारे में बात करता हूँ। और उनका पूरा ध्यान टाइलेट पर लगा रहता है। इसी तरह के विचार ज़्यादा तर लोगों को करीब बनाई रखते हैं। वे विसलेशन करने के बजाए अलोचना करते हैं। मैं नहीं करना चाता आपकी सबलता की कुणजी को अपने अंदर समाई रहते हैं। अमीर डेडी का कहना था। चुकि मैं भी टाइलेट ठीक करने में ज़्यादा रूची नहीं रखता इसलिए मैं एक प्रोपर्टी मैनेजर की इतलास कर लेता हूँ जो टाइलेट ठीक करने का ध्यान रखता है। गरों या अपार्टमेंट को चलाने के लिए एक बड़ी अप्रोपर्टी मैनेजर को ढूंडने के बाद मेरा कैस्ट फ्लोब बढ़ जाता है। परंतो इससे भी ज़्यादा मैतुपूर्ण यह है कि एक बड़ी अप्रोपर्टी मैनेजर मुझे और ज़्यादा रियल इस्टेट खरीदने का मोका देता है क्योंकि मुझे टाइलेट का ध्यान नहीं रखना पड़ता एक बड़ी अप्रोपर्टी मैनेजर रियल इस्टेट को बाद में पता चलता है, जिसके कारण बे और भी ज़्यादा मुल्यवान हो जाते हैं। मैं नहीं करना चाता को सफलता की कुणजी कहने के पीछे अमीर डेडी का यही मतलब था। चूंकि मैं भी टाइलेट ठीक नहीं करना चाता, इसलिए मैंने यह विचार किया कि किस तरह ज़्यादा रियल इस्टेट खरी दी जाई। और चुहा दोड़ से बाहर निकलने की प्रकिरियत तेज की जाई। जो लोग यह कहना चारी रखते हैं, मैं टोइलेट नहीं सुधारना चाता, वे अक्सर इससक्त निवेस मादेम से खुद को बंचित रखते हैं, उनके लिए टोइलेट उनकी आजादी से जड़ा मैतुपूर्ण होता है। Stock Market में, मैं अक्सर लोगों को यह कहते हुए सुनता हूँ, मैं अपने पैसे नहीं गवाना चाता। उन्हें ऐसा क्यों लगता है कि मैं या कोई व्यक्ती पैसे गवाना पसंद करते हैं, वे सिर्फ इसलिए पैसा नहीं बना पाते हैं क्योंकि वे पैसा गवाने के लिए तय दोस्त के साथ नजदे की गैस स्टेशन के पास से गुजर रहा था। उसने देखा और अनुमान लगाया कि टेल की किमते बढ़ जाएंगी। मेरा दोस्त बहुत चिंता करता रहता है या छोटा मुरगा है उसके इसाब से आसमान हमेशा गिरने वाला होता है और अक्सर आसमान उसी के सिर पर गिरता है जब हम घर पहुंचे तो उसने मुझे वे तमाम आंगडे बताए जो अगले कुछ सालों में तेल की किमते क्यों वास्तिक मुल्य से कमांका गया हो मुझे ऐसी आईल कंपनी मिल गई जो तेल के कुछ बंडारों को खोजने वाली थी मेरा ब्रोकर इस नई कंपनी को लेकर खासा रोमान चित हो गया और मैंने 65 सेंट परती शेयर की दर्शे 15,000 शेयर खरीद लिए फरवरी 1997 में मैं उसी दो 1997 में में उस छोटी आईल कंपनी ने तेल खोज लिया था और वह 15,000 शेयर अब बढ़कर 3 डालर परती शेयर हो गए थे और मेरे दोस्त के अनुसार गैस की किमते लगातार बढ़ती रही विशलेशन करने के बजाई ये छोटे मुर्गे अपने दिवाक को बंद कर लेते है अगर ज्यादातर लोग यह समझ लें कि स्टोक मार्केट निवेस में स्टोप किस तरह काम करते हैं तो ज्यादातर लोग हार से बसने के बारे में अपना ध्यान नहीं लगाएंगे और जीतने के लिए निवेस करेंगे स्टोप एक कंप्यूटर निवेस है जो भाव गिरने पर आपके शेर को अपने आप बेश देता है ताकि आपका कम से कम नुक्सान हो और आपको ज्यादा ज्यादा फाइदा मिल सके जो लोग हारने से गबराते हैं उनके लिए यह एक बहुत अच्छा तरीका है तो जब भी मैं लोगों को मैं नहीं चाता पर ध्यान के निरित करते हुए देखता हूँ और वे क्या चाते हैं इस पर ध्यान के निरित करते हुए नहीं देखता हूँ तो मैं समझ लेता हूँ कि उनके दिमाग में शोर की आवाज बहुत तेज होगी चोटा मुर्गा उनके दिमाग पर हावी होगा तभी वे चीक रही है आसमान गिर रहा है और टॉयलाइट तूट रही है इसलिए वे अपनी अंचाई चीजों से बचते हैं परंतु वे इसकी भारी कीमत चुकाते हैं वे जिन्दगी से जो चाते हैं वह शायद उन्हें कभी ने मिल पाई अमीर डेड़ी ने मुझे छोटे मुर्गे को देखने का एक तरीका सुझाया वही करो जो करनल सेंडर्स ने किया था 66 साल की उमर में उनका वेफसाइट चोपट हो गया था और वे अपनी सोशल सेक्योरिटी के चेक पर गुजर बसर कर रहे थे इतना ही नहीं वे फ्राइड चिकन की अपनी रेसिपी के साथ पूरे देश में इसे बेचने की कोशिस कर रहे थे किसी के हां कहने से पहले इस रेसिपी के लिए 109 बार नहीं का गया और वे उस उम्र में करोड़पती बने जिस उम्र में लोग काम छोड़ कर आराम करना चाते हैं। वे एक बाधूर और जिद्धी व्यक्ती थी। अमीर डेडी हारले सेंडर्स के बारे में कहा करते थे। जब भी आप शंका में हों और थोड़े डरे हुए हों तो वही करें जो करनल सेंडर्स ने अपने छोटे मुर्गे के साथ किया। उसे फ्राई कर लें। और सब्ता अंद में भी आफिस में काम को घर ले आता है। एक दिन जब वह घर लोड़ता है तो उसे घर सुना मिलता है। उसकी पतनी अपने बच्चों के साथ घर छोड़कर चली जाती है। उसे पता था कि उसके और उसकी पतनी के बीच में मतबेद हैं। परंतो उस रि नोकरी चली जाती है। मैं बहुदा एसे लोगों से मिलता हूं जो इतने व्यस्त हैं कि उन्हें अपनी संपत्ति की प्रवा करने के भी फिक्र नहीं है। दोनों का कारण एक ही है। वे व्यस्त हैं और वे व्यस्त बने रहना चाते हैं। क्योंकि वे किसी चीज का सामना नहीं करना चाते। उन्हें यह बताने की जुरूरत नहीं है। अंदर से वे खुद जानते हैं। वास्त में अगर आप उन्हें याद दिलाएं तो वे गुस्षा हो जाते हैं और चिड़ जाते हैं। अगर वे नोकरी में या बच्चों के स साथ व्यस्त नहीं है तो वे टीवी देखने, मचली पकरने, गोल्प खेलने या शोपिंग करने में व्यस्त होते हैं। परंतु अंदर से वे जानते हैं कि वे किसी मैत्वपूर्ण चीज का सामना करने से कत्रा रहे हैं। यह आलच्च्य का सबसे आम रूप है। यहां आल लच्या इच्चा को बुरा समझते हैं। मेरी मा कहा करती थी, लालची लोग बुरे लोग होते हैं। परंतु हम में से हर कोई अच्छी चीजें, नई चीजें, रोमान्चक चीजें आसिल करना चाहते हैं। तो उस इच्चा की बावना को काबू में रखने के लिए खरीदना चाहते हो, मेरे डैडी की फेवरिट का वक्ती, तुम ऐसा सोचते हो, जैसे हमारे पास बहुत पैसा है, क्या तुम सोचते हो कि पैसा पेड़ों पर लगता है, हम अमीर नहीं हैं, तुम तो जानते ही हो, मुझ पर शब्दों का तो इतना आसर नहीं पड़ा, परं तुम्हारे लिए है, इसलिए खरीद रहा हूँ, क्योंकि जब मैं छोटा था, तो मेरे माबाबने मुझे खरीद कर नहीं दिया था, मेरा एक पड़ोसी है, जो पूरी तरह दिवा लिया है, परंतु वह अपनी कार को अपने गैरेज में पार्क नहीं कर सकता, गैरेज में बच्चों के खिलों ने भरे पड़े हैं, उन बिगडे वे बच्चों को मुँ मांगी चीज मिल जाती है, उस पड़ोसी के शब्द है, मैं नहीं चाता कि उन्हें किसी चीज की कमी हो, उसने उनके कालेज के लिए या अपने रिटायर्मेंट के लिए कुछ भी अलग से अमीर डेडी इस वाक्या से चिड़ते थे, मैं इसे नहीं खरीच सकता, मेरे असले गर में मुझे यही वाक्या एकसर सुनने को मिल जाता था, इसके बजाए अमीर डेडी चाते थे कि उनके बच्चे यह कहें, मैं इसे किस तरह खरीच सकता हूँ, उनका तरक था कि मैं इसे इसे नहीं खरीच सकता, इस वाक्य से आप अपने दिमाग का दर्वाजा बंद कर लेते हैं, इसे अब और ज्यादा सोचने के जुरूरत नहीं होती, मैं इसे किस तरह खरीच सकता हूँ, वाक्य से आपके दिमाग के दर्वाजे खुल जाते हैं, इससे यह सोचने पर दिमाग मजबूर होता है और जवाब ढूंडता है परंतु सबसे मैतोकुन बात तो यह है कि मैं इसे नहीं खरीच सकता यह वाक्यत जूटा होता है और इंसान की आत्मा यह बात जानती है इंसान की आत्मा बहुत बहुत तक्तवर होती है उनका कहना था यह जानती है कि यह कुछ भी कर सकती है जब एक आलसी दिमाग कहता है कि मैं इसे नहीं खरीच सकता तो आपके भी तरेक युद छिट जाता है आपकी आत्मा गुसा हो जाती है और आपके आलसी दिमाग को अपने जुट पर अड़े रहना पड़ता है आत्मा चीखती है चलो भी हम जिम चल कर कसरत करते हैं और आल सी दिमाग कहता है परंतु मैं ठका हुआ हूँ आज मैंने सच मुछ बहुत काम किया है या इनसान की आत्मा कहती है मैं गरीबी से ठक गई हूँ चलो इस दलदल से निकलते हैं और अमीर बनते हैं इस पर आल सी दिमाग कहता है अम मेरे पास पहले से ही बहुत काम है देखो आज रात कोई मुझे कितना काम करना पड़ेगा मेरा बास कह रहा है कि यह काम सुबह तक पूरा हो जाना चाहिए मैं इसे नहीं खरीच सकता यह वाक्या दुख से बरा है इससे लाचारी की भावना आती है जिससे निरसा और इसके ब दुनिया खुल जाती है इसलिए मेरे अमेर डेड़ी इस बात से ज़्यादा चिंतित नहीं होते थे कि आप क्या खरीदना चाहते हैं परंतु वे यह जानते थे कि मैं इसे किस तरह खरीच सकता हूँ हुआ कैसे एक ज़्यादा मजबूत दिमाग और एक ज़्यादा लक्षे से पूरा किया है वह हमें लक्षे को आसिल करना नहीं सिखा रही थे वे तो हमें लक्षे को आसिल करने की प्रकिरिया का ग्यान दे रही थे मेरी समझ में आज समझा यह है कि करोडों लोग अपने लालच को लेकर अपराद बोट से ग्रस्त हैं यह उनके बच्पन स बुड़ापे तक चलता है वे जिन्दगी में मिलने वाली अच्छी चीजें चाते हैं ज्यादातर लोगों के आउचेतन में यह विचार मौजूद रहता है आपको यह नहीं मिल सकती या आप इसे कभी नहीं खरीद पाएंगे जब मैंने चुहा दोड़ से बाहर निकलने का फैसला किया तो मेरे दिमाग में एक सवाल आया मैं किस तरह इस चुहा दोड़ से बाहर निकल सकता हूं ताकि मुझे दोबारा कामने करना पड़े और मेरे दिमाग में जवाब और सुजाव सामने आ गई सबसे मुश्किल चीज थी मेरे असली माताबिता की चीक कि हम इसे नहीं खरीच सकते या केवल अपने बारे में ही मत सोचें या तुम दूसरों के बारे में क्यों नहीं सोचते और इसी तरह के शब्द जो मेरे लालच को दबाने के लिए मुझे अपराद बोद बरते थे तो आप किस तरह अपने आलच शेक से जिट सकते हैं इसका जवाब है थोड़े से लालच से यह डवलू आई आई एफम रेडियो स्टेशन है जिसका पूरा अर्थ है वाट इस इन इट फोर मिए इसमें मेरे लिए क्या है विक्टी को बैट कर पूचना चाहिए अगर मैं स्वस्थ, सेक्सी और आकर सक हूँ तो इसमें मेरे लिए क्या है या मेरे जिंदगे कैसी होगी अगर मुझे फिर कभी काम नहीं करना पड़े या मैं क्या करूँगा अगर मुझे मन्चाप ऐसा मिल जाए इस थोड़े से लालच के बिना कुछ बेतर आसिल करने की इच्छा के बिना प्रगतिन नहीं हो सकती हमारे दुनिया इसलिए तरक्की करती जा रही है क्योंकि हम सभी एक बेतर जिन्दगी जीना चाते हैं हम कुछ बेतर चाते हैं इसलिए नए आविसकार होते हैं हम स्कूल जाते हैं और मेनत से पढ़ते हैं क्योंकि हम कुछ बेतर चाते हैं इसलिए जब भी आप किसी ऐसी चीज़ से कत्रा रहे है जो आपके इसाब से आपको करना चाहिए तो आपको खुद से केवल यही पूछना चाहिए कि इसमें मेरे लिए क्या है थोड़े लालची बने यह आलस्या का सबसे बड़ीया इलाज है परन्तु बहुत ज़्यादा लालच भी अच्छा नहीं होता क्योंकि हर चीज की अतिब बुरी होती है परन्तु वह याद रखो जो वाल स्ट्रीट फिलम में माइकल डगसल ने कहा था लालच अच्छा होता है अमी डड़ी से अलग तरह से कहते है अपराद बोद लालच से ज़्यादा बुरा होता है क्योंकि अपराद बोद के कारण सरीर में से आत्मा निकल जाती है और मेरे लिए एलिनोर रुजवेल्ट की कावच सबसे अच्छी है वही करो जो तुमें दिल से अच्छा लगता है क्योंकि तुमारी हर बात में आलोसना होगी अगर तुम कोई काम करोगी तुमारी अलोसना होगी और तुम कोई काम नहीं करोगे तुमारी अलोसना तो होगी ही कारण नम्बर च्यार आदतें हमारे जिन्दगी पर हमारे सिक्षा से ज़्यदा असर हमारी आदतों का पड़ता है अर्नॉल्ड स्वार्जनेगर की फिल्म कानन देखने के बाद मेरे एक दोस्त ने कहा मैं चाहता हूँ कि मेरा शरीर स्वार्जनेगर जैसा हूँ ज़्यादातर साथियों ने सेम्ती में सिरहला दिया मैंने तो यह सुना है कि एक समय वह वास्तों में दूबला और कमजोर सा था दूसरे मित्र ने जोड़ा हाँ मैंने भी सुना है एक और दोस्त ने कहा मैंने सुना है कि वह हर रोज जिम जाता है और उसने वहां कसरत करने की आद़ डाल ली हाँ मुझे भी लगता है वह इसा करता होगा समू के शंकलू व्यक्तिने कहा मुझे तो लगता है कि वह इसी तरह पैदा हुआ होगा इसके अलावा हम अरनोल्ड की बातें क्यों कर रहे हैं चलो बीर पीएं यह एक उधारन है कि किस तरह से आदतें व्यवार को नियंतरित करती है मुझे याद है कि मैंने एक बार अपने अमीर डैडी से अमीर लोगों की आदतों के बारे में पूछा था सिधे जवाब देने के बज़ाई वे चाते थे कि इसे मैं अउधारन से सीखूँ अमीर डैडी ने पूछा तुम्हारे डैडी अपने बिलक अप चुकाते हैं मैंने कहा हर महीने के पहली तारिक हो क्या उनके पास कुछ बाकी बचता है उन्होंने पूछा थोड़ा बहुत मैंने कहा यही वे खास कारण है जिसके कारण उन्हें संगर्स करना पड़ता है और अमीर डैडी ने कहा उनकी आदतें बुरी हैं तुम्हारे डैडी सब को पहले पैसे देते हैं परंतु उन्हें अपने बिल का बुगदान तो करना ही होगा नहीं क्या आप यह तो नहीं कहना चाहते कि उन्हें अपने बिल्स का बुगदान नहीं करना चाहिए बिल्कुल नहीं अमीर डैडी ने कहा मैं समय पर अपने बिल चुकाने में पूरी 23 विश्वास करता हूँ मैं केवल खुद को सबसे पहले पैसे देता हूँ सरकार को पैसे देने से पहले परन्तु तब क्या होगा जब आपके पास परियाप्त पैसा नहीं हो मैंने पूछा एस स्थिति में आप क्या करते हैं मैं यही करता हूँ अमीर डैडी नहीं कहा मैं खुद को सबसे पहले पैसे देता हूँ चाहे मेरे पास कम पैसा हो मेरे लिए सरकार से ज़्यादा मैत्वकूर्ण है मेरा संपत्ति वाला कोलम परंतु क्या सरकार के लोग आपके पीछे नहीं पढ़ते मैंने कहा हाँ अगर मैं उन्हें बुगतान नहीं करूं तो अमीर डैडी ने कहा देखो मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि सरकार को पैसा नहीं दिया जाए मैं केवल यह कह रहा हूँ कि खुद को सबसे पहले बुगतान किया जाए चाहे मेरे पास पैसा कम ही हो परंतु आप ऐसा कैसे कर सकते हैं मैंने जवाब दिया सवाल कैसे का नहीं है सवाल क्यों का है अमीर डैडी ने कहा अच्छा आप ऐसा क्यों करते हैं प्रेरणा अमिर डैडी ने कहा अगर मैं उनका बुगतान नहीं करूँ तो कौन ज़्यादा जोर से सिकाइट करेगा मैं या मेरे लेंदार आपकी बजाए आपके लेंदार ज़्यादा जोर से चिलाएंगे मैंने सपस्ट भी खल्ब को चुनते हुए कहा अगर आप खुद को पैसे नहीं देंगे तो आप कुछ भी नहीं कहेंगे तो अब तुम देख सकते हो कि खुद को पैसे देने के बाद मेरे पास टेक्स चुकाने और दूसरे लेंदारों को पैसे देने का इतना ज़्यादा दबाव होता है कि मुझे आमदनी के दूसरे रास्ते खोजने ही पड़ते है पैसे चुकाने का दवाव मेरी प्रेड़ना बन जाता है मैंने अतिरिक्त काम किया है दूसरी कंपनिया शुरू की है स्टोक मार्केट में शेयर खरीदे और बेचे हैं हर तरह के काम सिर्फ इसलिए किये हैं ताकि ये लोग मुझे पर नैचलाई इस दवाव के कारण मैंने ज़्यादा कड़ी मेहनत की है और मैं ज़्यादा सोचने पर मजबूर हुआ हूँ कुल मिलाकर इसने मुझे पैसे के मामले में ज़्यादा स्मार्ट और फूर्तिला बना दिया है अगर मैं खुद को सबसे आखिर में पैसे देता तो मुझे पर कोई दवाव नहीं पड़ता परन्तु मेरे पास कभी पैसा भी नहीं होता तो सरकार या दूसरे लोगों को पैसे चुकाने का दवाव आपकी प्रेड़ना बन जाता है बिल्कुल ठीक अमीर टेड़ी ने कहा देखो सरकारी पैसा वसूलने वाले लोग बहुत डरावने होते हैं वैसे समान्य तोर पर पैसा वसूलने वाले लोग डरावने ही होते हैं ज्यादातर लोग इन से डर जाते हैं वे इन लोगों को पैसा दे देते हैं और खुद को कभी पैसा नहीं देते तुमने उस च्छानमे पाउंड के अकमजोर वेक्ति की कानी तो सुनी ही होगी जिसके चेरे पर लोग बालू उसालते हैं मैंने सिरह लाया मैंने कामिक्स में वेट लिफ्टिंग और बाडी बिल्दिंग के बारे में दिया गया यह विग्यापन देखा है तो ज़्यादातर लोग इन डरावने पैसे वसूलने वालों को अपने चेरे पर बालू उसालने देते हैं मैंने डरावने लेंदारों के डर को खुद को ज़्यादा मजबूत बनाने के लिए इस्तिमाल किया है बाकी लोग ज़्यादा कमजोर हो जाते हैं खुद को यह सोचने के लिए मजबूर करना कि अतिरिक्त धन कहां से आएगा जिम जाने की तरह है और वहाँ बजन उठाने की तरह है मैं अपने दिमाग की मास्पेशियों से जितना काम करता हूँ मैं उतना ही ज़्यादा मजबूत होता जाता हूँ अब मैं इंडरावने लेंदारों से जरा भी नहीं डरता हूँ मुझे अमीर डेड़ी की बाते पसंद आ रही थी तो अगर मैं पहले खुद को पैसे देता हूँ तो मैं आर्थिक और मानसिक द्रिस्टी से ज़्यादा मजबूत हो सकता हूँ अमीर डेड़ी ने सैमती में सी रिलाया और अगर मैं खुद को सबसे आखिर में पैसे देता हूँ या बिल्कुल भी पैसे नहीं देता हूँ तो मैं कमजोर हो जाता हूँ इसलिए बास, मैनेजर, टेक्स वसूलने वाले, बिल चुपाने वाले और मकान मलिक जैसे लोग मुझे जिन्दगी बर इदर उदर ठोकर मारते रहेंगे सिर्फ इसलिए क्योंकि पैसे के बारे में मेरी यादते अच्छी नहीं है अमीर डेड़ी ने सीरे लाया 96 पाउंड के कमजोर विक्ति कीते रहे कारण नमर पांस, जिद जिद या हट दर्मिता एहंकार और अग्यान का पिला चुला रूप है जो मैं जानता हूँ उससे पैसा आता है जो मैं नहीं जानता उसके कारण में पैसा खोता हूँ हर बार जब मैंने जिद की है, मैंने पैसा गवाया है वहे इसलिए क्योंकि जब मैं जिद करता हूँ तो मैं दरसल यह बरोसा करता हूँ कि जो मैं नहीं जानता वह मैतोबूर्ण नहीं है अमीर डेडी मुझे अक्सर पताया करते थे मैंने पाया है कि कई लोग जिद का प्रियोग अपना अग्यान चुपाने के लिए भी करते हैं जब मैं फाइनेंसियल स्टेटमेंट पर लेखा पालो या निवेश कों से चर्चा करता हूँ तो इस अक्सर होता है वे चर्चा में अपनी जिद के एक आधार पर जीतना चाते हैं मैं समझ जाता हूँ कि जिस मुद्दे पर बात हो रही है उसके बारे में उन्हें परियाब्द ग्यान नहीं है वे जुट नहीं बोल रहे होते हैं परंतु वे सच भी नहीं बोल रहे होते हैं धन, फाइनांस और निवेस की दुनिया में ऐसे कई लोग हैं जिनें यह पता ही नहीं होता कि वे किस बारे में बात कर रही हैं। पैसे के उद्ध्योग में ज्यादातर लोग सेकंड हेंड कार के सेल्जमेन की तरह वेवार करते हैं। जब आप जानते हों कि आप किसी विशे सिग्य को ढूंड कर या उस विशे पर कोई अच्छी पूस्तक पढ़कर अपना ज्यान बढ़ाना शुरू कर दें। धन्यवाद। आइए चलते हैं अध्याइन नो की तरफ जो है शुरू करना। आपका दिन शुब हो। रिच डेट, पूर डेट, अध्याइन नो शुरू करना। कास ऐसा होता कि मैं कह सकता कि दोलती कठी करना मेरे लिए आसान रहा है। पर अध्याइन नहीं था। तो इस सवाल के जवाब में मैंने किस तरह शुरू किया। मैं दिन प्रतिजिन के इसाब से अपने विचार प्रगिरिया को बताना चाता हूँ। बड़े सोदों को खोजना सचमुच असान है। मैं आपसे यह वादा कर सकता हूँ। यह मोटर साइकल बेचने की तरह है। थोड़ी से अभ्यास के बाद आपको इसका पता ही नहीं चलता। जब पैसे की बात आती है तो आप अगर संकल्ब कर लें तो थोड़ी देर डगमगाने के बाद आप संबल जाते हैं। जिंदगी में एक वाराने वाले करोड़ों डालर के सोदों को खोजने के लिए हम में फाइनेंसियल परतिवा होना जरूरी है। मुझे वरोसा है कि हम सभी के बीतर एक financial genius होता है अगर यह है है कि हमारी financial genius सोया होता है और उसे जगाने के ज़रूरत होती है यह सोया रहता है क्यूंकि हमारी sanskriti ने हमारे बीतरी essence का डाल रखे है कि पैसे कामो वो सभी बुराईयों की जड़ह है इस संसक्रती ने हमें प्रोफेशन सीखने के लिए तो प्रोचसाइट किया है ताकि हम पैसे के लिए काम कर सकें परंतु हमें यह नहीं सिखाया कि पैसे से किस तरह अपने लिए काम करवाया जाई इसने हमें अपनी financial ऐस बलता के बारे में चिंता नहीं करना सिखाया है जब हमारे काम के दिन खत्म होंगे तो सरकार या हमारी कंपनी हमारी जिम्मेदारी संभाल लेगी परन्तु इसके लिए हमारे बच्चों को पैसा चुका ना होगा जो उसी स्कूल सिस्टम से सिख्षित होते हैं संदेश यह है कि कड़ी मेनत करो पैसा कमाओ और इसे खर्च कर दो और अगर हमारे पास पैसा कम हो तो हम हमेशा कर्च तो लई सकते हैं दुर्भगय से पास्चात्य समाज के 90% से ज़्यदा लोग इस से दांत का पालन करते हैं और इसा केवल इसलिए होता है क्योंकि नोकरी ढूनना और पैसे के लिए काम करना ज़्यदा आसान होता है अगर आप इस बीड में से एक नहीं है तो मैं आपके financial genius को जगाने के लिए नीचे लिए दस कदम दे सकता हूँ मैं आपको केवल वही कदम बता रहा हूँ जिस पर मैं चला हूँ अगर आप इस में से कुछ पर चलना चाते हैं तो बहुत अच्छा अगर आप इन पर नहीं चलना चाते तो आप खुद के कदम बना लें आपका financial genius इतना smart होता है कि आप अपनी खुद की सुची बना सकते हैं जब मैं पेरू में था तो 45 वर्स के सोने की खुदाई करने वाले से मैंने पूछा कि उसे इतना बरुसा क्यों है कि उसे सोने की ख़दान मिल जाएगी उसने जवाब दिया सोना तो हर जगए है ज़्यादातर लोगों की आँखें से देख नहीं जवाती और मैं कहुँगा कि यह सच है रियल स्टेट में मैं बाहर जा सकता हूँ और चार या पांच संबाउना बरे सोदिक कर सकता हूँ जबकि ओसत व्यक्ति बाहर जाकर खाली हाथ लोट सकता है जबकि हम दोनों एक ही इलाके में जाते हैं इसका कारण यह है कि उन्होंने अपने फाइनेंसियल जीनियस को विक्सित करने के लिए समय नहीं दिया है मैं आपको नीचे दस कदम बता रहा हूँ जो ईस वर द्वारा दीगी ताक्तों को विक्सित करने की पर किरिया है ये एसी ताक्ते हैं जिनका नियंतरन केवल आप कर सकते हैं नमबर एक मुझे हकीकत से ज्यादा बड़ा कारण चाहिए आत्मा की शक्ति अगर आप ज्यादातर लोगों से पूछेंगे कि क्या वे अमीर या हर्थी ग्रूप से सुतंतर होना चाहेंगे तो वे हां कहेंगे परन्तु फिर हकीकत हावी हो जाती है यह सड़क बहुत लंबी नजर आती है और इस पर बहुत सी टेकरियां भी दिखती है जिनें पार करना होगा इसकी तुलना में यह ज़्यादा आसान लगता है कि आप पैसे के लिए काम करें और बचे हुए पैसे अपने ब्रोकर को दे दें मैं एक बार एक युवा मैला से मिला जिसने अमेरिका की ओलमपिक टीम में तैरने के सपने देखी थे हकीकत यह थी कि उसे हर रोज सुबह चार बज़े उठना पड़ता था ताकि स्कूल जाने से पहले वह तीन गंटे तक तैर सके शेनिवार की रात को वह अपने दोस्तों के साथ पार्टी में भी नहीं जाती थी उसे हर एक की तरह पढ़ाही करके अपने परिक्षा परिणाम पर भी ध्यान देना होता था जब मैंने उससे पूछा कि उसकी अती मानुई मैटवकांक्षा और बलिदान के पीछे क्या कारण है तो उसने यही कहा मैं इसे अपने लिए करती हूँ और उन लोगों के लिए जिन से मैं प्रेम करती हूँ प्रेम ही मुझे सभी बादाओं और बलीदानों के लिए तैयार करता है हम क्या चाहते हैं और हम क्यों नहीं चाहते इनका तालमेल भी एक कारण या लक्षय हो सकता है जब लोग मुझे से पूछते हैं कि अमीर होने की इच्छा के पीछे मेरा कारण क्या था तो यह गहरी बावनात्मक इच्छाओं और अनिच्छाओं का संयोग है मैं कुछ की सुची बताऊंगा पहले तो अपनी अनिच्छाओं की क्योंकि उनी के करण इच्छाओं पैदा होती है मैं सारी जिन्दगी नोकरी नहीं करना चाहता था मैं वहें नहीं चाहता था जो मेरे माता पिता चाहते थे यानि नोकरी की सुर्गशाओ और उपनगर में एक घर मैं एक करमचारी नहीं बने रहना चाहता था मुझे इस बात से बहुत नफरत होती थी कि मेरे डैड़ी अपने करियर में इतने वेस्त रहते थे मुझे इस बात से भी नफरत होती थी, अपनी मोथ के बाद, वे अपनी मैनत की कमाई को अपने वारिसों के लिए नहीं छोड़ पाई, अमीर लोग ऐसा नहीं करते, वे कड़ी मैनत करते हैं, और अपने बच्चों के लिए धेर सारा पैसा छोड़ जाते हैं, अब मैं और अपनी जिंदगी पर नियंतरन करना चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि पैसा मेरे लिए काम करेगी, ये मेरे गहरे भावनात्मक कारण है, आपके पास क्या कारण है, अगर वे परियाप ताकतवर नहीं है, तो रास्ते में आगे आने वाली हकीकत आपके कारणों पर हा हुआ और आगे बढ़ चला, मैं चालिस साल की उमर तक आजाद होना चाहता था, परन्तो इसमें मुझे साथ साल ज्यादा लग गए, और मैं आखिर कर संतालिस साल की उमर में आजाद हो सका, और बीच में मुझे कई सीखने वाले अनुबह मिले, जैसा मैंने कहा है, काश मै कह सकता कि यह असान था, यह बिलकुल असान नहीं था, परन्तो यह कठिन भी नहीं था, परन्तो बिना दमदार कारण या लक्षे के जिंदगी में हर चीज़ कठिन होती है, अगर आपके पास कोई दमदार कारण नहीं है, तो आगे पढ़ने में कोई समझदारी नहीं है, कि लोग एक आजाद देश में रहना चाहते हैं, हमें चुनने का अधिकार चाहिए आर्थिक रूप से जब हमारे हाथ में एक भी डालर आता है तो यह हमारे हाथ में होता है कि हम भवीशे में अमीर, गरीब या मद्यमरगिया बनने का विकल्ब चुने हमारे खर्च करने के आदतें बताती है कि हम कौन है गरीब लोगों की खर्च करने के आदतें गरीब भी की होती है बच्पन में मुझे यह फाइदा मिला कि मुझे लगातार मोनोपली खेलना बहुत पसंद था किसी ने मुझे यह नहीं बताया था कि मोनोपली केवल बच्चों के लिए है इसलिए बड़े होने के बाद भी मैं इसे खेलता रहा मेरे पास एक अमीर डेडी भी थे जो मुझे संपत्ति और दाइतों में फर्क को समझाते रहे तो बहुत समय पहले अपने बच्वन में ही मैंने अमीर बनने का विकल्ब चुना और मैं जानता था कि मुझे केवल इतना ही करना था असलिए संपत्तियों को इकठा करना था मेरे सबसे अच्छे दोस्त माइक को संपत्ति वाला कॉलम विरासत में मिला था परंत उसे इसे बनाई रखना सीखना था कई अमीर परिवार अपनी संपतियों को अगली पीड़ी में सिर्फ इसलिए खो देते हैं क्योंकि उन संपतियों की देख रेक करने के लिए किसी को पर्शिक्षन नहीं दिया जाता ज्यदातर लोग अमीर नहीं बनने का विकल्ब चुनते हैं 90 फिजदी लोगों के लिए अमीर बनना बहुत जंजट का काम है तो वे इस तरह की काहोतें इजाद कर लेते हैं पैसे में मेरी कोई रूची नहीं है या मैं कभी अमीर नहीं बनूँगा या मुझे चिंता करने की जुरूर्ट नहीं है अभी तो मैं जवान हूँ या मेरे पती या मेरी पतनी फाइनिंसियल पैलोगों संभालते हैं या संभालती है इन वक्तवियों के साथ समश्या ये है कि ये बोलने वाले से दो चीज़ें लूट लेते हैं एक तो है समय जो आपकी सर्वादी कीमती संपती है और दूसरी सिक्षा सिर्फ इसलिए क्योंकि आपके पास पैसा नहीं है आप यह वाहना नहीं बना सकते कि आप इस कारण नहीं सीख पाई परन्तु यहे है विकल्प हम हर रोग चुनते हैं यहे विकल्ब कि हम अपने समय, अपने पैसे और अपने सिक्षा के साथ हर दिन क्या करते हैं। यही विकल्ब चुनने की ताकत है। हम सभी के पास विकल्ब होते हैं। मैं अमीर बनने का विकल्ब चुनता हूँ। और मैं यहे विकल्ब हर रोज चुनता हूँ। पहले करें वास्ताव में आपके पास जो इकलोती असली संपती है वह है आपका दिमाग जो आपका सबसे सक्तिशाली अंतर है जैसा मैंने विकल्प की ताकत के बारे में कहा है कि हम अपने दिमाग में क्या रखते हैं आप सारा दिन M.T.V. देख सकते हैं या गॉल्फ मैगजिन परंतो इससे पहले निवेस के बारे में ग्यान आसिल करने के लिए जडरा भी पैसा खर्च नहीं करते हैं मेरी एक मित्र है जो एक अंवीर मुईला है अभी हाली में उसके गर पर चोरी हो गई चोर उसके घर से टी-वी और वीची आर ले गई और उसकी किताबें जैसी किताइसी छोड़ गई और हम सभी के पास इसी तरह के विकल्प मौजूद होते हैं एक बार फिर दो रादू नबबे फिजदी लोग टीवी सेट खरीगते हैं और केवल दस फिजदी लोग बिजनेस पर पुस्त के या निवेस पर टेप खरीगते हैं और मैं क्या करता हूँ? मैं सेमिनार में जाता हूँ, मैं ऐसे सेमिनारों को पसंद करता हूँ जो कम से कम दो दिन लंबे हों क्योंकि मैं वीशे में पूरी तरह डूब जाना चाहता हूँ 1973 में मैं टीवी देख रहा था और एक वेक्ती मेरे घर आया वहें तीन दिन से सेमिनार का विग्यापन कर रहा था कि किस तरह पैसे नए होते हुए भी रियल इस्टेट खरीदी जा सकती है मैंने 385 डालर खर्च किये और उस सेमिनार के सिक्षा मेरे इतने काम आई कि मैंने उसे कम से कम 20 लाख डालर कम आया होंगी परंतो इस से भी ज़्यादा मैं तो कुण यह है कि इस से मुझे नया जिवन मिला मुझे जिन्दगी वर काम नहीं करना पड़ेगा और इसका कारण होगा वह एक सेमिनार मैं हर साल कम से कम दो असे सेमिनारों में जाता हूँ मैं ओडियो टेप का भी प्रेमी हूँ कारण मैं उन्हें ततकाल पीछी कर सकता हूँ मैं पीटर Alguns के टेप को सुन रहा था और उन्होंने ऐसा कुछ कहा जिससे मैं पूरी तरह ऐसा मत था हटी और अलोजनात पक्म होने के कारण मैंने रिवाइंड बटन दबा दिया और उस पांस मिनिट के टुकड़े को कम से कम बीस बार सुना शायर इस से भी ज़दा बार परंतो अचानक मेरे दिमाग को खुला रखने से मैं समझ गया कि उन्होंनों ये वह बात क्यों कही थी यह जादू की तरह था मुझे इसा लगा कि मैंने हमारे समय के सबसे बड़े निवेसक के दिमाग की एक खिर्की कोल ली थी उसके ग्यान और अन्वों के विराट संसादनों में मुझे बहुत ज़्यादा गहराई और अंतरद्रस्टी मिली इसका परिणाम यह हुआ कि मैं अब भी अपने पुराने तरीके से सोच सकता हूँ और मेरे पास उसी समझ्चा या स्तिति को देखने का पीटर का तरीका भी मुझूद होता है मेरे पास एक विचार होने के बज़ाए दो विचार होते हैं किसी भी समझ्चा या परवर्ती के विसलेशन का एक और तरीका जिसे जानना बहु मुल्य है आज मैं एक्सर कहता हूँ पीटर लिंच इसे किस तरह करेगा या डोनाल्ड ट्रम्प या वारेन बफे या जार्थ सोरोस मेरे पास उनकी व्रहद मानसिक ताकत तक पहुंचने का रास्ता यही है कि मैं उनकी कही हुई बातों को सुनू या उनकी लिखी हुई बातों को पढ़ू जिद्धी या आलोचनात्मक लोग प्राइक कम आत्म सम्मान करने वाले होते हैं जो खत्रे उठाने से डरते हैं अगर आप कुछ नया सीखते हैं तो अपने सीखे वे ग्यान को पूरी तरह से समझने के लिए आपको कुछ गलतियां भी करने पड़ती है अगर आपने यहां तक पढ़ लिया है तो एक बात तो तैह है कि आप जिद्धी नहीं है जिद्धी लोग बुस्त के कम ही पढ़ते हैं या टेप कम ही खरीदते हैं उन्हें इसकी क्या ज़रूरत है वे ब्रमान के केंदर बिंदू है एसे बहुत से बुद्धिमान व्यक्ति होते हैं जिनके सामने कोई नया विचार आने पर वे वाद भी वाद करने लगते हैं अगर वह नया विचार उनके सोचने के तरीके से अलग होता है इस परकरण में उनकी तथा कतित बुद्धी उनकी हट दर्मिता के साथ मिलकर अग्यान बन जाती है हम सभी ऐसे लोगों को जानते हैं जो उच्छिक्षित हैं या जो मानते हैं कि वे बहुत स्मार्ट हैं परन्तों की बैलेंस सीट एक अलगी तस्विर दिखाती है जो व्यक्ति वास्तों में बुद्धी मान होता है वह नए विचारों का स्वागत करता है क्योंकि नए विचार पहले के विचारों के साथ मिलकर अद्बुत संयोग कर सकते हैं बोलने से ज़दा आप सुनना में तो कुर्ण है अगर यह सहीं नहीं होता तो भगवान ने हमें दो कान और एक मूँ नहीं दिये होते बहुत से लोग अपने मूँ से सोचते हैं और सुनते समय नए विचारों तो था संभावनाओं को समझने की कोशिस ही नहीं करते सवाल पूसने के बजाए वे बहस करने लगते है मैं अपनी दोलत के बारे में दिर्क कालिंदरिस्टी रखता हूँ मैं फटा फट अमीर बनने की मानशिक्ता में बरोसा नहीं करता जो जज़ातर लाटरी खेलने वालों या कैसे नों के जुआरियों के पास पाई जाती है मैं शेयर खरीच सकता हूँ शेयर बेच सकता हूँ परन्तु मैं सिक्षा के मामले में दूर कमी विचार रखता हूँ अगर आप एक हावाई जाज उड़ाना चाते हैं तो मैं आपको पहले से सीखने की सला देना चाहूँगा मैं एसे लोगों को देखकर हमेसा स्तब्द रह जाता हूँ जो स्टॉक या रियल एस्टेट खरीते हैं परन्तु अपनी सबसे बड़ी दौलत में बिलकुल निवेस नहीं करते हैं जो उनका दिमाग है केवल एक या दो गर खरीद लेने से आपर रियल एस्टेट के ख्षेतर में विशे सग्या नहीं बन जाते हैं साथ रहने की ताकत सबसे पहले तो मैं यह बता दूँ कि मैं अपने दोस्तों को उनकी अमीरी के इसाफ से नहीं चुनता मेरे ऐसे भी दोस्त हैं जिनोंने गरीबी में जीने की कसम खाईए और ऐसे दोस्त भी हैं जो हर साल करोणों कमाते हैं मुद्दे की बात यह है कि मैं उन सभी से सीखता हूँ और मैं पूरा मन लगा कर उन से सीखने की कोशिस करता हूँ मैं यह मानता हूँ कि मैंने अमीर लोगों की तलास की है परंतो मेरी नजर उनकी दोलत पर नहीं बलकि उनके ग्यान पर थी कई मामलों में ऐसे अमीर लोग मेरे अच्छे दोस्त बन गए जब कि कई बारे ऐसा नहीं हुआ परंतु मैं आपको एक अंतर बताना चाहता हूँ मैंने यह पाया है कि मेरे पैसे वाले दोस्त पैसे के बारे में बात करते है परंतु मेरा यह मतलब नहीं है कि उन्हें पैसे का गमण है वे इस विशे में रुची रखते हैं इसलिए मैं उनसे सीखता हूँ और वे मुझसे मेरे वे दोस्त दो आर्थिक दलदल में पसे हुए हैं वे पैसे, वे वसाई या निवेस के बारे में बात करना पसंद नहीं करते उनकी नजर में यहा करना मुर्क तापून या बेमानी होता है इसलिए मैं अबने गरीब दोस्तों से यह सीखता हूँ कि मुझे क्या नहीं करना चाहिए मेरे कई दोस्त हैं जिन्होंने अपनी चोटी सी जिन्दगी में अर्पों डालर कमाई है उन में से तीन ने एक ही अनुबो बताया उनके गरीब दोस्त उनसे यह पूसने कभी नहीं आई कि उन्होंने ऐसा किस तरह किया है परंतु वे उनसे दो में से एक चीज या दोनों ही चीजों के बारे में मदद मांगने आई पहला कर्ज और दूसरा नोकरी चेतावनी गरीब या डरेवे लोगों की मत सुनिये मेरे कई गरीब दोस्त हैं जिनसे मैं प्रेम भी करता हूँ परंतु वे जिन्दगी में डरे हुए मुरूए है जब पैसे की बात आती है खास कर निवेस की तो उनकी नजरों में आसमान हमेशा गिरने वाला होता है वे आपको हमेशा यह बता सकते हैं कि कोई चीज क्यों कामियाब नहीं होगी समझ्चा यह है कि लोग उनकी बात सुनते है और जो लोग इन रसावादी विचारों को आँख मूंद कर मान लेते हैं वे भी छोटे मुर्गे बन जाते हैं जैसे एक पुरानी कहावता है एक जैसे विचार वाले लोगों में सहमती होती है अगर आप CNBC देखते हैं जो निवेस की सुचना देने वाली सोने की ख़दान है तो आपके पास अक्सर तथा कतित विचे सग्यों का एक पैनल होता है एक विचे सग्यों यह कहेगा कि बाजार दरा सही होने वाला है और दूसरा यह कहेगा कि बाजार में उठाओ आने वाला है अगर आप स्मार्ट हैं तो आप दोनों की बात सुनेगी आपके दिमाग को खुला रखिए क्योंकि दोनों के पास अपने अपने तरक हैं दुर्भग्या से ज़्यादा तर गरीब लोग चोटे मुर्गे की बात सुनते हैं मेरे बहुत से करीबी मित्र हैं सोदे या निवेश से रोकने के लिए अपने तरक देते हैं कुछ सालों पहले मेरे दोस्त ने मुझे बताया कि वह इसलिए रोमान चित था क्योंकि उसे अपनी जमापुंजी पर 6 फिजदी ब्याज वाला बोन मिल लिया था मैंने उसे बताया कि मैं सरकार से 16 फिजदी ब्याज कमा रहा हूँ अगले ही दिन उसने मुझे एक लेख बेज दिया जिसमें यह लिखा था कि मेरा निवेस क्यों खतरनाक था मैं सालों से 16 फिजदी ब्याज कमा रहा हूँ और वह अब भी 26 फिजदी ब्याज ही ले रहा है मैं तो यह कहूंगा कि दोलत बनाने में सबसे कटिन चीज यह है कि आप अपने प्रतिमांदार रहें और भीड के साथ चलने की इच्छा ने रखें बाजार में आम तोर पर भीड सबसे बाद में आती है और इसलिए हलाल हो जाती है अगर मुख्य प्रस पर किसी बड़े सोदे की खबर चपी है तो ज्यादा तर मामलों में बहुत देर हो चुकी है किसी नए सोदे की तलास करिये जैसा हम तैरने वालों से कहा करते हैं हमेज़ा एक और लहर आती है जो लोग जल्दबाजी करते हैं और किसी लहर पर देर से पहुंचते हैं वे एकसर धराशाई हो जाते हैं स्मार्ट निवेसक बाजार की टाइमिंग को ध्यान में नहीं रखते हैं अगर एक लहर चली गई है तो वे अगली लहर की खोज करते हैं और खुद को पोजिशन में कर लेते हैं जदातर लोगों के लिए यह मुश्किल इसलिए होता है क्योंकि जो लोगपरिया नहीं है वह खरीदना उनके लिए डरावना होता है डरपोग निवेसक उस बेढ के जुन्ड की तरह होते हैं जो बेढ के साथ ही चलते हैं या उनकी लालच उन्हें उस समय अंदर लाता है जब समझदार निवेसक मुनाफ़ा कमा कर बाहर जा चुके हैं समझदार निवेसक उस समय शेयर खरीदते हैं जब यह लोग प्रिया नहीं होता वे जानते हैं कि वे खरीदते समय मुनाफ़ा कमाते हैं बेशते समय नहीं वे धीरत से इंतजार करते हैं जैसा मैंने कहा वे मार्केट की टाइमिंग को ध्यान में नहीं रखते हैं किसी तैरने वाले की तरह वे भी अगली बड़ी लेहर के लिए खुद को पोजिशन कर लेते हैं यह इंसाइडर ट्रेडिंग या अंदरुनी सोदेवाजी है इंसाइडर ट्रेडिंग कानुनी और गएर कानुनी दोनों तरह की होती है परन्तों किसी भी तरह से देखें यह इंसाइडर ट्रेडिंग ही है फरक सिर्व इतना होता है यह आप अंदर से कितनी दूरी पर है अंदरूनी जानकरी रखने वाले हमीर दोस्तों को बनाई रखने का एक कारण यह भी होता है क्योंकि पैसा यहीं बनाया जाता है यह सूचना के अधार पर बनाया जाता है आप अगले उच्छाल के बारे में जान लेते हैं प्रवेश कर लेते हैं और अगले गिराव के पहले बाहर निकल जाते हैं मैं यह नहीं कहता कि इसे गैर कानूनी तरीके से करें परंतु मैं यह जरूर कहता हूँ कि आपको जानकर एक जितनी जल्दी मिलेगी आप उतने ही कम खत्रे में उतना ही ज्यदा लाब कमाँ पाएंगे दोस्त इसलिए होते हैं और यही financial बुद्धी है नमबर चार किसी फार्मूले के विशे सग्या बन जाईए और फिर एक और नया फार्मूला सीख लेजिए जल्दी सीखने की ताकत ब्रेड बनाने के लिए हर बेकर का एक फार्मूला होता है चाहिवे उसके दिमाग में ही क्यों नहो यही पैसा बनाने के बारे में भी सही है इसलिए धन को अक्सर डो भी कहा जाता है हम मेंसे ज़्यादातर लोगों ने यह कावत सुनी है आप वहे हैं जो आप खाते हैं मैं इसी कावत को दूसरी तरह से कहना चाहूंगा मैं कहता हूँ आप वहे बनते हैं जो आप पढ़ते हैं दूसरे सब्दों में आप साउधान रहें कि आप क्या पढ़ रहें या क्या सीख रहें क्यूंकि आपका दिमाग इतना ज्यादा तकत्वर है कि आप जिस चीज के बारे में सीखेंगे आप वही बन जाएंगे उधारण के तोर पर अगर आप kooking सीखते हैं, तो आप kook बन जाते हैं, अगर आप kook नहीं बनना चाहते हैं, तो आपको कोई और विशे बढ़ना चाहिए. जैसा एक स्कूल टीचर सिक्षन का अध्यन कर लेने के बाद आप अक्सर सिक्षक बन जाते हैं और इसी तरह सिलसला जारी रह सकता है अपने अध्यन के विशे को सावदाने से चुने जब पैसे की बात आती है तो ज्यादातर लोगों के पास वही एक मुलबुत फर्मूला होता है जो उन्हें स्कूल में सिक्षाया जाता था और वह फर्मूला है पैसे के लिए काम करो संसार में सबसे ज़्यादा लोग प्रिया फर्मूला यही है इसके कारण हर दिन करोड़ों लोग सुबह उठते हैं और काम पर जाते हैं पैसे कमाते हैं बिल चुकाते हैं चेक बुक को बैलेंस करते हैं कुछ म्यूचल फंड करीद लेते हैं और फिर से काम पर चले जाते ह यही उनका मूलबूदक फार्मूला या नुसका है अगर आप जो कर रहे हैं उससे आप ठक गई हैं या प्रयाप नहीं कमा रहे हैं तो आपको अपने पैसे बनाने के फार्मूले को बदल लेना चाहिए बहुत समय पहले जब मैं 26 साल का था मैंने सब्तांत की एकक्षा में भाग लिया जिसका सिर्शक था किस तरह रियल स्टेट फॉर क्लोजर्स को खरीदें मैंने एक फार्मूला सीख लिया अगला कदम था अपने सीखे हुए सी दांत को असली जीवन में आजमाना यहां पर ज्यादातर लोग रुक जाते हैं तीन सालों तक जब मैं जेरक्स के लिए काम कर रहा था मैं खाली समय में फॉर क्लोजर्स को खरीदने की कलाग में पारंगत होने की कोशिस कर रहा था मैंने उस फार्मूले से कई करोड डलर बनाए है परंतु आज यह बहुत धिमा फार्मूला है और फिर भी बहुत से लोग इसका प्रियोग कर रही है एक बार मैं उस फार्मूले का विसे सग्या बन गया तो मैं नए फार्मूले की खोज करने लगा कई कक्षाओं में मुझे कोई नई जानकरी सीधे रूप से नहीं मिली परंतु मैंने हमसा कुछ ना कुछ नया जरूर सिखा मैंने इसी बहुत सी कक्षाओं में भाग लिया है जो केवल डेरिवेटिव सोधे बाजों के लिए आयोजित की गई थी और वस्तों के आप्शन सोधे बाजों के लिए तथा अराजक बाजियों के लिए युजत कक्षाओं में भी मैं गया हूँ मैं अपने दाइरे से पूरी तरह बाहर पहुंच गया था और एक ऐसे कमरे में था जहां परमाणों भोती की और स्पेस साइंस की विसेसग्यों की भीड थी परंदों मैंने वहाँ बहुत कुछ सीखा जिससे मेरा स्टोक और रियल स्टेट निवेस ज़्यादा अर्थपूर्ण और फाइदे मन बन गया ज़्यादा तर जूनियर कालेजों और समुदाई कालेजों में फाइनेंशियल प्लानिंग या पारंपरिक निवेस को खरीदने के तरीकों पर कक्षाईया योजित की जाती है सुरुआत करने के लिए बहुत अच्छी जगह है तो मैं हमेशा एक चादा तेज़ फार्मूले की खोश करता रहता हूँ इसी कारण नियमत रूप से मैं एक दिन में जितना कमा लेता हूँ उतना कमाने में कई लोगों की पूरी जिन्दगी लग जाती है एक और बात आज की तेज़ी से बदल रही दुनिया में आप कितना जानते हैं यह ज़्यादा मैतवण नहीं रह गया है क्योंकि प्राई आज आज आप जितना जानते हैं वह पुराना हो चुगा है मैतवण यह हैं कि आप कितनी तेजी से सीखते हैं यह कला अनमोल है ज़्यादा तेज फार्मूले ढूनने में यह बहुत काम आती है पैसे के लिए कड़ी मेनत करना एक पुराना फार्मूला है जो गुफा मानों के जमाने से पैदा हुआ था नमबर पांस खुद को सबसे पहले वेतन दे खुद पर अनुसासन की ताकत अगर आप खुद पर काबू नहीं रख पाते तो अमीर बनने की कोशिश भी ने करें आपको इससे पहले मरीन काप्स या किसी धार्मिक संस्ता में जाना चाहिए ताकि आपको खुद पर काबू रखना आ जाए इस बात का कोई मतलब नहीं है कि निवेश करें पैसा कमाएं और उसे फूंक दें खुद पर अनुसासन की कमी के कारण ही करोडों डालर की लाटरी जीतने वाले लोग जल्दी दिवालिया हो जाते हैं यह खुद पर अनुसासन की कमी ही है जिससे तनक्वा बढ़ने पर लोग ततकाल बाजार जाकर नई कार खरीद लेते हैं या विदेश यात्रा पर निकल जाते हैं यह कायना कठिन है कि दस कदमों में कौन सा सबसे जИ्यादा मैतन कुन है परणतों सभी कदमों में से इस कदम की विशेसग्यता सबसे कठिन है अगर यह आप में पहले से ही मुळूद ने हो मैं तो यहे भी कहना चाहूंगा कि खुद पर अनुसासन की कमी ही वह सबसे बड़ा कारण है जो लोगों को तीन समुदायों में बांटता है अमीर, गरीब और मद्यमवरग सीधे तरीके से कहें सीधे तरीके से कहें कि जिन लोगों में आतम विश्वस कम होता है और जो फाइनेंशिल दबाओं को ज़़्ादा सहन नहीं कर पाते वे कभी अमीर नहीं बन सकते और कभी नहीं का मतलब होता है कभी नहीं जैसा मैंने पहले बताया था मैंने अपने अमीर डेडी से यह सबक सीखा था कि दुनिया आपको इधर उधर तकेलेगी दुनिया लोगों को इधर उधर तकेलती है तो इसलिए नहीं क्योंकि बाकी लोग गुंडे होते हैं बलकि इसलिए कि आप में आंतरिक नियंदरन और अनुसासन की कमी होती है जिन लोगों में आंतरिक सेंशक्ति की कमी होती है वे एकसर उन लोगों के शिकार हो जाते हैं जिन में आतम अन्सासन होता है मैं जिन व्यवसाइक अक्षाओं में पढ़ाता हूँ, वहां मैं लोगों को लगातार यह है याद दिलाता हूँ कि वे अपने सामान या सेवा पर अपना ध्यान के अंदरित ने करें बलकि मैनेजमेंट की कला पर अपना ध्यान के अंदरित करें अपना खुद का व्यावसाइश सुरू करने के लिए तीन सरवादिक मैटपून मैनेजमेंट दक्स्ताइँ है नमबर एक कैस्पलो का मैनेजमेंट नमबर दो लोगों का मैनेजमेंट नमबर तीन व्यक्तिकत समय का मैनेजमेंट मैं यह कहूंगा कि ये तिनों दक्सताइं के वल व्यावसाई शुरू करने वालों के लिए ही नहीं बलकि सभी काम करने वालों के लिए है ये तिनों आपके जीवन सहले में मैतपून भूमिकान निबाती है फ्यक्ति के रूप में, परिवार के सदस्य के रूप में, व्यवसाई में, किसी दार्मिक संग्टन में, शहर या देश में ये सवी दक्सताएं आत्मा नस्वासन को साधने से बढ़ जाती है मैं खुद को सबसे पहले बुक्तान करें, सिदान्त को हलकेपन से नहीं लेता जार्ज कलासें की पुस्तक, दर रिचेस्ट मैन इन बेविलोन में, खुद को सबसे पहले बुक्तान करें का वक्तव्य सबसे पहले आया है इस पुस्त्थकी करोडों पर लग्षण विक चुकी है हला कि करोडों लोग इस जबर्दस्जूमले को दोराते हैं पर बहुत कम लोग इस अलाका पालं करते हैं जैसा मैंने कहा है फानेंशिल साक्षर अक्षर पढ़ने की योगड़ता देती है और अंक कहानी बता देते हैं किसी व्यक्तिक के इंकम स्टेटमेंट और बैलेंस इट देखकर मैं ततकाल यह देख सकता हूँ कि जो लोग खुद को सबसे पहले बुगतान करें किसी दान्त का राग अलापते रहते हैं वे दर असल इसका कितना पालन करते हैं एक चित्र हजार शब्दों के बराबर होता है तो एक बार फिर हम एसे लोगों के फाइनेंसियल स्टेटमेंट की तुल ना करें जो खुद को सबसे पहले बुगतान करते हैं और जो एसान नहीं करते हैं चित्रों का ध्यन कीजिए और देखिए किया आप कुछ अंतर पकड़ सकते हैं इसके लिए कैस्पलो की समझ जरूरी है जिससे कहानी बताई जाती है ज्यादातर लोग अंक देखते हैं और कहानी को अंदेखा कर देते हैं अगर आप सचमुस कैस्पलो की थाकत समझना शुरू कर देते हैं तो आपको जल्द ही यह पता चल जाएगा कि अगले चित्र में कहां गड़वड़ी है और 90 फिस्दी लोग क्यों जिन्दगी वर कड़ी मेनत करते रहते हैं और इसके बाद उन्हें सोचल सिक्योरिटी जैसी सरकारी मदद की जुरूर क्यों होती है क्या आप इसे देख सकते हैं यह चित्रूस व्यक्ति के काम कुदर साता है जो खुद का बुगतान सबसे पहले करता है हर मेने अपने मासी खर्चों का बुगतान करने से पहले वे अपने संपति वाले कालम में पैसा डालते हैं हलांकि करोडों लोगों ने कलासे इनकी बुस्तक पढ़ी है और खुद को सबसे पहले बुगतान करें का सिद्धान समझा परन्तों हकीकत में वे खुद को सबसे आखिर में बुक्तान करते हैं अब मैं आप मैंसे उन लोगों की चीक पुकार सुन सकता हूं जो अपने बिल्स का बुक्तान सबसे पहले करने में गंबीरता पूर विश्वास करते हैं और मैं यह भी सुन सकता हूं कि सभी जिम्मेदार लोग अपने बिल्स समय पर चुकाते हैं मैं यह नहीं कहता कि आप गैर जिम्मेदार हो जाएं यह आपने बिल्स का बुक्तान ने करें मैं सिर्फ यह कहता हूं कि आप वही करें जो यह बुस्तक आपको सिखाती है यानि खुद को सबसे पहले पैसा दें और पिछला चितर इसी सिदान्द का सही लेखांकन चितर है जबकि बाद में आने वाला चितर पूरी तरह से गलत है मेरी पतनी और मेरे पास कई बुक कीपर्स, अकाउंटेंट्स और बैंकर है जने शुरू में इस खुद को सबसे पहले पैसा देंसी दान्द से बहुत समझ्या होती थी इसका कारण यह है है कि यह financial professional भी दरसल वही करते हैं जो की जन्ता करती है यानि वे भी खुद को सबसे आखिर में पैसा देते हैं वे बाकी लोगों को सबसे पहले पैसा देते हैं मेरे जीवन में इसे महीने भी आई हैं जब किनी कारणों से मेरा cash flow मेरे bills से काफी कम रहा है फिर भी मैंने खुद को ही सबसे पहले पैसे दिये मेरे accountant और book कीपर चीखने लगे वे आपके पीछे पढ़ जाएंगे आपको जेल भी हो सकती है आप अपनी credit rating बिगार देंगे वे लोग बिजली कार देंगे मैंने फिर भी सबसे पहले खुद कोई पैसा दिया क्योंकि the richest man in Babylon की कहानी इसी बारे में है खुद परनुसासन की ताकत और आंत्रिक सेहन सकती के बारे में इसे बोलचाल की बासा में गुर्दा भी कहते है जैसा मेरे अमीर डैडी ने मेरे नोकरी के पहले माँ में मुझे बताया था कि ज्यादातर लोग दुनिया की ठोकरें सेहन करते रहते हैं पैसे वसूलने वाला आता है और आप या तो पैसे चुकाओ वरना तो आप उसे पैसे दे देते हैं और खुद को पैसे नहीं देते हैं एक सेल्ज कलर कहता है आप इसे अपने कार्ड चार्ज में डाल दें आपका रियल इस्टेट एजेंट आपसे कहता है आगे चले वड़ो घर खरेदने पर सरकार आपको टेक्स में छूट देती है पूरी पूस्तक दरसल इसी बारे में है आप में धारा के विरुद जाने का और अमीर बनने का गुर्दा होना चाहिए हो सकता है कि आप कमजोर ने हो परन्तु जब पैसे की बात आती है तो कई लोगों का होसला पस्त होने लगता है मैं यह नहीं कहता कि आप गैर जिम्मेदारन बने मुझ पर ज़्यादा करज नहीं है क्रेडिट कार्ड का करज भी नहीं और ऐसा इसलिए है क्योंकि मैं खुद को सबसे पहले पैसे देता हूँ मैं अपनी आई को कम से कम इसलिए करता हूँ क्योंकि मैं इसे सरकार को नहीं देना चाहता इसलिए आप मेंसे जिन लोगों ने The Secret of the Rich नाम का वीडियो देखा है उन्हें मैं यह है बता दूँ कि मेरी आई नेवादा के कार्परेशन के जरिए मेरे संपती वाले का उलम से आती है अगर मैं पैसे के लिए काम करता तो सरकार इसे ले लेती क्योंकि मैं अपने बिल्स का वुक्तान सबसे आखिर में करता हूँ परन्तु मुझ मैं इतनी आर्थिक समझ है कि मैं किसी मुस्किल में नहीं पासता हूँ मैं कंजूमर कर्ज को पसंद नहीं करता हूँ मेरे पास इतने दाइतो है जो 99 फिजदी लोगों से ज्यादा है परन्तु उनका वुक्तान मैं नहीं करता बलकि दूसरे लोग मेरे देंदारियों को चुकाते है वे मेरे किराईदार कहलाते है तो खुद को पैसा देने का पहला नियम यह है कभी कर्ज में मत फसो हलांकि मैं अपने बिल्स का बुक्तान सबसे आखिर में करता हूँ परन्तु मैं के वलकुछ मैं तवह इन बिली बचा कर रखता हूँ दूसरी बात यह है कि जब भी मेरे पास पैसा कम होता है तब भी मैं खुद को ही सबसे पहले पैसे देता हूँ मैं कर्ज देने वालों और सरकार को चीखने देता हूँ जब वे कठोर होते हैं तो मुझे अच्छा लगता है क्यों? क्योंकि ये लोग मुझे पर एक ऐसान कर रही है वे मुझे प्रेडिट कर रही है कि मैं जाऊं और ज़गा पैसा कम हो तो मैं खुद को सबसे पहले पैसा देता हूँ उस पैसे को निवेस करता हूँ और कर्ज देने वालों को चीखने देता हूँ मैं वैसे आम तोर पर उन्हें सही समय पर बुगतान कर देता हूँ मेरी पत्नी और मेरी साख बहुत अच्छी है हम के वल दवाव में नहीं आते हैं और कर्ज उतारने के लिए अपनी बच्छत को इस्तेमाल नहीं करते नहीं उनके लिए अपने स्टोक को बिशते हैं इसमें बहुत ज़्यादा समझदारी नहीं है तो जवाब यह है नमर एक एसे बड़े कर्ज में ने फसे जिसका बुगतान आपको करना हो अपने खर्चों को सीमित रखें अपने संपत्ती को बनाई अपने संपत्ती को सबसे पहले बनाई फिर बड़ा घर या शांदार कार खरी दे चुहा दोड़ में फसे रहने में समझदारी नहीं है नमर दो जब आपके बास पैसा कम हो तो दवाओ को बढ़ने दे और अपनी बचत या निवेस को खर्च ने करें उस दवाओ को अपनी फाइनेंसियल परतिबा को प्रेरित करने के लिए इस्तेमाल करें ताकि आप ज़्यादा पैसा कमाने और अपने बिल्स का बुगदान करने के नई तरीकों के बारे में सोच सकें इस से ज़्यादा पैसा कमाने के आपकी योगयता भी बढ़ेगी और आपकी फाइनेंसियल बुद्धी भी ज़्यादा विक्सित होगी मैं कई बार फाइनेंसियल बट्टी में तपा हूँ और मैंने अपने दिमाग का इस्तेमाल करके ज़्यादा आमदनी हासिल की है और यह ध्यान रखा है आम बुरी आदत है बचत में से पैसे निकाल लेना अमीर लोग जानते हैं कि बचत को ज़्यादा धन कमाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है ने कि बिलों का भुक्तान करने के लिए मैं जानता हूँ कि यह कठोर जान पड़ता है परंतु जैसा मैंने कहा अगर आप अंदर से कठोर नहीं है तो दुनिया आपको इदर से उदर रखे लेगी अगर आप आर्थिक दबाव पसंद नहीं करते हो तो एक एसा फार्मूला कोज ले जो आपके लिए कारगर साबित हो एक अच्सा फार्मूला यह होगा कि खर्च कम किया जाए पैसे को बैंक में रखा जाए ज्यादा इंकम टेक्स चुकाया जाए सुरक्षित म्यूचल फंड खरी दे जाए और ओसत बने रहने की कसम खाई जाए परंतु यह है खुद को सबसे पहले बुगतान करें बुखे मरो जिन्दगी मोजमस्ती के लिए है अगर आप अपने फाइनेंसियल परतिवा को जागरत कर लेंगे तो आप के पास जीवन के सभी सुक हो सकते हैं आप अमीर बन सकते हैं और बिल चुका सकते हैं और इस प्रकिरिया में अच्छे जिन्दगी जी भी सकते हैं और यही फाइनेंसियल पुद्धी कहलाती है नमबर छे अपने ब्रोकर को अच्छा पैसा दें अच्छी सला की शक्ती मैं अक्सर देखता हूँ कि लोग अपने गर के सामने एक पट्टी टांग देते हैं मालिक बेचना चाता है या मैं टीवी पर देखता हूँ कि कई लोग डिसकाउंट ब्रोकर होने का दावा करते हैं मेरे अमीर टेड़ी ने मुझे इसका उल्टा सिखाया है वे इस बात में बरोसा करते थे कि प्रोफेशनल्स को अच्छा बुक्तान किया जाई और मैंने भी उसी सिदान्त को अपनाया है आज मेरे पास महेंगे वकील अकाउंटेंट्स रियल इस्टेट ब्रोकर और स्टोक ब्रोकर हैं क्यों? क्योंकि अगर और मेरा सच्पूज मानना है अगर लोग प्रोफेशनल्स हैं तो उनकी सेवाओं से आपको पैसा मिलना चाहिए और वे जितना ज़्यादा पैसा कमाएंगे आप भी उतना ही ज़्यादा पैसा कमाएंगे हम सूचना के युग में रहे रहे हैं सूचना बेश कीमती है एक अच्छा ब्रोकर आपको सूचना तो देगा ही आपको सिक्षित करने के लिए समय भी देगा मेरे पास कई ब्रोकर हैं जो मेरे लिए यह करने के इच्छुक है कुछ ने मुझे तब सिखाया है जब मेरे पास बहुत कम पैसा था या बिल्कुल भी पैसा नहीं था और मैं आज भी उनके साथ हूँ मैं ब्रोकर को जितना पैसा देता हूँ वह है मेरे द्वारा उसकी सूजना से कमाई गए धन का बहुत छोटा इससा होता है मैं इसे पसंद करता हूँ जब मेरा रियल इस्टेट ब्रोकर या स्टोक ब्रोकर बहुत पैसा अब कमाता है क्योंकि इसका आम तोर पर यह मतलब होता है कि मैंने भी बहुत सा पैसा कमाया है एक अच्छा ब्रोकर मुझे पैसे कमाने के जयनकारी देने के अलावा मेरा समय भी बचाता है जैसे उस समय जब मैंने 40 जमीन के टुकड़े को 9000 डालर में खरीदा और ततकाल इसे 25000 डालर में बेच दिया ताकि मैं अपने लिए जल्दी से कार खरीद सकूँ ब्रोकर आपके लिए बाजार की आँख और कान है वे हर रोज वहां होते हैं और इसलिए मेरी वहां कोई जरूरत नहीं होती मैं इसके बजाए गोल्फ खेल सकता हूँ इसके अलवा जो लोग खुद ही अपना घर बेचते हैं उनके लिए खुद के समय की कोई खास कीमत नहीं होती मैं कुछ पैसे बचाने के चक्कर में अपना समय क्यों खराब करूँ जबकि इस समय को मैं ज़्यादा पैसा कमाने या अपने अंतरंग लोगों के साथ बिताने में इस्तेमाल कर सकता हूँ मुझे यह बहुत मज़ेदार लगता है कि इस से ज़्यादा गरीब और मद्य उमर गया लोग रेस्तरों में खराब सर्विस के बहुजूद 15-20 फिजदी टिप देते हैं और ब्रोकर को 3-7 फिजदी देने में अनकानी और शिकायत करते हैं वे खर्च वाले कालम के लोगों को टिप देते हैं और संपति वाले कालम के लोगों को टिप देने से कत्राते हैं यह आर्थिक समझदारी नहीं है सभी ब्रोकर एक जैसे नहीं होते दुर्भग्य से ज़्यादातर ब्रोकर सेल्जमेन होते हैं परंतु उनके पास खुद बहुत कम या बिल्कुल भी रियल इस्टेट नहीं होता घर बेचने वाले ब्रोकर और निवेश बेचने वाले ब्रोकर में बहुत बढ़ा अंतर होता है और यह स्टोक, बोंड, म्यूचल फंड और बीमा ब्रोकर के बारे में भी सही है जो खुद को financial planner कहते हैं परी कथा की ही तरह आप एक राजगमार कोजने के लिए बहुत से मेंड़कों को चूमते हैं पुरानी कहावत को याद कीजिए अगर आपको Encyclopedia की जुरूरत हो तो Encyclopedia बेजने वाले से मत पूछिए जब मैं किसी professional का interview लेता हूँ तो मैं पहले यह पता करता हूँ कि उसके पास खुद कितने विक्तिकित property या stock है और वह कितने परतिसद टेक्स दे रहा है मैं अपने tax अटारने और accountant के बारे में भी यही करता हूँ मेरे पास एक accountant है जो अपने काम से काम रखती है उसका पिसा हालांकि accounting है परन्तो उसका काम real estate में है मेरे पास एक accountant था जो एक छोटा business accountant था परन्तो उसके पास real estate नहीं था मैंने accountant बदल लिया क्योंकि हम एक ही business से प्रेम नहीं करते थे एसा broker खुजिए जो आपके सर्वसरेश्टितों को ध्यान में रखता हो कई broker आपको शिक्षित करने के लिए समय निकाल लेंगे और वे आपके द्वारा खोजी गई सर्वसरेश्ट सम्पति साबित हो सकते हैं बस उदार रहिए और वे भी आपके प्रती उदार रहेंगे अगर आप उनके कमिशन में कटोती करने के बारे में ही सोचते रहेंगे तो वे आपके आसपास क्यों रहना चाहेंगे यह विशुद और आसान सा तर्क है जैसा मैंने पहले कहा था मैनेजमेंट की दक्स्ताओं में से एक लोगों का मैनेजमेंट है कई लोग के वले से लोगों को मैनेज कर पाते हैं जो उनसे कम स्मार्ट हो और जिन पर उनकी सब्था हो जैसे किसी आफिस में अधिनस्त कोई दोयम दर्जे के मैनेजर्स दोयम दर्जे के मैनेजर्स ही बने रहेंगे और उन्हें कभी तरक्की नहीं मिल पाईगी क्योंकि वे यह तो जानते हैं कि नीचे वालों के साथ कैसे काम किया जाता है परंतु वे यह नहीं जानते कि उपर वालों के साथ कैसे काम किया जाई असली दक्स्ता है किसी दक्निकी चेतर में अपने से स्रेश्ट और ज्यादा स्मार्ट लोगों को मैनेज करना और उन्हें अच्छे पैसे देना इसलिए कंपनियों में बोर्ड आफ डारेक्टर होता है आपके पास भी होना चाहिए और यह है फाइनेंसियल समझदारी है नमबर साथ इंडियन दाता बनिये यह बिना कुछ दिये पाने की ताकत है जब अमेरिका में गोरे लोग गई तो उन्हें अमेरिकी इंडियन्स की परंप्रिक संस्कृती से जटका लगा उधारन के तोर पर अगर किसे गोरे व्यक्ति को ठंड लगती थी तो इंडियन उन्हें कंबल दे देते थे स्वेथ परवासी इसे उपहार समझ लेते थे और जब इंडियन कंबल वापस मांगता था तो उन्हें बहुत बुरा लगता था इंडियन को भी बुरा लगता था जब उन्हें यह पता चलता था कि स्वेट प्रवासी कंबल वापिस नहीं करना चाहते थे इस तरह इंडियन दाता वाक्यांस पैदा हुआ एक छोटी सी सांसकर्तिक नासमजी के कारण संपत्ति के कोलम कि दुनिया में इंडियन से दाता बनना दोलत के लिए बहुत जुरूरी है परिशकर्त निवेस्ट का पहला सवाल यह होता है मेरा पैसा मुझे कितनी जल्दी वापिस मिल जाएगा वे यह भी जानना चाहते हैं कि उन्हें मुफ्त में क्या मिल रहा है इसलिए निवेस्ट पर वापिसी इतनी मेतपून है उदारन के तोर पर मुझे एक छोटा रियल एस्टेट मिला जो मेरे घर से थोड़ी ही दूरी पर था बैंक साथ हजार डॉलर चाहती थी और मैंने पचास हजार डॉलर की बुली लगाई जो उन्होंने सिर्फ इसलिए स्विकार कर ली क्योंकि बुली के साथ पचास जार डॉलर का चेक भी लगा गुआ था उन्होंने यह महसूस किया कि मैं गंबीर था ज्यादा तर निवेसक यह कहेंगे कि क्या आप अपना बहुत सा पैसा पसा नहीं रहे हैं क्या इस पर लोन लेना ज्यादा बेतर नहीं होगा इसका जबाब है बाकी के आठ मिनों में इसका किराया केबल एक अजार डालर होता है मेरा पैसा लगवग तीन सालों में वापिस आ गया था अब मैं इस अंपती का मालिक हूँ जो हर मेहिने मेरी आमदनी बढ़ाती रहती है यही स्टोक के बारे में किया जाता है प्राइब मेरा ब्रोकर मुझे सला देता है कि मैं किस कंपनी के स्टोक में काफी पैसा लगाँ क्योंकि उसके विचार से यह कंपनी कोई ऐसा कदम उठाने वाली है जिससे उसके शेर में तेजी आ जाएगी और कोई नया सामान बाजार में लाने वाली है मैं अपने पैसे को एक अपते से लेकर एक महीने तक लगाए रखता हूँ जब शेयर की किमते बढ़ती है फिर मैं अपनी मूल दनराशी को निकाल लेता हूँ और बाजार के उतार चड़ाओं से बेफिकर हो जाता हूँ क्योंकि मूल रखां वापस आ चुकी है और दूसरी संपती पर काम करने के लिए तयार है इस तरह मेरा पैसा जाता है और फिर बाहर आ जाता है और मैं एक ऐसी संपती का मालिक बन जाता हूँ जो एक तरह से मुझे मुझे मुफ्त में मिलती है यह सच है कि मैंने कई मोकों पर पैसा खोया भी है परंटो मैं इतने ही पैसों से खेल खेलता हूँ जितने का नुकसान मैं सहन कर सकता हूँ मैं यह कहूंगा कि उसर दस निवेसों पर मुझे दो या तीन में बहुत वाइदा होता है जबकि 5 या 6 में कोई लावानी नहीं होती मैं 2 या 3 में गाटा भी खाता हूँ परन्तु मैं अपने नुक्सान को उसी पैसे तक्सिमी तरक कर लेता हूँ जो मेरे पास उस समय होते है जो लोग जो खिम से नफरत करते हैं वे अपने पैसे को बैंक में रख लेते हैं और दिरक काल में उनकी बचत कुछ नहीं से बेहतर ही होती है परन्तु आपको अपना पैसा वापिस निकालने में बहुत लंबा समय लग जाता है और ज्यादातर मामलों में तो आपको इसके साथ कुछ भी मुफ्त नहीं मिलता पहले तो वे टोस्टर दिया करते थे परन्तु आज कल एसा बीरेल ही होता है मेरे हर निवेस पर एक नए एक चीज मुफ्त होनी चाहिए एक चोटा रियल एस्टेट, एक मिनी स्टोरेज, खाली जमीन का टुकड़ा, घर, स्टोक शेयर्स या आफिस बिल्डिंग और जोखिम भी सीमित होना चाहिए इस विशे पर इतनी ज़्यदा पुस्त की लिखी जा चुकी है कि मैं इसे नहीं जाना चाहूँगा मैकडोनाल्स के मसूर रेक रोक हैंबर्ग्स फरंचाईजी इसलिए नहीं बेचते थे क्योंकि उन्हें हैंबर्ग्स से प्यार था बलकि इसलिए क्योंकि उन्हें उस फरंचाईजी के साथ आने वाला रियल एस्टेट मुफ्ट में मिलता था तो समझदार निवेसकों को ब्याज की दर से ज़्यादा चीजों का ध्यान रखना चाहिए आपका पैसा वापिस मिल जाए और आपके पास क्या समपती आती है यह भी मैतब्गून है यह फाइनेंसियल समझदारी है नमबर आठ समपती से विलासिता की चीजें खरीदी जाती है केंदरित करने की शक्ती मेरे एक दोस्त का बेटा बहुत खर्चिला था और एसा लगता था जैसे उसकी जेब में छेद हो गई हूँ सोला साल की उमर में सववाविक रूप से उसे अपनी कार चाहिए थी बहाना यह था सभी दोस्तों के मम्मी डैडी ने अपने बच्चों के लिए कार खरीदी है यह लड़का अपनी बचत में से पैसे निकाल कर नगत कार खरीदना चाहता था एसे समय में उसकी डैडी ने मुझसे सला मांगी आप क्या सोचते हैं कि मुझे उसे इसा करने देना चाहिए या मैं भी दूसरे पिताओं की तरह उसे कार खरीद कर दे दूँ इसके जवाब में मैंने कहा कुछ समय के लिए तो ठीक है परन्तु लंबे समय के लिए आप उसे क्या सिखा पाएंगे क्या आप अपने बच्चे की कार प्राप्त करने की इच्छा से उसे कुछ सीखने के लिए प्रेडित कर सकते हैं अचानक उसकी टूब लाइट चमकी और वह तुरंद घर की तरफ चल दिया दो महीने बाद मुझे वैदोस्त मिल गया क्या तुम्हारे बेटे को उसकी नई कार मिल गई मैंने पूछा नहीं उसे नहीं मिली परंतु मैं गया और उसे कार के लिए तीन अजार डाटल दे दिये मैंने उसे कहा कि वह अपने कॉलेज के पैसे के बज़ाए मेरे पैसे का उप्योग करे मैंने कहा यह है तो आपकी उधारता है नहीं उस पैसे के साथ एक शर्त भी जुड़ी है मैंने आपकी सला मान ली और उसकी कार खरीदने की प्रबल इच्छा के साथ सीखने की सर्त भी लगा रखी है शर्त क्या है मैंने पूछा पहले तो हमने आपके कैश पलो गेम का साहरा लिया हमने इसे खेलते हुए पैसे के समझदारी से इस्तेमाल पर एक लंबा विचार भी मर्स किया फिर मैंने उसे वाल स्टीट जनरल की सदस्ता दिलवा दी और स्टाक मार्केट पर कुछ पुस्त कें भी दिलवाई फिर दिक्ट कहां थी मैंने उससे कहा कि तीन हजार डालर उसके हैं परंतु वह इसे सीधे कार नहीं खरीच सकता वह इनके स्टोक खरीदे और बेच सकता है खुद का ब्रोकर ढूंड सकता है और एक बार वह इन तीन हजार डालर के 6,000 डॉलर बना लेता है तो वह अपनी कार खरीच सकता है और बाकी के 3,000 डालर उसके कालेज के फंड में जाएंगी मैंने पुछा और इसके परिणाम क्या निकले वह सुरुआत में किसमत वाला रहा परंतो कुछ दिनों बाद उसे अपने मुनाफे के सारी रकम गवा दी तब वह सचमुच रूची लेने लगा आज चाहिवे दोजार डालर के गाटे में हो परंतो उसकी रूची बहुत बढ़ गई है उसने मेरे दवारा खरीदी सारी किताबें पढ़ डाली और वहे और ज़्यादा पुस्तकों की खोज में पुस्तकालिया भी चला गया वहे मन लगाकर वाल स्ट्रीट जनरल पढ़ता है सुचकों पर नजर रखता है और M.T.V. के बजाए C.N.B.C. देखता है उसके पास केवल एक जार डालर बचे हैं परन्तु उसकी रूची और ग्यान आस्मान को चू रही है वहे जानता है कि अगर वहे इस पैसे को खो देगा तो फिर उसे दो सालों तक अपने पैरों पर ही चलना पड़ेगा परन्तु उसकी कोई खास चिंता नहीं पड़ी है अब उसे कारा हसिल करने में ज्यादा रूची नहीं है क्योंकि उसे एक एसा खेल मिल गया है जिसमें उसे ज्यादा आनन मिलता है क्या होगा अगर वहे सारा पैसा हार जाता है मैंने पूछा जब होगा तब देखा जाएगा मैं तो चाहूँगा कि वह अपी सारा पैसा हार जाए बजाए इसके कि वह हमारी उम्र में आकर सारा पैसा हारे और इसके अलावा मैं तो यह मानता हूँ कि उसकी सिक्षा पर खर्च किये गया यह सर्वसरेश तीन जाग डलर थे जो वह सीख रहा है वह जिन्दगी वरूस के काम आएगा और वह पैसे की ताकत का सम्मान कतना भी सीख गया है मुझे लगता है कि अब उसके जेव का छेत बंद हो चुका है जैसा मैंने खुद को सबसे पहले पैसे देंवाले खंड में कहा था अगर कोई विक्ति आतम अनुसासन की ताकत हासिल नहीं कर सकता तो बेतर यही होगा कि वह कभी अमीर बनने की कोशिश ने करे सेदान्तिक एसाब से संपति वाले कालम से कैस्पलो विक्षित करने की परकिरिया आसान नजर आती है परंतो इसमें पैसे की दिसा देने की मानसिक शक्ती की जरूरत होती है जो मुश्किल साबित होती है बहरी आकरशनों और परलोबनों के कारण आज की खरिदारी की दुनिया में यह ज़्यादा आसान होगे चला है कि पैसे को पूरा उड़ा दिया जाई कमजोर मानसिक शक्ती के कारण ही वह पैसा सबसे कम परतिरोध वाले रास्ते पर बह जाता है यही गरीबी और आर्थिक संगर्स का कारण है मैंने फाइनेंसियल समझदारी का यह आंकडों का उदारन इसलिए दिया ताकि पैसे से ज़्यदा पैसे कमाने की योगता कुछ जाना जा सके अगर हम सो लोगों को साल के शुरू में 10,000 डालर दे दे दें तो साल के अंत में क्या होगा अस्ती के पास कुछ भी नहीं बचेगा वास्ता में कई तो ज़्यदा करण में दवे होगे क्योंकि उन्होंने नई कार, फ्रीज, टीवी, वीचियर या छुट्टियों के लिए नगत पैसा दिया होगा सोला ने उस 10,000 डालर को 5-10 पिजदी बढ़ाया होगा और चार ने इसे 20,000 डालर या लाखों डालर तक बढ़ाया होगा हम किसी प्रोफेशन को सीखने के लिए स्कूल जाते हैं ताकि हम पैसे के लिए काम कर सकें मेरे विचार में यह सीखना भी मैत्वपूर्ण होता है कि पैसे से अपने लिए कैसे काम करवाया जाई मैं भी हर व्यक्ति की तरह विलासिता की वस्तों से प्रेम करता हूँ अंतर यह है कि कई लोग अपने विलासिता को कर्ज लेकर खरीदते हैं यह पडोशियों से परतियोगिता करने का जाल है जब मैं कार खरीदना चाहता था तब आसान रास्ता यही था कि मैं अपने बेंकर को बुला कर लोन ले लेता परंतु मैंने दाइतों वाले कालम को बढ़ाने के वज़ाई संपत्ति वाले कालम पर ध्यान के निरित रखा अब तो मुझे आदत पढ़ चुकी है कि मैं अपने खर्च की इच्छा से प्रेरित होता हूं कि किस तरह उसके लिए अतिरिक्त पैसा जुटा सको आज कल प्राए हम अपनी मनचाई चीज़ों को खरीदने के लिए कर्ज लेने पर ध्यान के निरित करते हैं और पैसा बनाने पर ध्यान के निरित नहीं करते यह रास्ता उच समय के लिए तो आसान है परंतों लंबे समय में यह बहुत मुश्किल साबित होता है यह एक ऐसी बुरी आदत है जो हमें इनसानों के रूप में और राश्टर के रूप में भी है याद रखें आसान रास्ते अक्सर मुश्किल बन जाते हैं और मुश्किल रास्ते अक्सर आसान बन जाते हैं जितनी जल्दी आप खुद को और अपने प्रियजनों को पैसे के सासके रूप में पर्शिक्षित कर लेंगे उतना ही आपके लिए बेहतर होगा पैसा बहुत बड़ी ताकत है दुर्भग ऐसे लोग पैसे की ताकत को अपने खिलाप इस्तेमाल करते हैं अगर आप में पैसे की समझ कम है तो पैसा आपके उपर राज करेगा यह आप से ज्यादा स्मार्ट होगा अगर पैसा आप से ज्यादा स्मार्ट बन जाएगा तो आप इसके लिए जिन्दगी भर काम करते रहेंगे पैसे के उपर सासन करने के लिए आपको इससे ज़या स्मार्ट बनना होगा फिर पैसा वही करेगा जो आप इससे कहेंगे यह आपकी आग्या का पालन करेगा इसके गुलाम होने के बजाए आप इसके मालिक होंगे यही आर्थिक समझधारी है नमबर नो, नाइकों की जुरुषत, मिथक की ताकत जब मैं छोटा था, तब मैं विली मेज, हैंक आरन, योगी बेरा का बहुत बड़ा प्रसंद सकता वे मेरे आदर्स थे, लिटिल लीग खेल रहे बच्चे के रूप में मैं उनकी तरह होना चाता था, मैंने उनके बेसबाल काड़ भी सहीज रखे थी मैं उनके बारे में सब कुछ जान लेना चाता था, मैं उनके बारे में सभी आंकड़े जानता था उनके बेटिंग के उसक उन्हें मिलने वाली धन्राशी और वे किस तरह बड़े हुए सब कुछ मैं सब कुछ इसलिए जानना चाहता था क्योंकि मैं उनके जैसा बनना चाहता था नो या दस साल की उमर में मैं जब बेस्वाल खेलने के लिए मेदान पर जाता था तो वह मैं नहीं जाता था बलकि मेरे रूप में योगी या हैंक मैदान पर उतरते थे यह सीखने के सबसे ससक तरीकों में से एक है जो हम बड़े होने के बाद खो देते हैं हम अपने नाइकों को खो देते हैं हम अपने नोसिखियेपन को खो देते हैं आज मैं अपने घर के पास चोटे बच्चों को बास्केट बाल खेलते देखता हूँ, कोर्ट पर वे चोटी जानी नहीं होते, वे तो माइकल जोडन, सर चार्ल्स या कलाइड होते हैं, आदर्स नाइकों की नकल करना ग्यान प्रापत करने का सचा और सचक तरीका है, और इसल व्यक्ति जिसकी तरह बनने का सपना लोग बच्पन में संजोई रहते हैं, और वे जिसकी पूजा करते हैं, अचानक हमें उस व्यक्ति को अपनी जिंदगी से निकालना पड़ता है, जब मैं बड़ाब हो गया था, तो मेरे नाइक बदल गए थे, मेरे गोल्प के हिरो बन डोनाल्ड ट्रम, वारेन बुफे, पीटर लेंच, चाद सोरोस और जिम राजर्स भी हैं, बड़ा हो जाने के बाद मैं उनके आंकडे उसी तरह जानता हूं, जिस तरह कि अपने बच्पन में बेस्पाल हिरोज के आंकडे जानता था, मैं अनुसरन करता हूं जब वारेन ब टेकनीक को समझ सकूं, और मैं डोनाल्ड ट्रम्प के बारे में इसलिए पढ़ता हूं, ताकि यह जान सकूं कि वे किस तरह सोदे करते हैं, जिस तरह मैदान पर बेस्पाल के लिए बेटिंग करते जाते समय, मैं खुद की बुमिका में नहीं होता था, उसी तरह जब मैं ब आदर्सनाइक होने से हम अपनी कच्ची परतिबा के ब्रहद सुरूत का देहन करते हैं, परन्तु आदर्सनाइक हमें प्रेडित करने से भी ज़्यादा बड़ा काम करते हैं, वे चीजों को ज़्यादा आसान बना देते हैं, चीजें आसान दिखने के करण हम भी उनी की तर करना चाहिए जो इन्हें आसान बना देते हैं नंबर दस सिखाओ और आपको हासिल होगा देने की शक्ति मेरे दोनों डेड़ी सिख्षक थे मेरे अमीर डेड़ी ने पुझे एसा सबक सिखाया जो मेरे साथ जिन्दगी वर चल रहा है और वह सबक था प्रोपकार करना या दे अमीर के डेड़ी ने अपने समय और ग्यान द्वारा दूसरों को बहुत दिया परन्तों शायद ही कभी अपना पैसा दिया हो जैसा मैं बता चुका हूँ वे सामानेता कहा करते थे कि वे तभी देंगे जब उनके पास कुछ अत्रिक धन होगा और उनके पास कभी भी अत्र कुछ देने की जरूरत है वे हमेशा कहा करते थे जब उनका हाथ तंग होता था तब भी वे अपनी चर्च या अपनी पसंदीदा धार्मिक संस्ता को दान देते थे अगर मैं आपके पास कोई विचार छोड़ना चाहता हूँ तो वह विचार यही होगा जब भी आपको किस चीज की कमी या जरूरत मैसस हो तो पहले उस चीज को दे दें बाद में वह बाल्टियों से बरकर आपके पास लोटाएगी यह पैसा मुस्कुराहाट प्रेम दोस्ती सभी के बारे में सही है मैं जानता हूँ कि कोई भी व्यक्ति ऐसा नहीं करना चाहेगा परंतु मैंने ऐ चाहता हूँ मुझे पैसा चाहिए इसलिए मैं पैसे देता हूँ और यह कई गुना होकर मेरे पास वापिस आ जाता है मैं विक्री बढ़ाना चाहता हूँ इसलिए मैं किसी और विक्ति की कुछ बेजने में मदद कर देता हूँ और मेरे विक्री बढ़ जाती है मैं संपर् को कुछ नहीं चाहिए पर इंसनों को देना चाहिए मेरे अमीर डेड़ी एक्सर कहा करते थे गरीब लोग अमीरों से ज़्यादा लालची होते हैं उन्होंने इसे समझाते हुए कहा कि अगर कोई व्यक्ति अमीर है तो वह व्यक्ति दूसरों द्वारा चाही गई कुछ चीज़ दे रहा है मेरे जीवन में मेरे तमाम वर्सों में जब भी मैंने पैसे की कमी या जरूरत महसूस की है तो मैंने पहले तो अपने दिल को टटोला है कि मैं क्या चाहता हूँ और फिर इसे देने का फैसलात किया है और जब मैंने दिया है तो यह हमेशा मेरे पास वापस लोटा है यह मुझे उस व्यक्ति की कहानी या दिलाता है जो जाडे की ठंडी रात में लकडियां लेकर बैठा है और पास में धीमे धीमे जल रेश्टो पर चिला रहा है जब तुम मुझे गर्मी दोगे तब मैं कुछ लकडिया अंदर डालूँगा और जब पैसे, प्रेम, सुक, बिक्री और संपर्क की बात आती है तो हर व्यक्ति को यही याद रखने की जरूरत है कि जो आप चाते हैं, पहले आप उसे दे दे और यह कई गुना होकर आपके पास लोट आएगा बहुदा केवल यही सोचने की परकिरिया से भी कि मैं क्या चाता हूँ और इसे किसी और को किस तरह दे सकता हूँ मेरे अंदर उदारता का ज्वर आने लगता है जब भी मैं यह देखता हूँ कि लोग मेरी तरफ देखकर नहीं मुसकरा रहे हैं तो मैं आराम से मुसकराना और हेलो करना चालू कर देता हूँ और जदू की तरह मेरे आसपास अचानक बहुत से मुसकराने वाले लोग जमा हो जाते हैं यह सच है कि आपकी दुनिया केवल आपका धरपण है तो इसलिए मैं कहता हूँ सिखाओ और आपको मिलेगा मैंने पाया है कि मैं सीखने वालों को जितनी गंबेरता से जितना ज़्यादा सिखाता हूँ मैं भी उतना ही ज़्यादा सीखता हूँ अगर आप पैसे के बारे में सीखना चाते हैं तो इसे किसी और को सिखाई ऐसा करने से आपके दिमाग में बहुत से नए विचारों और फार्मूलों की बाड़ा जाएगी ऐसे भी समय आये हैं जब मैंने दिया है और कुछ भी वापस नहीं लोटाया या जो मुझे मिला वह मैं नहीं चाता था पर अंतु करीबी जांच और आतमा वलोकन से मुझे पता चला कि उन मामलों में मैं देने के लिए नहीं दे रहा था बलकि पाने के लिए दे रहा था मेरे डैड़ी ने सिख्षकों को सिखाया और वे एक मास्टर टीचर बन गई मेरे अमीर डैड़ी ने यूवा लोगों को अपना बिजनस करने का तरीका सिखाया मैं पीछे पलट कर देखता हूँ कि यह सीखने वालों की अपनी ग्यान के प्रती उदारता ही थी जिसके खारण है वे ज़्यादा स्मार्ट बन गई इस दुनिया में ऐसी ताक्ते हैं जो हमसे ज़्यादा स्मार्ट है आप वहाँ खुद अपने दम पर पहुंच सकते है परन्तों उन ताक्तियों की मदद से वहाँ पहुंचना ज़्यादा आसान होता है आपको बस इतना ही करना है कि आप उदार हों और वे ताक्तें भी आपकी प्रती उदार होंगी धन्यवाद आईए चलते हैं अध्याई दसकी ओर जो है और च्यादाग चाहिए कुछ काम जो आपको करने चाहिए आपका दिन शुब हो रिच डैड, पूर डैड, अध्याई दस और ज़्यादा चाहिए कुछ काम जो आपको करने चाहिए हो सकता है कि कई लोग मेरे दस कदमों से संतुष्टने हों उनकी नजर में यह फिलोस्पी ज़्यादा है और इसमें काम की बते कम है मैं यह मानता हूँ कि फिलोस्पी भी उतने ही मैतवपूर्ण है जितने की काम की बते है एसे कई लोग हैं जो सोचने के बजाए करना चाते हैं और एसे लोग भी हैं जो सोचते हैं परंतु करते कुछ नहीं है मैं यही कहूँँगा कि मैं दोनों परकार के लोगों का सही होग हूँ मैं नई विचारों को पसंद करता हूँ और मैं काम करना भी पसंद करता हूँ तो उन लोगों के लिए जो किस तरह शुरू करें के बारे में कुछ मारिक दर्शक बातें जानना चाहते हैं मैं संक्षेप में कुछ ऐसी बातें बताओंगा जो मैं करता हूँ आप जो कर रही हैं वहे करना बंद कर दें दूसरे सब्दों में आव कास लें और यह आंकलन करें कि कौन सी चीज काम आ रहा है और कौन सी चीज काम नहीं आ रहा है पागलपन की परिवसाई यही है कि आप वही चीज़ करते चले जाएं और अलग परिणाम की अफिक्षा करें जो सफल नहीं हो रहा है वहे करना बंद कर दें और कुछ नया करने की खोजें नए विचारों की तलास करें नए निवेस के विचारों के लिए मैं किताब की दुकान में जाता हूँ और अलग अलग तथा अनूठे विचों पर पुस्त के ढूंडता हूँ मैं उन्हें फार्मूलों का नाम देता हूँ मैं कैसे करें पुस्त के उस फार्मूले के लिए खरीदता हूँ जिसके बारे में मैं कुछ भी नहीं जानता उधारन के लिए मैंने एक किताब की दुकान में जोल मासकोवीर्ज की पुस्तक The 16% Solution देखी मैंने वह पुस्तक खरीदी और पड़ डाली ततकाल काम करें अगले बुदुवार को मैंने बिल्कुल वही किया जो पुस्तक में कहा गया था मैंने हर कदम पुस्तक के अनुसार उठाया था वकिलों के आफिसों या बैंक में मैंने रियल एस्टेट के सोदों के साथ भी यही किया है ज्यादातर लोग ततकाल कदम नहीं उटा थे या वे एक तरह से इस बात का इंतजार करते हैं कि कोई आएगा और उन्हें बताएगा कि उनके दोरा सिखा गया नया फार्मूला गलत है और उसका अनुसरन करना बिलकुल बेकार है मेरे पडोसी ने मुझे बताया कि मेरा 16 फिजदी का फार्मूला क्यों बेकार है बहराल मैंने उसके बात पर इसलिए ध्यान नहीं दिया क्योंकि उसने कभी ऐसा करके नहीं देखा था किसी ऐसे आदमी को खोजे जिसने वह किया हो जो आप करना चाहते है उन्हें लंच पर ले जाएं उनसे टिप्स लें बिजनस की बारिकियां समझे अपने 16 फिजदी के परमान पत्रों के लिए मैं काउंटी टेक्स फिजद गया और मैंने वहाँ पर काम करने वाले सरकारी करमचारियों को खोजा मैंने यह पाया कि वह भी इन में निवेस करती है तब काल ही मैंने उसे लंच का नोता दे दिया उसने रोमान चित होकर मुझे यह समझा दिया इसे कैसे करना है और उसने अपना पूरा ग्यान मेरे सामने परोस दिया लंच के बाद उसने पूरे दिन मुझे वह जगें दिखाई जहां मैं इस तरह का सोदा कर सकता था अगले दिन तक मैंने उसकी मदद से दो बड़ी जायदतों को पा लिया था और मैं तब से उन पर 16 फिस्दी की दर से ब्यास कमा रहा हूँ मुझे पुस्तक पढ़ने में एक दिन लगा कदम उठाने में एक दिन लगा लुण्च में एक गंटा लगा और दो बड़े सोदे करने में केबल एक दिन लगा कक्षाओं में भागले और टेप खरी दे मैं आख़बारों में नई और रोचक कक्षाओं की खबर रोजणा खोज़ता रहता हूँ इन मेंसे कई तो मुफ्ट होती है या उनकी फिस बहुत कम होती है मैं जो सीखना चाता हूँ उस विशे पर मैं महेंगे से मेनारों में भी जाता हूँ मैं इसलिए अमीर हूँ और मुझे इसलिए नोकरी करने की कते ही जुरूरत नहीं है क्योंकि मैंने इस तरह के पाठे कर्मों में भाग लिया है मेरे कुछ दोस्त हैं जो मुझे यह बताया करते थे कि इस तरह के कर्कर्मों में भाग लेकर मैं अपना समय और पैसा दोनों बरबाद कर रहा हूँ वे आज भी वही काम कर रही है हमेशा offer देते रहीं जब भी मैं कोई real estate की property चाहता हूँ तो मैं कई property देखता हूँ और आम तोर पर एक offer लिख देता हूँ अगर आप नहीं जानते कि सही offer क्या होना चाहिए तो यह मैं भी नहीं जानता यह तो real estate agent का काम है वे offer का आंकड़ा देते हैं मैं जहां तक संभव हो सकता है, कम से कम काम करता हूँ, मेरी एक मित्र चाती थी, कि मैं उसे अपार्टमेंट हाउस खरीदना सिखाऊंँ, एक शेनिवार को वह, उसका एजेंट और मैं गए, और हमने छे अपार्टमेंट हाउस देखे, चार तो गटिया थे, परन्तु दो उसके हिसाब से यह बत्तमी जी होगी, और इस से मकान मालिकों को बुरा लग सकता है, परन्तु मैं वास्तों में नहीं सोचता कि एजेंट इतनी कड़ी मेहनत करना चाता था, इसलिए उन्होंने कुछ नहीं किया, और वे एक बेतर सोदे की तलास में चले गई, उन्होंने क की सोदा करने के लिए आपके सामने दूसरी पार्टी नहीं हो, जादा तर बेचने वाले बहुत जादा किमत मांगते हैं, यह दुरलब ही है कि कोई बेचने वाला वास्तों में ऐसी किमत मांगे, जो वास्तों एक मुल्या से कम हो, इस का आने से हमें यह सिक्षा मिलती है, क की से मैं महीनों से बेजना चाहता था, मैंने किसी भी चीज़ का स्वागत किया होता, मुझे इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि किमत कितनी कम थी, उन्होंने अगर मुझे दस सोरों का व्याफर दिया होता, तो भी मैं खुश हो गया होता, ओफर की किमत से नहीं, बलक खरीदने और बेचने का खेल बड़ा मज़ेदार होता है इस बात का हमेशा अंद्यान रखें यह मज़ेदार है और यह केवल एक खेल है ओफर देते रहें कोई तो कभी हाँ कहेगा और मैं हमेशा अपने आफर में बचाओ के वाक्य डाल देता हूँ रियल इस्टेट में मैं हमेशा अपने आफर में यह लिखता हूँ कि बिजनस पार्टनर के अनुमोदन के बाद ही यह समझोता अंतिम माना जाएगा मैं यह कभी नहीं बताता कि मेरा बिजनस पार्टनर कौन है ज्यादातर लोग यह नहीं जानते कि मेरी बिजनस पार्टनर मेरी बिल्ली है अगर वे आफर को मान लेते हैं और मैं सोदा नहीं करना चाहता तो मैं घर फोन लगाता हूं और अपनी बिल्ली से बात कर लेता हूं मैं यह अजीबों करीब वक्त वे इसलिए बता रहा हूं ताकि आप यह जान सकें कि यह खेल कितना आसान और सरल है ज्यादातर लोग चीज़ों को बहुत ज्यादा जटिल बना देते हैं और उन्हें काफी गंविरता से ले लेते हैं एक अच्छा सोधा खोजना या सही बिजनस डूणना सही लोग या सही निवेसक डूणना दरसल डेटिंग यह तरह है आपको बाजार में जाना होता है और बहुत से लोगों से बात करनी होती है और बहुत से ओफर देने होते हैं कई ओफरों का जवाब देना होता है तर्चा करनी होती है, एस्विकार या स्विकार करना होता है मैं जानता हूँ कि ऐसे भी अकेले लोग होते हैं जो घर पर बैठकर फोन की गंटी बजने का इंतजार करते रहते हैं परण तो जब तक आप सिंडी कारफोर्ड या टाम क्रूज नहीं होते हैं मैं सोचता हूँ कि आपके लिए बेहतर तो यही होगा कि आप बाजार में जाएं, चाहे सूपर मार्केट में ही चले जाएं खोजें, आफर दें, ऐस्विकार करें, सोदे बाजी करें और स्विकार करें यह जिन्दगी में हर चीज के बारे में दोराई जाने वाली प्रकिरिया है महिने में एक बार किसी निश्चित स्थान से 10 मिनट तक जोगिंग करते हुए या टहलते हुए या गाड़ी चलाते हुए निकलें मैंने अपने कुछ बहतरिन रियल स्टेट के निवेस्टो जोगिंग करते समय ही खोजी है मैं एक साल तक किसी निश्चित दायर में जोगिंग करता था मैं परीवर्टनों को देखता रहता था किसे भी सोधे में फाइदे के लिए दो तत्वों का होना जरूरी है एक तो सोधा और दूसरा परीवर्टन हलांकि सोधे तो बहुत से होते है पर अंत्यु परिवर्थन को भाफ लेने से सोधा एक फाइदमन मौके में बदल जाता है इसलिए जब मैं जोगिंग करता हूँ तो मैं जोगिंग करने के लिए ऐसी जगे चुमता हूँ जहां में निवेस करना चाता हूँ बार बार उसी जगे के चक्कर लगाने से मैं वहां हो रहे चोटे चोटे परिवर्तनों को देख सकता हूँ मैं एसे रियल स्टेट के साइन बोर्ड को भाफ लेता हूँ जो वहां काफी लंबे समय से लगे भी है इसका मतलब यह होता है कि बेचने वाला सोधा करने के लिए बहुत ज़्यादा इच्चुक होगा मैं जाते वे ट्रुकों को भी देखता हूँ और आते वे ट्रुकों पर भी निगा लगाई रखता हूँ मैं रुक कर ड्राइवरों से बात करता हूँ मैं डाकियों से भी बात करता हूँ उन्हें अपने इलाके के बारे में गजब की जानकरी होती है मैं एक बुरा इलाका खोज लेता हूँ खासकर ऐसा इलाका जहां लोग किसी बुरी खबर से डरे हुए होते हैं मैं वहां साल में कई बार शहर देखने के लिए चक्तर लगाता हूँ कि सुधार के लक्षण कहा नज़र आ रही है मैं रिटेलर से बात करता हूँ खासकर नए दुकानदारों से और उनसे यह पूछता हूँ कि वे इस इलाके में क्यों आए हैं इसके लिए महिने में कुछ मिनट का समय देना होता है और मैं इसे तब करता हूँ जब मैं कसरत कर रहा होता हूँ या इसी तरह का कोई दूसरा का कर रहा होता हूँ जैसे स्टोर जाने या आने का काम स्टोक के मामले में मुझे पीटर लिंस की पुछतक बीटिंग दे स्ट्रीट इसलिए बहुत ज़रा पसंद है क्योंकि इसमें एसे स्टोक को चुनने का फार्मूला दिया गया है जिनकी कीमते बढ़ने वाली है मैंने यह पाया है कीमत पढ़ने के सिदान्त हर जगह एक जैसे होती है साहे वह रियल इस्टेट हो स्टोक हो मिचुल फंड हो नया पालतु कुता हो नया घर हो नया जीवन साती हो या लॉन्डरी के डिटरिजेंट पर बारगेनिंग हो पर किरिया लगबग वही रहती है आपको यह जानने की जरूरत होती है कि आप किसकी तलास कर रहे हैं और इसके बाद आपको उसे तलास ना होता है ग्रहाक हमेसा गरीब क्यों रहेंगे जब सूपर मार्केट में कोई सेल लगती है जैसे टोईलेट वेपर की तो ग्रहाक दोड़कर स्टोक इकठा कर लेते हैं जब स्टोक मार्केट में सेल लगती है जिसे सामने ते अक्रेस या उतार या सुधार कहा जाता है तो गरहक इससे दूर भाग जाते है जब सूपर मारकेट अपनी कीमतें बढ़ा देता है तो गरहक कहीं और जाकर खरीद दाई करता है जब स्टोक मारकेट अपनी कीमतें बढ़ा देता है तो गरहाख खरीदना शुरू कर देता है सही जगों पर खोजिए मेरे पड़ोसी ने कांडोमीनियम एक लाख डॉलर में खरीदा मैंने उसके बगल में यह वैसा ही कांडोमीनियम पचासाजार डॉलर में खरीदा उसने मुझे बताया कि वैकीमतों के बढ़ने का इंतजार कर रहा है मैंने उससे कहा कि फाइदा खरीदते समय होता है ने की बेजते समय उसने एक ऐसे रियल स्टेट ब्रोकर को चुना था जिसकी खुद की कोई प्रोपर्टी नहीं थी मैंने एक बार बैंक के फोर क्लोजर डिपार्टमेंट की मदद ली थी मैंने एक कक्षा में 500 डॉलर की फीज देखर यह सिखा था कि एसा कैसे किया जा सकता है मेरे प्रोपर्बोसी का विचार था कि रियल स्टेट में निवेस की कक्षा के लिए 500 डॉलर की फीस बहुत महेंगी थी उसने कहा कि उसके पास नए तो इतने पैसे हैं नए ही समय इसलिए अब वह कीमत बढ़ने का इंतजार कर रहा है मैं पहले तो उन लोगों की तलास करता हूं जो खरीदना चाते हैं फिर मैं उस व्यक्ति को ढूंड़ता हूं जो बेजना चाता है मेरा एक दोस्त एक प्लाट ढूंड रहा था उसके पास पैसा था परन्तो उसके पास समय नहीं था मैंने भी ढूंडना चालू किया और मुझे अपने दोस्त की जरूरत से बड़ा टुकड़ा मिल गया की बचा टुका मैंने मुफ्त में ही अपने पास रख लिया इस कहानी से हमें यह सिक्षा मिलती है केक खरीदो और उसे टुकड़ों में बांट दो ज्यादातर लोग अपनी हैसियत के मताबिछ सामान की खोज करते हैं इसलिए यह कम सामान की ज्यादा कीमत चुकाते हैं छोटे विचार वाले लोगों को बड़े अवसर नहीं दिखते हैं इसलिए अगर आप ज्यादा अमीर बनना चाते हैं तो पहले तो बड़े विचारों को सोचना शुरू कीजिए दुकानदा ज़्यादा सामान खरीदने वालों को डिसकाउंट देते हैं और वेकेवल ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि ज़्यादा तर वेवसाई ज़्यादा खर्च करने वाले लोगों को पसंद करते हैं अगर आप कम खर्च भी करते हों तो भी आपको हमेसा बड़े विचार को ही सोचना चाहिए जब मेरी कंपनी को कंप्यूटर खरीदने थे तो मैंने अपने बहुत से दोस्तों से फोन पर पूछा कि क्या उन्हें भी कंप्यूटर खरीदना है हम सब मिलकर कई डिलरों के पास गई क्योंकि हमें बहुत से कंप्यूटर खरीदने थे मैंने यही सेरों के साथ भी किया चोटे लोग हमें साथ चोटे ही रहेंगे क्योंकि उनकी सोट चोटी है या तो अकेले ही काम करें या फिर काम ही ने करें इतियास से सिखें स्टोक एक्सचेंड की सभी बड़ी कमपनिया छोटी कमपनियों की रूप में शुरू हुई थी करनल सैंडर्स तब तक अमीर नहीं हुए थे जब तक साथ साल की उमर में उन्होंने अपना सब कुछ नहीं गबां दिया था बिल गेट्स तीस साल से भी कम उमर में दुनिया के सबसे अमीर लोगों में से एक है सक्रियता हमेसा निस्क्रियता को हरा देती है अवसर पैचानने के लिए केवल कुछ ही चीजी हैं जो मैं करता आया हूँ और अब भी कर रहा हूँ इन में से सबसे महत्व कुछ शब्द है किया और करो जैसा इस पुस्तक में कई बार दो राया जा चुका है संपत्ति के पुरुषकार को पाने से पहले आपको सक्रिय होना पड़ेगा तो काम पर जुट जाएं अभी से ही धन्यवाद आईए चलते हैं उपसहार की तरफ केवल साथ अजार डालर में ही कॉलिज की सिक्षा आपका दिन सुब हो रिच डेड पुर डेड उपसहार केवल साथ अजार डालर में ही कॉलिज की सिक्षा अब जब यह पुस्तक खतम हो रही है और छपने जा रही है मैं आपके साथ अपना एक अंतिम विचार बांटने जा रहा हूँ इस किताब को लिखने का खास कारण लोगों को यह है सिखाना था कि किस तरह पैसे की समझ से जिन्दगी की समन्य समझ्यां को सुलज़ाया जा सकता है वितिय प्रशिक्षन के बिना हम उनेंगी से पिटे फार्मूलों के साहरे जिन्दगी काड़ देते हैं जैसा कड़ी मेहनत करो, बचाओ, उधार लो और बहुत ज़्यादा टेक्स चुको आज हमें ज़्यादा समझदारी की जरूरत है मैं निजे दी हुई कहानी को एक ऐसी आर्थिक समझ्चा के अंतिम उधारन के रूप में प्रस्तूत कर रहा हूँ जिससे कई युवा परिवार आजजूज रही है आप अपने बच्चों के लिए किस तरह अच्छी शिक्षा का इंतिजाम कर सकते हैं और अपने खुद के रिटायर्मेंट के लिए पैसा इकठा कर सकते हैं इसी लक्षे की प्राप्ति के लिए कड़ी मेहनत के बज़ाई वित्ती अबुदी का प्रियोग किस तरह किया जा सकता है यह इसी का उधारन है मेरा एक दोस्त एक दिन अपना दुखडा रो रहा था कि चार बच्चों की कॉलेज की सिक्षा के लिए पैसों की बज़त करना कितना कठिन था वह हर मईने एक म्यूचल फंड में तीन सो डॉलर जमा कर रहा था और अब तक उसके पास 12,000 डॉलर जमा कर लिए गई थे उसे अपने बच्चों को कॉलेज बेजने के लिए 4,000,000 डॉलर की जुरूरत थी उसके पास इसे जमा करने के लिए 12 साल थे क्योंकि उसका सबसे बड़ा बच्चा तब 6 साल का था यह 1991 की बात थी और उस समय फिनिक्स का रियल इस्टेट बाजार दुर्दसा में था लोग बाग अपना घर पार बेचने में लगे थे मैंने अपने इस सहवाटी को सुझाया कि उसके पास म्यूचल फंड में जो पैसा जमा है उसके कुछ हिस्से में वह एक घर खरीद ले यहे विचार उसे कुछ-कुछ जम गया और हम इस सम्भावना पर विचार करने लगे उसकी मुख्य चिंता यह थी कि एक और घर खरीदने के लिए उसकी बैंक में क्रेडिट नहीं थी और उसके पास इतना नगद नहीं था मैंने उसे वरोसा दिलाया कि किसी प्रोपरटी को फाइनान्स करवाने के लिए बेंक के पास जाने के लाव दूसरे रास'tे भी होते हैं हमने दो हफ़तों तक मकान खोजा एक एस अगर जो हमारी सारी जरूरतों को पूरा करता हो चुनने के लिए हमारे पास बहुत से गर थे इसलिए हमें शोपिंग में मज़ा भी बहुता रहा था आखिरकार हमने एक अच्छे महले में तीन बेडरूम और दो बात वाला घर खरीद लिया घर पसंद किया मालिक उसी दिन घर बेचना चाहता था क्योंकि वह रूसका परिवार कैलिफोर्निया के लिए जा रहे थे जहां उसकी नोकरी उसका इंतजार कर रही थी वह एक लाग दो हजार डालर चाहता था परन्तु हमने उसे उन्यासी हजार का आफर दिया उसने तत्काल उसे मनजूर कर लिया उसकर पर एक नोन क्वालिफाइंग लोन था जिसका मतलब यह था कि कोई बिना नोकरी वाला आदमी भी उसे बेंकर के अनुमोदन के बिना खरीच सकता था मकान मालिक पर बैतर अजार डालर का करज बाकी था इसलिए मेरे दोस्त को केवल बचे हुए साथ अजार डालर का इंतिजाम करना था जो करज की रकम और खरीदने की रासी का अंतर थी जैसे ही मालिक ने घर खाली किया मेरे दोस्त ने मकान की रहे पर उठा दिया सारा खर्च निकालने के बाद जिसमें करज की किस्त भी शामिल थी उसकी जेब में हर मेने 125 डालर आने लगे उसकी योजना थी कि वह मकान को 12 साल तक अपने पास रखे और हर मेने मिलने वाली अतिरिक 325 डालर का उप्योग करके जल्दी से जल्दी करज उतार दे हमने अनुमान लगाया कि 12 सालों में करज का एक बड़ा भाग चुक जाएगा और जब उसका वहला बच्चा काले जाएगा तो उसके पास 800 डालर परती महा के अमदनी होगी अगर उस मकान की किमत बढ़ जाती है तो वह घर को बेच भी सकता है 1994 में फिनिक्स में रियल इस्टेट मार्केट अचानक बदल गया और उसे उसी घर के लिए उसके किराईदार ने एक लाग चपन अजार डॉलर का ओफर दिया जो उस घर में रहता था और उससे प्रेम करने लगा था एक बार फिर उसने मुझ से पूछा कि इस बारे में मैं क्या सोचता हूँ और मैंने वास्तविक रूप से कहा कि वह इसे 1031 टेक्स विहीन एक्सचेंज के आदार पर बेच दे अचानक ही उसके पास लगबग 80,000 डालर अतिरिक ता गए मैंने ओस्टिन टेक्सास में अपने एक और दोस्त को फोन किया एक मिनी स्टोरेज फैसिलिटी में लगा दिया तीन महीने के बीतर उसे हर महीने लगबग 1000 डॉलर के चेक मिलने लगे इसे वह कालेज म्यूचल फंड में जमा करने लगा और वह बहुत तेजी से बढ़ रहा था 1996 में मिनी वेर आउस बिक गया और उसे बिकरी के हिस्से के रूप में लगबग 30,000 डॉलर का चेक मिला जो उसने एक नए प्रोजेक्ट में लगा दिये जिससे उसे हर मेने 3000 डालर से ज़्यादा आमदनी होने लगी जो उसके कालेज मिचल फंड में जाने लगी उसे अब पूरा विस्वास है कि उसका 4 लाख डालर का लक्ष आसानी से हासिल हो जाएगा और इसके लिए उसे शुरुआत में केवल 7,000 डालर और थोड़ी सी वित्य गुद्धी का इस्निमाल करना पड़ा उसके बच्चों को अब उतनी सिक्षा मिल रही थी जो वे हासिल करना चाते हैं और वह अपनी मूल पूंजी का प्रियोग अपने रिटार्मेंट के लिए कर सकता है जो अभी उसके सी कर्परेशन में निवेस की हुई है इस सफल निवेस रिननिती के कारण अब वह जल्दी ही रिटार्मेंट ले सकता है इस पुस्तक को पढ़ने के लिए धन्यवाद मुझे आशा है कि इस से आपको कुछ समझ मिली होगी कि किस तरह पैसे की ताकत का इस्तेमाल किया जाए ताकि पैसा आपके लिए काम करें आज हमें बचे रहने के लिए भी पैसे की समझ की जरूरत है यहे विचार की पैसा बनाने के लिए पैसे की जरूरत होती है वित्या रूप से ना समझ लोगों का विचार होता है इसका यहे मतलब नहीं है कि वे समझदार नहीं है इसका मतलब केवल इतना है कि उन्होंने पैसे बनाने की कला अभी नहीं सिखी है पैसा केवल एक विचार है अगर आप ज़्यादा पैसा कमाना जाते हैं तो केवल अपने विचारों को बदल दीजिए हर आत्म निर्मित आदमी ने चोटे पैमाने पर एक विचार से शुरुआत की थी और बाद में इसे बड़ा किया था यही निवेस के बारे में भी लागू होता है शुरू करने के लिए केवल कुछ डालर ही काफी है और बाद में इन से बड़ी रकम बनाई जा सकती है मैं इसे बहुत से लोगों से मिलता हूँ जो जिन्दिवी पर किसी बड़े सोदे के पीछे भागते रहते हैं या बड़े सोदे के लिए बहुत सा पैसा जुटाते रहते हैं परन्तु मेरी नजर में यह मुर्कता पूर्ण है। ज्यादातर मैंने ना समझ निवेसकों को अपना बड़ा अंडा एक ही समझोते में लगाते हुए और इस कारणों ने तेजी से बरबाद होते हुए देखा है। वे अच्छे काम करने वाले हो सकते हैं। वे अच्छे मैंने च्छे साल से भी कम समय में पांच अजार डालर को दस लाख डालर की संपती में बदला है। जिससे हर मैंने पांच अजार डालर का कैस्वल वाता है। परन्तु मैंने यह बच्पन से सीखा है। मैं आपको सीखने के लिए इसलिए प्रेरित करता हूँ क्योंकि यह इ जिने इस बात से होता है कि आपके दिमाग में क्या है पैसा केवल एक विचार है एक बहुत बढ़ी अपुस्तक है तिंक एंड क्रो रिच सोचिए और अमीर बनिये इसका सिरसकी यह नहीं है कि कड़ी मेनत करिए और अमीर बनिये यह सीखें कि किस तरह आप पैसे से अपने ल केलने के बजाए स्मार्ट बने और अपनी बुद्धी का प्रियोग करें धन्यवाद